Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस Video से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास 10th history का चैप्टर। चैप्टर है the rise of nationalism in Europe. ठीक है, यूरोप ध्यान रखिएगा। अब थोड़ा सा मैं आपको कनेक्ट करवाता हूं। यह जो Video है ये बेसिक इंट्रोडक्टरी Video है, इसमें मैं आपको चैप्टर की थीम बताऊंगा कि आखिर चैप्टर किस बारे में है और हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। इन्हीं सभी चीजों के बारे में हम इस Video में डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली ये जो Video है बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो रस की बात करते हैं ना हम, जो एसेंस की बात करते हैं चैप्टर की, वो एसेंस आपको इस Video में समझ में आ जाएगा। अब देखिए, चैप्टर स्टार्ट जो हो रहा है हमारा इस फोटोग्राफ के साथ में स्टार्ट हो रहा है। फोटोग्राफ जो है ये सिर्फ फोटोग्राफ नहीं है, सिर्फ पेंटिंग नहीं है, अपने आप में क्या है, अपने आप में एक पूरा का पूरा क्वेश्चन है, अपने आप में पूरा का पूरा एक टॉपिक है। इसे भी समझेंगे और क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अब देखिए क्लास नाइन्थ की जो आपने हिस्ट्री पढ़ी थी, एक एक बात को अच्छे से सुनते चलना, ठीक है, तभी कनेक्ट कर पाओगे। क्लास नाइन्थ की जो हमने हिस्ट्री पढ़ी थी वो क्या थी, contemporary world, India in the contemporary world part 1। ठीक है, तो उसमें आपने क्या देखा था कि कुछ वर्ल्ड वाइड जो कह सकते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस में जो इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट इवेंट्स थे, जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन हो गया, ठीक है, आप जर्मनी का केस देखा था आपने, जर्मनी में नाजिज्म कैसे बढ़ा, ये सारी चीजें पढ़ी थी, रशियन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ा था। तो कहीं ना कहीं वो वर्ल्ड की थीम्स को कनेक्ट करती थी। क्लास टेंथ की बुक भी आपकी क्या करने वाली है, वर्ल्ड की थीम्स को ही कनेक्ट करने वाली है। और स्पेसिफिकली मैं कहूंगा कि जो वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं आप, ठीक है, अलग-अलग डोमेन्स रहते हैं ना, हमें इंटरेस्ट किस चीज में आता है, किसी को इंडियन हिस्ट्री में, किसी को वर्ल्ड हिस्ट्री में। कोई ये सोचता है कि वर्ल्ड हिस्ट्री क्यों पढ़ाते सर, हाँ फ्रांस में हुआ रेवोल्यूशन, वो लड़ लिए भिड़ लिए आजाद हो लिए, हमें क्या लेना देना, लेकिन जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि उससे आपको समझ में आता है कि वो जो फ्रेंच रेवोल्यूशन फ्रांस में हुआ था ना, उससे जो आइडियाज निकल के आए, उससे जो लोगों ने इंस्पिरेशंस ली, तो उसका कहीं ना कहीं इंडिया पे भी इंपैक्ट पड़ा है। इंडिया को छोड़ो, अभी अभी आप देखो कि वो फ्रेंच रेवोल्यूशन जो उसने पूरे के पूरे फ्रांस एक कंट्री है यूरोप का, लेकिन वो फ्रेंच रेवोल्यूशन पूरे के पूरे यूरोप में नेशनलिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। आया समझ में? तो इस तरह से क्या है कि कोई भी चीज अगर आपको पढ़ाई जा रही है ना, तो वो बस यूं ही नहीं पढ़ा रहे हैं कि हाँ पढ़ लो, सिलेबस में दे देंगे आपको, पूछ लेंगे। हर चीज का सिग्निफिकेंस होता है, उसको कनेक्ट करो, एंजॉय करो, बर्डन की तरह मत पढ़ो, तब मजा आएगा। ठीक है, तो अब यह जो चैप्टर होगा ना आपका, वो क्या है, rise of nationalism in Europe. पहले कुछ बच्चे सोचेंगे सर यूरोप कौन सा देश है, तो यूरोप कोई देश नहीं है, पता है हमें। यूरोप क्या है, यूरोप एक पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट है। ठीक है, एक पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट में कैसे नेशनलिज्म आ सकती है? आपने ऐसे देखा क्या कि एशिया की टीम बनाते चलो, नहीं ना, पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट जो है वो कॉन्टिनेंट तो कॉन्टिनेंट रहेगा, उसके अंदर बहुत सारे देश होंगे। तो हम वही देखेंगे कि यूरोप जो कॉन्टिनेंट है उस कॉन्टिनेंट में जो कंट्रीज बनी, कंट्रीज बनी, अगर नेशन बने हैं तो नेशन अगर एक राष्ट्र बन रहा है तो राष्ट्र क्यों बन पा रहा है, क्योंकि वहां पे राष्ट्रवाद है। ठीक है, वहां पे एक नेशन के फॉर्मेशन में नेशनलिज्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। समझ में आई ये बात? तो उस तरह से हम देखेंगे the rise of nationalism in Europe. मजेदार चैप्टर है, बहुत मजा आएगा। और वर्ल्ड हिस्ट्री को जानना समझना है तो एक जो कह सकते हैं एक बैकग्राउंड है, वो बैकग्राउंड आपका बहुत अच्छी तरह से डेवलप हो जाएगा। इस पिक्चर के साथ में स्टार्ट करते देखो, अब पिक्चर को देख लो, बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। हाँ सर, कुछ झंडे झंडे दिख रहे हैं बहुत सारे, ऊपर कुछ आसमान में लोग नाचते कूदते दिखाई दे रहे हैं, एक स्टैचू दिख रहा है, ठीक। अब ये तो विजुअलाइजेशन की बात है कि हमने देख लिया कि क्या क्या है, इसके अंदर का एसेंस क्या है, मैसेज क्या छुपा हुआ है। तो the dream of world wide democratic and social republic, the pact between nations, a print prepared by Frederick Sorrieu 1848। Time period भी ध्यान रखना, ठीक है, अंकल का नाम भी ध्यान रखना, फ्रेडरिक सोरियो 1848। तो फ्रेडरिक सोरियो ने ये पिक्चर बनाया, ये क्या कहना चाहते हैं इससे समझना चीजों को। अब देखो तो the dream of world wide democratic and social republic, the first print of the series shows the people of Europe and America, men and women of all ages and social class, marching in a long train and offering homage to the Statue of Liberty as they pass by it. Frederick Sorrieu ने जो प्रिंट बनाया, ठीक है, तो he prepared a series of print, चार प्रिंट बनाए, उनमें से एक ये रहा। अब इसका मैसेज ही हमें समझना है। तो देखो क्या बता रहे हैं कि people of Europe and America, men and women of all ages and social classes, ठीक है, और इसीलिए क्या है, इसे आप देखोगे world wide democratic and social republics, उस इमेज को उन्होंने क्या किया है, उस आइडिया को अपने उस प्रिंट के थ्रू विजुअलाइज किया है, ठीक है। Marching in a long train and offering homage to the Statue of Liberty, इसका मतलब क्या है, ये जो लंबी सी ट्रेन में ये लाइन लगा के खड़े हैं ना, तो राशन शॉप पे नहीं जा रहे, ठीक है, दे क्या मतलब अगर जैसे देखोगे तो they are marching in a long train offering homage to the Statue of Liberty. अब ये जो मूर्ति है तो ये देवी कौन है, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है। हर चीज को ध्यान रखना, मैं देखो क्यों एक एक चीज को एम्फेसाइज कर रहा हूं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप जब क्वेश्चन बनता है ना, वो कहीं से भी आ सकता है, जहां से आप सोच नहीं सकते हो वहां से सवाल आ सकता है। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है। अब स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो खड़ी है ना, तो जैसे क्या है, she bears a torch in one hand and charter of the rights of man in the other. अब ये उनके हाथ में क्या है, तो यहां पे आप देखोगे तो ये एक टॉर्च है, ठीक है, टॉर्च जो है एनलाइटमेंट को दर्शा रही है, ऐसा मतलब उजाला नहीं दिखा रही कि गड्ढे में मत गिर जाना, सीधे सीधे चले आओ, मतलब वो जो टॉर्च है वो एनलाइटमेंट को दर्शाती है, ठीक है। और जो एक हाथ में पेपर है ये चार्टर है, charter of the rights of man. अब देखो यहाँ पे मैन की बात की जा रही है, मतलब क्या है, क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा है आपने, कनेक्ट करो कि उस समय सोसाइटी जो थी ना, सोसाइटी में विमेन के पास उतने राइट्स नहीं हुआ करते थे, उस चीज को दर्शाया जा रहा है। क्लियर हुआ? फिर और क्या आगे अगर चीजों को देखें हम तो on the earth in the foreground of the image lies the shattered remains of the symbols of absolutist institutions. अब अच्छे से इमेज को देखोगे सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि ये पूरा इमेज का अगर आप देखोगे तो मतलब इमेज में ये ब्रॉडली कंटेंट दिख रहा है। हम ये फोरग्राउंड में, फोरग्राउंड मतलब क्या, बैकग्राउंड मतलब पीछे, फोरग्राउंड मतलब आगे, तो आगे की तरफ देखोगे ना तो यहाँ पे टुकड़े पड़े हुए हैं, जैसे एक मुकुट है, ठीक है, ये दूसरा मुकुट है। तो ये जो आगे कचरा दिख रहा है ना आपको टूटा हुआ, ये क्या है? These are the symbols of monarchy, ठीक है, मोनार्की के सिंबल्स हैं। और इमेज किस चीज को दर्शा रही है? Democratic republic, democratic social republic को। तो इस इमेज पे थ्योरी पार्ट पे क्वेश्चन बनता है आपके पीरियोडिक टेस्ट में, ठीक है, जब डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा तो उसमें क्या होता है कि क्वेश्चन बनता है कि what was the idea given by the Frederick Sorrieu in his image, ठीक है, इन हिज प्रिंट। क्लियर हुआ? तो उस तरह से चीजों को ध्यान रखना है आपको, एक एक बारीकी को पकड़ के चलना है। आया समझ में? तो यहां जैसे मुकुट वगैरह देख रहे हो तो what, what does these things symbolize? तो on the earth in the foreground of the image lies the shattered remains of the symbol of absolutist institution. Absolutist institution मतलब क्या है? जैसे जो मोनार्क वगैरह हुआ करते थे ना, वो एब्सोल्यूट की तरह काम करते थे, उनके ऊपर कोई चेक नहीं होता था। तो मोनार्की और मोनार्की से जुड़े हुए सभी इंस्टीट्यूशंस क्या हो गए? खत्म हो गए। Shattered remains of the symbols of absolutist institutions. Is that clear? आया समझ में? आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो क्या है, फ्रेडरिक सूरियो ने जो ये प्रिंट बनाया है ना, तो उस प्रिंट को क्या कहा गया है? सोरियोज यूटोपियन विजन। यूटोपियन विजन मतलब क्या होता है? जैसे हम यूटोपिया की बात करते हैं, यूटोपिया मतलब क्या है? अभी आप आगे इसी चैप्टर में और पढ़ोगे जब आप रोमांटिसिज्म को पढ़ोगे, ठीक है, रोमांटिक थिंकर्स को पढ़ोगे। यूटोपियन मतलब क्या है कि आप वो सोच रहे हैं जो प्रैक्टिकली अभी पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, आज से एक हजार साल पहले, आज से एक हजार साल पहले ये सोचना कि एक ऐसा यंत्र होगा कुछ जिसमें बटन दबाएंगे, कान में लगाएंगे तो इधर से उधर आवाज पहुंच जाएगी, ठीक है। तो एक हजार साल पहले ये सोचना क्या था? यूटोपियन विजन था एक तरह का, ठीक है, मतलब जो आपकी रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता, you are thinking beyond the reality, ठीक। तो फ्रेडरिक सूरियोज यूटोपियन विजन क्यों कहा गया है इस प्रिंट को, ठीक है, क्योंकि उस समय पे यह सोचना कि राजा, मोनार्की या फिर एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे, world wide democratic republic institutions establish हो जाएंगे, ये एक तरह की क्या थी, एक तरह की ऐसी सोच थी जो यूटोपिया लगता था। आगे समझ में? तो उनके यूटोपियन विजन में उन्होंने क्या दर्शाया, क्या दिखाया, देखो तो the people of world are grouped as a distinct nation identified through their flags and national costume. अब क्या हो रहा है, तो जितनी भी दुनिया भर की जनता जनार्दन है उसको उन्होंने क्या किया है, उन्हें ऐसे बताया कि हाँ ये एक फ्लैग, एक उनकी नेशनल कॉस्ट्यूम के थ्रू क्या है, सारे लोग इकट्ठे हो गए, ये दूसरा नेशन है, ठीक है, ये एक और नेशन है। तो इस तरह से उन्होंने वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड को देखो, पहले क्या था पता है, फ्रेडरिक सूरियो ने जब इमेज बनाई है ना, तो हिस्ट्री क्या है, history is written from the perspective of Eurocentrism. Eurocentrism मतलब क्या होता है कि यूरोप को सेंटर में रखा गया है कि यूरोप ही वर्ल्ड है, बाकी सब तो वर्ल्ड है ही नहीं, जो है यूरोप ही है। तो उस हिसाब से क्या है, उन्होंने पूरे यूरोप को दर्शाया है यहाँ पे, ठीक है, यूरोप को ही वर्ल्ड बोला है। मतलब अब क्या हो रहा है, तो यूरोप के जो नेशन है, आप नहीं तो पता लग रहा है ढूंढ रहे सर इंडिया किधर है, अपना इंडिया, ठीक है। तो क्योंकि यूरोसेंट्रिक हिस्ट्री है ना, तो उस, उस हिसाब से क्या है कि सिर्फ यूरोप के लोगों को दर्शाया उन्होंने, आया ना समझ में, सिर्फ यूरोप के लोगों को ऐसे दर्शाया उन्होंने। क्या बताया है कि people are grouped as distinct nations, हर एक देश को एक, मतलब लोगों को एक देश की तरह बताया है। अच्छा, लोगों को देश की तरह बताया मतलब क्या है कि उस समय पे देश नेशन जैसा कंसेप्ट नहीं होता था ना। हम क्या पढ़ रहे हैं, the rise of nationalism in Europe, कि कैसे नेशनलिज्म राइज पे आया, ठीक है, वो चीज है। Leading the procession way past the Statue of Liberty are the United States and Switzerland.
Which by this time were already nation states. 1848 में ये प्रिंट बनाया है। इसके पहले कौन से देश नेशन बन चुके थे? तो जैसे बताया स्विट्जरलैंड हो गया, ठीक है, United States of America, French Revolution के टाइम पे ही देश बन गया था वो। क्लियर हुआ? तो ये जो देश है ये क्या कर रहे हैं, इस प्रोसेशन को, ये जो जत्था चला आ रहा है, रैली बना के ला रहे हैं ना, उन्हें लीड कर रहा था। क्यों? क्योंकि ये नेशन बन चुके थे उस टाइम तक। France identifiable by the revolutionary tricolour has just reached the statue. अब अगर आप देखोगे ना तो ये फ्रांस के जो ट्राई कलर है, अभी फ्रांस के बारे में पढ़ेंगे, जो आपका पहला टॉपिक है चैप्टर में, वो फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो एक बार जो नाइन्थ में पूरा चैप्टर पढ़ के आया तो उसको फिर आप थोड़ा सा क्या कर लेना, रिकॉल कर लेना करण अर्जुन वाले मोड पे जाके, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रांस जो है, तो फ्रांस क्या स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को होमेज पास करके, मतलब ठीक है, स्टैचू इस तरह से होमेज पास करके क्या आगे निकल चुके हैं, ठीक है। तो फ्रांस आगे निकल चुका है और फ्रांस इस समय तक क्या था, एक नेशन स्टेट की तरह इमर्ज हो चुका था। फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789, ध्यान आया कुछ? अब फ्रांस के पीछे क्या है, तो देखो ये जर्मनी चला आ रहा है, ठीक। अब जर्मनी चला आ रहा है फ्रांस के पीछे, तो she is followed by, she is followed by मतलब France, France is followed by the people of Germany bearing the black, red and golden flag. तो ब्लैक, रेड और गोल्डन फ्लैग ये जर्मनी को दर्शा रहा है, ठीक है, ये फॉलो कर रहे हैं। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज क्या है इस चैप्टर में पढ़ोगे आप, देखो मैंने बताया था ना, इमेज टाइम पीरियड ध्यान रखना, 1848 में ये प्रिंट बना है। इस टाइम पीरियड तक पता है क्या हुआ है, इस टाइम पीरियड तक जर्मनी जो है नेशन स्टेट नहीं बना है। इनफैक्ट क्या होता है, 1848 के टाइम पीरियड में जो जर्मन्स थे वो प्रयास करते हैं कि एक नेशन स्टेट बनाया जाए, नेशन स्टेट क्या बताऊंगा, ठीक है, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होते हैं। फिर भी क्या लोगों के एस्पिरेशंस थी ना कि जर्मनी क्या है, जर्मन स्पीकिंग रीजन जो है वो जर्मनी में बने, कन्वर्ट हो, तो लोगों के एस्पिरेशंस जो है वो क्या है इस प्रिंट में दर्शाई गई है कि हाँ जर्मनी भी क्या है नेशन स्टेट बनने वाला है, जर्मनी भी नेशन स्टेट बनने वाला है, उस चीज को दर्शाया गया है। आया समझ में? फिर क्या होता है, following the German people are the people of Austria, kingdom of Two Sicilies, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary, Russia. तो फिर लगे लगे पीछे क्या है, बाकी सारे दूसरे देश जो उनका नाम अपने पड़ा, ऑस्ट्रिया है, ठीक है, इटली का भी यूनिफिकेशन चल रहा था, तो वो सारे देश क्या है पीछे लाइन में लगे हुए हैं। तो इस तरह से उन्होंने ये दर्शाया है कि कैसे people are aspiring for a nation, वो एक राष्ट्र बनाना चाह रहे हैं, ठीक है, एक राष्ट्र बनाना चाह रहे हैं लोग, उस चीज को दर्शाया। From the heavens above Christ, saints and angels gaze upon the scene, symbolizes fraternity among the nations of the world. अब क्या हो रहा है और क्या बचा पिक्चर में, देखो ये समझ लिया, ये समझ लिया, ये समझ लिया। अब ये ऊपर वाला सीन तो समझो, ऊपर क्या नाच गाना हो रहा है, ठीक है। तो ऊपर जैसे अगर आप देखोगे ना, तो ऊपर से क्या हो रहा है, जीसस क्राइस्ट है, एंजल्स हैं, सेंट्स हैं, सभी लोग क्या कर रहे हैं, अपनी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, ठीक है, ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, सभी लोग खुश है। किस चीज के लिए, कि ये सही है। तो वो अपने प्रिंट में इस चीज को क्या कर रहे हैं, लेजिटिमेसी ले रहे हैं प्रिंट में कि हाँ ये क्या हो रहा है, भगवान का ऊपर से आशीर्वाद है कि जो हो रहा है सही हो रहा है, ठीक है। In fact the blessings of saints Christ is symbolizing what, what does it is symbolizing? तो ये सिंबलाइज कर रहा है कि सारा विश्व जो है ना आपस में भाईचारे में बने रहे, सब अपना अपना देश बने, नेशन स्टेट बने, डेमोक्रेटिक सोशल रिपब्लिक कंस्ट्रक्शन देखने को मिले। ठीक है, तो वो पूरे आइडिया को क्या किया गया, बहुत अच्छी तरह से इस प्रिंट के थ्रू समझाया गया है। इतना हमने अगर समय दिया है इस प्रिंट पे तो क्यों दिया है, क्योंकि देखो इससे अगर क्वेश्चन बनता है किसी भी तरह का, चाहे ऑब्जेक्टिव चाहे डिस्क्रिप्टिव बनेगा, मुस्कुराओ। ठीक है, तो ये हमने एक पार्ट कर लिया कंप्लीट। तो चैप्टर हमारा स्टार्ट इसी से हो रहा है। ठीक है, ये बेसिकली एक इंट्रोडक्टरी Video ही है, तो मैंने आपको प्रिंट का वो जो एक्सप्लेनेशन था वो दे दिया है। बाकी now we'll connect with the theme of the chapter. What is the theme of the chapter? Rise of nationalism in Europe. तो इस प्रिंट के थ्रू कहीं ना कहीं उस आइडिया को पहुंचाया गया है कि nations should be the basic unit. ठीक है, nations should be the basic unit, कि लोग कहीं भी ऐसे किसी भी राजा के अंडर में ना रहे। उसीलिए उन्होंने क्या बताया था, फोरग्राउंड में सब टूटा फूटा मुकुट वगैरह ये पड़ा है, symbols of the absolutist institutions are scattered in the foreground. इसका मतलब वो क्या दर्शा रहे हैं, वो ये दर्शा रहे हैं कि मॉडर्न नेशन स्टेट होना चाहिए। ठीक है, जो पुराना सिस्टम चला रहा है जहां मोनार्क रूल कर रहा है वो सिस्टम खत्म होना चाहिए। इस चीज को क्या किया गया है, इस चीज को हाईलाइट किया गया है फ्रेडरिक सूरियो की तरह अपने प्रिंट में। ठीक है, तो the rise of nationalism. ठीक है, नेशनलिज्म क्या होता है, देखो अब क्या होता है ना, हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री की सबसे ज्यादा मजेदार चीज क्या है कि हिस्ट्री आपको थीम समझना होती है। जो लोग बोलते हैं ना फैक्ट्स रटना होता है, बहुत सारे नंबर ध्यान करना होता है सर, ब्ला ब्ला ब्ला, वो गलत है। क्यों? क्योंकि आप थीम समझो। नेशनलिज्म मतलब कि कोई भी देश देश कब बनेगा, जब उसके लोग उसे देश बनाना चाहेंगे। ठीक है, देश बनाना चाहेंगे। इंडिया की बात कर लो आप, इंडिया में नेशनलिज्म क्या है, इंडिया में नेशनलिज्म कैसे आया, जब यहां के लोग एकजुट हुए कि यार हमें ब्रिटिशर्स से आजादी चाहिए। वैसे ही अगर मान लो फ्रांस में रेवोल्यूशन आता है, फ्रांस एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री बनता है, तो क्यों बनता है? क्योंकि फ्रांस के लोग एकजुट होते हैं। ठीक है, तो उसी तरह से the rise of nationalism brought about sweeping changes in political and mental world of Europe. ठीक है, political and mental world of Europe, ये चीज आपको ध्यान रखना होगी। यहां पे क्या हो रहा है कि जब नेशनलिज्म का आइडिया लोगों के बीच में आ गया ना, तो उस नेशनलिज्म के आइडिया के आ जाने से क्या हुआ कि पॉलिटिकल जो सेटअप था यूरोप में उसमें एक स्वीपिंग चेंज आया। पॉलिटिकल सेटअप क्या था, तो पहले राजा महाराजा रूल किया करते थे। अब क्या हो रहा है कि जब लोगों को यह समझ में आया कि नहीं एक नेशन होना चाहिए, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट होना चाहिए, तो राजा महाराजाओं की सबकी छुट्टी कर दी। ठीक है, तो इस तरह से sweeping change in the political and mental setup. लोग क्या है कि वो जो कंजर्वेटिव सोच थी, ठीक है, कि राजा रूल करे, थर्ड स्टेट के लोग जो है वही टैक्स पे करें, तो उस कंजर्वेटिव सोच से आजादी मिल गई लोगों को। ठीक है, तो with the rise of nationalism there was a sweeping change in the political and mental setup of the Europe. Is that clear? ठीक है, पॉइंट समझ में आया, क्लियर हुआ? The emergence of nation state in the place of multinational dynastic empire of Europe, and this is the major change. जो बात की जा रही है ना पॉलिटिकल और मेंटल चेंज की, वो क्या है कि अब नेशन स्टेट इमर्ज हो गए। किसकी जगह में? जो पहले क्या हुआ करता था, multinational dynastic empire of Europe हुआ करते थे। मतलब पहले ऐसा होता था कि एक राजा है, ठीक है, एक राजा है, उसने क्या किया, रात में सोया था, सुबह सो, मतलब सोने से पहले सोच के सोया था कि कल सुबह उठ के हमला करना है, हमला करा, टेरिटरी बढ़ा ली अपनी। ठीक है, तो जो लोग पहले किसी दूसरे राजा के अंडर में थे अब इस राजा के अंडर में आ गए।
ठीक है, तो लोगों का कोई अटैचमेंट नहीं होता था, राजा का अटैचमेंट होता था कि मेरी टेरिटरी, मेरा राज्य जो है इतना बड़ा है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, with the rise of nationalism, जब लोग एकजुट होंगे ना तब वो राजा गया कहां पे, एकदम साइड में, ठीक है, राजा गया साइड में, मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर जो हुआ करते थे वो खत्म हो जाएंगे। उसकी जगह क्या इमर्ज होगा, नेशन स्टेट्स इमर्ज होंगे। मतलब लोग अब अपने आप को क्या कर पाएंगे, एक फिक्स्ड टेरिटरी का पार्ट मानेंगे कि यार ये इतनी टेरिटरी जो है, इतनी टेरिटरी के लोग जो रह रहे हैं वो हमारे लोग हैं, हम सब एक साथ हैं। फ्रेटर्निटी जो है, भाईचारा जो इनमें देखने को मिलेगा। जैसे आज आप देखते हो, आज क्या देखते हो आप, एक नेशन स्टेट इंडिया जो है, तो इंडिया को आप कैसे डिफाइन करते हो कि हाँ टेरिटरी जो है कश्मीर से लगा के कन्याकुमारी तक, नॉर्थ ईस्ट में जो हमारे असम नागालैंड है वहां से लगा के सर क्रीक की लाइन जो है गुजरात में, वहां तक क्या है, सभी भाईचारे से जुड़े हुए हैं, ऑल आर इंडियंस। तो उसी तरह से नेशन स्टेट के आइडियाज इमर्ज हुए। अच्छा, नेशन स्टेट से पहले क्या हुआ करता था, मॉडर्न स्टेट। देखो इसमें बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि सर मॉडर्न स्टेट क्या है, नेशन स्टेट क्या है। हम दोनों चीजों को अल्टरनेटिवली यूज कर सकते हैं, लेकिन डिफरेंस होता है, वो डिफरेंस मैं आपको समझाता हूं। मॉडर्न स्टेट क्या है, तो मॉडर्न स्टेट में जैसे एक तरह से इंडस्ट्रीज वगैरह कहा जाना, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हुआ यूरोप में, पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इंडस्ट्रीज आ गई। अब इंडस्ट्रीज के आ जाने से क्या होता है कि स्टेट्स जो थे वो राजाओं के अंडर में थे, लेकिन मॉडर्न हो चुके थे, साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप हो गया था, मतलब वो साइंस में बिलीव करने लगे थे, ठीक है, उनके पास भी क्या इंडस्ट्रीज वगैरह आ गई थी, ये सारी चीजें तो हो गई थी। लेकिन हर मॉडर्न स्टेट नेशन स्टेट नहीं था, ये चीज ध्यान रखना है। मॉडर्न स्टेट्स नेशन स्टेट्स में क्या हुए, कन्वर्ट हुए हैं, ठीक है। तो the majority of its citizens and not only its ruler came to develop a sense of common identity and shared history और डिसेंट। अब क्या हो रहा है कि मॉडर्न स्टेट्स में स्टेट मॉडर्नाइज हो चुका था, मतलब ऐसा रहता है ना कि आपके पास पैसा आ गया लेकिन आप डेवलप नहीं हुए, आप पढ़े लिखे नहीं हो, पैसा है इसका मतलब आप डेवलप नहीं हो कि सिर्फ पैसे का क्या करोगे, अचार डालोगे। आपको उस पैसे से क्या करना होगा, अपने आप को डेवलप करना होगा, वर्ल्ड वाइड जो चीजें चल रही है उसको समझना होगा। दो तरह के लोग होते हैं ना, एक के पास खूब पैसा है, दूसरे के पास खूब ज्ञान है, तो ज्ञान और पैसा दोनों एक साथ चाहिए रहता है, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले रहा हूं। तो उसी तरह से क्या है कि मॉडर्न स्टेट्स की जब बात की जाती है तो मॉडर्न स्टेट्स में नो डाउट मॉडर्नाइजेशन आ गया था, लेकिन वही मॉडर्न स्टेट्स में जब नेशनलिज्म का आइडिया डेवलप हुआ ना, जब वहां के लोग, ठीक है, सिर्फ मतलब majority of its citizens not only its rulers. Modern state में रूलर को ऐसा लगता था कि हाँ ये मेरी टेरिटरी है, लेकिन जब वहां के सिटीजन्स ये मानने लगते कि ये हमारी टेरिटरी, हम लोग एक है, ठीक है, जरूरी नहीं कि हमें राजा रूल करे, हम खुद रूल कर सकते हैं इलेक्शंस के थ्रू या फिर कह सकते हैं इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू, तो वो नेशन स्टेट बनते हैं, ठीक है, वो नेशन स्टेट बनते हैं, ठीक, जब लोग अपनी एक शेयर्ड आइडेंटिटी, शेयर्ड हिस्ट्री को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा, बस खत्म बात, इतना आसान था कि क्या है कि जब लोगों के अंदर सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी आ गई, ठीक है, तो उन्होंने राजा को हटा दिया, खुद देश बना लिए और देश बन गया।
अब सवाल यहीं पे ये बनता है कि वाज इट सो इजी, क्या ये इतना आसान था कि बस लोग सो के उठे उन्होंने बोल दिया चलो नेशन स्टेट बनाएंगे और बन जाएगा? नहीं, इतना आसान नहीं था। इनफैक्ट नेशन स्टेट का जो आइडिया है ना, तो वो भी क्या है, डिबेटेबल है। आप किस चीज पे, किस चीज को बेसिस मानोगे, लैंग्वेज को, कल्चर को, हिस्ट्री को, किसको मानोगे? जैसे यहाँ पे अर्नेस्ट रेनन की बात की गई है, ठीक है। तो अर्नेस्ट रेनन की अगर हम बात करते हैं तो वो अपने एक ऐसे में लिखते हैं व्हाट इज अ नेशन, तो उसमें वो बताते हैं क्या कि नेशन सिर्फ लैंग्वेज, रेस, रिलीजन और टेरिटरी से नहीं बनता है। अब ये बॉक्स इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कुछ क्वेश्चंस इसमें से भी बन सकते हैं कि what is a nation state was the essay given by whom. तो अर्नेस्ट रेनन ध्यान रखना फ्रेंच फिलोसोफर थे, ठीक है। तो अब ये क्या बताते हैं कि नेशन जो है ना, नेशन स्टेट कैसे बनता है, हिस्ट्री के बेसिस पे बनता है कि आप जब एक कॉमन हिस्ट्री सभी लोगों के साथ शेयर करते हो, तो जिन लोगों के साथ आपने अपना हिस्ट्री शेयर किया, आपकी हिस्ट्री आपको क्या करती है, एक देश में कन्वर्ट करती है। तो what forms a nation is a debatable issue, ठीक है। उस पर आप अलग अलग लैंग्वेज से नेशन बनते हैं, रेस से बनते हैं, रिलीजन से बनते हैं, टेरिटरी से बनते हैं, हिस्ट्री से बनते हैं। बाकी जब आप क्या है इन सभी पैरामीटर में से किसी भी एक पैरामीटर को ऐसे मानने लगते हैं कि हाँ हम इससे जुड़े हुए हैं, और सिटीजन जब ये मानने लगते हैं तब नेशन स्टेट बनता है। आगे समझ में? तो ये नेशन स्टेट जो बनने का कह सकते हैं कि प्रोसेस चालू हुआ, तो उस प्रोसेस में नेशनलिज्म का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। नेशनलिज्म क्या होता है कि आप जब एक राष्ट्र बनाने की बात करते हो तो उस राष्ट्र के लिए जो राष्ट्रवाद आता है, ठीक है, राष्ट्रवाद मतलब क्या है, नेशनलिज्म, ठीक है। तो नेशनलिज्म क्या करता है, लोगों को जोड़ के रखता है। वो नेशनलिज्म से नेशन स्टेट्स बनते हैं। उसी चीज को क्या है बताया गया है, उसी चीज को इस चैप्टर में क्या किया गया है, पूरी तरह से डिस्कस किया गया है। तो nation state created a sense of collective identity. This commonness did not exist from time immemorial. और ये जो नेशन स्टेट के नाम पे कलेक्टिव आइडेंटिटी बनी ना, ये बहुत प्राचीन काल से नहीं बनी आ रही थी, ये over the period of time gradually develop हुई है। लोग एकजुट, देखो पहले मोनार्की थी क्या, तब भी लोग अपने आप को एकजुट पाते थे? नहीं पाते थे। लेकिन फिर लोग एकजुट क्यों पाने लगे, ठीक है। तो आप बोलोगे हाँ सर, मतलब आइडिया लगाओ खुद, नाइन्थ में पढ़ा आपने कि फिलोसोफर्स का एक इंपॉर्टेंट रोल हुआ। फिलोसोफर्स ने आइडिया दिया कि नहीं हमें ए, क्या करना चाहिए कि मोनार्क के अंडर में नहीं रहना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट के अंदर में रहना चाहिए, हमारी विल सुप्रीम होना चाहिए। ध्यान आ रहा है, रूसो, मोंटेस्क्यू वगैरह सब नाइन्थ में पढ़ा है आपने, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है कि ये कॉमननेस जो है ये टाइम इमेमोरियल हमेशा से प्राचीन काल से नहीं थी, ये ग्रेजुअली डेवलप हुई है। It was forged through struggles, through the actions of leaders and common people. And here is the point which I wanted to tell you. देखो, the most interesting thing about history is that in history facts and figure changes, ठीक है, but the theme remains a constant. कैसे कि आप देखोगे, आप इंडिया की बात कर लो, आप किसी भी देश की बात कर लो, कोई भी देश जब आजादी पा रहा है ना, तो उसमें आजादी पाने से पहले क्या है कि लोगों को आजादी की चाह चाहिए रहती है, और वो सभी लोग आजादी की चाह कैसे पा सकते हैं, तो थ्रू कॉमन स्ट्रगल्स, ठीक है, through the actions of leaders and through common people. तो आप जैसे यूरोप में लोग एकजुट हुए, वैसे इंडिया में भी लोग एकजुट हुए। यूरोप में लोग एकजुट हुए, रेवोल्यूशन आया, वहां से मोनार्की खत्म हुई। इंडिया में लोग एकजुट हुए, मतलब यहां पे हम क्या कहेंगे कि नेशनल मूवमेंट जो हमारा चला उससे फिर हमने आजादी पाई। तो हिस्ट्री में क्या हो रहा है, हिस्ट्री में सिर्फ समय बदलता है, हिस्ट्री में सिर्फ नाम बदलते हैं, हिस्ट्री में सिर्फ जगह बदलती, बाकी हिस्ट्री चलती एक ही मैनर में है।
थीम्स वही होती है। कनेक्ट कर पा रहे हो मेरी बात को? ठीक है, तो उसी तरह से क्या है कि नेशन स्टेट जो है, नेशन स्टेट बनाना आसान नहीं था, ये टाइम इमेमोरियल से एग्जिस्ट नहीं करते थे, तो gradually with the common struggles, ठीक है, कॉमन एक्शंस, लीडर्स एकजुट होते चले गए और राष्ट्र बनते चले गए। And this is the theme of the chapter, और यही थीम है चैप्टर की। हम पढ़ेंगे कि यूरोप में ये nationalism, यूरोप में जो नेशन स्टेट्स का फॉर्मेशन है ये कैसे हुआ, ठीक है। तो the diverse processes through which nation states and nationalism came into being in 19th century Europe, this is the theme which we are going to study in this chapter. पूरी की पूरी कहानी जो है इसी चीज पर बेस्ड है। अब मैं उम्मीद करता हूं आपको एक बड़ी पिक्चर जो है इस चैप्टर की वो क्लियर हो गई है कि आखिरकार हम क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एक बड़ी पिक्चर क्लियर हो गई। अब देखो अगली कहानी क्या है, हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे। तो ये जो पूरी कहानी मैंने आपको थीम समझाई है ना कि nationalism, नेशन स्टेट यूरोप में किस तरह से इमर्ज हुए, तो उसे हम इन टॉपिक्स के थ्रू पढ़ेंगे कि सबसे पहले जो फर्स्ट एक्सप्रेशन ऑफ nationalism है वो फ्रेंच रेवोल्यूशन से आया। फ्रेंच रेवोल्यूशन से जो आइडियाज निकले, नेपोलियन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, नेपोलियन कोड के बारे में पढ़ेंगे, नेपोलियन की हार के, क्यों हुई, नेपोलियन को लोगों ने शुरुआत में welcome किया, बाद में नेपोलियन को बोला चलो भागो, ठीक है, तो वो सब क्यों हुआ, ठीक है। तो दो फ्रेंच रेवोल्यूशन उससे जुड़े हुए एसोसिएटेड इश्यूज है वो इस टॉपिक में पढ़ेंगे हम। फिर क्या होता है देखो, तो वही वाली बात है कि यूरोप जो है, तो यूरोप तो क्या एक मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर की तरह था कि यहाँ पे ये राजा, यहाँ पे बर्बन किंग, यहाँ पे ब्रिटानिया किंग, मतलब जस्ट राइमिंग बना रहे हैं, ठीक है। तो क्या है कि अलग-अलग राजा हुआ करते थे, तो वो यूरोप में अलग-अलग नेशंस कैसे बने, nationalism कैसे आया, तो उसके लिए हमें बैकग्राउंड समझना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी खिलाड़ी अगर खिलाड़ी बन पा रहा है तो ऐसा थोड़ी ना कि बस उसने बैट उठाया और क्रिकेटर बन गया वो, उसके पीछे क्या आप ये भी देखो मेहनत कैसे की है। तो वही चीज है कि अगर यूरोप में nationalism फैला है, नेशन स्टेट्स का आइडिया इमर्ज हुआ है, तो वो कैसे हुआ? The aristocracy and the new middle class, ठीक है, the aristocracy and the new middle class, background समझेंगे कि एरिस्टोक्रेटिक क्लास थी, न्यू मिडिल क्लास का आना हुआ, ठीक है। What did liberal nationalism stand for? अब कहीं ना कहीं nationalism में लिबरलिज्म का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो लिबरलिज्म क्या है, लिबरल nationalism क्या है, वो सारी चीजें क्या है इस टॉपिक में पढ़ेंगे हम। फिर न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815, तो देखो ये सारे टॉपिक्स आपस में जुड़े हुए हैं। अब क्या हो रहा है कि लिबरल nationalism क्या होता है, लिबरल nationalism डेमोक्रेसी पर बेस्ड था, ठीक है, इलेक्टेड गवर्नमेंट पर बेस्ड था। तो क्या इलेक्टेड गवर्नमेंट आ गई, बस आइडिया आया और गवर्नमेंट आ गई? नहीं, जो कंजर्वेटिज्म था ना, जो कंजर्वेटिज्म था मतलब जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के पहले जो आइडियाज थे वो अपनी पावर इस तरह से इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे, ठीक है, दे बाउंस्ड बैक, तो वो लोग फिर से पावर में आते हैं। न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815, क्या वो फिर हमेशा के लिए सस्टेन कर जाते हैं? नहीं कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको अपोज करने के लिए रेवोल्यूशनरी क्लास आती है, गुजिपी मजीनी के बारे में पढ़ेंगे, ट्रीटी ऑफ वियना के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स मैं आपको बताते चल रहा हूं कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो दी रेवोल्यूशनरीज के बारे में हम जैसे पढ़ेंगे, देखो कहानी जैसी जुड़ी हुई है कि French revolution, idea of liberals, ठीक है, लिबरलिज्म, लिबरल nationalism, ये आइडियाज इमर्ज हुए, ठीक है। और उससे पहले बैकग्राउंड समझना है तो सोसाइटी में एरिस्टोक्रेसी थी, ठीक है, एरिस्टोक्रेटिक क्लास थे, न्यू मिडिल क्लासेस थी, और उस वो जो लिबरल nationalism का आइडिया फैला तो वो आइडिया जो इमर्ज हुआ उस आइडिया को एक बार क्या होता है ग्रहण भी लगता है, न्यू कंजर्वेटिज्म रीजन का जो रिजीम है वो वापस भी आता है। फिर क्या होता है, रेवोल्यूशन स्टार्ट होते हैं, तो रेवोल्यूशनरी क्लास जो है फिर रेवोल्यूशन को स्टार्ट करेगी। तो दी एज ऑफ रेवोल्यूशन, ठीक है, तो अब क्या होता है, जिस तरह से रेवोल्यूशनरीज को एक बार सप्रेस कर दिया जाता है तो दे आल्सो बाउंस बैक, ठीक है। तो एज ऑफ रेवोल्यूशन में हम देखेंगे कि कहां कहां रेवोल्यूशन हुआ। तो फ्रांस के साथ में फिर यहां पे एक स्टेटमेंट निकल के आता है, when France sneezes rest of the Europe catches cold. तो वो फ्रांस किस तरह से स्नीज करता है पूरे यूरोप में, कैसे फिर से एक बार क्या होता है कि nationalism की, लिबरलिज्म की लहर दौड़ आ, लगा देती है, वो सब कुछ। The romantic imagination and the national feeling. तो अब जो हम बात कर रहे थे ना कि देश कैसे बनते हैं, तो कॉमन स्ट्रगल वगैरह वो सारी चीजें तो है ही, कॉमन कल्चर जो है, तो जोहान गॉटफ्रेड का एक आइडिया देखेंगे हम कि कैसे कल्चर से देश बनते हैं, लैंग्वेज का पोलैंड के केस में एग्जाम्पल देखेंगे, रोमांटिक इमेजिनेशन क्या है, ठीक है, रोमांटिसिज्म क्या है, आइडियोलॉजी है, तो वो सारा सब कुछ हम यहां पढ़ेंगे। फिर क्या है, एज ऑफ रेवोल्यूशन पढ़ रहे हैं ना, तो वो रेवोल्यूशन जो है तो किस तरह से एक फ्रांस का रेवोल्यूशन देखेंगे हम 1848 का, हंगर हार्डशिप पॉपुलर रिवॉल्ट के अंदर में। फिर 1848 दी रिवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स, तो यहां जर्मनी के केस में देखेंगे कैसे जर्मनी में एक फेल्ड अटेम्प्ट फॉर रेवोल्यूशन होता है, फेल्ड अटेम्प्ट फॉर डेमोक्रेसी होता है, वो सारी चीजें हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। उसके बाद में ठीक है, उसके बाद में जैसे देखो ये क्या है, the making of Germany and Italy. तो अब क्या है कि the rise of nationalism in Europe पढ़ रहे हैं। यूरोप क्या है, तो Europe is made up of different nations. तो जैसे आप ये यूरोप को देखेंगे ना, तो इस यूरोप में आप जर्मन यूनिफिकेशन की कहानी पढ़ोगे, इटली में किस तरह से यूनिफिकेशन हुआ उसकी कहानी पढ़ोगे, स्ट्रेंज केस ऑफ ब्रिटेन की अगर हम बात करें तो यूनाइटेड किंगडम जो है, ठीक है, तो वो हम कहानी पढ़ेंगे। तो ये क्या है, एक एक करके सारी चीजें जो है यूरोप के अंदर जो बड़े बड़े नेशन, जो नेशन आज दिख रहे हैं, ये नेशन कैसे बने, तो इनका unification, Germany, Italy, United Kingdom, इनका यूनिफिकेशन आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो Germany, can the army be the architect of nation, तो यहां पे हम जैसे देखेंगे कि जो रूलिंग क्लास थी वही क्या करती, यूनिफिकेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जर्मनी के केस में भी, इटली के केस में भी। Strange case of Britain, strange क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि यहां पे इतना खून खराबा नहीं हुआ है, तो वो भी कहानी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो ये तो स्टोरी लाइन वाली चीज हो गई है, मतलब कि यहां से अगर आप चैप्टर देखोगे पूरा तो ये स्टोरी लाइन हो गई कि कहां क्या हुआ। अब उसके बाद में क्या है, वही वाली बात है बस कि देश को आजाद करवा देने से देश देश नहीं बन जाता है। जैसे हम इंडिया की बात करें कि ब्रिटिशर्स के चले जाने से हम कंट्री नहीं बन गए, जब लोग आपस में एकजुट होने लगे, जब लोग आपस में एक दूसरे से भाईचारे से रहने लगे, तब हम देश बने ना। तो visualising the nation, visualising the nation में यहाँ पे एलेगरी की बात पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो विजुअलाइजिंग द नेशन में हम वाला टॉपिक पढ़ने वाले हैं, and nationalism and imperialism, the most important topic I guess, ठीक है। अधिकतर बच्चों को कंफ्यूजन रहता है इस टॉपिक में, तो इसे बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे कि नेशनलिज्म तो हम पूरे चैप्टर में पढ़ लिए, लेकिन यही नेशनलिज्म जब इंपीरियलिज्म के साथ में जुड़ जाता है, जब एक देश अपने आप को तो देश बना लेता है लेकिन दूसरे देश के ऊपर डोमिनेंस करने की स्टैब्लिश डोमिनेंस स्टैब्लिश करने की कोशिश करता है, तो उसके इंपैक्ट क्या हो सकते हैं, Balkan region, first world war, वो पूरी कहानी। तो इनफैक्ट मतलब अगर आप देखोगे इन शॉर्ट, अगर समझे हम चीजों को, तो क्या हो रहा है कि आप वर्ल्ड हिस्ट्री जो है ना, एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव के साथ में पूरी की पूरी वर्ल्ड हिस्ट्री जो है इस प्यारे से चैप्टर में पढ़ सकते हो, ठीक है, और पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो एक एक करके सारे टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। आई होप आपको फ्रेडरिक सूरियो की इस इमेज का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिल गया है, वो हमने डिस्कस कर लिया, हमने आपको चैप्टर की थीम बता दी और ये भी बता दिया कि हम कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे the French Revolution and the idea of nation. The French Revolution and the idea of nation. Topic को अच्छे से समझना। पिछले Video में मैंने आपको एक पूरी कहानी बता दी है कि आखिरकार चैप्टर किस बारे में है। अब देखिए टॉपिक क्या कह रहा है, दी फ्रेंच रेवोल्यूशन एक चीज, द आइडिया ऑफ नेशन दूसरी चीज, और जो तीसरी चीज छुपी हुई है वो क्या है, rise of nationalism in Europe. तो आपको रूट्स समझना होगा कि यूरोप की अगर हम बात करते हैं तो सेवनटीन्थ सेंचुरी, एटीन्थ सेंचुरी, उस टाइम पीरियड में यूरोप को आप जैसे देखोगे तो क्या है, जो हमने अभी पिछले Video में पढ़ क्या है, मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर्स हुआ करते थे कि हाँ यहाँ पे बोर्बन डायनेस्टी है, यहाँ पे दूसरी डायनेस्टी है, ठीक है, सारी डायनेस्टी इस तरह से रूल करा करती थी। क्या है, नेशन एग्जिस्ट नहीं करते थे। अब लेकिन क्या हो रहा है कि जो फर्स्ट एक्सप्रेशन ऑफ nationalism है ना, the first clear expression of nationalism emerged with the French Revolution of 1789। 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन होता है। इसके बाद में क्या है कि जो आइडिया ऑफ नेशन है, ठीक है, the first clear expression of nationalism जो है, राष्ट्र जो है, राष्ट्र से जुड़ी हुई जो भावनाएं है, राष्ट्रवाद जो है, वो सारी चीजें कब इमर्ज होती है, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में। अब यहां पे दो मिनट के लिए पॉज करते हैं और चीजों को कनेक्ट करते हैं। आपने क्लास नाइन्थ में chapter 1 पढ़ा है फ्रेंच रेवोल्यूशन, हाँ मतलब सच में पढ़ा है, ऐसे नहीं सोचना ना क्या पढ़ा था गजनियों की तरह, ठीक है। क्लास नाइन्थ में आपने जो फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा है तो उसमें आपने क्या सीखा, उसमें आपने यही देखा ना कि जनता जो है वो पूरी एक साथ आती है, वो क्या करती है, जो मोनार्की है, जो एक तरह से कह सकते हैं monarchy was not answerable to the people, ठीक है, they were not paying proper attention to the people, जो सबसिस्टेंस क्राइसिस डेवलप होता है, स्थिति पूरी खराब थी। उसके साथ साथ में जो फिलोसोफर्स थे उनके आइडियाज कहीं ना कहीं लोगों को ये जागरूक कर रहे थे कि क्यों एक इंसान बाय बर्थ सिर्फ आपका राजा बनते आ रहा है, आप लोगों को चूज करना चाहिए कि आपका रिप्रेजेंटेटिव कौन हो। इस तरह से democratic ideas, republic ideas, modern liberal ideas जो है वो इमर्ज होते हैं और उसके चलते क्या किया जाता है, उसके चलते जो मोनार्की है उसको ओवरथ्रो किया जाता है और एक डेमोक्रेटिक सिस्टम, ठीक है, फ्रांस क्या बनता है कि रिपब्लिक कंट्री बनता है, मतलब एक ऐसा कंट्री बनता है जहां हेड ऑफ द स्टेट जो होगा, ठीक है, ही और she will be elected by the people, ठीक है, जनता जनार्दन जो है वो चूज करेगी। तो इस तरह से क्या है कि ये लोगों का एकजुट होना, लोगों में आपस में एक दूसरे के बीच में फ्रेटर्निटी डेवलप होना, भाईचारा डेवलप होना, वो क्या था, वो एक first clear expression of nationalism था जो फ्रेंच रेवोल्यूशन से आया था। कनेक्ट कर पा रहे हो ना? तो the French Revolution led to the transfer of sovereignty. Transfer of sovereignty मतलब क्या है कि डिसीजन मेकिंग पावर जो है ना वो क्या है, ट्रांसफर हो जाती है फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में। फ्रेंच रेवोल्यूशन के पहले तक डिसीजन कौन लेता था, राजा, अपनी मर्जी से। अब लेकिन क्या हो रहा है कि जो डिसीजन लेने की पावर है it shifted to the body of people, ठीक है, it shifted to the body of citizen. अब ये बॉडी ऑफ सिटीजन में पावर आना ये क्या दर्शाता है, ये एक तरह से डेमोक्रेटिक रिपब्लिक नेचर को दर्शाता है कि सोसाइटी जो है, सोसाइटी किस तरफ जा रही है, डेमोक्रेसी की तरफ जा रही है, सोसाइटी एक देख रही है अपने आप को, एक देख रही है मतलब क्या है, नेशनलिज्म जो है, नेशनलिज्म स्ट्रांग हो रहा है, ठीक है। तो अब आपको टॉपिक समझ में आया, the French Revolution and the idea of nation, इस चीज को कनेक्ट करना है। और ये जो ट्रांसफर ऑफ पावर की बात की जा रही है फ्रेंच रेवोल्यूशन से, तो फ्रेंच रेवोल्यूशन से ट्रांसफर ऑफ पावर कैसे हुआ? तो मोनार्की जो थी, ठीक है, लुइस 16 जो था, ध्यान आया कुछ, उसके, उससे पावर किसके पास चलेगी? बॉडी ऑफ फ्रेंच सिटीजन। ये बॉडी ऑफ फ्रेंच सिटीजन क्या थी? नेशनल असेंबली, ध्यान आ रहा है, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि French revolution became the benchmark, वो एक बेंचमार्क बन गया कि हाँ इसके बाद से पावर जो है वो जनता के पास चलेगी, जनता जो है वो डिसाइड करेगी कि देश क्या है, देश का देश हित क्या है, ठीक है, ये, ये सारी चीजें। अब देखो यहाँ पे एक सवाल है सीधा सा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, लोगों ने क्या है बेस्टाइल फोर्ट पे हमला किया, वो सारी चीजें होती है, ठीक है। यहाँ पे एक सवाल ये आता है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन में शिफ्ट ऑफ पावर तो हो गया, जनता के पास पावर आ गई है, लेकिन बात वही है कि सिर्फ लोगों के पास पावर आ जाने से नेशन स्टेट्स थोड़ी ना बन जाएंगे। लोगों के पास पावर आ जाने से लोग जो है नेशनलिज्म की फीलिंग में लोटपोट थोड़ी ना हो जाएंगे, ठीक है। आपको उनके अंदर sense of collective identity develop करवाना पड़ेगा। सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी मतलब क्या है कि मैं और मैं मतलब मान लो कि मध्य प्रदेश में रह रहा हूं, कोई कहां रह रहा है, नागालैंड में रह रहा है, कोई गुजरात में रह रहा है, कोई केरला में रह रहा है, कोई कश्मीर में रह रहा है। हम सभी एक दूसरे से जुड़े हुए कब पाएंगे? जब हम एक दूसरे से कनेक्टेड फील करेंगे ना। तो वही सवाल है कि आपने क्या करा, फ्रेंच रेवोल्यूशन से पावर जनता के पास ले आए, शिफ्ट ऑफ पावर देखने को मिला, बोलो हाँ, ठीक है, शिफ्ट ऑफ पावर देखने को मिला, but how the sense of collective identity among the French people was created, and this is the question कि आपने लोगों के बीच में वो एकजुटता जो है, ठीक है, लोगों के बीच में वो फ्रेटर्निटी जो है, जो भाईचारा है, वो कैसे स्टैब्लिश किया। अब यहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं, सुनो मेरी बात बहुत अच्छे से, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो यही बन जाएगा कि how the sense of collective identity among the French people was created, ठीक है, what are the steps taken after the French Revolution to create a sense of collective identity, ठीक। एमसीक्यू पे, थ्योरी बेस्ड पे जिस तरह से क्वेश्चन बन सकता है, सभी तरह से क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए फ्रेम किया जा सकता है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको तो सिर्फ कंसेप्ट पकड़ना है, आपको बहुत अच्छी तरह से चीजों को समझ लेना, क्वेश्चन कहीं से भी बना लो फिर, ठीक है। अब देखो एक चीज और बताता हूं मैं, आप नेक्स्ट चैप्टर पढ़ोगे rise of nationalism, मतलब जो नेशनलिज्म इन इंडिया वाला चैप्टर है, तो उसमें भी आप वही पढ़ने वाले हो। मतलब क्या है कि देश आजाद हो गया, ब्रिटिशर्स को मार पीट के भगा दिया हमने, अब लेकिन क्या है कि ब्रिटिशर्स चले गए, लेकिन जो लोग यहां रह रहे हैं वो एकजुट कब होंगे, ठीक है, वो अपने आप को आपस में जुड़ा हुआ कब पाएंगे? क्यों? क्योंकि कोई बोलेगा हम तो कश्मीर से, कोई बोलेगा हम तो केरला से, तो उनके बीच में भी तो कलेक्टिव आइडेंटिटी लाना होगा। तो यही चीज आप कहां पढ़ोगे, नेशनलिज्म इन इंडिया वाले चैप्टर में। और यही चीज मैं समझाना चाहता हूं कि हिस्ट्री जो है ना वो एक पैटर्न में दौड़ लगा रही होती है। मतलब समय के साथ में क्या होगा कि हाँ कुछ सेवनटीन सेंचुरी में हुआ, कुछ ट्वेंटियथ सेंचुरी में हुआ, ठीक है, लेकिन जो मतलब क्या बदला, टाइम बदला है, लोग बदले, जगह बदली, लेकिन जो थीम है ना, थीम तो वही रहती है कि आप देश आजाद करवा लोगे, लेकिन देश में लोगों को एकजुट भी करवाना होगा। तो वही यहां पे भी है कि फ्रांस में शिफ्ट ऑफ पावर हो गया, फ्रांस मोनार्क से आजाद हो गया, लेकिन फ्रांस में वो सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी कैसे फोर्ज करी उन्होंने, वही चीज हम यहां पढ़ते हैं। देखो तो the ideas of La Patria, ठीक है, एंड ले सिटियन Emphasize the notion of united community enjoying equal rights under a constitution. अब ला पैट्रिया मतलब क्या है, फादरलैंड, जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता है हमारी, तो वैसे ही फ्रांस पिता है उनके, तो वो किस, आ, कहानी है यहाँ पे। तो भारत माता जो है, तो अब भारत माता से किसी को दिखी नहीं है कि कहां जा रही है, लेकिन हम क्या करते हैं उस आइडिया के थ्रू, उस एब्स्ट्रैक्ट आइडिया के थ्रू आपस में कनेक्टेड फील करते हैं कि we do have a holy figure which is Bharat Mata, ठीक है। तो वैसे ही क्या इन्होंने ला पैट्रिया की जब बात करी फादरलैंड की, तो वो क्या है, अपनी पूज्य भूमि की तरह उसको मानने लगे फ्रांस को लोग, ठीक है। तो the idea of La Patria ले सिटियन, मतलब कोई फर्स्ट स्टेट नहीं, कोई सेकंड स्टेट नहीं, कोई थर्ड स्टेट नहीं, सब क्या है, सब फ्रांस के नागरिक हैं। तो उससे समानता आई, लोग आपस में क्या है, मैं भी नागरिक, तू भी नागरिक, नागरिक नागरिक, भाई भाई, ठीक है। तो उस तरह की कहानी को क्या किया गया, आ, बुना गया। तो idea of La Patria le citoyen emphasize the notion of united community enjoying equal rights under the constitution. और ये सारे लोग जो रहेंगे, सारे सिटीजन जो रहेंगे, इन सबको इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगा, ठीक है, इक्वल राइट्स मिलेंगे अंडर अ कॉन्स्टिट्यूशन। तो इस तरह की बात की गई जिससे लोग क्या है, यूनाइटेड फील करें, ठीक है। A new French flag, a tricolour was chosen to replace the formal, former royal standard. अब पहले क्या था कि मोनार्क जो हुआ करता था, मोनार्क का फ्रांस तो मोनार्क का झंडा, अब क्या है, मोनार्क गया तो मोनार्क का फ्लैग भी गया। नया ट्राई कलर फ्लैग जो है, तो ये जैसे देख रहे हो, ठीक है, these are the national colour of France, ये नेशनल फ्लैग जो है तो फ्रांस के नेशनल कलर को दर्शाते हैं एक तरह से, ठीक है। तो न्यू ट्राई कलर फ्लैग जो है, न्यू फ्रेंच फ्लैग जिसे कहेंगे, वो क्या रिप्लेस करता है जो फॉर्मर रॉयल स्टैंडर्ड वाला फ्लैग हुआ करता था। तो अब इससे क्या है कि सारे लोग एक ही फ्लैग के टुवर्ड्स क्या करेंगे, जैसे अब हमारा भी फ्लैग है, तिरंगा है, तो तिरंगा को देख के क्या है हमारे मन में एक रिस्पेक्ट कह सकते हैं कि अब वो तिरंगा कोई भी देख रहा हो, कश्मीर से लगा के केरला तक, नागालैंड से लगा के सरक्रीक गुजरात तक, ठीक है, सभी लोग क्या करेंगे, एक sense of collective identity nation वाली, nationalism वाली आएगी ना, वही चीज यहां पे भी की गई है। The state general was elected by elected by the body of active citizen and rename the National Assembly. अब क्या हो रहा है, जैसे पहले भी यहाँ पे क्या होता है, आप French revolution class nine chapter 1 थोड़ा रिकॉल करो, ध्यान करो, मुझे पता है आप बोलोगे सर टेंथ का ध्यान नहीं रहता, नाइन्थ पे कहाँ ले जा रहे हो, लेकिन ऐसे ही तो पढ़ना है हमें कि जो पढ़ के आए उसको कनेक्ट करो। देखो तो आपको ध्यान हो तो पहले स्टेट जनरल की मीटिंग हुआ करती थी, थर्ड स्टेट को क्या है बोलते थे बैठ जाओ यहाँ पे, ठीक है, राइट्स वाइट्स नहीं देते थे। लेकिन अब क्या हो रहा है कि आप जैसे देखोगे तो जो स्टेट जनरल होता था ना, इलेक्ट अब भी हो रहा है, लेकिन अब क्या कर रहे हैं, एक्टिव सिटीजन जितने भी हैं, अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट के लोग एंजॉय कर रहे हैं राइट्स, थर्ड स्टेट के लोगों को भी राइट दिया है, एक्टिव सिटीजन जो थे, नो डाउट कि अभी एकदम इक्वालिटी नहीं है, एक्टिव पैसिव सिटीजन हुआ करते थे जिसमें सिर्फ वोटिंग राइट किसको दिए जाते थे, एक्टिव सिटीजन को ही दिया जाता था, ठीक है। तो नो डाउट एकदम परफेक्ट इक्वालिटी नहीं है, लेकिन क्या हो रहा है कि वो स्टेट जनरल जो था तो उसको रिप्लेस करके नेशनल असेंबली बना दिया गया, जिसमें कहीं ना कहीं सभी लोगों का क्या रहता था, सभी स्टेट्स के लोगों का पार्टिसिपेशन रहता था।
Whether it is from first state, second state और थर्ड स्टेट, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, new hymns were composed, oaths taken, martyrs commemorated, all in the name of nation. अब क्या है, जैसे आप देखते हैं ना कि देश जो होता है तो राष्ट्रगान होता है, राष्ट्रगीत होता है, ये सारी चीजें क्या कर रही है, ये आपको जोड़ रही है, ठीक है। Everything is done in the name of nation, हर चीज राष्ट्र के नाम की जा रही है, ठीक है। जो लोग शहीद हुए थे उनको क्या किया गया, कॉमेमोरेट किया गया, सलामी दी गई एक तरह से, हाँ इन्होंने फ्रांस को मोनार्कियल सिस्टम से आजादी दिलाने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, ठीक है। चौराहे पे चबूतरे बना दिए गए उनके, तो ये सारी चीजें की गई है, ठीक। तो ये सब कुछ हो गया। उसके बाद क्या है, centralised administrative system was put in the place and it formulated uniform laws for all citizens within its territory. पहले क्या था कि राजा जो है, राजा ने फिर क्या, क्या करके रखा कि ये पूरा फ्रांस था तो इस फ्रांस में कहीं किसी को एक फ्यूडल लॉर्ड बना के बैठा दिया कि तू इतनी टेरिटरी संभाल, उसके अलग लॉ थे, इसके अलग लॉ थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो रहा था कि कुछ भी यूनिफॉर्म नहीं था। अब क्या है, अब जब उन्होंने एक नेशन बना लिया ना, नेशनलिज्म की फीलिंग के चलते, अब देखते हो रेवोल्यूशन आता है, रेवोल्यूशन आने के बाद में मोनार्की हटा देते हैं, नेशनल असेंबली अपना काम करेगी। तो उन्होंने जब अपना एक सिस्टम बनाया पूरा, तो उस सिस्टम को उन्होंने एक सेंट्रलाइज्ड कह सकते हैं कि कैरेक्टर देने की कोशिश करेगी। सब कुछ क्या है इस टेरिटरी के अंदर, जब ये टेरिटरी एक है, टेरिटरी के लोग एक है, तो सब कुछ क्या होगा, सेंट्रलाइज्ड होगा। तो एक सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को क्या किया गया, लाया गया, स्टैब्लिश किया गया, ठीक है, जहां पे यूनिफॉर्म लॉज होंगे हर सिटीजन के लिए। जैसे आप जीएसटी को देखते हो तो वो क्या है, वो एक आइडिया ऐसे है ना कि वन नेशन वन टैक्स, ठीक है। तो वही आइडिया है कि यूनिफॉर्मिटी और यूनिफॉर्मिटी के साथ साथ यूनिटी फोर्ज करने का प्रयास होता है, ठीक है। तो मैं वही कह रहा हूं कि हिस्ट्री में हर हर चीज जो है वो पैटर्न एक ही चलता है, बस समय, लोग, नाम, ये सारी चीजें बदलती है, ठीक है। तो ये कदम उठाया गया। अब ये सारा क्यों पढ़ रहे हैं हम, ये पढ़ रहे हैं कि कैसे फ्रांस में यूनिटी लाई गई, ठीक है, कैसे फ्रांस में सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी लाई गई है। ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, इसको भी हम लास्ट में और जोड़ेंगे कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से कैसे दूसरे कंट्रीज जो है उनमें nationalism europe में फैलना चालू होता है, वो हम अभी और आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं कि कैसे sense of collective identity France में फ्रेंच रेवोल्यूशन के आने से फोर्ज होती है, ठीक। Internal custom duties and dues were abolished and the uniform system of weight and measurement was adopted. वही वाली चीज है क्या कि इंटरनल कस्टम ड्यूटीज जो हुआ करते थे कि यहां से यहां जाने पे टैक्स, यहां से यहां जाने पे टैक्स, उन्होंने बोला कि नहीं, एक देश एक टैक्स, जीएसटी जैसा कंसेप्ट, ठीक है, एक देश एक टैक्स, जितने भी कह सकते हैं कि क्या लगते थे ड्यूज वगैरह लगते थे, सबको अबॉलिश करके उन्होंने uniform system of weight and measurement. अब ये बड़ी दिक्कत हुआ करती थी, आगे और पढ़ोगे आप क्या दिक्कत हुआ करती थी, सबसे बड़ी दिक्कत कि आप क्या कर रहे हैं कि इस जगह से इस जगह जा रहे हैं, सामान लेने गए, तो यहां पे एक किलो का मतलब कुछ और होता है, यहां पे एक किलो का मतलब कुछ और होता है, यहां गए तो यहां एक किलो का मतलब कुछ और होता है, कहीं मार्कर में एक किलो सामान मिल जाएगा, कहीं जाओगे तो मार्कर में पचास ग्राम सामान मिलेगा, ठीक है। तो क्योंकि uniform system of weight and measurement नहीं हुआ करता था, तो उसके चलते क्या है, लोग जो थे, ट्रेडर्स जो थे, खास करके उन्हें बड़ी दिक्कत आती थी। तो उन्होंने बोला हटाओ सारी चीजें, एक देश एक जैसा सिस्टम, यूनिफॉर्मिटी लाने की कोशिश की गई है, ठीक है। फिर क्या है, रीजनल डायलेक्ट्स वर डिस्करेज्ड। अब देखो लैंग्वेज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती थी। क्या होता था कि फ्रांस के अंदर भी जैसे अब क्या हो रहा है कि यहाँ के लोग कोई एक लैंग्वेज बोल रहे हैं, यहाँ के लोग कहीं एक लैंग्वेज बोल रहे हैं, यहाँ के लोग कहीं एक लैंग्वेज बोल रहे हैं। तो उन्होंने बोला रीजनल डायलेक्ट्स को डिस्करेज करो, एक लैंग्वेज थोप दी जाए, ठीक है, as it was spoken and written in Paris became the common language of the nation. तो फ्रेंच की बात की जा रही, फ्रेंच जो कि पेरिस में बोली जाती थी, लिखी जाती थी, अलाइट लैंग्वेज मानी जाती थी, तो फ्रेंच को क्या है, नेशनल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया उन्होंने बोला। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि सर सिविक्स में कुछ हम और पढ़ के आए हैं, सिविक्स में हम क्या पढ़ते हैं कि इस तरह से कुछ भी इंपोजिशन ना हो, लेकिन यहाँ हम जो देख रहे हैं तो सब कुछ उल्टा हो रहा है, तो ये तो क्या होगा आगे जाके एक तरह से कंट्री के डिसइंटीग्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। नहीं, दोनों दोनों फैक्टर रहते हैं। क्या हो रहा है कि जब अननेसेसरी इस तरह से इंपोजिशन होता है ना, तो वो क्या होता है, काउंटर प्रोडक्टिव हो जाता है। लेकिन यहां आप क्या देख रहे हैं कि सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी लाने के लिए कि लोग एकजुट महसूस करें, ठीक है, उसके लिए सारा सब कुछ किया जा रहा है। खैर हम उस डिबेट में ना घुसे, हमें क्या ध्यान रखना है, हमें इतनी चीज ध्यान रखना है कि हाँ, these were some of the steps taken under France after the French Revolution to create a sense of collective identity. लोग आपस में जुड़े रहे, ठीक है, लोग आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड फील करें, उस चीज को ध्यान में रखते हुए ये सारे स्टेप्स लिए गए थे। इज दैट क्लियर? आया समझ में? तो these were the steps taken under French Revolution, after the French Revolution. Clear है? अब जैसे क्या है कि ये एक एक इमेज जो है ना, तुमको पढ़ते चला करो, ऐसा नहीं बस बुक पढ़ ली, वीडियो देख लिया, काम खत्म हो गया, हर चीज को पढ़ते चला करो। अब जैसे क्या है, the cover of German almanac design by the journalist Andreas Rebmann, ठीक है, इन 1798। 1798 मतलब क्या है, फ्रेंच रेवोल्यूशन हो चुका है। देखो कहानी समझना, हर डेट जो लिखी रहती है ना तो याद नहीं रखना आपको हर डेट, लेकिन उस डेट को थोड़ा कंपेयर जरूर कर लिया करो, एनालाइज जरूर कर लिया करो। तो अब क्या हो रहा है कि इस टाइम पीरियड तक फ्रांस में रेवोल्यूशन आ चुका था, 1789 में ही आ गया था। तो ये वाला फोटो देखोगे आप, तो ये क्या है कि जो बेस्टाइल फोर्ट था, ध्यान है क्लास नाइन में पढ़ा है, उसके बेस्टाइल प्रिजन जो थी, तो वहां पे क्या होता है, हमला हो जाता है, ठीक है, प्रिजन पे हमला हो जाता है, तोड़फोड़ मचा दी जाती है, और यही this point mark the beginning of French Revolution. French Revolution यहीं से स्टार्ट हुआ था। तो जर्मन एल्मेनैक जो होता है, एल्मेनैक एक तरह का क्या होता है, कैलेंडर टाइप होता है, ठीक है, रिलीजियस कैलेंडर टाइप का। तो उसके ऊपर कवर पेज पे क्या है, जो एंड्रेस रेबमैन थे ना, एक जर्नलिस्ट थे, उन्होंने ये इमेज बनाई और इस इमेज के थ्रू उन्होंने क्या दर्शाया, क्या ये क्या हो गया, फ्रांस में जिस तरह से उत्पात मचा था ना, वैसे ही क्या होगा, ये जो जर्मनी है, जर्मनी की एक सिटी का एक तरह से फोर्ट को दर्शा रहा है, ठीक है, जर्मनी की एक सिटी के फोर्ट को दर्शा रहा है। तो ये क्या दर्शा रहे हैं, ये दर्शा रहे हैं कि हाँ फ्रांस की बारी आ गई है, मतलब फ्रांस का टर्न खत्म, अब जिस तरह से फ्रांस में चेंज आए वैसे ही क्या होंगे, जर्मनी में भी आएंगे। तो people were willing for that, ठीक है, people were demanding that the symbol of, अब देखो ऐसा नहीं कि किले से दुश्मनी थी, दुश्मनी क्या थी कि हाँ ये सिंबल है किस चीज का, मोनार्की का, या फिर कह सकते हैं एब्सोल्यूट इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, जो आप अभी पिछले वीडियो में पढ़ के आए, तो वही चीज को कंपेयर करते हुए बता रहे हैं, ठीक है। तो applying the illustration in the slogan the people must seize their own freedom, ठीक है। तो रेबमैन क्या लिख रहे हैं, the people must seize their own freedom. तो जिस तरह से फ्रांस में लोगों ने अपनी आजादी पाई है, वैसे ही जर्मनी में भी लोग अपनी आजादी खुद ही पाए।
ठीक है, तो this was the story, this was the story. आगे समझ में, अब आगे अगर बढ़े तो देखो जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, फ्रेंच रेवोल्यूशन हो गया, ट्रांसफर ऑफ पावर हो गया। ट्रांसफर ऑफ पावर होने के बाद में फ्रांस पहला नेशन स्टेट बना ऑफ इट्स ओन, मतलब अपने टाइप का एक पहला नेशन स्टेट बना कि जहां पे रिपब्लिक सिस्टम है, डेमोक्रेसी है, ठीक, लोग आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वो सारे स्टेप्स जो हमने देखे अभी। तो अब फ्रेंच रेवोल्यूशन का ऑब्जेक्टिव क्या था? देखो, the revolutionaries further declare that it was the mission and the destiny of the French nation to liberate the people, uh, peoples of Europe from despotism. क्या है? तो जो रेवोल्यूशनरी थे ना, जिन्होंने रेवोल्यूशन लाए फ्रांस में, जिन्होंने तख्ता पलट किया, जनता के पास पावर आई, तो वो रेवोल्यूशनरी ने डिक्लेयर कर दिया क्या कि अब ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जिस तरह से फ्रांस आजाद हुआ है डेस्पोटिज्म थे, डेस्पोटिज्म मतलब क्या है कि ऐसा सिस्टम, एक ऐसा रूल जहां पे जो रूलर्स हैं वो डेस्पोट होते हैं ना, वो क्या है किसी की सुनते नहीं, अपने मन की चलाते हैं, तो ऐसे रूलर को रूलर रहने की जरूरत ही नहीं, उसे उठा के फेंक देंगे कुर्सी पे से, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि जो रेवोल्यूशनरीज थे, तो रेवोल्यूशनरीज ने क्या किया, ये डिक्लेयर कर दिया, सेल्फ डिक्लेरेशन, क्या कि हम क्या करेंगे, पूरे यूरोप को आजाद करवा देंगे, ठीक है, and the and to help others other peoples of Europe to become nations, ठीक है। तो दूसरे जो यूरोप के लोग हैं जो अपने आप को एक नेशन बनाना चाहते हैं, जैसे उस समय पे नेशन एग्जिस्ट नहीं करते, मैंने बताया एम्पायर्स हुआ करते थे, ठीक है। तो ये राजा है, ये राजा अत्याचारी है, लेकिन हमें अब क्या है, हम तो इसके अंडर में ही है, तो उससे आजादी चाहिए। तो उस तरह से क्या है, वो आजादी की चाह में लोग एकजुट होते जा रहे थे। आया समझ में, this is the objective, rather I must say this was the objective of French Revolution. आया समझ में, यहां तक क्लियर हुआ? तो देखिए अब क्या हो रहा है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन आया, फ्रेंच रेवोल्यूशन से आइडियाज निकल के आए। अब आइडियाज के पैर थोड़े ना निकल आएंगे कि वो दौड़ के पूरे यूरोप को आजाद करवा देंगे। No doubt the objective of the revolution revolutionaries, ठीक है, जो ऑब्जेक्टिव ऑफ रेवोल्यूशनरीज की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव क्लियर से था कि जिस तरह से उन्होंने फ्रांस को आजादी दिलाई है उसी तरह से वो पूरे के पूरे यूरोप को आजादी दिलवाना चाहेंगे। लेकिन उसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। क्या करोगे? तो उसके लिए क्या है, रेवोल्यूशनरीज जो थे उन रेवोल्यूशनरीज को, उन रेवोल्यूशनरीज को कह लो या फिर रेवोल्यूशनरीज के लीडर्स को, उन आइडियाज को यूरोप तक पहुंचाना होगा। वो कैसे पॉसिबल होगा, हो पाएगा? तो वही चीज यहां पे समझाई गई है कि जैकोबिन क्लब्स बनाए गए, ठीक है, जैकोबिन क्लब्स बनाए गए। अब जैकोबिन क्लब्स की बात करते हैं तो समझना चीजों को, क्या हो रहा है कि कनेक्ट करना है आपको क्लास 9 से। हमने देखा था कि फ्रांस में रेवोल्यूशन आया, नेशनल असेंबली, नेशनल असेंबली को कोने में बिठाते हुए मैक्सिमिलियन रॉबिस्पायर वगैरह ये जो लोग थे, इन लोगों ने क्या किया, जैकोबिन क्लब्स बनाए, which was dominated by the people of third estate, ठीक है, थर्ड स्टेट के लोगों के द्वारा डोमिनेट किया जाता था। रेन ऑफ टेरर, उन्होंने बहुत ही अत्याचार मचा दिया। तो इस तरह से सारी कहानी क्या जुड़ी हुई है। तो हम अगर हमारी कहानी को आगे बढ़ाएं तो कैसे बढ़ रही है कि हाँ, फ्रांस आजाद हुआ, फ्रेंच रेवोल्यूशन जो था, फ्रेंच रेवोल्यूशन से हमने क्या देखा कि डेमोक्रेटिक आइडियाज, नेशन का, नेशन स्टेट का आइडिया इमर्ज हुआ, और रेवोल्यूशनरीज का ऑब्जेक्टिव यही था कि वो नेशन स्टेट का आइडिया जिस तरह से फ्रांस में आया वैसे यूरोप के हर पार्ट में पहुंचे। तो दी फ्रेंच रेवोल्यूशन, ठीक है, the ideas emerge from the French Revolution spread to the other parts of the Europe, rise of nationalism in Europe, ठीक है। लेकिन कैसे होगा, तो उसके लिए जो हम इंस्टीट्यूशंस, जो लीडर्स की बात कर रहे हैं, तो उनमें जैकोबिन क्लब्स बने फ्रांस में, अलग अलग जगह। जैकोबिन क्लब ने क्या किया, उस आइडिया को स्प्रेड किया, ठीक है। जैकोबिन क्लब के बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो फ्रेंच आर्मीज जो थी, ठीक है, French armies moved into Holland, Belgium, Switzerland and much of Italy in 1790s। अब यहां क्या हो रहा है पता है, जैसे अगर आप देखोगे ना तो 1790s का टाइम पीरियड है, to be more precise I guess, uh, 1797 का जो टाइम पीरियड था, क्या लिख रहा हूं मैं, ठीक है, 1797 का ये जो टाइम पीरियड था, इस टाइम पीरियड के आसपास क्या होता है कि नेपोलियन जो है, तो नेपोलियन के अंडर में फ्रेंच आर्मी जो है, नेपोलियन के अंडर में फ्रेंच आर्मी क्या इटली विटली में इन्वेड कर देती है। और इन्वेड क्यों कर रही है, देखो जहां जहां मोनार्की है तो वहां वहां की मोनार्की को हराते हुए नेपोलियन जो है, ठीक है, नेपोलियन जो है अपनी डोमिनेंस एस्टैब्लिश कर रहा था। अब बोलोगे क्या फर्क क्या पड़ा मतलब उससे कि पहले दूसरा मोनार्क था, अब नेपोलियन आ गया। तो नेपोलियन जा रहा था, लोग खुद welcome कर रहे थे कि आओ हमारे मोनार्क को मारो पीटो, हमें आजाद करवाओ। क्यों? क्योंकि जहां जहां फ्रेंच आर्मी जा रही थी वो मॉडर्न आइडियाज लेके जा रही थी अपने साथ, नेशन स्टेट के आइडिया को लेके जा रही थी, which was the outcome of French Revolution. देखो बहुत गहराई है पता है इस कंसेप्ट में, इस टॉपिक में बहुत गहराई है, अच्छे से समझना। आ, मतलब अगर साथ साथ में धीरे धीरे उतरोगे तो डूबते चलोगे, और अगर एकदम से कूद गए ना कि हाँ सर समझ नहीं आया तो फिर गिर जाए, गिर जाओगे खाई में, ठीक है। तो अच्छे से समझना, प्यार से समझना। क्या हो रहा है कि एक देश ने जो एक्सपेरिमेंट किया वो सक्सेसफुल हुआ, अब वही देश क्या कर रहा है, उस सक्सेस को दूसरे देशों में फैलाने की कोशिश करेगा, नेशन स्टेट का आइडिया प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा, ठीक है, under the leadership of whom, Napoleon. तो नेपोलियन के अंडर में जैसे फ्रेंच आर्मी जो है, तो फ्रेंच आर्मी क्या जगह जगह जा रही मोनार्की, उस मोनार्की को खत्म कर रही थी, और लोग देख रहे थे कि हाँ दूसरा एक डिक्टेटर आएगा, वो हमारे राजा को हटाएगा और खुद राजा बन जाएगा, लेकिन लोग उसे welcome कर रहे थे। क्यों? क्योंकि वो जो डिक्टेटर आने वाला है, नेपोलियन आएगा ना, तो नेपोलियन मोनार्की को खत्म कर रहा है, मोनार्की के साथ साथ पुराने आइडियाज को भी खत्म कर दे रहा है, ठीक है। Despite the fact that he will establish his supremacy, French armies अपनी सुप्रीमेसी स्टैब्लिश कर ली, लेकिन लोगों ने शुरुआत में welcome किया। शुरुआत बोल रहा हूं अभी क्योंकि बाद में फिर अपोज करने लगेंगे लोग। शुरुआत में लोगों ने welcome इसलिए किया क्योंकि लोगों को लग रहा था कि नेपोलियन क्या है, हारब्रिंगर ऑफ लिबर्टी है, वो लिबर्टी लेके आया, वो आजादी लेके आया, वो नए आइडियाज लेके आया, वो वो सारे इंस्टीट्यूशंस लेके आया है जो फ्रांस में फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद स्टैब्लिश हुए हैं। आया समझ में? तो वो कहानी थी। तो the outbreak of revolutionary wars, ठीक है, यहां पे देखो नेपोलियनिक, नेपोलियनिक वॉर कहा जाता है जो, अ, 1790s में चालू हुई। तो the outbreak of revolutionary wars, the French armies began to carry the idea of nationalism abroad. तो nationalism का आइडिया जो है वो अपने देश से बाहर लेके जाने लगी फ्रेंच आर्मीज, और उसी चीज से इंस्पायर होके दूसरे देशों की जनता ने welcome किया कि आओ हमारे मोनार्क को अच्छा पीटो जरा, ठीक है, और हमें आजादी दिला दो, ठीक है। तो वो कहानी हुई यहाँ पे। अब क्या है, यहाँ पे नेपोलियन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहा। फ्रेंच आर्मी जो थी, तो नेपोलियन वाज दी, अ, कह सकते हैं military general in French army. लेकिन क्या है, धीरे धीरे क्या होता है कि अब जैसे देखोगे तो वो नेशनल असेंबली, नेशनल असेंबली के बाद में जैकोबिन क्लब, जैकोबिन क्लब हटके फिर क्या हो जाता है, जैकोबिन क्लब में क्या है, मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर को लटका दिया, गुलेटाइन कर दिया। उसके बाद में क्या है, उसके बाद में लोगों को समझ में आया कि यार एक इंसान के पास पावर नहीं रहना चाहिए, तो उन्होंने डायरेक्टरी बनाई थी एक, पता है क्लास 9 में पढ़ा है आपने, डायरेक्टरी बनाई थी। डायरेक्टरी में भी क्या, लेकिन 4-5 मेंबर की जो बॉडी बनाई तो वो आपस में लड़ा करते थे। तो जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी ना, उसका फायदा उठाते हुए नेपोलियन ने यह तय किया कि मैं पावर अपने हाथ में लेता हूं। तो नेपोलियन एक तरह से डिक्टेटर बन जाता है फ्रांस का, लेकिन उसके बावजूद भी लोग क्या उसे वेलकम करते हैं। तो Napoleon was the hero of France and soon he became the hero in Europe also. पूरे यूरोप में हीरो बनेगा। क्यों? क्योंकि Napoleon set about introducing many of the reforms that he had already introduced in France. तो नेपोलियन ने फ्रांस में पावर अपने हाथ में ले ली, लेकिन फ्रांस में पावर हाथ में लेने के बाद ऐसा नहीं कि जैसे जो पहले मोनार्क हुआ करते थे कि लोगों को लिबर्टी नहीं है, ट्रेड यूनियन की आजादी नहीं है, तो वो सारी चीजें नेपोलियन ने नहीं करी। In fact Napoleon set about introducing many of the reforms that he had already introduced in France. तो इस तरह से फ्रांस का हीरो और वैसे ही यूरोप का हीरो नेपोलियन बन गया। मतलब जो उसने फ्रांस में अच्छी चीजें करी वही यूरोप में करी, तो इसीलिए यूरोप के लोग खुश थे उससे, ठीक है, शुरुआत में वेलकम किया इसीलिए। देखो एक पॉइंट समझना है जो मैं आपको बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्या? Through a return to monarchy Napoleon had no doubt destroyed democracy in France. Napoleon ने क्या किया, डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया। नेपोलियन ने पूरी पावर अपने पास ले ली, लेकिन फिर भी लोग उसे अप्रिशिएट क्यों कर रहे थे, ठीक है, बट इन दी उसके पीछे का कारण ये है, in the administrative field he had incorporated revolutionary principles in order to make the whole system more rational and efficient. अब देखो नेशन स्टेट की जब हम बात करते हैं ना, तो नेशन स्टेट अपने आप में क्या एक रैशनल आइडिया, मतलब हाँ समझदारी भरा लग रहा है कि हम सारे लोग, हमारे पास पावर हो, हम हम चूज करें कि हमारा रिप्रेजेंटेटिव कौन हो, ठीक है। तो जब जब रैशनैलिटी की बात होगी तो वो नेशन स्टेट के साथ में क्या जाएगी, अलाइन होके जाएगी, मतलब आप उस दोनों चीजों को एक ही चश्मे से देखने की कोशिश करोगे। अब क्या हो रहा है कि नो डाउट नेपोलियन ने डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया था जो फ्रांस ने फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद पाई थी, क्योंकि डिक्टेटर बन गया ना वो, तो अब मोनार्की आ गई एक तरह से। लेकिन फिर भी लोग उसको अप्रिशिएट क्यों कर रहे थे, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में उसने क्या किया, बहुत अच्छा काम किया। अब यह पॉइंट है जो आपको समझना है। यहां पर क्या हो रहा है, जैसे हम देखते हैं किसी देश में डेमोक्रेसी है लेकिन वहां पे भूखमरी है बहुत ज्यादा, डेमोक्रेसी है, लोगों को बोल दिया वोटिंग राइट है, लेकिन क्या है, करप्शन बहुत ज्यादा है। तो ऐसी डेमोक्रेसी का क्या करेंगे, सिर पे लेके घूमेंगे नहीं ना। अब किसी देश में मान लो क्या एक राजा है, मोनार्क है, लेकिन वो सब प्रजा का ध्यान रखना है, तो लोग क्या, लोगों को क्या चाहिए अल्टीमेटली, देयर वेलफेयर चाहिए, ठीक है, कि उनका खुद का क्या हो, वेलफेयर हो। तो अब क्या हो रहा है, वो डेमोक्रेसी से आए चाहे मोनार्की से आए। तो अब यहां क्या हुआ केस कि नेपोलियन ने नो डाउट डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया, but the idea of nation state, but the idea of nationalism, but the idea of rational and effective administrative setup, वो जो इंट्रोड्यूस किया ना नेपोलियन ने, उससे लोग खुश थे और लोग उससे खुश थे। तो इसके चलते क्या, नेपोलियन वाज अ हीरो, और खास करके फ्रांस के लिए तो हमेशा हीरो रहेगा। फॉर एग्जांपल आज सोच लो कि इंडिया का कोई एक लीडर, अगर इंडिया का एक लीडर क्या है इस तरह से निकले कि मैं पूरे वर्ल्ड को क्या कर दूंगा, इंडिया की तरह बना दूंगा, अगर इंडिया डेवलप्ड है बहुत ज्यादा इस तरह से, तो तो क्या होगा, इंडिया के लोगों के लिए तो वो हीरो ही कहलाएगा ना हमेशा। नो डाउट हो सकता है कि जब वो लीडर क्या करेगा, वो लीडर जब क्या चाइना पे पहुंचेगा तो चाइना के लोगों को ऐसा लगेगा नहीं ये हमारा लीडर नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली उसका विजन जो रहेगा वो क्या रहेगा, उसका विजन जो रहेगा वो जनता जो है, ठीक है, इंडिया की खास करके, वो तो क्या करेगी, उस विजन के साथ में अलाइन करेगी करेगी, ठीक। तो यही कहानी है यहाँ पे। अब देखो एक बार फिर कनेक्ट करें थोड़ा सा सब कुछ, तो हमने क्या देखा, फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में लोगों को कैसे सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी लाया गया और ऑब्जेक्टिव क्या था कि जिस तरह से फ्रांस में चेंज आया, फ्रांस में नेशनल स्टेट का आइडिया इमर्ज हुआ, पूरे यूरोप में फैलना चाहिए। अब आइडिया के पैर निकले नहीं है तो दौड़ के चले जाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जिसे आप देखोगे तो अलग अलग टाइम पीरियड में national assembly, Jacobin club, directory, Napoleon, इनका एक इंपॉर्टेंट रोल रहा। नेपोलियन ने नो डाउट डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर दिया था, लेकिन उसके बावजूद भी he became the hero of France and Europe also, ठीक है। Why? Because he introduced some administrative changes, ठीक है, changes in the administrative field which were not, which were what we can say that which were not associated with the traditional institutions, जो मोनार्क वगैरह पहले हुआ करते थे उनकी तरह नहीं था, वो लिबरल था, ठीक है। उसने ऐसे बदलाव लाया जो लोगों के भले के लिए थे और इसी कारण से क्या है, उसे एक्सेप्ट किया गया। उसका सिस्टम जो था रैशनल था, एफिशिएंट था, इस कारण से उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ी। अब ऐसा क्या कर दिया था सर उसने, मतलब तारे वारे तोड़ लाया था क्या ऊपर से? नहीं, उसने क्या किया था देखो, तो उसने ही इंट्रोड्यूस्ड सिविल कोड ऑफ 1804। देखो अब क्वेश्चन कहां से कैसे बनता है, सिविल कोड ऑफ, सिविल कोड या फिर जिसे नेपोलिक कोड के नाम से भी जाना जाता है, कब इंट्रोड्यूस किया 1804। तो डेट्स सारी इंपॉर्टेंट नहीं होती, वही मैं कह रहा हूं, लेकिन कुछ कुछ डेट्स ध्यान रखना होता है। सिविल कोड ऑफ 1804 क्या है, वो एक थ्योरी पार्ट पे क्वेश्चन बन सकता है, कौन ऑब्जेक्टिव में किसी भी तरह से क्वेश्चन आ सकता है। क्या कि सिविल कोड ऑफ 1804 का कौन सा पॉइंट है, कौन सा पॉइंट नहीं है। सिविल कोड ऑफ 1804 है क्या वो समझो देखो, ठीक है। Usually known as Napoleonic code, क्यों? क्योंकि नेपोलियन ने इंट्रोड्यूस किया, सिंपल चीज, ठीक है। तो नेपोलिक कोड भी कहा जाता है इसे। अब था क्या, तो according to the Napoleonic code, ठीक है, Napoleon did away with all privileges based on birth, established equality before law and secured right to property. अभी आपको एक एक पॉइंट में भी ध्यान रख सकते हो कि नेपोलियन ने क्या किया। सबसे पहले, सबसे पहले उसने ही did away with all privileges based on birth. By birth privileges मिलते थे फ्रांस में, जैसे हमने देखा फर्स्ट स्टेट सेकंड स्टेट में पैदा हुए हो टैक्स नहीं देना है तुम्हें, थर्ड स्टेट में पैदा हुए हो टैक्स भरो, भरते जाओ, मर जाओगे लेकिन टैक्स देते रहना पड़ेगा, ठीक है। तो अब क्या हो गया, नेपोलियन ने बोला नहीं, ये प्रिविलेजेस जो बाय बर्थ मिलते हैं ना ये नहीं होना चाहिए। तो इससे क्या हुआ कि थर्ड स्टेट की जो जनता है, जो डेमोक्रेसी की चाह के लिए जिसने रेवोल्यूशन किया था, उस जनता को ऐसा लगेगा कि ठीक है डेमोक्रेसी चले जाए चले जाए, लेकिन जो मोनार्क अब आ रहा है तो वो हमारी बातों को समझ रहा है, ठीक है। तो he did away with all the privileges based on birth, established equality before law. Equality before law मतलब क्या है कि सबसे ऊपर राजा नहीं रहेगा, सबसे ऊपर कानून रहेगा, कानून से बढ़ के कोई नहीं, कानून के आगे सभी समान है, इस तरह की बात करी उसने, ठीक। फिर क्या होता है, established equality before law and secured the right to property, and this is the most important thing. क्या हो रहा है ना कि आप जैसे देखेंगे तो पहले क्या होता था, पहले पावर पूरी किसके पास रहती थी, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट के लोगों के पास रहती थी। प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी थर्ड स्टेट की कुछ होती होती भी थी तो छुड़ा ली जाती थी। लेकिन अब क्या है, he established right to property. उसने ये बोला कि जो इमर्जिंग क्लास है, जिन्होंने इतनी मेहनत से आजादी पाई है, उन्होंने प्रॉपर्टी पाई है, तो ऐसा नहीं है कि उनकी प्रॉपर्टी कोई भी छुड़ा लेगा, ठीक है। प्रॉपर्टी का जो अधिकार है वो उनका जन्मसिद्ध अधिकार हो गया इस तरह से, ठीक है, उसको फंडामेंटल राइट तक में डाल दिया, ठीक है। तो राइट टू प्रॉपर्टी की बात कही उसने, राइट टू प्रॉपर्टी को सिक्योर करा। तो these were the changes introduced by Napoleon in the administrative field, ठीक है। These were the provisions under the civil code of 1804 which made him popular, ठीक है। उसी के चलते क्या है, नेपोलियन पॉपुलर हुआ, फ्रांस की जनता उससे खुश थी कि हाँ बढ़िया लड़का है, ठीक है। तो आया ना समझ में ये कहानी है। Napoleon simplified administrative divisions, abolished the feudal system and freed peasants from serfdom and manorial dues. देखो क्या होता है, शब्द भारी लगते हैं, सर्फडम, मैनोरियल ड्यूज और पता नहीं क्या क्या है, फ्यूडल सिस्टम, सब आसान है लेकिन अच्छे से समझना प्यार से। क्या हो रहा है, Napoleon simplified administrative division. Question ध्यान रखना कि बड़ा क्वेश्चन जो बन सकता है आपका कि सिविल कोड ऑफ 1804 क्या है बताओ, तो ये हुआ सारा सब कुछ, ठीक है। और वो क्यों करा, क्या करा, वो सारी कहानी मैं कनेक्ट करवा ही चुका हूं आपको। तो अब क्या रहा देखो, Napoleon simplified administrative division. Administrative division मतलब क्या है कि पहले क्या होता था कि पहले आप जिस देखेंगे तो राजा है, राजा के बाद में ये है वो है, बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम रहता था, ठीक है। और उसी के साथ साथ में क्या होता था, टैक्स वगैरह भी बहुत ज्यादा लगाए जाते थे, अभी आगे पढ़ेंगे हम, गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस वगैरह रिमूव कर दी। तो उन सारी चीजों को बहुत सिंप्लीफाई कर दिया उसने, बोला कि जहां कॉम्प्लिकेशंस है वहां आदमी परेशान है, आदमी परेशान है मतलब वो किसके ऊपर गुस्सा निकालेगा, सिस्टम के ऊपर, सिस्टम इन द सेंस कि गवर्नमेंट या फिर जो राजा रूल कर रहा है। यही सबसिस्टेंस क्राइसिस में हुआ था। अब बारिश नहीं हो रही है तो उससे समस्या क्या है, बारिश नहीं हो रही उससे राजा ने थोड़ी ना बारिश ऊपर से रुकवा दी इंद्रदेव से कांटेक्ट करके, लेकिन क्या है गुस्सा कहां फूटा, राजा के ऊपर, ठीक है। तो उसी तरह से उसने बोला कि नहीं, चीजों को कॉम्प्लेक्स नहीं रखना है, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप को सिंप्लीफाइड कर दो एकदम, वो चीज पे ध्यान दिया, ठीक है। उसके बाद क्या है कि abolish the feudal system and freed peasants. अब समझो फ्यूडल सिस्टम क्या है, तो जैसे ये राजा है, ठीक है। अब क्या होता है, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स होते थे। अब ये बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स जो होते थे, जो पहले के मोनार्क हुआ करते थे, उनके पास जमीन हुआ करती थी, इतनी पूरी जमीन उसकी है, तो वो क्या करते थे, अपने अंडर में सामंत को बिठा देते थे। सामंतवाद, फ्यूडलिज्म मतलब क्या है, सामंतवाद मतलब उन्होंने बोल दिया इतनी बड़ी टेरिटरी मुझसे नहीं संभलेगी, तो अपना एक छोटे भैया है वो यहां बैठेगा, वो यहां बैठेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, टेरिटरीज को डिवाइड कर दिया जाता था और बोल दिया जाता था कि तुम मेरी इतनी जगह संभाल लो, तुम मेरी इतनी जगह संभाल लो। अब इन्हें क्या कहा जाएगा, ये छोटे भैया जो रहेंगे इन्हें फ्यूडल लॉर्ड्स कहा जाता था। तो पहले ऐसा फ्यूडल सिस्टम चलता था, ठीक है, फ्यूडल सिस्टम, ये राजा को टैक्स दे देते थे, राजा को ऐसा कि हाँ अपनी जमीन संभाल रहे हैं, और ये सिस्टम चल रहा था फ्यूडलिज्म। अब क्या हो रहा है, तो ही अबॉलिश दी फ्यूडल सिस्टम, ये लिखा है ना, अबॉलिश दी फ्यूडल सिस्टम। तो नेपोलियन जब आया तो नेपोलियन आप बोलोगे खुद राजा तो उसने कैसे फ्यूडल सिस्टम खत्म कर दिया। तो नेपोलियन ये समझ रहा था कि प्राइवेट प्रॉपर्टी को हमें क्या करना है, सिक्योर करना है, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी को सिक्योर करना है। तो उसके चलते नेपोलियन ने बोला कि यार अब ये फ्यूडल सिस्टम के चलते क्या होता है कि जो लोग काम कर रहे होते थे ना, उनकी कुछ मतलब कह सकते हैं कि उनके कोई राइट्स नहीं रह जाते थे। तो नेपोलियन ने सबसे पहले क्या बोला कि फ्यूडल सिस्टम खत्म करो, ठीक है, जिसकी जमीन पे जो काम कर रहा है वो जमीन उसकी रहेगी, ठीक। तो उससे क्या है, आम जनता है, उसे नेपोलियन में समझ में आ रहा था कि क्या, कि ब्रॉड बेस जो है ना वो आम जनता से बना हुआ है, आम जनता के हित में काम करना होगा, ठीक है। तो फ्यूडल सिस्टम ऐसे खत्म कर दिया उसने, बोल दिया कोई फ्यूडल सिस्टम नहीं, राजा भी हटो, फ्यूडल सिस्टम भी हटो, सबकी अपनी अपनी टेरिटरी, अपनी अपनी टेरिटरी पे अपने अपने लोग काम करेंगे, राइट टू प्रॉपर्टी सिक्योर कर दिया उसने, ठीक है। फिर क्या है, and freed peasants from serfdom and मैनोरियल ड्यूज। सर्फडम क्या है और मैनोरियल ड्यूज क्या है? देखो पीजेंट्स मतलब आप समझते हैं जो खेतों में काम करने वाले किसान हैं। अब जब फ्यूडल सिस्टम चल रहा था तो उसके चलते क्या होता था कि सर्फडम, सर्फ, सर्फडम क्या होता है कि ये जो फ्यूडल लॉर्ड होते थे ना, ये फ्यूडल लॉर्ड अब क्या है, अब ये तो बड़े आदमी है, ये खुद काम थोड़ी ना करेंगे खेत पे। ये क्या करते थे, अपने अंडर में बहुत सारे पीजेंट्स को रख लेते थे कि तो चलो तुम काम करो मेरे बिहाफ पे, ठीक है, बहुत सारे पीजेंट्स को काम कर, रख लेते थे। अब पीजेंट से काम करवाया करते थे सर्फडम की तरह, ठीक है। तो ये सर्फडम हुआ करता है, जैसे किंगडम होती ना, तो बड़ी सी किंगडम, अब वो बड़ी सी किंगडम तो नहीं, वो तो फ्यूडल लॉर्ड है, तो फ्यूडल लॉर्ड्स क्या करते थे, अपने अंडर में से बहुत सारे सर्फ को बॉन्डेड लेबर्स की तरह काम करवाया करते थे। लेकिन अब क्या है, नेपोलियन ने बोला कि चलो फ्यूडल लॉर्ड तुम भी जाओ, और ये सर्फ जो है ये फ्री है, मतलब घूमो फिरो ऐश करो अपने हिसाब से, जहां काम करना है वहां काम करो, ऐसा कोई बंदिशें नहीं है तुम्हारे ऊपर, ठीक। मैनोरियल ड्यूज को खत्म कर दिया। मैनोरियल ड्यूज मतलब क्या होता है, तो मैनर, मैनर वर्ड जो है ना, ये मैनर वर्ड समझो, मैनर वर्ड का मतलब क्या होता है कि जो बड़ा एक जिसके पास में बहुत सारी जमीनें हैं वो मैनर कहलाता था, ठीक है, जिसके पास मेंशन होगा, ठीक, वो मैनर है, मतलब एक बड़ा आदमी है ऐसे समझ लो। तो अब मैनर क्या होते थे, तो जो मैनर्स होते थे तो ये क्या करते थे, ये उधार दे देते थे कि हमने तुम्हें उधार दे दिया, पैसा है क्योंकि उसके पास बड़ा आदमी है। तो फिर क्या करते थे, उधार का जीवन भर उधार चुकाया करते थे कि तुम काम करो मेरे लिए, तुम ये करो, मेरा तुम्हारे ऊपर इतना ड्यू है, ठीक है। तो इस तरह से मैनोरियल ड्यूज हुआ करते थे पीजेंट्स के ऊपर। तो नेपोलियन ने बोला चलो ये ठीक है, बहुत मस्ती कर ली, मैनोरियल ड्यूज को भी खत्म, ठीक। तो इस तरह से क्या है कि अब ये जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए, फ्यूडल सिस्टम खत्म करना, ठीक है, सर्फडम को सर्फडम से फ्री कर देना पीजेंट्स को, मैनोरियल ड्यूज से फ्री कर देना, इससे क्या हो गया कि जो लोकल मासेस हैं उनके हित में काम किया उसने, लोकल मासेस अट्रैक्ट हो गई नेपोलियन से, इसीलिए हीरो बनाया, आया ना समझ में। तो Napoleon simplified administrative division, abolished feudal system and freed peasants from serfdom and manorial dues. Is that clear? आया समझ में यहां तक? फिर क्या देखो, तो in towns too guild guild restrictions were removed. अब गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस क्या है ये कहानी समझो। देखो ये शहर है, तो अब एक शहर के अंदर क्या होता था कि इस ये शहर की बॉर्डर है ना पूरी, इस शहर के अंदर क्या होता था कि जितने भी ट्रेडर्स है, एक ट्रेडर ये है, दूसरा ट्रेडर ये है, तीसरा ट्रेडर ये है, चौथा ट्रेडर ये है। अब ये सारे ट्रेडर जो है तो एक तरह से टैक्स किसको देंगे, गवर्नमेंट को देंगे, मोनार्क को देंगे, डिक्टेटर को देंगे, जो भी होगा उसको टैक्स देंगे। अब क्या होता था कि एक अकेला अगर ट्रेडर जाएगा तो एक अकेले ट्रेडर को तो फटकार देगा मोनार्क की, टैक्स कम करो ज्यादा करो, ये सारी चीजें। लेकिन ये सारे ट्रेडर्स अगर क्या करते हैं, अपनी गिल्ड बना के रखते हैं, ठीक है। गिल्ड मतलब क्या होता है, गिल्ड मतलब होता है ग्रुप बना के रखना। तो अगर ये सारे ट्रेडर्स अपना एक ग्रुप बना के रखते हैं तो उससे क्या होगा, संगठन में शक्ति है, ठीक है। जब आप संगठित रहेंगे, आप एक साथ रहेंगे तो आप मजबूत दिखेंगे ना। ट्रेड यूनियन क्यों बनाते हैं, ट्रेड यूनियन जैसे आप देखोगे वर्कर्स की यूनियन रहती है तो यूनियन क्यों बनाई जाती है, क्योंकि यूनाइट वी स्टैंड स्ट्रांग, ठीक है। तो जब आप यूनाइटेड रहेंगे तो आप क्या रहेंगे, मजबूत दिखेंगे। तो वही चीज है कि गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस पहले क्या है, पहले जो रूलर्स हुआ करते थे, मोनार्क्स हुआ करते थे, वो इस, इस तरह की गिल्ड बनाने का, ग्रुप बनाने का परमिशन नहीं देते थे। लेकिन नेपोलियन ने सोचा नहीं नहीं आजादी दे दो, क्या ही कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से in towns too guild restrictions were removed. तो जो ट्रेडर्स वगैरह हुआ करते थे वो अपने ऑर्गेनाइजेशंस, एसोसिएशंस, यूनियंस बना सकते थे, उस चीज की आजादी दे दी। Transport and communication system were improved. अब देखो क्या हो रहा है, हर चीज समझना, हर चीज जनता के भले के लिए हो रही है। ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन सिस्टम इंप्रूव कर दिया, ट्रेडर्स को फायदा मिलेगा, पीजेंट्स को फायदा मिलेगा, तो उन्हें और क्या चाहिए यार, बस यही तो चाहिए जीवन में कि हम जो कर रहे हैं वो बहुत आसानी से कर पाए। गवर्नमेंट जो है फैसिलिटेट करे चीजों को, हिंडर ना करे। देखो this is the most important point कि कोई भी गवर्नमेंट पॉपुलर या फिर अनपॉपुलर क्यों होती है, वो डिपेंड करता है कि उसके जो एक्शंस हैं, वो गवर्नमेंट के एक्शन से अगर क्या हो रहा है, लोगों की लाइफ फैसिलिटेट हो रही है कि हाँ फैसिलिटीज मिल रही है, तो लोग बहुत खुश होंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट के एक्शन से लोगों की लाइफ क्या होती है, लोगों की लाइफ में हिंडरेंस क्रिएट होते हैं, रुकावटें आती है, तो फिर क्या होता है कि लोग अत्याचारी मानने लगते हैं उस गवर्नमेंट को, उस गवर्नमेंट को पलट देना चाहिए, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे हो रही है क्या कि transport and communication system improve कर दिया नेपोलियन ने, बढ़िया है, तुम डेमोक्रेसी रखो या मोनार्की रखो, लेकिन तुम चीजें बेहतर कर रहे हो, बढ़िया है। तो इस तरह से थम्स अप मिल रहे थे किसको, नेपोलियन को। फिर क्या हो रहा है, peasants, artisans, workers and new businessman enjoyed a new found freedom. अब क्या हो रहा है, जो पीजेंट्स थे, आर्टिशंस थे, वर्कर्स थे, नए बिजनेसमैन जो आ रहे थे, तो उन सबको बड़ा अच्छा लग रहा था कि ये जो न्यू फाउंड फ्रीडम है, गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस रिमूव कर दिए हैं, पीजेंट्स जो थे तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि सर्फडम वगैरह सब खत्म हो गया, तो हर चीज से क्या थे लोग खुश थे। इसका आउटकम क्या हुआ, आउटकम समझ पा रहे हो आप कि आउटकम यह था कि इनिशियली पीपल वेलकम्ड नेपोलियन। तो अपने देश में फ्रांस में तो नेपोलियन था ही हीरो, पूरे जो फ्रांस से लगे हुए जो देश थे वो भी चाह रहे थे कि ऐसा ही नेपोलियन हमारे यहाँ भी आ जाए, दो भाग करके फ्रेंच आर्मीज आ जाए, हमारे मोनार्क को हटा दे, और जो फ्रांस में उन्होंने किया वही हमारे साथ भी करेंगे, वही एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हमारे देश में भी लाएंगे। तो उसके लिए initially people were very enthusiastic about Napoleon कि आजा नेपोलियन, ठीक है, उस तरह से बस इंतजार, तो इंतजार में खड़े हुए थे नेपोलियन के। आए ना समझ में? अब देखो मैं आपको क्या है पैटर्न में बताते चलता हूं, हंसते खेलते पढ़ाते चलता हूं, लेकिन आपको टॉपिक भूलना नहीं है, टॉपिक कैसे कनेक्ट करते चलो। हाँ, फ्रांस रेवोल्यूशन कैसे सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी लाई गई, वो आइडियाज स्प्रेड होंगे, उसमें नेपोलियन का एक इंपॉर्टेंट रोल था। नेपोलियन ने नो डाउट डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय करा, लेकिन फिर भी लोगों ने उसे क्यों अप्रिशिएट किया, क्योंकि उसने जो चेंजेस लाया वो बहुत मॉडर्न थे, रैशनल थे, एफिशिएंट थे। क्या चेंजेस लाया? Civil code of 1804। Civil code of 1804 क्या है वो समझा दिया, कनेक्ट कर पा रहे हो ना। अब सिविल कोड ऑफ 1804 के बाद में देखो क्या होता है कि आउटकम की जो बात करें ना, तो आउटकम में लोग बहुत खुश थे, पीजेंट्स वगैरह सब बहुत खुश थे, लेकिन उसके साथ साथ में क्या एक सेक्शन ऐसा भी था या फिर लोगों का एक सोचने का नजरिया यह भी था कि यार सब सही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो the reaction of local population of French to French rule was mixed. देखो नो डाउट फ्रांस के लोग तो बहुत खुश थे, लेकिन वो फ्रेंच आर्मी जहां जहां घुसते चले गई, जहां उसको इन्वाइट किया जा रहा था कि आ जाए आ जाए बस नेपोलियन एक बार, ठीक है, तो वहां पे क्या है कि लोकल पॉपुलेशन जो थी ना, लोकल पॉपुलेशन के जो रिएक्शन थे टू दी फ्रेंच रूल, अब देखो अल्टीमेटली कहलाएगा क्या, ये फ्रांस है, France under Napoleon French army expand करना चालू करती है, तो नो डाउट फ्रांस, नेपोलियन के लिए फ्रांस तो उसका होमलैंड रहेगा, और जहां जहां वो एक्सपैंड करेगा ना, जहां जहां वो एक्सपैंड करेगा वो एरियाज क्या रहेंगे, वो एरियाज एक तरह से नेपोलियन के नेपोलियन के लिए क्या रहेंगे कि ये मैंने जीता है, ठीक है, ये मेरी क्या है, ये मेरी टेरिटरी जीती हुई है, ये मेरी होमलैंड नहीं है, ये मेरी जीती हुई टेरिटरी है। पहला पॉइंट ध्यान रखना। अब यहां की जनता तो नेपोलियन को एकदम सिर पे बिठा के घुमा देगी, कहा कि जो उसका होमलैंड रहेगा फ्रांस, लेकिन यहाँ की जो जनता है तो no doubt they were attracted by the administrative changes which Napoleon introduced. तो यहाँ की जो जनता है जहाँ नेपोल-, अ, फ्रेंच आर्मीज पहुंचेगी, ठीक है, वहाँ की जनता को नेपोलियन के द्वारा इंट्रोड्यूस किए गए एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस बहुत अट्रैक्ट कर रहे थे। लेकिन जब नेपोलियन आर्मी ने वहाँ पे कब्जा कर लिया तब उन्हें समझ में आया, ठीक है, तब उनके रिएक्शन जो थे वो मिक्स्ड थे। कैसे, ये समझना। तो initially in many places such as Holland, Switzerland, ठीक है, uh, as well as in certain cities like Brussels, Mainz, Milan, ठीक है, uh, मिलान, एसी मिलान है ना फुटबॉल क्लब, फिर क्या है Warsaw, uh, French armies were welcomed as harbingers of liberty. तो शुरुआत में क्या है, इन सारे देशों में, इन सिटीज में तो क्या है, फ्रेंच आर्मी को बुलाया गया कि आ जाओ बस, they are the harbingers of liberty, आजादी आ गई, ठीक। लेकिन फिर क्या होता है, but the initial enthusiasm soon turned to hostility, ठीक है। हॉस्टिलिटी मतलब क्या है कि फिर उन्हें ऐसा लगने लगा कि यार सही नहीं हुआ है, ठीक है, जो जिस, अ, कह सकते हैं इनिशियल एंथुसियाज्म के साथ में बुलाया था ना फ्रेंच आर्मीज को, फिर उन्हें ऐसा लगता है कि फ्रेंच आर्मीज खराब है। क्यों लगता है ऐसा, देखो समझो। As it become clear that the new administrative arrangement did not go hand in hand with the political freedom. Sir कुछ समझ नहीं आया, चलो इसीलिए तो मैं पढ़ा रहा हूं आपको, समझो। देखो क्या है यहाँ पे, वो अच्छे से समझना इस चीज को कि शुरुआत में फ्रांस में जो चेंजेस आए, ठीक है, फ्रा-, अ, फ्रेंच मॉडल, वाह क्या मॉडल बनाया फ्रेंच मॉडल, उससे अट्रैक्ट होकर लोगों ने क्या है सोचा कि हमारे यहाँ भी नेपोलियन आ जाए। पहुँचा नेपोलियन, नेपोलियन ने वहाँ का जो मोनार्क हुआ करता था उसे हरा दिया, ठीक है। तो ये सारे देश होलैंड स्विट्जरलैंड की जब हम बात करें तो वहाँ क्या है फ्रेंच आर्मीज पहुँच गई। Initially these, uh, states, these cities welcome Napoleon, ठीक है, they welcome French armies as harbingers of liberty, सब कुछ हो गया। लेकिन बाद में लोगों को समझ में आया, जो मिक्स्ड रिएक्शन की बात कर रहे हैं ना हम, ठीक है, तो बाद में लोगों को क्या समझ में आया कि यार हमारे यहाँ मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप तो आ जाएगा, लेकिन हम अपनी लिबर्टी खो चुके हैं। हम अब एक तरह से क्या हो गए हैं, फ्रेंच आर्मी जो फ्रांस का, अ, कह सकते हैं रूलर है, फ्रांस की जो आर्मी, उन्होंने हमें क्या कर दिया है, हमारी पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस को खा गए हैं, ठीक है, हम उनके गुलाम हो गए हैं। मॉडर्नाइजेशन तो हो गया लेकिन हम उनके गुलाम हो गए हैं। आया समझ में? तो अगर ये मान लो नेपोलियन की जगह क्या होता है, नेपोलियन की जगह मान लो फॉर एग्जांपल स्विट्जरलैंड का ही कोई, अ, डिक्टेटर होता है, स्विट्जरलैंड का डिक्टेटर अगर होता है तो स्विट्जरलैंड के लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं, अपने ही देश का क्या डिक्टेटर है। लेकिन लोगों को बाद में समझ में आया क्या कि फ्रेंच आर्मीज जो आई है तो फ्रेंच आर्मीज फ्रांस के इंटरेस्ट को पहले देखेगी, नो डाउट वो चेंजेस मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस ले आएगी, लेकिन ultimately we are going to be the losers, ठीक है। तो ये समझ में आया कि हम हार जाएँगे, कैसे कि हमारी पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस तो हमने खो दी, हम अब किसके गुलाम हो गए, फ्रांस के, ठीक, वही चीज हुआ। तो यह है समझ में कि वो जो इनिशियल एंथुसियाज्म था कि नेपोलियन आजा आजा, ठीक है, वो क्यों खत्म हो गया, क्योंकि लोगों को ऐसा लगा कि जो फ्रेंच आर्मी आएगी तो सबसे पहले हम हमारी पॉलिटिकल फ्रीडम खो देंगे। फिर उसके बाद में क्या हो रहा है, फ्रेंच आर्मी जो है तो अब आर्मी उससे पैसा चाहिए तो वो जहाँ जहाँ कब्जा करेगी अपना, जहाँ जहाँ फ्रेंच आर्मी एक्सपेंड करेगी वहाँ टैक्स बढ़ा देगी, क्योंकि अल्टीमेटली उसे अपने वॉर के एक्सपेंसेस कहाँ से निकालना होंगे, उसे अपने वॉर के एक्सपेंसेस तो जो नई जगह जीती है वहीं से निकालना होगा ना। इंक्रीज टैक्सेशन, सेंसरशिप, सेंसरशिप मतलब क्या है कि वो ये भी देखेगी कि ये जो लोग हैं इन्हें आजादी दे दो, लेकिन ऐसी भी आजादी मत दो कि ये हमारी अगेंस्ट में लिखना चालू कर दे कि फ्रेंच आर्मी को अब हटाना है। तो सेंसरशिप बहुत ज्यादा थी, लोग खुल के बोल नहीं पाते थे, लिख नहीं पाते थे, ठीक है। Forced conscription into the French armies. अब क्या है कि फ्रांस के सारे लोगों को आर्मी में भर्ती कर लिया, अब उन्हें और एक्सपेंड करना है, तो जैसे मान लो क्या है कि वो बेल्जियम पहुंच गए, तो बेल्जियम से लोगों को उठाएंगे, बोलेंगे चलो तुम भी फ्रेंच आर्मी, फ्रेंच आर्मी के अंडर में लड़ो। अब वो बोलेंगे यार मेरा फ्रांस से कोई लगाव नहीं, मैं क्यों लड़ूं। देखो एक चीज और बताता हूं कि आप यही केस इंडिया में भी पढ़ोगे कि ब्रिटिश कॉलोनी बन गया इंडिया, ठीक है, वही वाली कहानी, हिस्ट्री रिमेन्स द सेम, बस जो फैक्ट्स फिगर्स है वो बदलते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे आप देखोगे ना इंडिया के केस में कि जब इंडिया ब्रिटिश की कॉलोनी थी तो उस समय पे क्या हो रहा था, उस समय पे आप जैसे समझोगे तो हमारे यहां से लोगों को बोला था चलो ब्रिटिश की आर्मी में लड़ना तुम, तो हमारा ऐसा था कि हम क्यों लड़े भाई, ठीक है, मतलब ब्रिटेन हमारा थोड़ी ना है, हम लेकिन क्यों लड़े, क्योंकि हम उनकी कॉलोनी थे। तो इसी के चलते क्या लोग नाखुश होते थे। अब आज एक इंडियन सोल्जर जो है तो वो गर्व से लड़ता है कि मैं अपने देश के लिए लड़ रहा हूं, लेकिन पहले क्या ऑब्जेक्टिव रहता था। तो वैसे ही क्या है कि फ्रेंच आर्मी ने दूसरे देशों को आजाद करवा दिया, बस खत्म है, आजादी दिलवा दी, थैंक यू वेरी मच, जाओ। लेकिन अब वो क्या बोल रहे हैं कि तुम्हारे ऊपर टैक्स भी लगाएंगे, तुम्हें हमारी आर्मी में लड़ना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें जो है ना, तो जो इनिशियल एंथुसियाज्म था फ्रेंच आर्मी को लेकर, ठीक है, वो क्या होते चले गया, धीरे धीरे हॉस्टिलिटी में कन्वर्ट होते चले गया ड्यू टू दीज रीजंस, ठीक है। And the main reason is कि पॉलिटिकल फ्रीडम जो है लोगों की खत्म हो गई थी वहां, जहां जहां फ्रेंच आर्मी पहुंचते चले गई। Forced conscription into the French army is required to be conquer the rest of Europe. All seem to outweigh the advantages of administrative changes. तो ये जो सारी अच्छी अच्छी चीजें लाई थी ना फ्रेंच आर्मीज ने, उन सबके बराबर में जब आप तराजू में रखोगे तो ऐसा लग रहा था कि क्या कि नहीं यार, जो एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज आए हैं वो तो सब अपनी जगह अच्छे हैं, लेकिन हमारी क्या है लिबर्टी जो है वो सब कुछ क्या खत्म होते चले गया है। ठीक वही चीज को क्या किया गया है, वही चीज को यहां पे एक्सप्लेन किया गया है, French Revolution and the idea of nation. तो देखो ये जो टॉपिक था, ठीक है, ब्रॉड टॉपिक जो था आपकी बुक में, अब एक एक लाइन पढ़ लेना, हर चीज को कवर कर लिया अपन ने, हर चीज को कवर कर लिया, और मैं एक्सपेक्ट करूँ कि आपको पूरी कहानी समझ में आ गई है। ठीक है, तो हमारा टॉपिक यहाँ पे क्या होता है, कंप्लीट होता है, लेकिन एक बार और कनेक्ट कर लेते हैं हम। तो देखो अब क्या हो रहा है यहाँ पे, फिर से वही वाली कहानी है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन से क्या होता है कि एक तरह से शिफ्ट ऑफ पावर देखने को मिलता है। पावर शिफ्ट होती है लेकिन लोगों के बीच में सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस कैसे डेवलप की जाती है फ्रांस में, वो सब कुछ पढ़ा हमने। अब ये टॉपिक के अंदर सब क्वेश्चन बनते जा रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है tricolour flag, new hymns were composed, ये सारी चीजें, नेशनल असेंबली को मतलब स्टेट जनरल को नेशनल असेंबली बना दिया, ये सब कुछ, ठीक है। अब जो फ्रांस में रेवोल्यूशन आया तो फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज ने कसम खा ली क्या कि पूरे यूरोप में उसी तरह से बदलाव लाना है, ले आओ। अब वो पूरे यूरोप में बदलाव कैसे आएगा, तो वही है कि आइडिया दौड़ के नहीं जाएंगे, उन्हें पहुंचाने के लिए क्या है, तो आप जैकोबिन क्लब को देख लो, नेपोलियन को देख लो, उसका रोल देख लो, उन्होंने क्या किया, फ्रेंच आर्मीज के अंडर में उन आइडियाज को स्प्रेड किया, नेशनलिज्म के, नेशन स्टेट के आइडियाज को स्प्रेड किया, ठीक है। अब देखो क्या है, नो डाउट नेपोलियन जब पावर में आया तो नेपोलियन ने डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर दिया, still he was Considered as the hero of France. क्यों? क्योंकि उसने एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में बहुत कह सकते हैं बड़े चेंजेस लाया, बदलाव लाया, which was in the favour of citizens, उसके चलते वो पॉपुलर था। अब क्या हो रहा है कि वही जो चेंजेस थे उन्होंने, उन्हीं चेंजेस के चलते दूसरे देशों ने भी नेपोलियन के उन चेंजेस से अट्रैक्ट होते नेपोलियन को, फ्रेंच आर्मी को इन्वाइट किया। लेकिन क्या होता है कि जो इनिशियल एंथुजियाज्म था वो धीरे से खत्म हो जाता है। और क्यों खत्म होता है उसका कारण भी मैं बता दिया कि लोगों को समझ में आया कि एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस जो आए उसका एडवांटेज जो है वो आउटवेट कर दे रहा है किस चीज को, उनकी पॉलिटिकल फ्रीडम को। They were not in a position to enjoy the political freedom after the, uh, कह सकते हैं after the capturing of their territory by the French armies. ठीक है, तो this was the whole sweet story about the French Revolution and the idea of nation. I hope you enjoyed it. हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आई है। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे the making of nationalism in Europe. The making of nationalism in Europe. Topic हमारा हुआ है यहाँ पे स्विच। कैसे स्विच हुआ है समझो। पिछले Video में मैंने आपको एक बैकग्राउंड बताया किस चीज के बारे में कि जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था ना 1789, वो फ्रेंच रेवोल्यूशन क्या है, वो एक पॉइंट था, वो एक बेंचमार्क था जहां से जो आइडिया ऑफ नेशन है, नेशन स्टेट का आइडिया, नेशनलिज्म की लहर जो है पूरे यूरोप में दौड़ लगाएगी। ये सारी चीजें हम पिछले Video में बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है पिछले Video में देखने के बाद। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ेंगे the making of nationalism in Europe. तो मतलब वो क्या था, वो एक पिक्चर स्टार्ट होने से पहले जैसे एक आता है ना इंट्रो, थोड़ा सा बैकग्राउंड दर्शाता है, तो वो फ्रेंच रेवोल्यूशन वाला टॉपिक वही दर्शा रहा है क्या कि जो नेशनलिज्म यूरोप में फैला उसमें फ्रेंच रेवोल्यूशन जो है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। अब हम बात करते हैं कि यूरोप में आखिरकार नेशनलिज्म कैसे बढ़ा, ठीक है, किस तरह से नेशनलिज्म बनाया गया। फाइन, नेशनलिज्म क्या है, नेशनलिज्म एक आइडियोलॉजी, वो आइडियोलॉजी कैसे इमर्ज हुई उस चीज को समझना है। अब उस चीज को समझना है तो ये, ये मेन टॉपिक है, इसके अंदर बहुत सारे सब टॉपिक्स है जो हम एक एक करके पढ़ते चलेंगे। अब यह जो टॉपिक है स्पेसिफिकली क्या बता रहा है कि नेशनलिज्म बनाया गया, ठीक है, मतलब राष्ट्रवाद की जो भावनाएं हैं वो लोगों के अंदर कह सकते हैं इन्फ्यूज की गई कि हाँ लोग एक दूसरे से कनेक्टेड फील करने लगेंगे। इसका मतलब पहले कनेक्टेड फील नहीं कर रहे थे, ठीक है, पहले नेशन स्टेट का आइडिया नहीं था, ठीक है। तो वही चीज यहां पे बताई गई है कि मेकिंग ऑफ नेशनलिज्म, इसका मतलब क्या है कि initially there was no nationalism, there was no concept of nation states. समझ पा रहे हो, कनेक्ट कर पा रहे हो कि जब नेशनलिज्म जो है वो बनाया गया, या फिर ऐसा कहो कि नेशनलिज्म धीरे धीरे राइज होती है, तो इसका मतलब एक समय पे थी नहीं। जब नेशनलिज्म की फीलिंग नहीं थी, जब राष्ट्रवाद नहीं था, तो राष्ट्र कहां से होंगे? मतलब लोग आपस में किस टेरिटरी को, किस आइडेंटिटी को अपना कनेक्टेड फील करेंगे, आपस में जुड़े रहेंगे, किसके लिए संघर्ष करेंगे। आगे समझ में? तो क्रक्स क्या है इस चीज का, समझ में आ रहा है? क्रक्स क्या है कि what we know today as Germany, Italy, Switzerland were divided into kingdoms, duchies and cantons whose rulers had their autonomous territories. तो मतलब पहले कोई नेशनलिज्म नहीं था, कोई नेशन स्टेट नहीं था। आज जो आप जर्मनी, इटली, स्विट्जरलैंड ये सारे देश देख रहे हैं, एक नेशन स्टेट देख रहे हो ना, ये नेशन स्टेट हमेशा से नहीं रहे हैं, ये कहानी है, ठीक है। तो the making of nationalism in Europe, because Before the nationalism there was no nation states as such in Europe which we are observing today. ठीक है, आज जो आप राष्ट्र देख रहे हो वो राष्ट्र थे ही नहीं। क्या था तो उसकी जगह किंगडम्स हुआ करती थी कि हाँ ये राजा का राज्य है, रात में सोए राजा, किसी ने हमला किया, अगले दिन राजा क्या बन गए, एक तरह से रंक बन गए। ठीक, तो किंगडम्स हुआ करती थी, डचीज हुआ करते थे, कैंटोन्स हुआ करते थे। कैंटोन्स जैसे अगर आप ये शब्द देखोगे तो यूरोपियन पॉलिटिकल यूनिट्स को अगर आप पढ़ते हो ना, यूरोप की पॉलिटी को पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि हम जैसे स्टेट बोलते हैं कि हाँ स्टेट्स है, राजस्थान स्टेट है, केरला एक स्टेट है, नागालैंड एक स्टेट है, वैसे क्या होता है कि वहां पे स्टेट्स को कैंटोन्स कहा जाता है, तो वो सब डिवीजन बताया गया। तो kingdoms, duchies, cantons whose rulers had autonomous territories. तो पहले नेशन स्टेट नहीं हुआ करते थे, दिस इज द क्रक्स। बोलोगे सर आपको कैसे पता? तो देखो एक एग्जांपल दिया है, बहुत सारे एग्जांपल, उनमें से एक एग्जांपल हम हैब्सबर्ग एम्पायर का लेते हैं। ठीक है, अब हैब्सबर्ग एम्पायर क्या चीज है देखो, तो ये आपको समझना है कि ये है हैब्सबर्ग एम्पायर। कब की बात कर रहे हैं हम? 15, 16, 17 सेंचुरी की बात कर रहे हैं, जब फ्रेंच रेवोल्यूशन जैसे नहीं हुआ उसके पहले। तो क्या हुआ करते थे, इस तरह की टेरिटरीज हुआ करती थी, ऑटोनॉमस टेरिटरीज जो बताया ना यहाँ पे लिखा है कि जो आ, क्या हुआ करते थे, रूलर्स हुआ करते थे, they used to have their own autonomous territories. तो इस तरह से उनकी ऑटोनॉमस टेरिटरी हुआ करती थी, वो वहां के राजा है, वहां की जो जनता है, प्रजा है, वो क्या है उनका मतलब आ, उनको राजा मान रही है और उनका रूल है वहां पे, डोमिनेंस है। अब क्या हो रहा है कि नेशन स्टेट का एक बेसिक आइडिया मैंने आप बताया था आपको क्या, कि आप एक लैंग्वेज के लोग एक साथ जुड़ा हुआ फील करते हैं, एक रिलीजन के लोग एक साथ जुड़ा हुआ फील कर सकते हैं। ठीक है, अब आपस में एक कॉमन आइडेंटिटी ढूंढते हैं। लेकिन इस तरह से पहले जब क्या हुआ करता था, ऐसे ऑटोनॉमस टेरिटरीज हुआ करते थे रूलर्स के, जब नेशन स्टेट नहीं हुआ करता था, तो यहां पे क्या है, यहां पे पॉइंट ऑफ कॉमननेस नहीं होता था। ठीक है, तो ऑस्ट्रिया हैब्सबर्ग एम्पायर जो है, ठीक है, तो हैब्सबर्ग एम्पायर का एग्जाम्पल दिया गया है। Ruler ruler rulers ruled over Austria Hungary, for example a patchwork of many different regions and peoples. तो यहां पे लोगों के अंदर आपस में सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी नहीं होता था। क्यों? क्योंकि जो रूलर्स हुआ करते थे ना, वो किस चीज पे रूल करते थे, एक टेरिटरी पे रूल करते थे। उस टेरिटरी के अंदर अलग अलग एथनिक ग्रुप के लोग रहते थे, मतलब अलग अलग कह सकते हैं आइडेंटिटी वाले लोग, अलग अलग कल्चर वाले लोग, अलग अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते थे। वो आपस में जुड़ा हुआ नहीं पाते थे। वो बस ये रहता था कि हाँ हम सबके ऊपर एक ही राजा है, ठीक है, मैं भी उस राजा की प्रजा हूं, तुम भी उस राजा की प्रजा हो, बस दैट्स इट. ठीक है, तो वही चीज बताया गया है किस चीज के कंटेक्स्ट में कि ऑस्ट्रिया हंगरी जो आज आप कंट्री देखते हो, ठीक है, वहां पे हैब्सबर्ग एम्पायर हुआ करता था। इनफैक्ट आप देखोगे तो स्लोवेनिया हो गया, ठीक है, स्लोवेनिया के बाद में और कौन कौन सी कंट्रीज आज देखना चाहोगे तो स्लोवेनिया हो गया, ठीक, स्लोवेनिया का क्रोएशिया की बात करो तो ये सारे देश जो आज है यहाँ पे, ठीक है, चेक रिपब्लिक हो गया, तो उन सारे देशों के ऊपर क्या हुआ करता था, आज तो आप पूरे देश की तरह देख लो, पहले क्या हुआ करता था, ऐसे ऑटोनॉमस टेरिटरी हुआ करती थी। आया ना समझ, वही चीज बताई गई एग्जाम्पल में। एज सच यहां से कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि हाँ, कि नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद की फीलिंग डेवलप होती है, उसी के बाद तो नेशन स्टेट बनेंगे, उसके पहले नेशन स्टेट नहीं हुआ करते थे। इस तरह का पैचवर्क ऑफ डिफरेंट रीजन हुआ करता था जिन पे कोई एम्पायर हुआ करता था। ठीक है, तो हैब्सबर्ग एम्पायर का एक एग्जाम्पल दिया है, तो वो एग्जाम्पल ध्यान रख लेना कि ठीक है, initially there used to be the empires, ठीक है, which were the patch patchwork of many different regions and peoples. अब ये एग्जाम्पल में बताया गया है कि जैसे अल्पाइन रीजन, अल्पाइन रीजन मतलब क्या है, जो हाई लैटिट्यूड्स की बात करें तो ये वाले अल्पाइन रीजन्स की अगर हम बात करें तो जैसे बोहेमिया हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, ये वाला जो रीजन है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या था, तो दी ट्रॉयल, ऑस्ट्रिया, सडेटलैंड, ये सारी जगह है, ठीक है, as well as Bohemia were the aristocracy was predominantly German speaking. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब जैसे आप देखोगे तो ये पार्ट जर्मनी में जाके मिलेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे जो एरिस्टोक्रेसी हुआ करती थी जर्मन स्पीकिंग हुआ करती थी, ठीक, different region and different people का पैचवर्क हुआ करता था, नेशन स्टेट नहीं हुआ करते थे, उसी चीज को बताया। तो यहाँ पे क्या है कि हाँ जर्मन स्पीकिंग भी है, it also included the Italian speaking provinces of Lombardy and Veneto, ठीक है, बाद में इटली में मिल जाएंगे। तो इस तरह से क्या होता है कि इटालियन स्पीकिंग पॉपुलेशन भी रह रही है उसी एम्पायर के अंदर, हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर। इन हंगरी, ठीक है, half of the population spoke Magyar while the other half spoke a variety of dialects, ठीक है। तो अब हंगरी की बात करें हम तो जैसे ये ऑस्ट्रिया हंगरी वाला पूरा रीजन था हैब्सबर्ग एम्पायर में, तो हंगरी वाला रीजन जो है तो यहाँ पे क्या है, मैगियर लैंग्वेज, वहां की लोकल लैंग्वेज, लोकल डायलेक्ट्स बोली जा रही है। तो कॉमन आइडेंटिटी नहीं है जो नेशन स्टेट के लिए क्या जरूरी हो जाती है ना, वो कॉमन आइडेंटिटी यहां देखने को नहीं मिल रही है, ठीक। In Galicia the aristocracy spoke Polish. तो अब देखो अब क्या ये जो गैलिसिया वाला पार्ट है ना, तो ये पोलैंड से ज्यादा कनेक्टेड फील करेगा, क्योंकि यहाँ की लैंग्वेज, मतलब यहाँ के जो लोग हैं वो क्या बोल रहे हैं, पॉलिश लैंग्वेज बोल रहे हैं, पोलैंड की लैंग्वेज बोल रहे हैं। आगे समझ में? तो जब नेशन स्टेट्स बनेंगे तो ये हिस्सा किस तरफ झुकाव दिखाएगा अपना, हैब्सबर्ग एम्पायर का ये हिस्सा किधर टूट के जाने की, भागने की कोशिश करेगा, पोलैंड की तरफ, क्योंकि वहां के लोगों का कल्चर पोलैंड से ज्यादा मिल रहा है, बजाय उसके कि आप बोलोगे कि हैब्सबर्ग एम्पायर है तो इटली के साथ जोड़ दो इसको, ठीक है। तो ये कहानी रहती थी, आया समझ में? फिर क्या है, besides these three dominant groups there also lived within the boundaries of empire a mass of subject peasant peoples, ठीक है। अब ये जो मेजर लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप देखने को मिल रहा है आपको, जर्मन स्पीकिंग है, इटालियन स्पीकिंग है, ठीक है, उसके अलावा जैसे देखोगे जर्मन हो गया, इटालियन हो गया, पॉलिश हो गया, ठीक है, लोकल लैंग्वेजेस हो गई, लोकल डायलेक्ट्स हो गया। तो इनके अलावा भी क्या है, और भी बहुत सारी लैंग्वेज बोलने वाले मासेस जो आपको देखने को मिल रहे हैं पीजेंट्स की, जिनकी रीजनल डायलेक्ट्स हुआ करती थी, ये सब मिलके क्या है एक एम्पायर के अंदर बंधे हुए थे। So they were not the part of nation state, there was no such feeling of nationalism among them, ठीक है, कोई राष्ट्रवाद की भावना नहीं थी। अब मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी भावनाओं को आप समझ पाए, आपको टॉपिक समझ में आया, ठीक है। तो क्या है ब्रॉड टॉपिक हमारा, the making of nationalism in Europe, कि किस तरह से यूरोप में नेशनलिज्म बना। क्यों? क्योंकि सवाल यहां पे वही उठता है, क्या एक कॉमन क्वेश्चन जो बनता है कि इस स्थिति में अगर आप समझोगे तो यहां पे लोग फिर एकजुट हुए कैसे, जब लोग इतने अलग थे तो फिर वो एक साथ जुड़े कैसे। तो बैकग्राउंड में चलो अब क्या है, तो हमें यह देखना पड़ेगा कि अगर रेवोल्यूशन आता है, अगर चेंजेस आता है, अगर rise of nationalism होता है यूरोप में, तो इस स्थिति, इस स्थिति में तो नहीं हो पाएगा, उसके पीछे क्या कारण रहा होगा, तो वो बैकग्राउंड समझना कि लोग कैसे थे वहां पे। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका कौन सा, एरिस्टोक्रेसी और न्यू मिडिल क्लास के बारे में। तो एरिस्टोक्रेसी क्या है जो आपको बचपन से अगर डाउट है, न्यू मिडिल क्लास क्या है, कैसे इमर्ज हुआ, तो बहुत सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे the aristocracy and the new middle class. अब देखिए मजेदार टॉपिक है ये, टॉपिक की सिग्निफिकेंस को समझो, कनेक्ट करो और फिर हम आगे कहानी बढ़ाते हैं। कनेक्शन सबसे ज्यादा जरूरी है। क्या हो रहा है, तो हमने पिछले Video में बड़ी हेडिंग जो हमारी पढ़ी, बड़ा टॉपिक जो है हमारा वो क्या है, the making of nationalism in Europe. ठीक है, तो यूरोप में हमने देखा कि कोई नेशन स्टेट नहीं थे, कोई नेशनलिज्म नहीं था। ठीक है, जब नेशन स्टेट्स नहीं थे, नेशनलिज्म नहीं था, तो उसके पहले क्या था? उसके पहले आप देखोगे तो ऑटोनॉमस रीजन्स हुआ करते थे, जिसके ऊपर एक एम्परर हुआ करता था, वो रूल कर रहा था। ठीक है, मौज है उसकी। अब क्या हो रहा है, उस स्थिति में सवाल यही उठता है कि जब लोगों के बीच में सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी नहीं थी, ठीक है, पीपल वर नॉट यूनाइटेड, तो नेशनलिज्म आई कैसे? ठीक है, rise of nationalism जो है तो वो नेशनलिज्म राइज हुआ कैसे, सवाल यह है। ठीक, तो सवाल का जवाब क्या है? जवाब यह है कि हमें यह समझना होगा कि सोसाइटी कैसी थी। जब सोसाइटी यूनाइटेड नहीं थी तो सोसाइटी कैसी थी? तो सोसाइटी ऐसी थी, मतलब सोसाइटी में एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे और न्यू मिडिल क्लास के इमर्ज होने के साथ में ही नेशनलिज्म जो है वो भी राइज होता है। अब क्या कहानी है वो समझते चलो। देखो यहां पे सबसे पहला जो आपके मन में डाउट होगा, ठीक है, बहुत जोर से डाउट होगा कि एरिस्टोक्रेसी है क्या सर, ये बचपन से ही सुनते आ रहे हैं एरिस्टोक्रेसी एरिस्टोक्रेसी, वो क्या चीज है। तो पहले वो समझाता हूं मैं आपको और फिर न्यू मिडिल क्लास भी समझाता हूं, सारा सब कुछ कनेक्टेड है। और एरिस्टोक्रेसी, न्यू मिडिल क्लास और उसी से rise of nationalism जुड़ा है यूरोप में, कि यूरोप में नेशनलिज्म, नेशन स्टेट्स का आइडिया जो है वो न्यू मिडिल क्लास के इमर्ज होने के साथ में इमर्ज हुआ। ठीक है, तो अगर अभी हम बात करें एरिस्टोक्रेसी की, तो एरिस्टोक्रेसी देखो सिंपल, पहले अगर कहानी को समझे तो एरिस्टोक्रेसी को अगर मैं ऐसे समझाऊं आपको कि जो राजा महाराजा हुआ करते थे, मतलब राजा महाराजा इंडियन कंटेक्स्ट में, बाकी समझते चलो कि वहां पे जो रूलिंग क्लास हुआ करती थी, शब्द सिंपल रहेंगे ताकि आपको आसानी से समझ में आए। ठीक है, जो राजा महाराजा जो वहां की रूलिंग क्लास हुआ करती थी, तो रूलिंग क्लास के भाई भतीजे नाती पोती, ठीक है, चाचा ताऊ, ये सारे लोग जो होते थे ना, तो the ruling class and the people associated with ruling class belong to aristocratic class. ठीक है, तो ये एरिस्टोक्रेसी बनाते थे, मतलब कि रूलिंग क्लास से जुड़े हुए लोग सारे एरिस्टोक्रेट्स हो गए and they were the dominant class in Europe before the emergence of nation state. तो जब राष्ट्र नहीं बने थे, नेशन स्टेट्स नहीं बने थे, नेशनलिज्म नहीं आया था, उसके पहले दबदबा किसका था? एरिस्टोक्रेट्स का था, एरिस्टोक्रेसी का था। ठीक है, एरिस्टोक्रेसी मतलब एक तरह से रूलिंग एलाइट और उनके जो जुड़े हुए लोग थे वो सब हो गए। ठीक, और वहीं पे न्यू मिडिल क्लास क्या है, तो न्यू मिडिल क्लास क्या है, देखो शब्द वही है, मिडिल क्लास। मिडिल क्लास मतलब क्या है, बीच में लटके हुए, ना नीचे ना ऊपर है। मतलब मिडिल क्लास जो इमर्ज होगी तो वो ना तो एरिस्टोक्रेट्स की तरह powerful, powerful in the sense कि वो उनके पास में बहुत ज्यादा जमीनें होगी, उनके पास में बहुत ज्यादा कह सकते हैं प्रिविलेजेस बाय बर्थ होंगे, ऐसा कुछ नहीं था। ठीक है, तो वो टॉप क्लास में नहीं आते थे, टॉप अलाइट्स में नहीं आते थे, ना ही वो किसमें थे, एकदम जो लोअर क्लास थी, जैसे थर्ड स्टेट में क्या होगा, पीजेंट्स वगैरह जो हो गए ना, तो उन पीजेंट्स में भी नहीं आते थे वो। मतलब आप देखोगे तो हिस्ट्री ऐसी है कि वो पीजेंट्स ही बाद में मिडिल क्लास बनेंगे। फॉर एग्जांपल क्या है कि आप अगर इंडियन इंडिपेंडेंस, वही वाली बात है, कहानी हिस्ट्री हमेशा सेम रहती है। इंडियन इंडिपेंडेंस की बात करो तो इंडियन इंडिपेंडेंस में क्या देख रहे हो आप, मतलब इंडियन नेशनल मूवमेंट में देख रहे हो फिर इंडियन हिस्ट्री में देख रहे हो, तो एक क्या है, राजा महाराजा हो गए, दूसरे सब प्रजा हो गई। लेकिन उसी प्रजा में से जब कुछ लोग क्या हो जाएंगे, पैसे वाले हो जाएंगे, धनाढ्य हो जाएंगे, जिनके पास संपत्ति आ जाएगी, तो वो ना तो अब नीचे रह गए ना ऊपर आ गए, तो वो बीच में जो आ गए ना वो मिडिल क्लास बन गई। तो यहां पे भी वही केस है, मिडिल क्लास कैसे बनी वो अभी समझ में आएगा। अभी आपको एक मोटा माटी ये पिक्चर समझ में आ गई ना कि एरिस्टोक्रेसी क्या है, मिडिल क्लास क्या है, ठीक। चलो अब एक एक से समझते हैं। तो रिच लैंडेड एरिस्टोक्रेसी, पैसे वाले थे, जमीन थी खूब, और इसी कारण से क्या है उनके पास पावर थी कि वो रूल कर रहे थे। तो रिच लैंडेड एरिस्टोक्रेसी या फिर उनका कोई रिश्तेदार रूल कर रहा था ऐसे, तो rich landed aristocracy was socially and politically a dominant class on the continent. Continent मतलब क्या है, ये यूरोप। तो पूरे के पूरे यूरोप में डोमिनेशन किसका था जब नेशन स्टेट्स नहीं बने थे उस टाइम पीरियड में aristocracy was the dominant class, ठीक है, डोमिनेंट क्लास थी। अब एरिस्टोक्रेटिक क्लास को अगर हम समझें तो अच्छे से समझना, शॉर्ट नोट लिखने पे आ जाता है, या फिर अब इसी से एमसीक्यू बना दूं मैं यहीं पे, देखो तो यहां पे एमसीक्यू बन जाएगा। अगर तीन स्टेटमेंट दे दिया, तीन में से कुछ एक बदल दिया मैंने, क्या कि दे स्पोक जर्मन, ठीक है, जर्मन लिख दिया। अब मैंने क्वेश्चन यहां पे बना दिया, क्या क्वेश्चन समझो, देखो क्वेश्चन अभी दो सेकंड में एमसीक्यू बन गया। क्वेश्चन क्या बन गया, आइडेंटिफाई, ठीक है, identify which of the following, which of the following is not correct, ठीक है, नॉट करेक्ट, नॉट करेक्ट, ठीक है, in regards to, in regards to aristocratic class, in regards to aristocratic class. और ये तीन स्टेटमेंट दे दिए, नीचे ऑप्शन दे दिया ए और बी, बी और ए, बी सी, ओनली बी, इस तरह से ऑप्शन दे दिए, बन गया एमसीक्यू। तो क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, ध्यान रखना इस चीज को, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, अपने सेंसेस सारे खुले रखना पड़ते समय। तो उस तरह से क्या है कि अब हमें एरिस्टोक्रेटिक क्लास को समझना है तो अच्छे से समझो, फैक्ट से काम नहीं होगा, कंसेप्ट भी पढ़ना पड़ेंगे। तो एरिस्टोक्रेटिक क्लास क्या थी, एरिस्टोक्रेटिक क्लास जैसे हम देखें तो united by common way of life that cut across regional divisions. अब क्या हो रहा है कि पूरा का पूरा यूरोप है, तो पूरे के पूरे यूरोप में क्या है, अलग अलग रीजन है कि जैसे फ्रांस वाला रीजन हो गया, इधर आ जाओगे पोलैंड वाला रीजन हो गया, इस तरह से पूरे यूरोप में अलग अलग रीजन है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, तो इन अलग अलग रीजन के बावजूद भी ये एरिस्टोक्रेट्स, ये एरिस्टोक्रेट्स आपस में जुड़े हुए रहते थे। जैसे आज अगर आप देखोगे तो आज क्या है कि जो एक तरह से टॉप बिजनेसमैन है, जो यूनिकॉर्न्स है, तो वो क्या है, वो यूनिकॉर्न मतलब टॉप बिजनेसमैन वो कश्मीर का भी हो सकता है, केरला का भी हो सकता है, नागालैंड का भी हो सकता है, गुजरात का भी हो सकता है, लेकिन सब एक साथ जुड़े हुए हैं। क्यों? क्योंकि वो सब टॉप बिजनेसमैन है, है ना समझ में। तो वैसे ही क्या है, तो the aristocratic class was united by common way of life that cut across the regional division. तो इस तरह से रीजनल डिवीजन जो थे ना, उससे वो बंधे हुए नहीं थे, वो सब आपस में जुड़े हुए थे क्योंकि उनका वे ऑफ लाइफ एक जैसा था। They owned estates in countryside and also town houses. तो उनके बड़े बड़े फार्मलैंड हुआ करते थे, टाउन हाउसेज हुआ करते थे, शहरों में भी उनकी प्रॉपर्टी, गांव साइड में भी उनकी प्रॉपर्टी। और ये प्रॉपर्टी इतनी कहां से मिल गई, ऊपर से देखेगा क्या कोई? नहीं, ठीक है, कहां से मिली? तो उनके पास में प्रिविलेजेस बाय बर्थ होते थे, रूलिंग क्लास के लोग उनके होते थे। तो इस कारण से क्या है, बढ़िया सब सेटिंग जमा के रखी थी उन्होंने अपनी पूरी, ठीक है। They spoke French for the purpose of diplomacy and and in high society. अब क्या हो रहा है ना, मैंने बताया कि जब सब एक क्लास को, जैसे आप देख रहे हैं कि सारे टॉप बिजनेसमैन है, तो क्या हो जाएगा, अरे पैसे वाले लोग हैं, तो उनके बीच में क्या होगा, उनके बीच में कल्चर ऐसा होगा कि फॉरेन ट्रिप्स करेंगे वो लोग, इंग्लिश लैंग्वेज बोलेंगे। तो वैसे क्या है कि यहाँ पे भी आप देख रहे हैं तो जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास थी ना, तो how they were connected by their way of life, सब क्या बोलते थे, फ्रेंच लैंग्वेज बोलते थे for the purpose of diplomacy, एक दूसरे से बात करने के लिए, संबंध बनाने के लिए, सुधारने के लिए, बिगाड़ने के लिए जिस भाषा का इस्तेमाल किया जाता था वो फ्रेंच होती थी। एक अलाइड लैंग्वेज मान के चल रहे हैं फ्रेंच को, क्यों? क्योंकि जैसे आप देखोगे तो सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो थी वो फ्रांस की थी, और सबसे पहले पटका भी फ्रांस की एरिस्टोक्रेसी को था, फ्रेंच रेवोल्यूशन, कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, they spoke French for the purpose of diplomacy and in high society, ठीक है। Their families were often connected by the ties of marriage. अब देखो ये होता है, क्या होता है कि जब भी आप देखेंगे तो कोई बहुत बड़ा इंसान है, जब वो शादी की बात करेगा अपने बेटे बेटी की तो किससे करेगा, वो देखेगा कि चलो समाज आगे पीछे चल जाएगा। इंडियन, खैर इंडियन कंटेक्स्ट में तो रंग बिरंगे कंसेप्ट होते हैं, आदमी कास्ट को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देता है, लेकिन अगर आप जिसे देखोगे तो क्या देखता है कि यार हमारी बराबरी का इंसान हो, मतलब उसका स्टेटस हमारे जैसा हो, हमारे इतना पैसा हो, ये सारी चीजें हो। वही चीज यहाँ पे भी थी। तो अलग अलग रीजन में रह रहे थे कि कोई ऑस्ट्रिया का एरिस्टोक्रेट है, कोई फ्रांस का एरिस्टोक्रेट है, लेकिन जब शादी की बात होती तो वो ये नहीं देखते कि, कि फ्रांस में करेंगे शादी, वो कहां कर देते थे कि हाँ ये ऑस्ट्रिया की एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है, एरिस्टोक्रेटिक फैमिली जो है, उनका फ्रांस के साथ में संबंध कर दो। नाइन्थ क्लास को रिकॉल करो, आप बोलोगे सर पूरी नाइन्थ ही पढ़ा रहे हो तो टेंथ में क्या पढ़ाओगे, तो ये इसीलिए तो हम कहते थे कि नाइन्थ बहुत अच्छे से पढ़ो तभी टेंथ अच्छे से पढ़ पाओ, समझ में? तो उस हिसाब से सारी चीजें कनेक्टेड है। तो हमने नाइन्थ क्लास में क्या पढ़ा था थोड़ा रिकॉल करो कि जो फ्रांस का राजा लुइस सिक्सटीन, ठीक है, ऑस्ट्रिया की प्रिंसेस मैरिया एंटोनेट, दोनों का ब्याह हो गया, ठीक है। अब क्या है, तो उस तरह से वो मैरिटल टाइज जो है, ठीक है, शादी संबंध, ब्याह शादी जो है उनसे जुड़े हुए रहते थे, ठीक है। तो their families were often connected by the ties of marriage. और आपको ये भी ध्यान होगा कि जब क्या होता है कि वो लुइस सिक्सटीन सोचता है कि मैं पावर अपने पास वापस ले लूं, तो उसके ससुराल से उसको मदद मिलती है कि हाँ ऑस्ट्रिया से आर्मी आती है, लेकिन ऑस्ट्रिया की आर्मी को हरा देते हैं। ध्यान आ रहा है, कुछ पढ़ा है सब कुछ नाइन्थ में, नहीं भी आ रहा है तो हमें क्या फर्क पड़ता है, हमें तो टेंथ का पढ़ना है, ऐसा नहीं है, कनेक्ट करोगे ज्यादा आसानी रहेगी, ठीक है। बाकी ये पॉइंट ध्यान रखना है कि एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो हुआ करती थी तो उनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि they were united by their way of life, ठीक है। फ्रेंच लैंग्वेज उनको जोड़ के रखती थी, ठीक है। उनके पास में, सबके पास में एक जैसा क्या है कि कंट्री साइड में खूब जमीनें हैं, टाउन हाउसेज है बड़े बड़े, ठीक है। They were connected by the ties of marriage, ठीक है। फिर क्या है, this powerful aristocracy was however numerically a small group. तो जैसे अगर आप देखते हो कि जो पैसे वाली पॉपुलेशन है, एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं मैं आपको कि 80% ऑफ द वेल्थ, ठीक है, 80% of the wealth is controlled by the 20% population. तो जो लोग पावर में है वो कम रहते हैं हमेशा। तो वही चीज यहां पे भी है क्या कि this powerful aristocracy was however numerically a small group. जैसे देखोगे तो गरीबी हमेशा ज्यादा देखने को मिलती है आपको, अमीर लोग जो है तो वो क्या है, न्यूमेरिकली स्मॉल ग्रुप रहता है। तो उस तरह से एरिस्टोक्रेट्स जो थे तो no doubt they had power, power in terms of everything, economic power, political power, ठीक है, सोशल प्रेस्टीज भी उनकी बहुत ज्यादा थी, लेकिन they were in they were in minority, ठीक है। तो न्यूमेरिकली स्मॉल ग्रुप था उनका। इतनी चीजें समझ में आ गई है। देखो बहुत अच्छे से समझते चलना, ये क्यों समझा रहा हूं मैं, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि जब नेशनलिज्म का राइज नहीं हुआ है, जब नेशन स्टेट जैसा कंसेप्ट नहीं था, उस समय यूरोप में क्या चल रहा था, बैकग्राउंड समझ में आना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो उस समय यूरोप को जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, एरिस्टोक्रेट्स, एरिस्टोक्रेट्स जो थे ना, एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो थी वो हुआ करते थे, वो लोग डोमिनेट करते थे। अब ये लोग हटेंगे तभी क्या होगा, नई क्लास इमर्ज होगी। अब नई क्लास इमर्ज होगी वही इनको हटाएगी, ऐसी कहानी है। तो अब जो नई क्लास इमर्ज होती है वो कौन सी होती है, न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होती है। न्यू मिडिल क्लास कहां से आ गई सर, ऊपर से गिरे गए? नहीं, इन्हीं लोगों में से बनेगी जो हम कह सकते हैं पुअर पीजेंट्री थी, वही मिडिल क्लास में कन्वर्ट होगी। कैसे वो मैं समझाऊंगा। बाकी उसके पहले एक सवाल आता है कि जब एरिस्टोक्रेट्स माइनॉरिटी में थे, they were numerically a small group, then who were in majority? तो मेजोरिटी में कौन थे? चलो, तो मेजोरिटी में उस समय पे पीजेंट्स हुआ करते थे, ठीक है। तो the majority of the population was made up of peasantry. Peasantry मतलब क्या है, तो फार्मर्स, सिंपल, कि जो खेतीबाड़ी कर रहे हैं, जो लोग क्या है, जो रूलिंग क्लास के लोग नहीं है, जिन लोगों के पास ज्यादा पैसा नहीं है, जिन लोगों के पास ज्यादा प्रॉपर्टी नहीं है, जो इनफैक्ट क्या कर रहे हैं, पैसे वाले जो एरिस्टोक्रेट्स हैं उनके खेतों में काम कर रहे हैं, सर्फ की तरह। पढ़ा था हमने सर्फ, अभी बताया था मैंने आपको कि नेपोलियन ने सर्फडम को फ्री कर दिया। तो उस तरह से क्या है कि मेजोरिटी किस चीज से बनी थी, मतलब majority population was constituted of peasantry. तो पीजेंट्स वगैरह जो हुआ करते थे वो मेजोरिटी में थे, ये कहानी है, ठीक है। अब to the west the bulk of land was farmed by the tenants and small owners, ठीक है, while in the eastern and central Europe the pattern of land holding was characterized by the vast estates which were cultivated by serf. तो मतलब वो यूरोप का बताया गया है पूरा का पूरा कि पूरे के पूरे यूरोप में मेजोरिटी कौन, मेजोरिटी में कौन थे, पीजेंट्री क्लास थी। अब पीजेंट्री क्लास भी जैसे जो वेस्टर्न यूरोप था, ये यूरोप है ना, तो यूरोप का वेस्टर्न यूरोप वाला पार्ट देखोगे, फ्रांस जर्मनी ये वाला, तो वेस्टर्न यूरोप में क्या हो रहा था कि पीजेंट जो हुआ करते थे तो स्मॉल ओनर्स हुआ करते थे, उनके पास बहुत ज्यादा जमीन नहीं होती थी, या फिर वो क्या है टीनेंट्स की तरह काम करते थे, तो बड़े-बड़े जो लैंडलॉर्ड्स हुआ करते थे, एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे, उनके खेतों में काम करते थे। और वहीं सेंट्रल यूरोप और ईस्टर्न यूरोप की बात करें, मतलब सेंट्रल यूरोप जैसे पोलैंड, पोलैंड वगैरह हो गया, ईस्टर्न यूरोप और रशिया साइड आ जाओगे, तो यहां पे क्या स्थिति थी पीजेंट्स की, तो यहां पे pattern of land holding was characterized by the vast estates which were cultivated by serfs, ठीक है। तो यहां पे ये सिस्टम हुआ करता था कि वास्ट स्टेट्स, बड़े-बड़े कह सकते हैं कि बड़े-बड़े क्या हुआ करते थे, फार्मलैंड वगैरह हुआ करते थे, उन्होंने कंट्रोल कौन कर रहा था, सर्फ्स, मतलब कंट्रोल तो एरिस्टोक्रेट्स कर रहे थे, which were cultivated by the serfs. तो ये सर्फ हुआ करते थे। सर्फ मतलब क्या है, मैंने आपको बताया एक तरह से बॉन्डेड लेबर की तरह होते थे कि जो फ्यूडल लॉर्ड हुआ करता था, फ्यूडल लॉर्ड भी हमने पढ़ के आए ना कि राजा है तो राजा ने क्या करके रखा, अपना इतना हिस्सा दे दिया, बोल दिया कि यहाँ पे तुम संभालो। तो वो फ्यूडल लॉर्ड जो हुआ करता था सामंत, वो सामंत क्या करता था, लोगों को ऐसे अपने गुलाम बना लेता था, या फिर कह सकते हैं कि सर्फ की तरह उनसे काम करवाता था कि हाँ आपके ऊपर इतना ऑब्लिगेशन है, आपके ऊपर इतना ड्यू है, आप मेरे लिए इतने समय काम करोगे। तो ये कैरेक्टरिस्टिक थी, ठीक है। ये हम क्या देख रहे हैं, यूरोप की कंडीशन देख रहे हैं before the emergence of nationalism, कि जो डोमिनेंट क्लास थी वो थी एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी क्या है बहुत अच्छे समझ में आया, ठीक है। और उसके बाद में आप हमें यह पता है कि एरिस्टोक्रेसी क्या थी, न्यूमेरिकली स्मॉल इन नंबर थे एरिस्टोक्रेटिक क्लास, तो मेजोरिटी में कौन था, तो पीजेंट्स थे, लेकिन पीजेंट्स के पास पावर नहीं है, ना पॉलिटिकल ना इकोनॉमिक। देख रहे हो ना, या तो छोटे-छोटे किसान हैं या फिर वो क्या है, वो किसान किसके अंडर में काम कर रहे हैं, उन्हीं एरिस्टोक्रेट्स, उन्हीं फ्यूडल लॉर्ड्स के अंडर में काम कर रहे हैं।
समझ में आया यहां तक? ठीक है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि बहुत एकदम मक्खन की तरह जा रही है चीजें आपके दिमाग में, क्लियर। अब देखो क्या है, अब बात करते हैं हम दूसरे सेक्शन की, द न्यू मिडिल क्लास। अभी न्यू मिडिल क्लास कहां से आ गई सर? मतलब धरती फाड़ के आसमान से किधर से गिरे? तो यहां पे न्यू मिडिल क्लास जो है ना, ये कन्वर्ट होती किसी में से कि जो पीजेंट्री आप देख रहे हो ना, वही पीजेंट्री धीरे धीरे क्या करती है, फ्लरिश करती है इकोनॉमिकली, और पैसा पावर लाता है, ये चीज ध्यान रखना आप, ठीक है। तो मतलब क्या है कि पॉलिटिकल पावर नहीं थी उनके पास, लेकिन क्या होता है जब उनने फाइनेंशियल पावर अपने पास लाना स्टार्ट करी ना, तो उस फाइनेंशियल पावर से क्या होने लगा पता है, उस फाइनेंशियल पावर से वो थोड़ा मजबूत होने लगे, वो एरिस्टोक्रेट्स को चैलेंज करने लगे। अभी अगर समझ नहीं आया तो आप उसको जीरो से फिर स्टार्ट करते देखो। तो न्यू मिडिल क्लास कहां से आई? तो सबसे पहले क्या होता है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात करते हैं। ये क्या चीज है सर? तो देखो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मतलब क्या हुआ कि आप देखेंगे कि यूरोप में, यूरोप का मैंने आपको पॉलिटिकल सेटअप बता दिया है, ठीक है। अब आप सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी की अगर बात कर रहे हैं हम, सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी, सेवनटीन सेंचुरी से बदलाव आना स्टार्ट होगा, और तो इस टाइम पीरियड में जैसे अगर आप देखोगे तो क्या होता है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आता है। सबसे पहले यूरोप में ही आता है कि मतलब वहां पे साइंटिफिक टेम्परामेंट का डेवलपमेंट होना, कि लोग थोड़ा साइंस में विश्वास रखने लगे, ठीक है। गधा हिमाली नहीं करे थे उन्होंने, उन्होंने स्टीम इंजन ले आए जैसे, ठीक है, एटीन सेंचुरी में। तो इस तरह से जब धीरे धीरे डेवलपमेंट हुआ, साइंस का डेवलपमेंट हुआ, इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट हुआ, लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ, तो अब वो इंडस्ट्रीज में जो मान लो शर्ट बनाई है तो शर्ट को क्या करेंगे, खाएंगे नहीं, बेचेंगे, पैसा आएगा। अब पैसा किसके पास जा रहा है? तो ये एरिस्टोक्रेट्स के पास पैसा नहीं जा रहा। एरिस्टोक्रेट्स तो अपने खेती बाड़ी में, अपने बड़े बड़े से स्टेट्स में परेशान हो रहे हैं वो, ठीक है। ये कौन मेहनत कर रहा था इंडस्ट्रीज में? वो जो पुअर पीजेंट्री थी, उन्होंने धीरे धीरे क्या करना स्टार्ट कर दिया, पुअर पीजेंट्री ने जैसे इंडस्ट्रीज में काम करना स्टार्ट किया, इंडस्ट्रीज लगाना स्टार्ट करी, तो उनके पास पैसा आने लगा। तो ये इंडस्ट्रीज में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, इंडस्ट्रीज आई, इंडस्ट्रीज से वो पीजेंट्री को जब फायदा मिलना स्टार्ट हुआ तो क्या होता है, ठीक है, the growth of towns and the emergence of commercial class. तो वो पीजेंट्स जो थे वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से बेनिफिट पाते हैं, ठीक है। तो टाउन्स, शहर का बनना स्टार्ट होता है। अब शहर में लोग किसान नहीं होंगे, शहर में लोग पीजेंट्स नहीं होंगे, शहर में अब एक कमर्शियल क्लास इमर्ज हो जाएगी जो इन इंडस्ट्रीज में जो सामान बनेगा ना उसे बेचेगी। ट्रेडर्स की क्लास इमर्ज होगी, जिनके पास पैसा रहेगा, जिनकी स्थिति थोड़ी बेहतर रहेगी पुअर पीजेंट्री से, वो मिडिल में आ गए, मिडिल जोन में, मिडिल क्लास इमर्ज हो गई, बधाई हो, आया समझ में। तो इस तरह से क्या है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद क्या होता है, the growth of towns and the emergence of commercial classes whose existence was based on the production for the uh, market, ठीक है। तो वो जो मिडिल क्लास इमर्ज हो रही थी, कमर्शियल क्लास इमर्ज हो रही थी, उसकी एग्जिस्टेंस ही किस चीज पर डिपेंडेंट थी, ध्यान रखना ये पॉइंट, ये पॉइंट आगे अगले टॉपिक में फिर कनेक्ट करवाऊंगा, ठीक है। तो मिडिल क्लास की एग्जिस्टेंस ही इस चीज पर डिपेंडेंट थी, वो मिडिल क्लास मिडिल क्लास बनी ही इस कारण से क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से जो मार्केट से उन्हें फायदा मिल रहा था, जो ट्रेड करके फायदा मिल रहा था, ठीक है, उससे ही उनका एग्जिस्टेंस आया। तो ये ये पॉइंट गठान मान लो यहाँ पे। तो मिडिल क्लास के लिए मार्केट की फ्रीडम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि मार्केट होगा तभी तो वो ग्रो कर पाएंगे ना, सामान बेच पाएंगे, खरीद पाएंगे, ठीक। तो कनेक्ट कर पा रहे हो कि न्यू मिडिल क्लास कहां से आई, तो with the help of industrial revolution, ठीक है, with the growth of towns there emerged the commercial class whose existence was based on the production for the market. Fine. अब इसका आउटकम क्या हुआ देखो, तो अब ये कमर्शियल क्लास जब इमर्ज हुई, जो middle class, so called middle class है, वो जब इमर्ज हुई ना, तो उसका आउटकम क्या आया, With the emergence of working class population and middle classes made up of industrialist, businessman, professionals, तो यही सारे लोग होंगे, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, प्रोफेशनल हैं। कोई प्रोफेशनल है जिससे मशीन चलाते आती है, तो वो क्या है, वो अपने आप में क्या हो गया, उसकी एक अलग क्लास हो गई कि वो पीजेंट से अलग है, एरिस्टोक्रेट से नीचे है, लेकिन वो अपने आप में क्या है कि एक यूनिक इंडिविजुअल हो गया, ठीक है। तो क्या हो रहा है, विद द इमरजेंस ऑफ, हमने क्या देख लिया, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ में कमर्शियल क्लास इमर्ज हुई और कमर्शियल क्लास के इमर्ज होने से आउटकम क्या आया कि एक नई की नई कैटेगरी बन गई बिजनेसमैन की, इंडस्ट्रियलिस्ट की, प्रोफेशनल्स की, ठीक है, एक नई कैटेगरी बन गई है। It was among the educated liberal middle classes that idea of national unity following the abolition of aristocratic privileges gained popularity, and this is the point which you are required to understand properly, ठीक है, इसको बहुत अच्छे से समझना। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है चिड़िया बनाई है तो इसलिए बनाई है कि आप उसको बहुत अच्छे से समझ पाओ। मिडिल क्लास इमर्ज हो गई है। मैंने क्या बताया, मिडिल क्लास की एग्जिस्टेंस किस चीज पे डिपेंड कर रही है कि मार्केट की फ्रीडम हो। मार्केट पे, मार्केट पे एक तरह से जैसे देखोगे तो सेंध मार के कौन बैठा हुआ है मार्केट पे, आप देखोगे तो एरिस्टोक्रेटिक क्लास बैठी हुई है, क्योंकि एरिस्टोक्रेटिक क्लास डोमिनेंट थी, ठीक है। एरिस्टोक्रेटिक मतलब दिखती बात है ना कि आप पावर में हो तो पावर एक सीसॉ की तरह होती है, आप पावर में हो तो दूसरा इंसान पावर में आएगा तो इसका मतलब है ऑटोमेटिकली आप नीचे जाओगे, ठीक है। तो ये जो इंसान नीचे जा रहा है अपने हाथ पैर तो मारेगा ना कि ये किसी को ऊपर ना जाने दे, तो power is like seesaw, note this point, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है यहां पे अगर हम समझे तो it was among the educated liberal middle classes that the idea of national unity following the abolition of aristocratic privileges gain popularity. तो ये जो मिडिल क्लास इमर्ज हुई थी, इसके आगे लिबरल लगा है। लिबरलिज्म क्या है, what does liberalism stands for, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। लिबरलिज्म बेसिकली क्या है कि जो आइडियाज थे कि मार्केट की फ्रीडम हो, ठीक है, ये किस चीज की बात कर रहे हैं, अबॉलिशन ऑफ एरिस्टोक्रेटिक प्रिविलेजेस। उन्हें समझ में आया कि एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है अपनी पावर में क्यों है, इन्हें ऐसा लगता था यार हम तो मेहनत करके इंडस्ट्रीज से पावर में आए हैं, हमने पैसा ऐसे कमाया है। एरिस्टोक्रेट्स के पास पैसा कहां से आया कि बस उनके पूर्वजों के पास प्रॉपर्टी थी, उनके पास में प्रिविलेजेस बाय बर्थ है, क्या उन्हें टैक्स नहीं देना पड़ेगा, और इस कारण से क्या है कि वो सिस्टम चला आ रहा है, हायरार्की चली आ रही है और वो हमेशा पावर में रहे हैं, जो कि गलत है, ठीक है। तो ये जो लिबरल मिडिल क्लास इमर्ज हो रही थी, उनकी क्या डिमांड थी कि मार्केट फ्रीडम रहे, क्योंकि उनकी एग्जिस्टेंस उसी चीज पर थी। उनकी ये डिमांड थी कि जो जितने भी प्रिविलेजेस हैं एरिस्टोक्रेटिक क्लास को, सारे प्रिविलेजेस खत्म करो, इक्वालिटी हो, इक्वालिटी की डिमांड करेंगे वो, ठीक है। अब इक्वालिटी की डिमांड करेंगे तो अब क्या हो रहा है, देखो बहुत अच्छे से समझना कि मैं भी कहां जा रहा हूं, मैं भी मान लो दिल्ली के रास्ते जा रहा हूं, आप भी दिल्ली के रास्ते जा रहे हो, भैया तुम भी दिल्ली के रास्ते चल रहे हो, सब जब दिल्ली जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, आपस में कनेक्टेड फील करेंगे, बोलो हाँ, ठीक है, हम कनेक्टेड फील करेंगे ना। तो वही चीज देखो इंडियन नेशनल मूवमेंट में भी क्या है कि मैं भी ब्रिटिशर से परेशान, तुम भी ब्रिटिशर से परेशान, तुम भी ब्रिटिशर से परेशान। तो अब क्या हो रहा है कि इस केस में, इस केस में हम तीनों आपस में क्या है कि हम, हम तीनों का एक ही दुश्मन है, तो मेरा भी दुश्मन एक, तुम्हारा भी दुश्मन एक, तुम्हारा भी दुश्मन एक, तो हम तीनों दोस्त हो गए। वैसे ही क्या है कि अब सारे मिडिल क्लास के लोग क्या चाह रहे हैं, सारे मिडिल क्लास के लोग चाह रहे हैं कि जो एरिस्टोक्रेटिक प्रिविलेजेस है, जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है एक तरह से क्या है कि बस बैठा हुआ है अपने आप को जमा के, उसके प्रिविलेजेस खत्म किए जाए, ठीक है। तो वो क्या बात करेंगे कि हम सबको एकजुट होना पड़ेगा, एकजुट होना पड़ेगा मतलब नेशनल यूनिटी, नेशनल यूनिटी मतलब नेशन स्टेट, आया कनेक्ट कर पा रहे हो। तो इस तरह से बैकग्राउंड समझो कि Before the emergence of, before the rise of nationalism, the society was divided uh, uh, between aristocrats and the poor peasantry. अभी मिडिल क्लास नहीं है ये, aristocrats were the dominant class, ठीक है, दबा के एकदम बैठे हुए थे सारी चीजों को वो। तो अब क्या हो रहा है कि एरिस्टोक्रेट्स को अपोज करने के लिए न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होती है। न्यू मिडिल क्लास क्या है ये समझ में आया आपको? न्यू मिडिल क्लास क्या है? ये न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होती है और ये न्यू मिडिल क्लास जो है वो चैलेंज करती है किसको? वो चैलेंज करती है एरिस्टोक्रेसी की, एरिस्टोक्रेटिक क्लास की पोजीशन को। अब एक सवाल आपके मन में आया होगा कि सर ये कहाँ आए थे, बड़ा भोला सा सवाल कि where did the new middle class emerge. तो देखो ध्यान रखना, एक चीज बताता हूं अच्छे से आउट ऑफ द कंटेक्स्ट जाके कि ये यूरोप जो है ना, तो यूरोप को अगर जैसे आप देखोगे तो मैंने क्या बताया था कि यूरोप का जो वेस्टर्न साइड था, ठीक है, वेस्टर्न यूरोप जो था, तो जर्मनी, फ्रांस, ये वाला पार्ट ले लो, स्विट्जरलैंड, ठीक है, वेस्टर्न साइड जो था ना, वेस्टर्न साइड में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पहले आया। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यहाँ पे इंडस्ट्री जैसे ब्रिटेन वगैरह में, फिर फ्रांस, जर्मनी, यहाँ पे सब जगह इंडस्ट्रीज फ्लरिश हुई है। और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे ही एग्जिस्टेंस डिपेंडेंट है, मार्केट पे ही एग्जिस्टेंस डिपेंडेंट है न्यू मिडिल क्लास का। तो the new middle class initially emerged in the western part of the Europe, और इसीलिए फ्रांस में रेवोल्यूशन पहले आया क्योंकि यहां लोग इकोनॉमिकली पावरफुल फील कर पा रहे थे ना, ठीक है। वही चीज अगर हम बात करें सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप की ना, तो हमने अभी क्या पढ़ा है कि पीजेंट्री जो थी, तो सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप में क्या था कि या तो वो एक तरह से कह सकते हैं लैंडलेस लेबर थे, और कल्टीवेशन सिस्टम क्या था कि फ्यूडल लॉर्ड जो हुआ करते थे वो कंट्रोल करते थे और सर्फ जो हुआ करते थे वो काम करते थे, गुलामों की तरह काम किया करते थे। तो यहां फिर भी क्या है, स्मॉल फार्मर थे, तो जिनके पास आजादी ज्यादा थी, ठीक है। लेकिन यहां क्या है, आजादी कम थी, कल्टीवेशन सिस्टम जो था वो अंडर दी सर्फ्स। तो यहां पे मिडिल क्लास ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट में लेट इमर्ज होगी। तो initially the middle class emerged in the western part of the Europe and to be more precise western most part of the Europe. तो ब्रिटेन में जैसे आप देखोगे इंडस्ट्रीज पहले फ्लरिश होना स्टार्ट होती, तो ब्रिटेन में लोग ज्यादा तेज थे, ठीक है। मिडिल क्लास इमर्ज हो गई, वो मिडिल क्लास ने क्या है कि आप देखोगे तो बाहर जाके कितना ज्यादा पैसा कमा लिया, बाहर जाके मतलब कि कॉलोनीज वगैरह बनाना स्टार्ट कर दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी निकल पड़ी, तो फिर rest is the history. Connect करेंगे तो हम अब यहाँ पे इंडियन नेशनल मूवमेंट खोल के बैठ सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरह से क्रिस्टल क्लियर हो गया है ये टॉपिक, वो है बताना कमेंट सेक्शन में। तो this was the topic the aristocracy and the new middle class. अब आगे की टॉपिक की लिंक करवा दो कनेक्ट, ठीक है। तो देखो क्या है, आगे का टॉपिक है कि जो नई मिडिल क्लास इमर्ज हुई है ये क्या करेगी, ये चैलेंज करेगी एरिस्टोक्रेट्स को, ठीक है। एरिस्टोक्रेट्स को जब ये चैलेंज करेगी तो वो यूनाइटेड हो जाएगी, यूनाइटेड होगी मतलब क्या है, वो नेशन स्टेट की बात करेगी, उनके बीच में नेशनलिज्म का फोर्स स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो जो नेशनलिज्म था ना, nationalism was based on the idea of middle class, and what was the idea of middle class? तो liberalism was the idea of middle class. What is liberalism, that we are going to study in the next video. Connect कर लिया बहुत प्यार से, ठीक है। तो यहां पे न्यू मिडिल क्लास जो है, न्यू मिडिल क्लास का जो आइडिया था लिबरलिज्म, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि यहां तक चीजें आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर है। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे What did liberal nationalism stand for? Liberal nationalism आखिर है क्या चीज, बहुत अच्छे से समझना, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उससे पहले उसे कनेक्ट करो जरा। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा? पिछले वीडियो में हमने समझा कि नेशनलिज्म के पहले, नेशन स्टेट के आइडिया के इमर्ज होने से पहले क्या कंडीशन थी यूरोपियन सोसाइटी में। तो यूरोपियन सोसाइटी को हमने ऐसा देखा कि हाँ वहां पे एरिस्टोक्रेटिक क्लास, एरिस्टोक्रेसी थी और न्यू मिडिल क्लास थी। न्यू मिडिल क्लास तो बाद में आएगी। एरिस्टोक्रेट्स जो हुआ करते थे वो डोमिनेंट क्लास थे, सोशली भी, पॉलिटिकली भी, इकोनॉमिकली भी, ठीक है। उनके पास पैसा था, दबदबा था, सब कुछ था। अब वो बाय बर्थ सारी चीजें एंजॉय कर रहे थे, लेकिन फिर हमने क्या देखा कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ में न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होती है। वो न्यू मिडिल क्लास जो है वो हमला करती है, मतलब किस तरह से हमला करती है कि वो बोलती है कि एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है, एरिस्टोक्रेसी जो है, वो क्यों प्रिविलेजेस एंजॉय कर रही है इतने, ठीक है, बाय बर्थ प्रिविलेजेस एंजॉय नहीं करना चाहिए। तो अब सोसाइटी ऐसा क्या भैया युद्ध छिड़ने वाला है, उस पॉइंट पे है। अब हमें यह समझना है कि जो न्यू मिडिल क्लास इमर्ज हुई थी, ठीक है, लिबरल मिडिल क्लास जो इमर्ज हुई थी, ये किन आइडियाज पर बेस्ड थी। तो आप बोलोगे हाँ सर इनका एग्जिस्टेंस तो किस चीज पर बेस्ड था, देखो कनेक्ट करो, इनका एग्जिस्टेंस बेस्ड था किस चीज पे, फ्री मार्केट पे। फ्री वर्ड जो है इसको ध्यान रखना, फ्री, फ्री मार्केट पे। वो किस चीज की बात करते थे, इक्वालिटी की बात करते थे। तो कहीं ना कहीं ये जो liberal middle class, new middle class जो आई थी, वो किस सोच में विश्वास रखती थी, लिबरलिज्म में विश्वास रखती थी। और यही एजेंडा है इस वीडियो का कि हम लिबरलिज्म को समझें, लिबरल नेशनलिज्म को समझें। तो लिबरलिज्म को समझेंगे उसके पहले लिबरल नेशनलिज्म को समझ लो, क्योंकि टॉपिक यही कह रहा है। What did liberal nationalism stand for, आया समझ में यहां तक प्यार से? देखो लिबरल नेशनलिज्म में क्या है, लिबरल और नेशनलिज्म, ठीक है। तो लिबरल और नेशनलिज्म, अब नेशनलिज्म क्या है ये समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम rise of nationalism in Europe ही तो पढ़ रहे हैं। तो नेशनलिज्म मतलब क्या है, राष्ट्रवाद मतलब क्या है कि आप एक राष्ट्र से अपने आप को जोड़ रहे हो, ठीक है। तो नेशन स्टेट का इमर्ज होना, नेशनलिज्म का इमर्ज होना वो इंपॉर्टेंट है। तो नेशनलिज्म क्या है, you are connecting nationalism with the nation, unity of the nation is the basis of nationalism. राष्ट्रवाद जो है तो राष्ट्र के ऊपर ही तो निर्माण होता है ना, कि आप कंट्री है, आप भारत है तो भारत से जुड़ी हुई आपकी भावना है, ठीक है। वैसे नेशनलिज्म इमर्ज होता है। तो यहाँ पे नेशनलिज्म का मतलब क्या है, the idea of national unity. अब प्रीफिक्स क्या लगा उसमें, लिबरल नेशनलिज्म। तो ये नेशनल यूनिटी की जो आइडिया है, ये नेशनल यूनिटी का जो आइडिया है ये किसके द्वारा है, तो देखो the idea of national unity in the early nineteen century Europe was closely allied to the idea of liberalism, ठीक है। तो लिबरल नेशनलिज्म लिखने का मतलब ही यही है कि नेशनलिज्म जो है, जो आइडिया ऑफ नेशनल यूनिटी है, it was closely allied to the idea of liberalism. Liberals जो है, जो इस विचारधारा में विश्वास रखेंगे। देखो आइडियोलॉजी है, आइज्म मतलब क्या होता है, आइडियोलॉजी होता है, इस चीज को ध्यान रखना। तो जो ये विचारधारा है क्या कि चीजें फ्री हो, ठीक है, चीजें फ्री हो। फ्री मतलब ऐसा नहीं कि दो का चार दो का चार ले जाओ, फ्री मतलब आजादी वाली बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। तो जब आप इस सोच में विश्वास रखते हो कि सब कुछ आजाद हो, ठीक है, अब आजाद हो और यूनाइटेड हो, तो वैसे लिबरल नेशनलिज्म इमर्ज होता है। बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, इसको बहुत सिंपल रखना है। सिंपल ऐसे रखना है, देखो कि सबसे पहले हमें क्या समझना होगा, हम राइट rise of nationalism को समझ रहे हैं। तो rise of nationalism में कहीं ना कहीं जो मिडिल क्लास है उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है। अब जो मिडिल क्लास थी, तो middle class was based on the idea of liberalism, ठीक है। तो मिडिल क्लास जो थी it was driven by the idea, driven by the ideology of liberalism. तो लिबरलिज्म को समझ लो अब, ठीक है, इसलिए कह रहा हूं लिबरलिज्म को पहले समझो। तो देखो लिबरलिज्म किस वर्ड से बना है, लिबर वर्ड से बना है, लिबर प्लस आइज्म है, ठीक है। तो आइज्म मतलब तो आइडियोलॉजी हो गया। लिबर का मतलब क्या होता है, लिबर का मतलब होता है, लिबर लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्री, ठीक है। फ्री वही वाली बात है, बस ऐसे फ्री लेके भागने वाला चीज नहीं, फ्री मतलब आजाद की बात कर रहे हैं। तो यहां पे लिबर का मतलब होता है free, freedom, freedom of what? तो for the new middle class liberalism stood for the freedom of individual. Individuals की आजादी हो। इंडिविजुअल्स की आजादी कैसे हो कि इंडिविजुअल्स ट्रेड करना चाह रहे हैं, वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का फायदा उठा के अमीर होना चाह रहे हैं, लेकिन एरिस्टोक्रेट्स जो है वही वाली पावर वाली बात की, एरिस्टोक्रेट्स उन्हें ऊपर नहीं जाने देंगे। तो वो ये चाहते थे कि स्टेट जो है, गवर्नमेंट जो है, इतने रिस्ट्रिक्शंस ना लगाए, आजादी दे, फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल्स होना चाहिए। वो हर सेंस में, इकोनॉमिक सेंस में भी हो, पॉलिटिकल सेंस में। एक इंडिविजुअल ये चाह रहा है कि मेरे ऊपर आप क्यों राज कर रहे हो, आपको किसने बिठाया है, ठीक है, सिर्फ आपके पिताजी लुइस फिफ्टीन राजा थे तो लुइस सिक्सटीन भी राजा बनेगा क्या? नहीं। तो उस तरह से वो किस चीज की बात करते थे, आजादी की, ठीक है। और वहीं से रूट वर्ड लिबर, लिबर मतलब फ्री, फ्री मतलब आजाद, वो शब्द आया है। तो लिबरलिज्म क्या है? तो liberalism is an ideology which is derived from the root word for liberalism is derived from the word liber which means free in Latin, ठीक है। तो for new middle class liberalism stood for freedom for the individual and equality of all before law. तो फ्रीडम फॉर इंडिविजुअल समझ में आया, and equality of all before law मतलब क्या है कि लिबरलिज्म आइडिया, लिबरलिज्म आइडियोलॉजी से जो एसोसिएटेड लोग हैं वो किस चीज की बात करते हैं कि यार एरिस्टोक्रेट्स प्रिविलेजेस क्यों एंजॉय करें, ठीक है, सब समान होना चाहिए। तो वो किस चीज की बात करते हैं, इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात करते हैं कि सब समान रहे, ठीक है, सब एक समान रहे। समझ में आया ना? तो what is the basic idea of liberalism? बहुत सिंपल है। लिबरलिज्म जो है वो फ्रीडम पे डिपेंड करता है, फ्रीडम पर बेस्ड है। तो freedom of all the individuals, equality of all the individuals before law, these are the basic crux of liberalism. अब लिबरलिज्म समझ में आया? तो अब देखो, जब आप फ्रीडम की बात करते हो, आप जब इक्वालिटी की बात करते हो, तो ये फ्रीडम, ये इक्वालिटी उन एम्पायर्स के अंडर में नहीं मिलेगी आपको कि जहां आपका एक रूलर होगा, वो रूलर अत्याचारी होगा, ठीक है, एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो होगी आपको गवर्न कर रही होगी, वहां पे ये सारी चीजें नहीं मिल सकती हैं।
कनेक्ट कर पा रहे हो? वहां पे ये आजादी मिल नहीं सकती है। तो अब इस आजादी को आप कैसे पालोगे जब आप एक, एक साथ सारे एकजुट होके एक देश बनाने की बात करोगे, जहां पे आप अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को चूज करोगे। आगे समझ में? तो liberalism was associated with nation state. तो लिबरल नेशनलिज्म मतलब जब लोगों के आइडियाज लिबरल हुए, जब लोगों ने लिबरलिज्म में लिबरलिज्म आइडियोलॉजी को अडॉप्ट किया। अब आइडियोलॉजी को ऊपर से आके देखे नहीं गया था, आपने क्लास नाइन में पढ़ा, फिर कनेक्ट करो क्या कि वो जो फिलोसोफर्स हुआ करते थे वो बताते थे कि यार ऐसे जीना चाहिए ना कि आप इंडिविजुअल्स हैं, आपकी भी अपनी लिबर्टी होना चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए, ठीक है। तो वो आइडियाज जब लोगों ने विश्वास करना स्टार्ट किया, when they started believing in those ideas and when they were in power। देखो पहले, अब आइडियाज तो पहले भी आ सकते थे सर, पहले क्यों नहीं आए? आइडियाज पहले भी थे, लेकिन पहले क्या है कि उनके पास खाने के लाले पड़े रहते थे, लोग सब गरीब थे, पीजेंट्स थे, गुलाम थे, एक तरह से सर्फ थे, स्लेव थे, तो उसके चलते वो कहां एरिस्टोक्रेट्स को अपोज करेंगे। लेकिन जब वो मिडिल क्लास इमर्ज हो गई, वो मिडिल क्लास को इन आइडियाज से कह सकते हैं जब रूबरू करवाया गया, तो अब क्या है कि अब मिडिल क्लास के पास में इकोनॉमिक पावर थी जो भी थी, तो वो अपोज कर सकती थी एरिस्टोक्रेटिक प्रिविलेजेस को। ऐसे चीजें चलती है, ठीक है। इतिहास का पहिया ऐसे घूमता है, आइडियाज जो है इस तरह से इवॉल्व होते हैं, आइडियाज जो इस तरह से इफेक्टिव होते हैं। I hope आपको मजा आया, समझ में आई चीजें, ठीक है। तो अब अगर हम लिबरलिज्म की बात करें ना, तो देखो आपकी बुक में आपको लिबरलिज्म दो डायमेंशन पे समझाया गया है, liberalism in the political sphere, liberalism in the economic sphere. मतलब आजादी की बात करें तो आजादी किस चीज की, ठीक है, आजादी की बात करें, इक्वालिटी की बात करें तो किस चीज की, तो पॉलिटिकल स्फीयर में आजादी और इक्वालिटी, और इकोनॉमिक स्फीयर में आजादी और इक्वालिटी, दोनों चीजों को समझो। देखो क्वेश्चन जो है, मैं बार बार कहता हूं, एक बार फिर कहता हूं, क्वेश्चन जो होता है वो बहरूपिया होता है, वो कहीं से कैसे भी आ सकता है, आपको कंसेप्ट को पकड़ के चलना है बस, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि पॉलिटिकल लिबरलिज्म क्या होता है, क्वेश्चन बन सकता है, एमसीक्यू में बन सकता है, थ्योरी पे बन सकता है। इकोनॉमिक स्फीयर में लिबरलिज्म क्या होता है, ये क्वेश्चन बन सकता है, सब क्वेश्चन बन सकता है। इन जनरल लिबरलिज्म पूछा गया तो आप समझा सकते हो, कनेक्ट कर पा रहे हो ना मेरी बात को, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम, हम देखते हैं liberalism in the political sphere, ठीक है, liberalism in the political sphere. तो क्या है पॉलिटिकल स्फीयर में, ठीक है, पॉलिटिकली लिबरल होना, पॉलिटिकली आजाद होने का मतलब क्या हो गया, एक तरह से फ्री होने का मतलब कि it emphasize the concept of government by consent. पहले क्या कंसेप्ट चल रहा था, तो आप देखेंगे तो जब जैसे आप देखोगे तो एरिस्टोक्रेट्स जो है, तो वहां पे गवर्नमेंट का कोई सिस्टम ही नहीं है, ठीक है, वो जो राजा है वही सब कुछ है, ठीक है, the king is the state, state is the king, इस तरह का कंसेप्ट हुआ करता था कि राजा जो है वही राज्य है और राज्य ही राजा है, बस दैट्स इट, ठीक है। तो यहां पे जब लिबरलिज्म का आइडिया न्यू मिडिल क्लास के बीच में फ्लरिश हुआ, न्यू मिडिल क्लास के बीच में जब उन्होंने लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी को अडॉप्ट किया ना, तो वो किस चीज की बात करने लगे कि नहीं ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है राजा बाबू, गवर्नमेंट बाय कंसेंट होना चाहिए। गवर्नमेंट बाय कंसेंट मतलब क्या है कि जो जनता चाहे उस तरीके से सरकार बने, ठीक है, गवर्नमेंट बाय कंसेंट होना चाहिए। तो उन्होंने गवर्नमेंट बाय कंसेंट का आइडिया जो है इस चीज पे फोकस किया लिबरल नेशनलिस्ट ने। क्लियर है। Since the French Revolution liberalism had stood for the end of autocracy and clerical privileges. और जैसे अगर आप देखोगे ना तो फ्रेंच रेवोल्यूशन बेस्ड ही इन आइडियाज पे था। क्या कि लुइस सिक्सटीन जो है वो क्यों इतना, मतलब एक तरह से देखोगे कि ऑटोक्रेटिक पोजीशन पे कि उसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता, उसको आ, मतलब उसके सारे प्रिविलेजेस वो सब कुछ, हम कुछ नहीं।
ठीक है, तुमने बोला लुई सिक्सटीन को इतनी पावर आई कहां से, ठीक है, देश की जनता, दे, जनता का देश, तो राजा कहां से आए बीच में। तो इस तरह से क्या है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के साथ में ये जो आइडिया ऑफ लिबरलिज्म है ये क्या होता है, आग की तरह फैलते हैं, और इस तरह से liberalism had stood for the end of autocracy and clerical privileges. मतलब जो क्लर्जी क्लास थी, ठीक है, उनके जो प्रिविलेजेस थे, उनको जो प्रिविलेजेस मिल रहे थे उनको खत्म करो, ठीक है, सब समान, एक समान, इक्वलिटी बिफोर लॉ, उस चीज पर ही बेस्ड था ना लिबरल आइडिया। तो जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन आया, फ्रेंच रेवोल्यूशन के जो आइडियाज थे लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, वो वैसे ही स्प्रेड हुए, ठीक। तो वहां से क्या है कि वहां से लिबरलिज्म को ऐसा लग रहा है हाँ जीत हो रही है अपनी, ठीक है, ठीक है। फिर क्या है और क्या होता है पॉलिटिकल स्फीयर में अगर लिबरलिज्म को समझे तो गवर्नमेंट बाय कंसेंट होना चाहिए, ठीक है, end to the clerical privileges, end to the autocracy, ठीक है। उसी के साथ साथ क्या है कि सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन ड्रिवन होना, मतलब वही वाली बात है, king is the state, state is the king, कि राजा राज्य है, राज्य ही राजा है, ऐसा थोड़ी ना चलेगा, ठीक है। एक सिस्टम होना चाहिए ना, एक कॉन्स्टिट्यूशन हो जिसमें सबको एक समान ट्रीट किया जाए। तो a constitution and representative government through parliament. तो जब गवर्नमेंट बाय कंसेंट होगी तो जो गवर्नमेंट बनेगी वो आपके द्वारा चुनी जाएगी, आपके रिप्रेजेंटेटिव्स हो, पार्लियामेंट हो, कॉन्स्टिट्यूशन हो, इस चीज की बात होती है लिबरलिज्म में, ठीक है। लिबरलिज्म इन पॉलिटिकल स्फीयर, समझ में आ रहा है, लिबरलिज्म इन पॉलिटिकल स्फीयर इस चीज की बात करता है, ठीक है। Nineteenth century liberals also stress the inviolability of private property. अब क्या है इनवायलेबिलिटी ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, मतलब क्या है कि देखो पहले तो इस सेंचुरी वाला खेल समझ लो, मुझे लगता है काफी सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज रहते हैं, देखो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक। आप आंसर में जब ऐसे लिखते हो ना नाइनटीन सेंचुरी, एटीन सेंचुरी, तो उससे एक प्रभाव पड़ता है कि बच्चे को एक अंडरस्टैंडिंग है कि किस टाइम फ्रेम में क्या चल रहा है। और दूसरी चीज, उससे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि कौन सी सेंचुरी क्या होती है। सिंपल सा कंसेप्ट है याद रखने का, देखो ऐसे याद रखो, एक निंजा टेक्निक बताता हूं क्या कि आज हम कौन सी सेंचुरी में जी रहे हैं, हम क्या कहते हैं, हम 21वीं शताब्दी में जी रहे हैं, हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी मतलब क्या है, तो 2001 से लगा के, ठीक है, 2099 अगर हम वहां तक रहे तो ये जो टाइम पीरियड रहेगा ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी कहलाता है, ठीक है। ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, तो मतलब आगे वाला ध्यान रखना। तो ट्वेंटी सेंचुरी क्या होगा, 1901 से 1901 से 1999 ये जो रहेगा तो ट्वेंटी सेंचुरी रहेगा, ठीक है। तो मतलब आप जिसमें दौड़ लगा रहे हैं, अब यहां पे क्या कंप्लीट हो जाएगा, मतलब यहां पे जैसे अगर देखें तो टू थाउजेंड, अ, ट्वेंटी वन थाउजेंड जो हो जाएगा ना, तो ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यहाँ कंप्लीट हो जाएगी ऐसे, ठीक है। तो आगे वाली चीज ध्यान रखना है, यहाँ पे जैसे आप देखेंगे ट्वेंटी सेंचुरी क्या है तो ये ट्वेंटी सेंचुरी कंप्लीट हो गया, ऐसे समझ लेना, ठीक। तो अब क्या बात लिखी जा रही है यहाँ पे कि नाइनटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी मतलब क्या है, 1801 से आप कहां जाओगे 1900 पे, ये वाला जो टाइम पीरियड रहा ना, तो लिबरलिज्म का आइडिया, ये तो खैर आप कहोगे कि हाँ सर ये तो क्या है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद वाली सेंचुरी, तो इसमें क्या है कि अब लोगों ने फ्रेंच रेवोल्यूशन को देखा, टेस्ट चखा आजादी का, तो उसमें उन्होंने आजादी हर चीज की डिमांड की, हर चीज की कैसे डिमांड की, तो पॉलिटिकल स्फीयर में इन्होंने लिबरलिज्म की बात की, ठीक है। वहीं पे आप देखोगे तो प्राइवेट प्रॉपर्टी जो है, तो प्राइवेट प्रॉपर्टी का इनवॉलेटेबल होना मतलब क्या है कि ऐसा नहीं कि पहले क्या है राजा बोलते थे छुड़ा लो इसकी जमीन, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्राइवेट प्रॉपर्टी किसी ने अपने खून पसीने की मेहनत की कमाई से खड़ी करी है तो उस प्राइवेट प्रॉपर्टी को उसका क्या होना चाहिए, बर्थ राइट होना चाहिए वो एक तरह से, ठीक है। इंडिविजुअल्स को फ्रीडम होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए, ठीक है। Individual should be free to possess the private property. इन सारी चीजों पे स्ट्रेस करता है लिबरलिज्म इन पॉलिटिकल स्फीयर। आगे ना समझ में? अब देखो, अब यहां पे एक फैक्ट है, एक पॉइंट जो है उसे थोड़ा ध्यान रखना, बहुत अच्छे से ध्यान रखना, और कि yet the equality before law did not necessarily stand for universal suffrage. Suffrage मतलब क्या है, वोटिंग राइट देना। यूनिवर्सल सफरेज मतलब क्या है कि सबको वोटिंग राइट दो। सर हमको भी मिलेगा क्या? नहीं, बच्चों को नहीं, ठीक है। तो यहां पे मेन और विमेन दोनों की बात की जा रही है, लेकिन क्या हो रहा है देखो, समझना बहुत अच्छी तरह से, ये क्या है, ये जो चीज है ना, तो इट इज लाइक हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। मतलब आप मेन को वोटिंग राइट दे रहे हैं, ठीक है, लिबरलिज्म में बात करें कि इक्वालिटी बिफोर लॉ, ठीक है, तो आपने मेन को वोटिंग राइट दे दिया, विमेन को वोटिंग राइट नहीं दे रहे हैं, तो वही हिपोक्रेसी की यहाँ पे क्या हो रही है, सीमा हो रही है कहते हैं। तो यहाँ पे वही बताया गया कि जो एटीन सेंचुरी नाइनटीन सेंचुरी में आप लिबरलिज्म को समझ रहे हैं, तो एटीन सेंचुरी नाइनटीन सेंचुरी का लिबरलिज्म जो था ना, उसमें फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल्स की बात की जा रही है, लेकिन वो इंडिविजुअल्स में विमेन को नहीं लिया जा रहा है। इक्वालिटी की बात की जा रही है लेकिन उसमें विमेन को नहीं लिया जा रहा है। तो yet equality before law, equality before the law did not necessarily stand for universal suffrage. Connect with the French Revolution. तो जैसे आप देखेंगे फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी क्या है, एक्टिव पैसिव सिटीजन का सिस्टम आ गया, ठीक है, उसमें भी क्या है, विमेन को तो कहीं नहीं रखा। नो डाउट कि जैकोबिन रूल जब आया था तो एक शॉर्ट पीरियड के लिए, ठीक है, जैकोबिन रूल जब आया तो एक शॉर्ट पीरियड के लिए विमेन को वोटिंग राइट मिला था। Again going back to the class ninth, class ninth की हिस्ट्री जिसने बहुत अच्छे से पढ़ी होगी बड़ा खुश हो रहा होगा, जिसने नहीं पढ़ी होगी सिर्फ पीट रहा होगा कि क्या सर नाइन्थ नाइन्थ नाइन्थ, लेकिन अब कनेक्टेड इसलिए कनेक्ट करवा रहा हूं। तो जैकोबिन क्लब के टाइम पीरियड में हमने क्या देखा था कि विमेन को एक शॉर्ट पीरियड के लिए वोटिंग राइट मिले थे, लेकिन फिर नेपोलियन ने वापस आके क्या कर दिया था, विमेन के सारे राइट्स वगैरह सब खत्म कर दिए थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि यहाँ पे इक्वालिटी बिफोर लॉ जो लिबरलिज्म में हम बात कर रहे हैं पॉलिटिकल स्फीयर में, तो वो सबके लिए नहीं था, ओनली फॉर प्रॉपर्टी मैन की बात की जा रही है, और मैन में भी जिनके पास संपत्ति थोड़ा जो टैक्स वैक्स देते थे, ठीक है। So this was liberalism in political sphere, ठीक। अब आगे बढ़े तो अब क्या है, liberalism in economic sphere. Liberalism in economic sphere अगर इसे समझे तो the emerging middle classes demanded for the freedom of markets and the abolition of state imposed restrictions on the movement of goods and capital. अब वेरी सिंपल कि हमने पॉलिटिकल स्फीयर में देख लिया कि गवर्नमेंट बाय कंसेंट होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, उसी के साथ साथ में इलेक्टेड पार्लियामेंट होना चाहिए, ये सारी चीजें पॉलिटिकल स्फीयर में लिबरलिज्म, पॉलिटिकल स्फीयर में फ्रीडम और इक्वालिटी को दर्शाती है। अब वही फ्रीडम और इक्वालिटी इकोनॉमिक स्फीयर में कैसे समझ में आएगी आपको कि जो मिडिल क्लास थी, मैंने क्या बताया कि existence of middle class was based on the market, मतलब वो मिडिल क्लास मिडिल क्लास बनी ही इसलिए थी क्योंकि उन्हें मौका मिला था कि वो ट्रेड कर पाए। तो वो क्या चाहेंगे कि गवर्नमेंट जो है किसी भी तरह से उनके ऊपर, उनके ट्रेड पे, ठीक है, उनको पैसा कमाने में जो चीजें मदद करी उन पे रिस्ट्रिक्शंस ना लगाए, तो they will demand the freedom of market. तो अगर क्वेश्चन आता है what do you understand by the लिबरलिज्म इन इकोनॉमिक स्फीयर, तो एक चीज ध्यान रखना कि freedom of market is the basic essence of liberalism in economic sphere. Liberalism economic sphere में मतलब क्या है कि मार्केट को फ्री छोड़ दो, मतलब कहीं भाग के नहीं जाएगा मार्केट, ठीक है। मतलब क्या है वहां पे कि मार्केट में जो इंसान जो करना चाह रहा है उसको उस चीज की आजादी मिल जाए, ठीक है। फैसिलिटेट करो ना कि हिंडर करो, सिंपल सी चीज जो कि नेपोलियन ने किया था, कनेक्ट करो। इसलिए तो नेपोलियन हीरो बना था, क्योंकि क्या हो रहा है देखो नाइनटीन सेंचुरी में लिबरलिज्म जोर शोर पे अपने, नो डाउट लिबरलिज्म में गवर्नमेंट बाय कंसेंट, पार्लियामेंट वगैरह इन सारी चीजों की बात थी, लेकिन वो मिडिल क्लास, मिडिल क्लास जो बनी थी वो क्यों बनी थी, क्योंकि उसको इकोनॉमिक स्फीयर में आजादी चाहिए थी। नेपोलियन ने डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर दिया था, लेकिन इकोनॉमिक स्फीयर में तो चेंज लाया था ना उसने। उससे क्या हुआ था, उससे जैसे अगर आप देखोगे तो लिबरल मिडिल क्लास को ऐसा लगा हाँ ठीक है यार चलो अपन तो अपनी जगह पे, मतलब अपन ने अपनी पोजीशन को सिक्योर करके रखा ना, पुराने एरिस्टोक्रेट्स की तरह ऐसा तो नहीं हो रहा ना कि बस गला ही दबा दिया अपना, ठीक है। तो वो चीज थी कि लिबरलिज्म इन इकोनॉमिक स्फीयर मतलब फ्रीडम ऑफ मार्केट, समझो जरा यहाँ पे। तो the emerging middle classes demanded for the freedom of markets and the abolition of state imposed restrictions on the movement of goods and capital. अब देखो क्या है, गुड्स और कैपिटल जो है उसकी मूवमेंट को आजादी क्यों चाहिए थी सर, फ्रीडम ऑफ मार्केट क्यों चाहिए थी, अगर आप बहुत ही बेसिक से समझना चाह रहे हो तो देखो एक चीज समझाता हूं, यहाँ पे एग्जांपल भी दिया गया कि जो उस समय पे इकोनॉमिक सेटअप हुआ करता था तो क्या हो रहा था उस समय हमने देखा नेशन स्टेट जैसा कुछ होता नहीं था। अब क्या हो रहा है, नेशन स्टेट जैसा कुछ हुआ नहीं करता था तो एम्पायर हुआ करते थे, छोटे छोटे एम्पायर हुआ करते थे। अब वो एम्पायर में जैसे जर्मन कॉन्फेडरेशन का एक एग्जाम्पल दिया कि जो आप जर्मनी आज देख रहे हो वो क्या था, प्रूशियन एम्पायर था। अभी आगे जाके जर्मनी को आजाद करवाएंगे, यूनिफाई करवाएंगे, ठीक है। तो वो प्रूशियन एम्पायर जो था, प्रूशियन एम्पायर में क्या है कि अब आप एक रीजन से दूसरे रीजन में जा रहे हैं, तीसरे रीजन में जा रहे हैं, चौथे रीजन में जा रहे हैं, तो जो ट्रेडर होता था ना उसको यहां एक अलग custom barrier, custom tax pay करना पड़ा है। मतलब सिंपल सी भाषा में अगर देखें तो यहां टैक्स लगाया जा रहा है, यहां टैक्स लगाया जा रहा है, यहां टैक्स लगाया जा रहा है। बोलता था कि तुम ही रख लो सामान, ठीक है, नहीं करना ट्रेड, क्यों? क्योंकि इतना टैक्स लगाया जा रहा है। तो उस तरह से स्थिति क्या होती थी कि एग्जाम्पल में बताया गया है कि हैबर्ग से नरमबर्ग, मतलब ये जो डिस्टेंस है अलग अलग, दो जगह से एक, एक जगह से दूसरी जगह जाने में ग्यारह कस्टम बैरियर्स को पार करना पड़ता था, हर जगह पांच परसेंट टैक्स देना पड़ता था। मतलब क्या है कि अगर दस रुपए का सामान है, पांच बार उस पर आप मतलब ग्यारह बार टैक्स दोगे, ठीक है, पांच परसेंट टैक्स दोगे हर बार, तो वो कितना हो जाएगा, पचपन परसेंट तो उस पर टैक्स लग जाएगा। तो चीजों की कीमत ऐसे बढ़ जाती थी, तो ट्रेडर्स को प्रॉफिट नहीं होता था। और यही चीज क्या लगती थी ट्रेडर्स को कि यार फ्रीडम नहीं है, कहां है फ्रीडम, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि लिबरलिज्म जो है, अब क्योंकि ट्रेडर्स जो थे तो दे वो जो ट्रेडर्स थे मिडिल क्लास के पार्ट थे, बिजनेसमैन जो थे मिडिल क्लास के पार्ट थे, और मिडिल क्लास का एग्जिस्टेंस ही किस चीज पे था कि ट्रेड होता रहे। लेकिन इस तरह के रिस्ट्रिक्शंस लगेंगे तो कहां से ट्रेड होगा, ठीक है, मतलब बोला पड़ेगा कि दुकान बंद करो, चलो ठीक है, अपना धंधा चौपट, उस तरह की स्थिति हो जाती थी। Fine, difference in the unit. और फिर क्या होता था कि आप जैसे देखोगे ना तो रिस्ट्रिक्शंस बहुत थे, रिस्ट्रिक्शंस के साथ साथ में यूनिफॉर्मिटी नहीं थी। क्या होता था, unit of weight and measurement में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस होते थे। अब क्या हो रहा है कि जैसे यहां पे एग्जांपल दिया गया है एल का, ठीक है, तो एल का एग्जांपल अगर आप देखोगे तो उसमें क्या है, एल मतलब क्या है कि एक यूनिट है फॉर मेजरिंग दी क्लोथ। तो पहले कपड़े को, जैसे आज हम मीटर में कपड़ा मेजर करते हैं ना, हाँ आंटी कितना कपड़ा निकाल दे, 2 मीटर 4 मीटर, तो वैसे क्या है कि एल जो है तो उसमें क्या है कि कपड़े को मेजर करने का एक यूनिट है। अब क्या होता था कि यहां पे एल का मतलब क्या हो गया, ट्वेंटी, फिफ्टी फोर सेंटीमीटर हो गया, कहीं पे 55 सेंटीमीटर हो गया, कहीं पे 53 सेंटीमीटर हो गया। तो अब क्या होता था भाई, यहां से कुछ मीटर, मतलब कुछ यूनिट ऑफ एल क्लोथ लेके जा रहा हूं, अब यहां आते आते उसकी यूनिट, क्योंकि जो मेजरमेंट है वो बदल गया ना, तो यहां वो घट गया बढ़ गया, तो ऐसे घाटा नुकसान बहुत होता था, क्योंकि मार्केट जो था ना, मार्केट फ्री नहीं था, मार्केट में रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज्यादा थे। आगे समझ में, मार्केट में रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज्यादा थे। तो इसी के चलते क्या है, जो आइडिया ऑफ इकोनॉमिक लिबरलिज्म समझ में आया, which is based on the freedom of market and the, and the abolition of state imposed restrictions on the movement of goods and capital. Connect कर पा रहे हो ना मेरी बात को? तो ये चीज है। आगे बढ़े, अगला सवाल देखो क्या है। तो such conditions were were viewed as obstacles to economic exchange and growth by the economic new commercial classes. New commercial classes मतलब न्यू मिडिल क्लासेस। तो न्यू मिडिल क्लास जो थी वो इस चीज को कैसे देख रही थी कि यार अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो अपन कब मिडिल क्लास से और नीचे सटक जाएंगे पता नहीं चलेगा, ठीक है। और अपने को अगर मिडिल क्लास से और ऊपर जाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इन सारे ऑब्स्टिकल्स को तोड़ना पड़ेगा, ठीक है, इन सारे ऑब्स्टिकल्स को तोड़ना पड़ेगा। और ये जो आइडियाज हैं कि हाँ इकोनॉमिक फ्रीडम हो, पॉलिटिकल फ्रीडम हो, this was the basic essence of liberalism, this was the basic essence of liberalism, very simple, ठीक है। तो therefore the creation of unified economic territory, ठीक है, unified economic territory, unified economic territory was demanded. ये पॉइंट है, इसको समझना और इससे फिर आप इसको कनेक्ट करना कैसे। तो अब क्या हो रहा है, अब लोगों को मतलब आप बोलोगे हाँ चलो सर फ्रीडम समझ में आ गया, इक्वालिटी समझ में आ गया, लेकिन इससे देश क्यों बनेंगे, मतलब देश कहां से बन जाएंगे? सवाल एक ये भी आता है कि फ्रीडम और इक्वालिटी से देश कहां से बन जाएंगे। तो बाबू अच्छे से समझो आप चीजों को। क्या है कि अब आप चाह रहे हैं कि इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शन सब खत्म हो जाए, इकोनॉमिक फ्रीडम हो। अब इकोनॉमिक फ्रीडम क्यों नहीं थी? क्योंकि यहां पे एक छोटा एम्पायर, यहां पे एक बड़ा एम्पायर, यहां पे एक छोटा एम्पायर और एक छोटू सा एम्पायर। तो अब क्या है, सब एम्पायर अपनी अपनी मूछों को ताव देते थे और अपने अपने हिसाब से काम चलाते थे। लेकिन अब क्या होगा कि सारे एम्परर्स को भगा दिया जाए और एक यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी बना दिया जाए। इकोनॉमिक टेरिटरी कब बनेगा? जब वो एक पॉलिटिकल टेरिटरी होगा, मतलब पॉलिटिकली जब यहां पे एक गवर्नमेंट होगी तो वो एक गवर्नमेंट एक जैसे संभालेगी चीजों को, ठीक है। और ये कब हो पाएगा? जब नेशन स्टेट बनेंगे। नेशन स्टेट बनने के लिए क्या प्रायर कंडीशन है? Rise of nationalism. आया ना समझ में? सब मैथमेटिकल है, बहुत एकदम जुड़ा हुआ है। तो उस तरह से क्या है कि लिबरलिज्म ने कहीं ना कहीं ये unified economic territory, unified political territory, इन चीजों का बीज बो दिया। आइडिया जो था लिबरलिज्म, ठीक है, तो लिबरलिज्म को इसीलिए हम क्या कह रहे हैं, liberal nationalism. Liberalism was associated with the unity of nation both in the political and economic sphere. We have seen how, ठीक है, आगे ना समझ में कि हमने देख लिया कैसे इकोनॉमिक स्फीयर, पॉलिटिकल स्फीयर में यूनिटी जो है उसकी डिमांड की जा रही थी, क्योंकि उससे ही अल्टीमेटली जो न्यू मिडिल क्लास थी, न्यू इमर्जिंग कमर्शियल क्लास थी, उसका सेटिस्फैक्शन हो सकता था, उसकी नीड्स का सेटिस्फैक्शन हो सकता था, ठीक है। तो उसका एग्जांपल भी दिया गया है। तो जैसे 1834 में आप देखोगे तो कस्टम यूनियन और Zollverein was formed at the initiative of Prussia. अब देखो नो डाउट प्रूशिया उस समय पे नेशन स्टेट नहीं था। आ, आगे देखेंगे हम तो 1871 आते आते जर्मनी जो है, जर्मनी का यूनिफिकेशन कंप्लीट होगा, जर्मनी एक नेशन स्टेट की तरह बनेगा। लेकिन वो जो कमर्शियल क्लास थी तो वो तो अपनी डिमांड पुश ही कर रही है ना, तो उन्होंने बोला चलो नेशन स्टेट बाद में बनाना, पहले क्या करो एक तरह से एक इकोनॉमिक टेरिटरी तो बनाओ, यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी तो बनाओ। तो ज़ॉलवरिन एक एग्जांपल है। अब ज़ॉलवरिन सुनने पे ऐसा लगता है कोई भूत प्रेत का नाम होगा, वो नहीं है। ज़ॉलवरिन का मतलब क्या है यहाँ पे, सिंपल सा, ज़ॉलवरिन का मतलब सिंपल सा ये है कि एक यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी है ज़ॉलवरिन, ठीक है, जहां पे क्या है जो समस्याएं थी ना कि रिस्ट्रिक्शंस ऑब्स्टिकल्स बहुत ज्यादा लगते थे, तो उनको कम करने का प्रयास किया गया। तो एक कस्टम यूनियन बनाया गया जिसका नाम था ज़ॉलवरिन, ठीक है, which was formed at the initiative of Prussia and joined by most of the German states. तो जो उस समय पे आज जर्मनी देखते हो तो जो जर्मन स्टेट थे प्रूशिया में, उन सभी ने ज्वाइन किया इस इकोनॉमिक यूनियन को, जिसमें क्या होता है कि the union abolish tariff barriers and reduce the number of currencies from 30 to 2। अब क्या है कि अलग अलग करेंसी, तो एक ट्रेडर यहां से वहां जाएगा, करेंसी बदल गई, समस्या होती थी। तो जो ये ज़ॉलवरिन पूरा एक पूरा मतलब पॉलिटिकल यूनिट नहीं बनाया, इकोनॉमिक यूनिट बनाया। तो ज़ॉलवरिन में क्या कर दिया, जो अलग अलग प्रकार के अलग अलग रीजन्स में 30 प्रकार की करेंसीज चलती थी, उनको 30 से रिड्यूस करके 2 कर दिया, ठीक है। तो ये क्या है, एक यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी का एग्जाम्पल है ज़ॉलवरिन, ठीक। और फिर क्या होता है, the creation of network of railways further stimulated mobility, harnessing economic interest of the national unification. और फिर क्या है कि अब रेलवेज का कनेक्शन हो गया, तो उससे क्या है कि सारे जो अलग अलग रीजन्स थे वो जुड़ने लगे, तो इससे और इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है वो लोगों क्या होने लगे, जो न्यू मिडिल क्लास थी उसके इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है वो सेटिस्फाई होने लगे। तो this is one such example of unified economic territory Zollverein. Zollverein पे क्वेश्चन बन सकता है एक, वो ध्यान रखना। इकोनॉमिक लिबरलिज्म क्या है वो ध्यान रखना, पॉलिटिकल लिबरलिज्म क्या है वो ध्यान रखना, लिबरल nationalism क्या है वो ध्यान रखना, सारी चीजें हमने कवर कर ली है। तो a wave of economic nationalism strengthen the wider nationalist sentiments growing at that time. तो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक nationalism जो सब आपस में जुड़े हुए हैं। इनफैक्ट जब इकोनॉमिकली लोगों ने, मतलब ऐसा होता है ना कि यार सबसे पहले तो हम अपने पेट का सोचते हैं, तो पैसा कमाने के लिए जब लोगों को ऐसा लगा लगा कि एकजुट होना जरूरी है तभी हमारे इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो सकते हैं, ठीक है, creation of unified economic territory is very essential, तब लोग और आपस में जुड़ते चले गए, ठीक है। तो उससे क्या है, nationalism की जो फीलिंग है वो और स्ट्रांग होते चले गई। आया समझ में? So this was the whole story about what did liberal nationalism stand for. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे अ न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। अब सवाल उमड़ पड़े होंगे, कंजर्वेटिज्म क्या है, आफ्टर 1815 ही क्यों, ठीक है, सारी चीजें समझने का मन कर रहा होगा, सब समझेंगे।
लेकिन उसके पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, try to connect the story. देखो खेल पूरा इसी चीज पे कि आपको एक स्टोरी लाइन में सारी चीजें ध्यान हो, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम दोनों चीजें एक साथ लेके चल रहे हैं, ठीक है। क्या तो आप स्टोरी भी पढ़ रहे हैं और साथ ही साथ थीम्स भी पढ़ते चल रहे हैं। जैसे पिछले वीडियो में हमने क्या समझा, एक आइडिया समझा कि लिबरल नेशनलिज्म क्या चीज है। और अगर स्टोरी की बात करें तो स्टोरी कैसे चल रही है, स्टोरी ऐसे चल रही है कि 1789 जो है ये साल एक वाटरशेड इवेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि इसके पहले तक आप क्या देख रहे हो कि प्री रेवोल्यूशनरी सोसाइटी है, मतलब रेवोल्यूशन नहीं आया उसके पहले सोसाइटी जो है तो जगह जगह आप क्या देखेंगे वही एरिस्टोक्रेसी डोमिनेट कर रही है सारी चीजें, फिर वो मिडिल क्लास का इमर्ज होना, मिडिल क्लास ने रेवोल्यूशन लाया, ठीक है। तो स्टोरी कनेक्ट कर पा रहे हो, फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन से आइडिया पूरी जगह फैले, नेपोलियन के पास पावर आ गई, ठीक है। तो मतलब जैकोबिन क्लब, डायरेक्टरी, नेपोलियन, कहानी कनेक्ट करो। नेपोलियन के पास पावर थी, अब नेपोलियन भी जो है तो नेपोलियन अमर थोड़ी ना था, हारेगा ना नेपोलियन भी। तो नेपोलियन हारता है 1815 में, समझना, नेपोलियन हारता है 1815 में। तो ये 1789 से 1815 तक क्या चल रही है, सब चीजें बढ़िया चल रही, सब चंगा सी। अब क्या होता है कि ये जो टाइम पीरियड था तो इसमें क्या है, इसमें अभी हम पढ़ के आए पीछे लिबरलिज्म, ठीक है। लिबरलिज्म जो है तो क्या है, लिबरलिज्म सातवें आसमान पे था। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जिस तरह से क्या है कि चेंजेस आ रहे थे, फ्रीडम ऑफ मार्केट, वो सारी चीजें जो हो रही थी, तो liberal ideas were strong in this time period. समझ में आई कहानी यहां तक? अब क्या होता है, एटीन फिफ्टीन, 1815 वाला जो टाइम पीरियड आता है ना, तो यहां नेपोलियन को चित कर दिया। किसने चित करा? तो ने, देखो नेपोलियन ने किसको डिस्ट्रॉय करा एक तरह से आप देखोगे, आप बोलोगे डेमोक्रेसी को, डेमोक्रेसी को तो करा, लेकिन जो नेपोलियन अलग-अलग जगह जा रहा था, नेपोलियन ने इटली पे हमला करा, स्विट्जरलैंड पे हमला करा, जगह-जगह देशों को आजाद करवाया, किससे? मोनार्क से। तो मतलब नेपोलियन जो एरिस्टोक्रेट्स थे ना, जो रूलिंग क्लास थी ना, उनकी पिटाई लगा रहा था। अब क्या हो रहा, उनकी पिटाई लगाते लगाते नेपोलियन की खुद पिटाई लग गई, ठीक है। नेपोलियन की खुद पिटाई लग गई तो नेपोलियन क्या होता है, हार जाता है 1815 में। हराने वाला कौन? तो नेपोलियन किससे लड़ रहा था, फिर रिकॉल करो, तो एरिस्टोक्रेट्स से लड़ रहा था, रूलिंग क्लास से लड़ रहा था। अभी जो रूलिंग क्लास है, एरिस्टोक्रेट्स जो है, तो ये किसमें चले जाएंगे, कंजर्वेटिव्स में चले जाएंगे। क्यों कंजर्वेटिव्स में चले जाएंगे? इन्हें कंजर्वेटिव्स कहते हैं हम। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो मिडिल क्लास है उसे क्या कह रहे हो आप, लिबरल कह रहे हो। तो लिबरल और कंजर्वेटिव, अब ये दो शब्द ऐसे हैं, आपने बहुत मतलब ऐसा सुना होगा, अरे यार वो उसकी फैमिली कंजर्वेटिव है, अरे उसकी फैमिली तो लिबरल है, सुना है ना ऐसा। तो लिबरल मतलब क्या है, फ्रीडम, ओपननेस, खुली सोच, न्यू मिडिल क्लास। कंजर्वेटिव मतलब क्या है, पुरानी सोच वाले, मतलब पुराने लोग थे। तो न्यू मिडिल क्लास के पहले क्या था, एरिस्टोक्रेसी। तो एरिस्टोक्रेट्स जो थे ना, एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है, उसके लिए वर्ड यूज किया जा रहा है कंजर्वेटिव्स, कंजर्वेटिव वर्ड यूज किया जा रहा है। अब यहां क्या लिखा है, कंजर्वेटिज्म। तो कंजर्वेटिज्म क्या है, बहुत आसान है, अभी समझ में आएगा। पहले मुझ-, एक बार मुस्कुरा दो और मुझे बता दो कि आपको यहां तक चीजें समझ में आ गई। मनी मन से जुड़े हुए ना, तो ये आया ना समझ में, कहानी को कनेक्ट कर लिया तो हमारी स्टोरी ऐसी चल रही है कि हाँ स्टोरी ये चल रही है कि क्या क्या कहानियां हो रही है यूरोप में, किस तरह से डेवलपमेंट हो रहा है यूरोप में, और उसमें थीम जो है तो ideas are shaping the history and this is the fact कि आइडियाज शेप द इवेंट्स। तो इवेंट्स अपने आप में कुछ नहीं, बस उठे और हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता। इवेंट्स के पीछे आइडियाज रहते हैं, आपकी सोच रहती है, ठीक है। तो वो आइडियाज भी समझ लिया आपने और इवेंट्स भी समझते चल रहे हो। तो अब जो टॉपिक है हमारा वो क्या है, न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। तो try to connect the dots from here, ठीक है, यहां से चीजों को जोड़ते चलना कि न्यू कंजर्वेटिज्म क्या है। तो with the defeat of Napoleon in 1815, ठीक है, तो 1815 में क्या होता है, नेपोलियन को हरा दिया। किसने हराया, तो मैं आपको हिंट अभी दे देता हूं कि जो रूलिंग क्लासेस थी, जो एरिस्टोक्रेट्स थे, ठीक है, कहां के, तो जहां नेपोलियन हमला कर सकता था, तो जैसे यूनाइटेड किंगडम हो गया, ठीक है, रशिया हो गया, तो यहां के जो रूलर्स थे ना, इन्होंने बोला एक साथ आना होगा, नहीं तो नेपोलियन हमारे को एक एक करके हरा देगा, ठीक है। तो क्या हो रहा है, सारे विलन्स एक साथ आ जाते, नेपोलियन को हरा देते। तो with the defeat of Napoleon in 1815, the spirit of conservatism emerged in Europe. तो अब यूरोप में क्या हो गया, एक तरह से शौक की लहर दौड़ गई। शौक वैसे वाला शौक नहीं, शोक की लहर दौड़ गई, ठीक है, वो प्रोनाउंसिएशन में कुछ गड़बड़ जा रहा है। तो यहां पे क्या होता है, किसके लिए, क्योंकि जो लिबरल आइडियाज इमर्ज हो रहे थे ना, जो न्यू मिडिल क्लास को ऐसा लग रहा था कि हाँ बस अपन मजे में, तो अब अब न्यू मिडिल क्लास को ऐसा लगेगा कि नहीं भैया अब चीजें खत्म। क्यों? क्योंकि अब कंजर्वेटिव्स जो है, जो पहले रूलर्स वगैरह हुआ करते थे, ठीक है, जो मार्केट को फ्री कर रहा था कौन, नेपोलियन, उसको तो हरा दिया। तो अब लोगों को डर भी लगा कि क्या है कि कंजर्वेटिव्स पावर में आ जाएंगे, मतलब वो एरिस्टोक्रेट्स फिर पावर में आ जाएंगे, और हुआ भी। तो with the defeat of Napoleon in 1815, the spirit of conservatism emerged in Europe, ठीक है। तो व्हाट इज कंजर्वेटिज्म? तो सिंपल सी चीज है, जो कंजर्वेटिव्स हैं, ठीक है, कंजर्वेटिव्स की आइडियोलॉजी क्या हो जाएगी, कंजर्वेटिज्म हो जाएगी। जैसे new liberal middle class, liberals की आइडियोलॉजी, लिबरल कह रहे हैं ना उन्हें, खुली सोच वाले, तो लिबरल्स की आइडियोलॉजी लिबरलिज्म, कंजर्वेटिव्स की आइडियोलॉजी मतलब एरिस्टोक्रेट्स की आइडियोलॉजी कंजर्वेटिज्म, सिंपल, ठीक है। तो कंजर्वेटिज्म, अब ये कंजर्वेटिव्स आ गए यहाँ पे, तो कंजर्वेटिज्म आखिरकार होता क्या है, कंजर्वेटिव्स की आइडियोलॉजी क्या है? जैसे हमें पता है कि न्यू मिडिल क्लास की, लिबरल्स की आइडियोलॉजी क्या है, फ्रीडम ऑफ मार्केट में विश्वास रखते थे, गवर्नमेंट बाय कंसेंट की बात करते थे। तो यहाँ पे ये जो कंजर्वेटिव्स है ना, ये किस चीज में विश्वास रखते हैं, देखो, तो conservatives believed that established traditional institutions, ठीक है, of state and society like the monarchy, the church, the social hierarchies, property and the family should be preserved. अब फिर क्लास 9 से एक बार और कनेक्ट करो, एक बार और, ठीक है। क्लास 9 में आपने पढ़ा था ना रेडिकल, कंजर्वेटिव, इन सारे शब्दों के बारे में, liberal, radical, conservative, class 9 में आप पढ़ के आए थे बहुत अच्छी तरह से। तो कंजर्वेटिव कौन थे? तो कंजर्वेटिव वो लोग थे जो पुरानी सोच में, ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस में विश्वास रखते थे, जिनका क्या मानना था कि जो ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ सोसाइटी है, मोनार्की है, चर्च है, वो वैसा ही रहे, उसे प्रिजर्व किया जाए, बदलाव नहीं आए। दे रेजिस्टेड चेंज। कंजर्वेटिव्स क्या होते हैं, चेंज नहीं चाहते। और देखो हम जो पढ़ते हैं ना किताबों में, किताबों तक सीमित मत रखा करो। अब जैसे होता है ना कि हम कंजर्वेटिव फैमिली बोलते हैं कि यार वो मेरे दोस्त की फैमिली बहुत कंजर्वेटिव है, मतलब क्या है, वो कंजर्वेटिव ऐसी है कि वो, वो आज भी उसी सोच में कि लड़कियों को आजादी नहीं दी जाए, जिनकी ये सोच रहती है कि जीन्स पहनना गलत है, ठीक है। तो हम ऐसे कनेक्ट करते हैं कि कंजर्वेटिव्स मतलब पुरानी सोच वाले। तो यहां पे वही कंजर्वेटिव्स मतलब क्या है कि जो पुराने सिस्टम में प्री रेवोल्यूशनरी सोसाइटी में विश्वास रखते थे। मतलब कि उस समय पे क्या था, जैसे मोनार्की थी, चर्च था, सोशल हायरार्कीज थी, प्रॉपर्टी एंड फैमिली जो उसको प्रिजर्व किया जाए कि जो सिस्टम चला रहा था प्रिविलेजेस बाय बर्थ होना चाहिए, एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो उसको सारे प्रिविलेजेस मिलना चाहिए, तो उस सिस्टम में जो विश्वास रखते थे वो कंजर्वेटिव्स थे, ठीक है। तो आई कहानी यहां तक समझ में आपको, अब मुस्कुरा दो एक बार, ठीक है। तो कहानी हमारी बहुत सिंपल थी कि हाँ, नेपोलियन हारा, नेपोलियन के हारने के बाद में हराने वाले कौन थे, वही कंजर्वेटिव्स, वही ट्रेडिशनल लोग थे। अब जब वो पावर में आए तो उनकी आइडियाज जो है वो पावर में आएगी। उनके आइडियाज क्या थे, कंजर्वेटिज्म, ठीक है। कंजर्वेटिज्म क्या है वो भी बता दिया कि conservatism is an ideology of conservatives according to which they believed that the established traditional institutions of state and society, ठीक है, like monarchy, church, social hierarchies, property and family should be preserved. समझ में आया यहां तक? चलो आगे देखो क्या है। तो अब सवाल ये आता है, मतलब कंजर्वेटिव सर ऐसे थे कि जो बदलाव चाहते ही नहीं थे। नहीं, कंजर्वेटिव्स चालाक जरूर थे, मतलब ऐसा नहीं था कि they were totally against the change, ठीक है, दे रेजिस्टेड चेंज, वो चेंज नहीं चाहते थे, लेकिन उन्होंने देखा कि हाँ ऐसा बदलाव जिससे उन्हें फायदा हो रहा हो, ऐसा फायदा खुद खूब आना चाहिए। मतलब ऐसा रहता है ना कि हम क्या सोच रहे हैं कि कंजर्वेटिव्स ये जरूर बोलेंगे कि क्या कंजर्वेटिव्स ये बोलेंगे अरे क्या है लड़कियों को नहीं पढ़ाना है, मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। लेकिन अगर ये हो कि हाँ आपकी लड़की को कलेक्टर बना दे, अरे खूब बनाओ, आगे समझ में। तो वो कंजर्वेटिव्स भी उस समय के भी ऐसे ही थे कि दे रेजिस्टेड दी चेंज, कि रेवोल्यूशन जो आया, रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में जैसे आप देखोगे फ्री मार्केट वगैरह, गवर्नमेंट बाय कंसेंट, ये सारी चीजें आ गई, तो उस चीज को उन्होंने अपोज किया। क्यों? क्योंकि they believed in the traditional institutions, ठीक है, traditional institutions in the sense कि वो मोनार्की वगैरह उन चीजों में विश्वास रखते थे, लेकिन जो चीज उन्हें फायदा पहुंचा रही थी ना उस चीज को वो एक्सेप्ट कर रहे थे, बोलते हाँ ये बदल दो। फॉर एग्जाम्पल अभी समझाऊंगा मैं आपको अच्छे से, देखो अच्छे से समझो। तो most conservatives did not propose a return to the society of pre revolutionary days. देखो एक एक शब्द जो है ना, एक एक शब्द जो है उसको अच्छे से समझते चलना, कंफ्यूजन मत लेके जाना। यहां से क्लैरिटी लेके जाओ वीडियो देखने के बाद में, कंफ्यूजन मुझे देके जाओ, मुझे पता है आपके दिमाग में क्या कंफ्यूजन आ सकता है। सबसे पहला कंजर्वेटिज्म क्या था, समझ में आया? ठीक है। अब कंजर्वेटिव्स, जब कंजर्वेटिव्स पावर में आ गए तो मतलब सर कंजर्वेटिव्स ऐसे एकदम ठस बुद्धि थे क्या कि वो चाहते ही नहीं थे कि बदलाव आए? नहीं, ऐसा नहीं है। कंजर्वेटिव्स ठस बुद्धि नहीं थे, मतलब उनके अंदर भी बुद्धि थी थोड़ी सी, और वो बुद्धि क्या थी, तो उन्होंने बोला कि हम पावर में आ गए, इसका मतलब ये नहीं कि जैसी सोसाइटी एकदम डिक्टो जैसी रिवोल्यूशन के पहले हुआ करती थी प्री रेवोल्यूशनरी डेज में जैसी सोसाइटी होती थी वैसी की वैसी सोसाइटी बना दी जाए, सब कुछ वैसा कर दिया जाए। नहीं, उन्होंने ये जरूर बोला कि मोनार्की को रिस्टोर करा जाए, गवर्नमेंट गवर्नमेंट को उधर चूल्हे में डालो, क्या होगा, मोनार्की के पास पावर होना चाहिए, क्योंकि वो अपनी पावर को कंसोलिडेट करना चाहते थे। लेकिन वो ठीक वैसी ही सोसाइटी नहीं चाहते जैसी प्री रेवोल्यूशनरी डेज में थी। क्यों? क्योंकि उन्हें समझ में आया कि थोड़ा सा इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस देंगे तो उससे पैसा आएगा, पैसा आएगा तो हम ही पावरफुल होंगे, ठीक है। तो मॉडर्नाइजेशन जो है ना, मॉडर्नाइजेशन कौन चीजों, जो कंजर्वेटिव्स थे, कंजर्वेटिज्म जो 1850 के बाद में इमर्ज हुआ, और इसीलिए क्या लिखा है देखो, न्यू कंजर्वेटिज्म। टॉपिक को समझो ना, कंजर्वेटिज्म नहीं लिखा है सिर्फ, चाहते तो वो भी लिख सकते थे कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। क्यों? क्योंकि वही लोग फिर से पावर में आ गए, मोनार्क वगैरह फिर से पावर में आ गए नेपोलियन के हारने के बाद में। लेकिन क्या लिखा टॉपिक में, न्यू कंजर्वेटिज्म, मतलब अब जो मोनार्क पावर में आए ना, तो वो आए तो मोनार्की ही पावर में है, लेकिन वो मोनार्की नए तरीके से पावर में आई है, नए कपड़े पहन के नहीं, नई सोच लेके थोड़ा सा। कैसे? तो देखो यहां पे, तो most conservatives did not propose a return to the society of pre revolutionary days की मतलब जैसा प्री रेवोल्यूशन में था वैसा नहीं करेंगे, जो रेवोल्यूशन के बाद में थोड़े मॉडर्न चेंजेस आए ना, जो मॉडर्नाइजेशन हुआ है, तो वो मॉडर्नाइजेशन हम भी एक्सेप्ट करेंगे, कंजर्वेटिव्स का ये कहना था। तो modernisation could in fact strengthen traditional institutions like the monarchy. और उन्हें समझ में आया कि ये जो मॉडर्नाइजेशन आया है, मॉडर्नाइजेशन कैसे आया, तो जैसे मॉडर्नाइजेशन किस चीज में आया, एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस आए कि अच्छी ब्यूरोक्रेसी आई कि जो क्या स्टेट को संभाले ब्यूरोक्रेसी। जैसे नेपोलियन ने क्या करा, आर्मी को मॉडर्नाइज करा, वेपन्स वगैरह अगर मजबूत किए होंगे, तो कंजर्वेटिव्स ने पावर में आने के बाद ये बोला कि अच्छी बात है, नए वेपन्स है तो ऐसा थोड़ी नहीं कि हम पुराने वही तलवारें उठा लेंगे कि चलो नए वेपन्स है तो नए वेपन्स का इस्तेमाल किया जाए, मतलब वही हिस्ट्री रिमेन्स द सेम, ठीक है, फैक्ट्स फिगर्स टाइम लोग ये बदलते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल देता हूं, अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। जैसे ब्रिटिश टाइम पीरियड में हमने क्या हुआ कि हम ब्रिटिशर्स के गुलाम बन गए, हम सब आजादी चाहते थे, आजादी हमने ले भी ली, ठीक है, लड़ भिड़ के आजादी ले भी ली। अब क्या है, हम ऐसा थोड़ी ना कि चलो ब्रिटिशर्स के आने से पहले जैसा इंडिया वो करता था वैसा बन जाते हैं, नहीं, तो ब्रिटिशर्स चले गए, लेकिन ब्रिटिशर्स के जो इंस्टीट्यूशंस थे, जैसे उन्होंने आर्मी को मॉडर्नाइज करा तो हमने वो मॉडर्न वेपन्स, ऐसा थोड़ी ना है कि आजादी मिलने के बाद हमने बोल दिया कि नहीं नहीं ये गन वगैरह तो ये ब्रिटिशर्स लाए थे, हम तो वही तलवारें उठा लेंगे, नहीं ना, हमने क्या किया, जो अच्छी चीजें थी उन्हें अडॉप्ट किया। जैसे रेलवेज था तो हमने ऐसा किया क्या, क्या ब्रिटिशर्स गए तो चलो उनको उनकी रेलवे ट्रैक उखाड़ उखाड़ कर दे दो, उनके सिर पे ले जाओ वापस घर, चलो ब्रिटेन, नहीं ना, जो अच्छी चीजें थी वो हमने क्या करी, एक्सेप्ट करी है। ठीक वही चीज यहां पे भी थी कि न्यू कंजर्वेटिज्म में क्या हुआ कि जैसे आप देखोगे पहले कंजर्वेटिव्स का राज था, कब, 1789 के पहले तक, तो जो न्यू कंजर्वेटिव्स मतलब जो कंजर्वेटिव्स थे, old conservative pre revolutionary society, ठीक है, तो अब क्या होता है 1850 तक आप देखोगे तो 1815 तक लिबरल्स वगैरह पावर में आ गए थे, लेकिन 1815 के बाद में जब न्यू कंजर्वेटिज्म, ठीक है, न्यू कंजर्वेटिज्म पावर में आया ना, तो उन्होंने ये नहीं बोला कि हमें ठीक ऐसा ही बनना है, उन्होंने बोला कि यहां पे जो कुछ भी अच्छा हुआ, ठीक है, जो कुछ भी अच्छा हुआ उस अच्छे को हम आगे लेके चलेंगे, कैरी करके चलेंगे, ठीक है, वही बात यहां पे है। तो मॉडर्नाइजेशन उनको समझ में आया, उनको ऐसा लगा कि मॉडर्नाइजेशन जो है, जो चेंजेस आए हैं रेवोल्यूशनरी टाइम पीरियड में, वो मॉडर्न चेंजेस को अडॉप्ट करेंगे तो उससे हमें ही फायदा होना है, मोनार्की को ही क्या हो जाएगा, स्ट्रेंथ मिलेगी। अब सवाल यह आता है कि सर मोनार्की को कैसे स्ट्रेंथ मिल जाएगी, वो भी समझाता हूं। देखो यहां तक समझ में आया ना, सोच क्या थी। अब पॉइंट यह आता है कि मोनार्की कैसे स्ट्रेंथन होगी मॉडर्नाइजेशन से, तो वो चीज समझाता हूं। A modern army and efficient bureaucracy, a dynamic economy, पहले ये तीन चीज समझो। अब क्या हो रहा है कि रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में क्या हो गया, नेपोलियन ने आर्मी को मॉडर्नाइज कर दिया, तो वही मॉडर्न आर्मी जब मोनार्क अपने अंडर में रखेगा तो मोनार्क की पावर बढ़ेगी ना। तो उन्हें ऐसा लगा कि नहीं नहीं मॉडर्नाइजेशन अच्छा है, दाग अच्छे हैं, मॉडर्नाइजेशन अच्छा है वैसा, तो मॉडर्न आर्मी की सही है। एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी मतलब क्या होता है, नौकरशाही, कि एक सिस्टम बना लिया था ना एडमिनिस्ट्रेशन का कि कौन क्या काम करेगा, तो मोनार्क को ऐसा लगा कि यार हम वही तो नहीं संभाल पा रहे थे, अब इन्होंने ब्यूरोक्रेसी बनाई है, अब ब्यूरोक्रेसी संभाले, बस पहले क्या था नेपोलियन था, अब हम आ गए, ठीक है। तो इस तरह से एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी उन्हें अच्छी लगी। डायनामिक इकोनॉमी, इकोनॉमी जब बढ़ती हुई दिख रही थी, इकोनॉमी में फ्री मार्केट अगर अच्छा चल रहा था तो उन्होंने लगा चलने दो ना, ठीक है, उससे फायदा है तो फायदा चलने दो, ठीक है। तो modern army, efficient bureaucracy, dynamic economy, इन सारी चीजों को, इन सारी चीजों से कहीं ना कहीं मोनार्की को फायदा ही हो रहा है। अब जैसे आप देखोगे दी अबॉलिशन ऑफ फ्यूडलिज्म, ठीक है, ये पॉइंट पे आप कंफ्यूज हो सकते हो, हुए थे ना, abolition of feudalism and serfdom could strengthen the autocratic monarchies of the Europe, ठीक है। तो अब आप बोलोगे सर अबॉलिशन से मोनार्की स्ट्रेंथन कैसे होगी? देखो बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, बहुत अच्छे से समझना और इस चीज को। फ्यूडल सिस्टम क्या था कि एक राजा, ठीक है, सामंतवाद में क्या होता है, एक राजा, राजा हमारा टेढ़ा खड़ा हो गया तो इसको सीधा खड़ा करते हैं, एक राजा, ठीक है। अब राजा ने क्या कर दिया, राजा की बहुत बड़ी टेरिटरी थी तो राजा से खुद नहीं संभल रही थी, तो उसने क्या करा कि यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड बना दिए। अब होता क्या था पता, दिक्कत ये जाती थी कि जब ये फ्यूडल सिस्टम चला आ रहा था, अब फ्यूडल सिस्टम में पता क्या होता था, फ्यूडल सिस्टम में राजा अगर कमजोर होता दिखेगा ना, मतलब राजा अगर कमजोर होता दिखेगा तो ये जो फ्यूडल लॉर्ड होते थे ना, ये अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट कर लेते थे, बोलते थे कि राजा कमजोर है, अपन अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट कर लो, बोलते थे कि बस अब हम किसी के अंडर में नहीं है, ये हमारा राज्य इतना बड़ा, ठीक है, ये दिक्कत होती थी। तो अब क्या होता है कि आप देखोगे तो रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में ये सर्फडम वाला सिस्टम, फ्यूडलिज्म वाला सिस्टम, ये सब खत्म कर दिया था। तो ये खत्म होना एक तरह से जो राजा था ना, ये राजा को अच्छा लगा, मोनार्कीज को, कंजर्वेटिव्स को अच्छा लगा। क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि यार पहले जो दिक्कत जाती थी कि ये जो हमारे अंडर में फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, हमारे कमजोर होने पे ये हमें ही आंख दिखाने लगते थे, तो अब वो सिस्टम ही खत्म हो गया, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। तो वो एक तरह से क्या है, मोनार्क, मोनार्क जो हुआ करते थे उनको फायदा लगा, उनको लगा कि हाँ ठीक है, बढ़िया हुआ। कनेक्ट कर पा रहे हो ना मेरी बात को, ठीक है। तो नहीं कनेक्ट कर पा रहे हो तो इग्नोर, बाकी जो कनेक्ट कर पा रहे हो तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा ऐसे फायदा हुआ। आई होप आप सभी ने कनेक्ट किया है, ठीक है। तो दैट वाज द जोक. अब आगे अगर पढ़े तो the abolition of feudalism and serfdom could strengthen the autocratic monarchies. Autocratic monarchies मतलब क्या होता है? ऑटोक्रेटिक मतलब होता है निरंकुश, हिंदी में इसका मतलब होता है कि जिसके ऊपर कोई अंकुश नहीं है, जिसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। तो अब मोनार्क जो थे ऑटोक्रेटिक थे, उन्हें ऐसा था कि उनकी, आ, उन, उन्हें कोई क्वेश्चन नहीं कर सके, उन्हें कोई चैलेंज ना कर सके। तो उन्हें जब ऐसा लगा कि यार ये modern changes such as modern army, efficient bureaucracy, dynamic economy अबॉलिशन ऑफ फ्यूडलिज्म, कोई फ्यूडल सिस्टम नहीं है तो मुझे अब किसी का डर नहीं है, सर्फडम खत्म हो गया है। तो उससे मोनार्क्स को ऐसा लगा कि हम अपनी पावर को और कंसोलिडेट कर सकते हैं और मजबूत हो सकते हैं, ठीक है। तो this was the new conservatism. New conservatism क्या है वो समझ में आया आपको बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी न्यू कंजर्वेटिज्म की जो मैंने आपको समझाई। टॉपिक खत्म नहीं हुआ, अभी जाना मत, ठीक है। तो ये हमने न्यू कंजर्वेटिज्म को समझा। अब देखो क्या है, तो with the defeat of Napoleon, Napoleon in 1815, spirit of conservatism emerged, ठीक है। यहां तक चीजें समझ में आई है। अब ये कंजर्वेटिव्स जो थे, तो कंजर्वेटिव्स ने पावर तो ले ली, उसके बाद क्या हुआ सर, ठीक है, स्टोरी भी तो चलना चाहिए, हमने आइडिया पकड़ लिया, अब स्टोरी भी तो आगे बढ़ना चाहिए। तो उसके बाद क्या हुआ, देखो आफ्टरमाथ समझना। तो आफ्टरमाथ क्या है, ट्रीटी ऑफ वियना। तो कंजर्वेटिव्स पावर में आ गए, उसके बाद में वियना में मीटिंग करते हैं, पार्टी पार्टी नहीं है। तो अब उन्हें ऐसा समझ में आया कि चलो हमने नेपोलियन को तो पीट पाट दिया, ठीक है, ये नेपोलियन नहीं है, ये ड्यूक मेटरनिक है। और ड्यूक मेटरनिक जो है इसे ध्यान रखना, भूलने नहीं देगा अपने आप को, मतलब पूरे चैप्टर में बार बार आएगा, ठीक है। ड्यूक मेटरनिक को ध्यान रखना भी आगे बढ़ेंगे हम। तो देखो क्या है, तो ट्रीटी ऑफ वियना की अगर हम बात करें, ट्रीटी ऑफ वियना क्या चीज है, तो after the defeat of Napoleon, ठीक है, when the conservatives were celebrating, ये जीत गए, ठीक है, तो उस समय पे क्या होता है कि नेपोलियन को कहां हराया, तो जैसे यहां पे बताया गया कि यूरोपियन पावर्स, ये ध्यान रखना कि कौन कौन थे नेपोलियन को हराने वाले, तो जो ग्रेट पावर्स थी, ग्रेट यूरोपियन पावर्स मतलब ब्रिटेन हो गया, ब्रिटेन के एरिस्टोक्रेट्स, ब्रिटेन के conservatives, Britain, Russia, Prussia, Austria, तो ये सब मिलके क्या करते हैं, नेपोलियन को हरा देते हैं, ठीक है। Who all collectively defeated Napoleon met at the Vienna. Vienna कहां पे है, ऑस्ट्रिया में, ठीक है, वियना ऑस्ट्रिया में है। तो इन सबने मीटिंग करी कहां पे, वियना में। वही वाली बात है, पार्टी नहीं कर रहे थे यहाँ पे, वियना में मीटिंग उसने, इन सभी लोगों ने, इन सभी कह सकते हैं विक्टोरियस पावर्स ने, इन सभी ग्रेट पावर्स ने, मोनार्कीज ने, कंजर्वेटिव्स ने मीटिंग इसलिए करी क्योंकि इन्हें अब आगे का मतलब रोड मैप तैयार करना था। जैसे हम रोड मैप बनाते ना कि आगे कैसे पढ़ना है साल भर, तो इन्हें आगे का रोड मैप तैयार करना था कि अब वापस से एक बार मौका मिला है पावर को कंसोलिडेट करने का, कोई गलती नहीं करना है, अच्छी तरह से पावर को कंसोलिडेट करेंगे। तो ठीक है, they met to decide the future of Europe, ठीक है, उन्होंने फ्यूचर ऑफ यूरोप इसको तय करने का निर्णय लिया और वो मीटिंग करते हैं, ठीक है, for to draw up a settlement for Europe, ठीक है, तो एक सेटलमेंट ड्रॉ अप कर लिया जाए। अब क्या हो रहा है, वियना ऑस्ट्रिया में मीटिंग हो रही है, तो जो तो कांग्रेस थी, जो मीटिंग हुई ना, the congress was hosted by the Austrian chancellor Duke Metternich. ऐसा होता है ना क्रिकेट खेलते जब मेरा बैट है पहले बैटिंग मेरी आएगी, तो ड्यूक मेटरनिक ने क्या बोला कि भैया मेरे देश में आए हो, ठीक है, तो यहाँ पे चांसलर कौन बनेगा, मैं, ठीक है, लीडर मैं। तो इस तरह से ड्यूक मेटरनिक होस्टेड दी, ये ध्यान रखना, who hosted the treaty of Vienna, Austrian chancellor Duke Metternich. अब ड्यूक मतलब कोई वो वाली गाड़ी नहीं है, ड्यूक का मतलब होता है राजकुमार, ठीक है, और वो गाड़ी का नाम ड्यूक इसलिए लगा कि जो आदमी गाड़ी चला रहा होगा तो उसे ऐसा लगेगा कि वो राजकुमार है, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि Duke Metternich hosted the treaty of Vienna. आगे समझ में, the main intention was to restore the monarchies that had been overthrown by Napoleon and create a new conservative order in the Europe. This is the only line which you are required to remember when it comes to Treaty of Vienna. मतलब सीरियस मत लेना कि बस सर यही लाइन याद करके चले जाएं, अंदर के प्रोविजन भी पढ़ेंगे। बाकी मेन जो बोलते हैं ना ऑब्जेक्टिव क्या था, ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना, जो मेन ऑब्जेक्टिव, जो मेन इंटेंशन था ट्रीटी ऑफ वियना का, ठीक है, ट्रीटी ऑफ वियना का मेन इंटेंशन क्या था कि जो नेपोलियन ने उथल-पुथल करी थी, मतलब नेपोलियन ने अपने टाइम पीरियड में, अगर आप समझोगे तो जैसे, अ, seventeen ninety, अ, ninety eight, seventeen ninety eight का जो टाइम पीरियड है, वहां से उसने इटली हो गया, ठीक है, क्या तो जर्मनी हो गया, सारे मतलब हर जगह जहां जहां पे मोनार्की थी सबको पीटते पाटते चले गया और अपना फ्रांस का एक्सपेंशन करते चले गया। फ्रेंच आर्मीज जो है वो हार्बिंगर्स ऑफ लिबर्टी की तरह पहुंचते चले गई, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। तो अब क्या हो रहा है कि अब 1815 में आखिरकार जब हराया, सांस ली लोगों ने कि हाँ चलो नेपोलियन हार गया, तब उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो नेपोलियन ने सब कबाड़ा किया था ना, जो मोनार्कीज को उसने क्या किया था, ओवरथ्रो कर दिया था, उनको रिस्टोर कर लिया जाए। मतलब क्या हो जाए कि एक conservative order, new conservative order फिर से बना दिया जाए यूरोप, यूरोप में फिर से वही कंजर्वेटिज्म की पकड़ मजबूत हो जाए, ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस मोनार्की वगैरह की पकड़ मजबूत हो जाए। आया ना समझ में? तो ये ऑब्जेक्टिव था, ये मेन इंटेंशन था, इस चीज को ध्यान रखना, न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815, कहानी ध्यान रहेगी। अब देखो क्या है, तो changes introduced under the treaty of Vienna. अब ये है कि what, what were the provisions under treaty of Vienna, theory marks पे, मतलब थ्योरी पे ये क्वेश्चन बन जाता है। वन मार्क्स में आपका यहां से क्वेश्चन बन सकता है ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट बेस्ड, कि आइडेंटिफाई करो क्या था क्या नहीं था, ठीक है, कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो उस हिसाब से क्या है कि हर चीज अच्छे से पढ़ते चलना बाबू आप, ठीक। तो यहां पे अब क्या बताया गया है, what were the changes under treaty of Vienna. तो चेंजेस क्या ट्रीटी ऑफ वियना के अंडर में इंट्रोड्यूस किया गया? सबसे पहला चेंज दी बॉर्बन डायनेस्टी, ठीक है, बॉर्बन डायनेस्टी बिस्किट वाली नहीं है ये, ठीक है, मतलब हो सकता है वो बिस्किट कंपनी का जो नाम है तो वो वहीं से निकल के आया है, ठीक है, वो बिस्किट का नाम भी यहीं से निकल के आया। तो बॉर्बन डायनेस्टी की अगर हम बात करें, कहां पे थी बॉर्बन डायनेस्टी? फ्रांस में भी थी, स्पेन में भी थी, अलग-अलग जगह देखने को मिलेगी आपको। तो हम बॉर्बन डायनेस्टी की बात कर रहे हैं जो फ्रांस में थी और जिसको क्या है पलटा दिया था कब, 1789 में। 1789 का French revolution, Louis 16, tata bye bye, ठीक है। तो जो Bourbon dynasty which was, uh, which had been deposed, uh, deposed during the French Revolution, ठीक है, was restored to the power। तो यहाँ पे आप देखोगे लुइस फिलिप जो है तो वो पावर में आएंगे कि हाँ हमारे पूर्वजों को तो पटक दिया था, अब क्या है वही बॉर्बन डायनेस्टी के जो बचे कुचे वंशज थे तो उनको वापस से रिस्टोर कर दिया, बोलते ये लो फ्रांस, ठीक है, अब अच्छे से संभालना, लोग रिवॉल्ट ना कर दें, ठीक है। तो दो चार दिए होंगे मिला के और बोल दिया होगा कि अब अच्छे से संभालना, फ्रांस चलाना, ठीक। किसने, तो जीतने वाली पावर्स कौन थी, हमने देखा अभी ब्रिटेन था, जीतने वाले पावर्स में प्रूशिया था, ऑस्ट्रिया था, ठीक है। तो इन देशों ने क्या किया, रशिया था, इन देशों ने तय किया कि वापस से क्या है, अब जो भी है, मैंने क्या बताया था आपको कि सारे जो एरिस्टोक्रेट्स थे वो इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि किस रीजन में आप रूल कर रहे हैं, लेकिन वो सारे आपस में कनेक्टेड थे। तो उन्हें ऐसा लगा कि यार अपनी समाज का इंसान है, ठीक है, इसको क्या किया जाए, पावर पे रिस्टोर करवाया जाए, लेकिन उसको ऐसे धमका के बिठाया होगा कि अब अच्छे से चला लेना राज्य, ठीक है। तो बॉर्बन डायनेस्टी विच, देखो ये चीज ध्यान रखना, क्यों, क्योंकि आगे जब हम एज ऑफ रिवोल्यूशंस पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि ये जिसको बिठाया था ना तो ये क्या था, ये ये इंसान जो है लुइस फिलिप जो है, तो लुइस फिलिप जो है वो क्या है, सही तरीके से चला नहीं पाएगा राज्य, आगे जाके फिर दिक्कतें होगी, पंद्रह साल चलाएगा जैसे तैसे और फिर दिक्कतें आना स्टार्ट हो जाएगी। तो ऐसे ध्यान रखना एक एक चीज जो मैं यहां बता रहा हूं, क्योंकि सब जुड़ा रहता है आपस में, ठीक है। तो बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर करा था, सबसे पहला पॉइंट था ट्रीटी ऑफ वियना का, क्योंकि the main objective of treaty of Vienna या फिर the Congress of Vienna was to restore the old order, ठीक है। एक आ, कह सकते हैं कंजर्वेटिव ऑर्डर को रिस्टोर करना, मोनार्कीज को रिस्टोर करना ही मेन ऑब्जेक्टिव था ट्रीटी ऑफ वियना का, ठीक। फिर क्या होता है, France lost the territories it had annexed under the Napoleon. तो देखो आप बोलोगे सर ये ऐसा नहीं लग रहा, मतलब वही हिपोक्रेसी वाली बात है कि एक तरफ तो आप राजा बना रहे हो और फिर उससे जमीन टेरिटरीज भी छुड़ा ले रहे हो, क्योंकि क्या हो रहा है कि ये सारे देशों ने टेरिटरी खोई भी तो थी। किन देशों ने, तो जैसे प्रूशिया की बात करें, ऑस्ट्रिया की बात करें, तो नेपोलियन ने मोनार्क्स को हार मतलब मारते पीटते हुए टेरिटरी छुड़ा ली थी। तो अब क्या हो रहा है कि अब जब नेपोलियन हरा दिया ना, तो उन्होंने बोल दिया कि हाँ फ्रांस का राजा तुम ही बनो, बॉर्बन डायनेस्टी, ठीक है, अपन एक ही समाज के, तुम बन जाओ राजा, लेकिन जो तुमने ये एक्सपेंशन खूब गुब्बारे की तरह फूल गए हो ना टेरिटरी को लेके, तो वो टेरिटरी को काटना भी पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जितना हमसे लिया हमको वापस भी तो दे दो। कंजर्वेटिव्स ने, जो दूसरे कंजर्वेटिव्स जो जीते थे उन्होंने बात की, ठीक है। तो France lost the territories it had annexed under Napoleon. तो नेपोलियन के अंडर में जो एक्सपेंशन हुआ था ना फ्रांस का, तो उस पर कैंची चला दी गई कि वापस जितना था उतना ही रहो, उतना भी खुश रहो, ठीक है। तो series of states were set up on the boundaries of France to prevent the French expansion in future. देखो अब बोलोगे सर फिर वही वाली कहानी लेके आ गए, लेकिन फिर एक बार बता रहा हूं क्योंकि ध्यान आया मुझे। क्या होता है ना, हिस्ट्री हमेशा सेम पैटर्न में चलती है, पता है, हिस्ट्री हमेशा सेम पैटर्न में चलती है। ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है। देखो क्या हो रहा है कि यहां पे फ्रांस घातक साबित हो रहा था ना, तो इसीलिए क्या है कि जो सारे देश थे जो फ्रांस को हराने में, मतलब नेपोलियन को हराने में सक्सेसफुल हुए थे, उन्होंने क्या इंश्योर किया कि वापस ऐसा ना हो, उसके लिए उन्होंने क्या कर दिया, उसके लिए उन्होंने फ्रांस को एक तरह से डी डीलिमिट कर दिया, ठीक है, कि हाँ आप फ्रांस बढ़ ना सके। तो फ्रांस के आजू बाजू जैसे फ्रांस था ना, तो फ्रांस से पहले जो एक्स्ट्रा टेरिटरी थी वो छुड़ा ली, और फिर फ्रांस के आजू बाजू क्या दूसरे स्टेट्स बना दिए कि फ्रांस फर्दर एक्सपेंशन ना कर सके। अब ये पॉइंट मैं आपको क्यों बता रहा हूं जोर देके, पता है आप जैसे देखोगे तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पता है जर्मनी भी ऐसा ही फ्रांस की तरह एग्रेसिव होता है। एक कहानी बता रहा हूं, सुनो मेरी बात अच्छी है। जर्मनी भी फ्रांस की तरह एग्रेसिव होता है, जर्मनी जीतता भी है, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ के आए हो, हाँ क्लास नाइन्थ में ये भी पढ़ा है, कहां पे, rise of nationalism में तो क्या होता है, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स साइन होती है ना, तो उस ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स में क्या होता है, कनेक्ट करो, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स में ये होता है ना कि वो जर्मन एक्सपेंशन को रोकने के लिए क्या करते हैं, जर्मन टेरिटरी को कब्जे में ले लेते हैं, जर्मनी को डीमिलिटराइज कर देते हैं कि हाँ बस अब जर्मनी जो है तो अब क्या कर सकता है, और ज्यादा हथियार नहीं बना सकता है। समझ पा रहे हो मेरी बात को, कनेक्ट कर पा रहे हो? तो हिस्ट्री हमेशा एक पैटर्न में चलती है, बस क्या होता है समय बदलते हैं, लोग बदलते हैं, जगह बदलती है। तो जैसे यहां पे अरेंजमेंट किया था कि फ्रांस को कैसे चेक किया जा सकता है, तो उन्होंने series of states were set up on the boundaries of France. तो वैसे ही जर्मनी में कब करते हैं, 1918 के बाद करते हैं ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, ध्यान हो तो आपको, ठीक है, चलो खैर अगर नहीं कनेक्ट कर पा रहे हो, क्लास नाइन्थ में नहीं पढ़ा था तो पछताओ नहीं, अभी क्लास नाइन्थ की वीडियो देख लेना। बाकी मैंने आपको एक थोड़ा सा एक इंसाइट दिया है। वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, ठीक है, वापस अपने टॉपिक पे आ रहे हैं। तो what were the changes introduced under treaty of Vienna? तो ये सारे बदलाव आ रहे थे इन ट्रीटी ऑफ वियना, ठीक है, ये सारे बदलाव आ रहे थे। अब यहां पे बात की जा रही है कि series of steps were, series of states were set up on the boundaries. तो सीरीज ऑफ स्टेट्स कौन कौन से थे? तो यहां पे बताया गया कि किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स, ठीक है, तो आप जैसे देखोगे तो फ्रांस है, फ्रांस के ऊपर एक किंगडम ऑफ नीदरलैंड है जिसमें बेल्जियम है। बेल्जियम कहां है? तो पावर शेयरिंग में भी पढ़ के आए हो, करेक्ट करा, ठीक है, तो बेल्जियम वगैरह स्टैब्लिश कर दिया था यहाँ पे बॉर्डर पे। आप देखोगे तो ईस्टर्न साइड पे भी क्या है कि जो प्रूशिया था, प्रूशिया को टेरिटरी दे दी, ठीक है, प्रूशिया को टेरिटरी दे दी। तो Prussia was given important new territories on the western frontiers. आप बोलोगे सर आपने गलत बोला, नहीं, मतलब ईस्टर्न पार्ट फ्रांस का और वेस्टर्न फ्रंटियर ऑफ प्रूशिया, मतलब ये प्रूशिया है तो प्रूशिया के वेस्टर्न फ्रंट पे उसको टेरिटरी मिल गई, किसकी? ये फ्रेंच किंगडम जो बहुत बड़ी थी ना, एक्सपैंड हुई थी, तो उससे काट पीट के जितना प्रूशिया का पार्ट था तो प्रूशिया के वेस्टर्न फ्रंट पे और फ्रांस के ईस्टर्न फ्रंट की टेरिटरी प्रूशिया को दे दी, ठीक है। उसी तरह से जैसे और देखोगे तो क्या है कि Russia was given the part of Poland while Prussia was given the portion of Saxony, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि बंटवारा हुआ, मतलब आप इतना डिटेल नहीं पूछेंगे, बाकी आपको ये ध्यान रखना है कि क्या प्रोविजंस थे, what were the main objectives, what were the main कह सकते हैं highlights of the treaty of Vienna. तो आपको ये ध्यान रखना है, बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर कर लिया, ठीक है। uh, फ्रांस जो है तो uh, फ्रांस ने जो टेरिटरी खोई थी, मतलब जो टेरिटरी एनेक्स की थी नेपोलियन के अंडर में, उससे छुड़ा ली गई, ठीक है, फ्रांस से वो टेरिटरी छुड़ा ली गई। फ्रांस का एक्सपेंशन रोकने के लिए सीरीज ऑफ स्टेप्स को स्टैब्लिश, स्टेट्स को स्टैब्लिश कर दिया। एक पॉइंट इसमें वो भी है क्या कि जो नेपोलियन ने एक कॉन्फेडरेशन बनाई थी थर्टी नाइन स्टेट्स की, ठीक, मतलब फ्री ट्रेड मूवमेंट वगैरह के लिए, तो उसको नहीं छुआ। क्यों नहीं छुआ? तो वही वाला पॉइंट जो मैंने यहां पे आपको बताया क्या कि were the conservatives against the change, नहीं, तो उन्होंने क्या बोला कि जो अच्छा है उस चीज को अडॉप्ट किया। तो जब वो क्या कर रहे थे, सबको सब कुछ वापस से रीअरेंज कर रहे थे, तो उन्होंने देखा कि नहीं नहीं, ये जो क्या है थर्टी नाइन कॉन्फेडरेशंस का जो ये यूनियन बना है ये अच्छा है, इसमें ट्रेड आसानी से हो रहा है, तो इसको बने रहने दो। तो उन्होंने कंजर्वेटिव्स ने नो डाउट क्या है कि इसीलिए तो उन्होंने न्यू कंजर्वेटिव कह रहे हैं कि उन्होंने अप्रोच थोड़ी अपनी बदली थी, अपनी बदली थी मतलब अपना फायदा देखते हुए जो मॉडर्नाइज मॉडर्नाइजिंग चेंजेस थे उनको चलाए रखा, ठीक है। ये कहानी हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, देखो क्या है, अब आगे बढ़े तो अब क्या हो रहा है कि जो न्यू कंजर्वेटिव रिजीम स्टैब्लिश हुआ ना, न्यू कंजर्वेटिज्म जो हम पढ़ रहे हैं, तो जो न्यू कंजर्वेटिव रिजीम स्टैब्लिश हुआ और जो सोसाइटी थी, तो अब देखो सोसाइटी तो क्या है फुटबॉल की तरह हो गई। उन्हें भी लग रहा था कि क्या हो रहा है देश में, मतलब पूरे यूरोप में क्या हो रहा है कि कभी रेवोल्यूशन आ रहे हैं, कभी लिबरलिज्म के आइडियाज स्ट्रांग है, ये राजा महाराजा फिर कभी कंट्रोल कर लेते हैं, तो वो कंफ्यूज स्टेट में थे। लेकिन उस कंफ्यूजन में भी एक क्लैरिटी क्या थी कि अब उन्होंने स्वाद चख लिया था, किस चीज का? रेवोल्यूशन का, लिबर्टी का, इक्वालिटी का स्वाद चख लिया था। और नो डाउट कंजर्वेटिव रिजीम जो था, न्यू कंजर्वेटिव रिजीम जो था, तो कहीं ना कहीं थोड़ा अलग था, लेकिन था तो वो उसी कह सकते हैं बिरादरी का, किस बिरादरी का, जिसमें वो ये सोचता था कि मोनार्की ही सब कुछ है। लेकिन अब जो सोसाइटी थी तो सोसाइटी कहीं ना कहीं एक तरह से freedom, equality, democracy, democratic ideas, इन चीजों को चख चुकी थी। तो आगे क्या होगा देखो, तो conservative regimes setup in 1815 were autocratic, वही वाली बात है। तो जो ये कंजर्वेटिव रिजीम 1815 के बाद में आए ना, ये कोई लिबरल नहीं थे, ये ऑटोक्रेटिक थे। ऑटोक्रेटिक मतलब एक ऐसा सिस्टम जहां पे आप क्या है सिर्फ अपनी चलाना चाह रहे हैं, ठीक है, एक ऐसा सिस्टम जहां पे आप क्या कर रहे हैं, जहां पे आप ये चाह रहे हैं कि आपको कोई क्वेश्चन ना कर सके, आप अपनी पावर को स्टैब्लिश करना चाह रहे हैं, अनचेक्ड बनना चाह रहे हैं, ठीक है, तो अथॉरिटेरियन बनना चाह रहे हैं। इस तरह का ऑटोक्रेटिक सिस्टम था। और ये ऑटोक्रेटिक सिस्टम हमेशा क्या होता है, सोसाइटी में लिबर्टी इक्वालिटी को खत्म करता है, और लोग तो लिबर्टी इक्वालिटी का टेस्ट चख चुके थे, तो दिक्कत जाना है, फ्रिक्शन होना है, ठीक है। They did not tolerate new conservative regime की अगर हम बात करें तो they did not tolerate criticism and dissent and sought to curb activities that question the legitimacy of autocratic government. अब क्या होता था, क्योंकि लोगों को इक्वालिटी फ्रीडम का स्वाद आ चुका था ना, तो लोग सवाल करते थे, और लोग सवाल करते थे तो ये कंजर्वेटिव रिजिम को पसंद नहीं आता था। समझ में आ रही कहानी? तो 1815 के बाद में कंजर्वेटिव रिजीम जो है वो सेटअप तो हो गया, लेकिन उसमें प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स क्या जाएगी वो मैं समझा रहा हूं आपको कि सोसाइटी उस समय तक लिबरलिज्म के आइडिया को एंजॉय कर चुकी थी, और कंजर्वेटिव्स ये चाहते थे कि किसी प्रकार का हमारा कोई क्रिटिसिज्म ना हो, कोई हमें क्वेश्चन ना करे, वो ऑटोक्रेटिक थे, लेकिन सोसाइटी भी मान नहीं रही थी, सोसाइटी भी क्वेश्चन करती थी क्योंकि वो लिबर्टी इक्वालिटी इन सारे आइडियाज को जी चुकी थी, समझ चुकी थी, ठीक है। तो अब दिखती बात है कि फ्रिक्शन तो होना है, ठीक है। तो most of them imposed censorship laws to control what was said in the newspaper, books, plays and songs, and reflected the ideas of liberty and freedom associated with the French Revolution. तो कंजर्वेटिव्स को ऐसा लगता था कि सारी मतलब कह सकते हैं सारी फसाद की जड़ कहाँ है, फ्रेंच रेवोल्यूशन में। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन से जो आइडियाज निकल के आए थे ना, तो कंजर्वेटिव्स क्या करते थे, सेंसरशिप करते थे। सेंसरशिप मतलब क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा अपना भी सेंसर बोर्ड होता है ना, तो सेंसर बोर्ड का काम क्या रहता है कि वो चेक करता है कि कुछ ऐसा ना पब्लिश किया जाए, कुछ ऐसा ना दिखाया जाए कि जो आ, गलत हो, ठीक है, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं सोसाइटी के लिए गलत हो। तो वैसे क्या है, कंजर्वेटिव्स क्या बोलते थे कि हाँ आप जो भी प्ले लिख रहे हो, आप जो भी बुक लिख रहे हो, आप जो भी सॉन्ग लिख रहे हो, तो उसमें कहीं ऐसा ना हो जो हमारी लेजिटिमेसी को, मतलब कंजर्वेटिव्स को क्वेश्चन कर रहा हो, ठीक है। अब और लोग क्या थे, लोग तो वही लिबर्टी को तो जी चुके थे ना, फ्रीडम को तो जी चुके थे, तो लोग बोलते थे ये तो गलत है, ठीक है, देयर शुड बी फ्रीडम। तो इसके चलते क्या होता है, इसका इंपैक्ट क्या होता है, इंपैक्ट ये होता है कि जो मेमोरी ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन थी, ठीक है, nonetheless continue to inspire liberals. और आप देखेंगे कि आगे जाके जो बदलाव आएगा, ठीक है, आगे जाके जो रेवोल्यूशन के और मतलब ऐसा रहता है ना कि बूंद बूंद से घट बढ़ता है, कंजर्वेटिव्स पावर में आ जाएंगे तो कंजर्वेटिव सब कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, ज्वालामुखी को दबाओगे तो इसका मतलब दबेगा थोड़ी, वो तो फूटेगा, तो वही चीज होती है। तो जो मेमोरी ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन थी ना, तो it continue to inspire the liberals. तो जो लिबरल्स थे, जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी में विश्वास रखते थे, जो कह सकते हैं कि एक तरह से क्या है, जो ये चाह रहे थे फ्रीडम हो, इक्वालिटी हो, तो वो कंटिन्यूसली फ्रेंच रेवोल्यूशन को एक आइडियल मानते थे, एक बेंचमार्क मानते थे और बोलते थे कि अब ये वापस पावर में आ गए तो वापस उठा के पटक देंगे, ठीक है। So this is the basic idea about new conservatism after 1815। I hope you enjoyed it. समझ में आया ना? तो इस तरह से हमने न्यू कंजर्वेटिज्म को थ्योरी, मतलब मतलब एक तो आइडिया वाले पार्ट पे देख लिया और स्टोरी वाले पार्ट पे।
एक मिनट में मैं कनेक्ट करवा देता हूं सारी चीजें। कैसे? तो हमने देखा कि क्या यूरोप में सिस्टम चल रहा है, यूरोप में नेशनलिज्म कैसे इमर्ज होगा। तो नेशनलिज्म इमर्ज होने में कहीं ना कहीं लिबरल आइडियोलॉजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा था, लेकिन अब उस लिबरल आइडियोलॉजी के ऊपर एक समय के लिए ग्रहण लग जाएगा। क्यों? क्योंकि कंजर्वेटिव्स पावर में आ जाएंगे। कंजर्वेटिज्म क्या है, ट्रीटी ऑफ वियना क्या है, कंजर्वेटिव्स के पावर में आने से ही सब कुछ खत्म नहीं हो गया, ठीक है। इनफैक्ट क्या होता है, कंजर्वेटिव्स के पावर में आने से सेकंड वेव ऑफ रेवोल्यूशन जो है उसको एक पुश मिलता है, और वो सेकंड वेव ऑफ रेवोल्यूशन में रेवोल्यूशनरीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। रेवोल्यूशनरीज कौन है ये हम नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो मैं आशा करता हूं आपको चीजें यहां। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी रेवोल्यूशनरीज के बारे में। रेवोल्यूशनरीज कौन है, क्या है, वो सारी चीजें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। अब देखिए, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, पिछले वीडियो तक जो पढ़ा है उसे कनेक्ट करो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही है। हमने ये देखा कि कंजर्वेटिव्स जो थे ना वो पावर में आ गए। 1815 कंजर्वेटिव्स पावर में आए नेपोलियन को हरा के। अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा है, अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा है, लेकिन वो कंजर्वेटिव्स अलग तरीके से रूल करेंगे। मतलब जो लिबरल नेशनलिस्ट थे, ठीक है, जो नेशनलिज्म था, लिबरलिज्म का जो आइडियाज थे, उन आइडियाज को फ्लरिश नहीं करने देंगे। तो क्या फ्लरिश होगा? तो हम क्या कहेंगे, द आइडिया ऑफ कंजर्वेटिज्म। समझाया था मैंने कि कंजर्वेटिव्स की जो सोच है, पुराना ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन जो है, मोनार्की वगैरह जो है, ठीक है, स्ट्रिक्ट कंट्रोल हो, सेंसरशिप हो, फ्रीडम ना दी जाए, लोग क्रिटिसाइज ना करें, इन सारी चीजों को, इन सारी चीजों को डोमिनेंस मिलेगी, ठीक। अब जब ये सारी चीजें फोरफ्रंट पे आ गई, ये सारी चीजें आगे आ गई है, मतलब कंजर्वेटिज्म आगे आ गया है, तो इसके चलते क्या होगा, कंजर्वेटिज्म आगे आ गया है और लोगों ने लेकिन आजादी का स्वाद चख चुके थे फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में। लिबरलिज्म, नेशनलिज्म के आइडियाज क्या थे, राइज हुए थे किस टाइम पीरियड में, तो आप देखोगे 1789 से, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद से ही क्या है, लिबरलिज्म, नेशनलिज्म के आइडियाज राइज हुए थे, ठीक है। ये कहानी है, ये मतलब पूरा बैकग्राउंड मैंने आपको समझा दिया। अब वहीं पे क्या होता है, कंजर्वेटिव्स के पावर में आने के बाद में रेवोल्यूशनरीज का राइज देखने को मिलता है। रेवोल्यूशनरीज कौन है ये समझो। तो देखो, conservative regime after 1815 drove many liberals and nationalists underground. Try to understand each and every line written in the ncert. हर एक स्टेटमेंट को समझने का प्रयास करा करो। क्या होता है कि जैसे ही कंजर्वेटिव रिजीम पावर में आए ना, तो जितने भी लिबरल नेशनलिस्ट थे, जो लिबरलिज्म में नेशनलिज्म में विश्वास रखते थे, उन्होंने क्या बोला, समय आ गया है, अंडरग्राउंड हो जाया जाए। क्यों? क्योंकि कंजर्वेटिव्स का जो मूड था वो किस तरह का था पता है, इस पॉइंट पे, मतलब कंजर्वेटिव्स पावर में आने के बाद में, नेपोलियन को हराने के बाद में, कंजर्वेटिव्स का मूड इस तरह का था कि अब बाप का बेटे का सबका बदला लेगा फैजल, ठीक है। मतलब conservatives were in the mood कि हाँ, जो भी हमारे साथ हमारी मोनार्की को खत्म किया गया था ये लिबरलिज्म नेशनलिज्म के नाम पे, अब हम सबका बदला लेंगे। तो उसके चलते क्या है, लिबरल नेशनलिस्ट जो थे ना उन्हें डर लगा, तो लिबरल नेशनलिस्ट सारे अंडरग्राउंड हो गए। उन्होंने बोल दिया कि बस हाइबरनेशन में चल दो अब, ठीक है। अब क्या हो रहा था, तो उसी टाइम पीरियड में क्या हो रहा था कि ओपनली आप कंजर्वेटिव्स को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो, ठीक है, उनके पास पावर थी, ठीक है, पॉलिटिकल पावर कंजर्वेटिव्स के पास में थी, तो ओपनली जब कुछ नहीं कर सकते हो आप, तो आप कैसे करोगे, सीक्रेटली करोगे, वेरी सिंपल, ठीक है। तो तब क्या होना स्टार्ट होता है, secret societies sprang up in many European states to train revolutionaries and spread their ideas. Simple word जो है रेवोल्यूशनरीज का वो है क्रांतिकारी, ठीक है। क्रांतिकारी शब्द सुनते से किसकी याद आई, वीर भगत सिंह, ठीक है। तो अब देखो क्रांतिकारी शब्द का मतलब क्या है यहाँ पे, तो क्रांतिकारी शब्द का मतलब यहाँ पे यह है कि अब जब लिबरल्स और नेशनलिस्ट अंडरग्राउंड हो गए, कंजर्वेटिव्स पावर में आ गए, तो अब आप उस कंजर्वेटिव रिजीम को अपोज कैसे करोगे? अपोज तो करेंगे क्योंकि लोग स्वाद चख चुके थे आजादी का, ठीक है। तो बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटीज बनना स्टार्ट हो गई है जो ट्रेनिंग देती थी किसे, रेवोल्यूशनरीज को ट्रेनिंग देती थी। रेवोल्यूशनरीज कौन? तो मतलब वो लोग जो वायलेंस में विश्वास रखते हैं, जो रेडिकल होते हैं, जो ये बोलते हैं कि कंजर्वेटिव रिजीम गलत है, इसे पलट दिया जाए। कैसे पलट दिया जाए? जैसे पलट सकते हो वैसे पलट दिया जाए। तो रेवोल्यूशनरीज मतलब वो लोग हो गए। यहाँ पे देखो हम यूरोपियन कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, यूरोपियन कंटेक्स्ट में यहाँ पे रेवोल्यूशनरीज को क्रांतिकारियों से जोड़ा गया है। क्रांतिकारी मतलब who believed in the violence and overthrow of conservative regime which was restored after the treaty of Vienna. Treaty of Vienna के बाद में जो कंजर्वेटिव रिजीम को रिस्टोर किया गया था उसको हटाने में विश्वास रखते थे। और ये जो ग्रुप था, ये ग्रुप था रेवोल्यूशनरीज का। आया ना समझ में? ये कहानी है। तो the what what were the ideas of revolutionaries? So they were having a commitment to oppose the monarchical forms that had been established after the Vienna Congress, treaty of Vienna के बाद में जो कंजर्वेटिव ऑर्डर एस्टैब्लिश किया था ना, उसको अपोज करते थे, and to fight for liberty and freedom. देखो अच्छे से समझना, तो सर लिबरल्स और रेवोल्यूशनरीज अलग अलग है क्या? तो टेक्निकली अलग अलग है, लेकिन उनका आइडिया जो है ना वो एक ही है, मतलब ग्रुप एक ही था। वो भी रेवोल्यूशनरीज भी क्या लिबर्टी, फ्रीडम, इन सारी चीजों को ही चाहते थे। बस अब ये था कि उस लिबरलिज्म में जो लोग इस तरह से मोनार्कियल सिस्टम को हटाने की बात करने लगे उन्हें रेवोल्यूशनरीज कहा जाने लगा। जो इन एक्टिविटीज में एंगेज हो गए कि हाँ सीक्रेट सोसाइटी बनाएंगे, मोनार्कियल सिस्टम को अपोज करेंगे, वो रेवोल्यूशनरीज कहलाने लगे। ठीक है, तो यहां पे ध्यान रखना रेवोल्यूशनरीज क्या, तो रेवोल्यूशनरीज का अगर आइडिया देखोगे तो they were having a commitment to oppose the monarchical form that had been established after the Vienna Congress and to fight for liberty and freedom. ठीक है, most of these revolutionaries also saw the creation of nation states as a necessary part of this struggle for freedom. अब क्या है, ये चीज ध्यान रखना कि जो रेवोल्यूशनरीज थे ना, इनका ये मानना रहता था कि हमें जो फ्रीडम चाहिए, जो लिबर्टी चाहिए, वो कैसे मिलेगी, जब हम अपना एक खुद का देश बना पाएंगे। पॉइंट टू बी नोटेड, ठीक है माय लॉर्ड, <laughs> क्या है पॉइंट यहां पर नोट करने वाला कि ये जो रेवोल्यूशनरीज है क्या कह रहे हैं, नेशन स्टेट बनना चाहिए। आगे आप इटालियन यूनिफिकेशन के बारे में पढ़ोगे, एक रेवोल्यूशनरी के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, गुजिपी मसीनी, ठीक है, गुजिपी मजीनी के बारे में जब आप पढ़ोगे तो जुजिपी गुजिपी अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है, तो हम स्पेलिंग ध्यान रख लें इसके लिए। गुजिपी मजीनी की अगर हम बात करें तो गुजिपी मजीनी एक रेवोल्यूशनरी है जिनका आइडिया, जैसे अगर आप देखोगे ना क्या आइडिया है रेवोल्यूशनरीज का आइडिया इस चीज पर बेस्ड है कि एक नेशन स्टेट का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब तक आपके पास में एक राष्ट्र नहीं होगा, राष्ट्रवाद नहीं होगा, तो आप किसके लिए लड़ोगे, किसको हटाओगे, ठीक है। तो इटालियन यूनिफिकेशन का प्रयास जो है गुजिपी मजीनी करते हैं, यह ध्यान रखना। कौन है गुजिपी मजीनी अभी समझाता हूं मैं आपको। क्लियर हुआ? तो रेवोल्यूशनरीज क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, वो समझ में आ गई आपको कहानी। चलो, तो गुजिपी मजीनी की अगर हम बात करें तो he was Italian revolutionary born in Geneva, ठीक है, बॉर्न इन जेनेवा 1807, 1807 में इनका जन्म हुआ, ठीक है। He became a member of secret society of the Carbonari, ठीक है। तो सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी क्या है, ये सीक्रेट सोसाइटी है, सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी। जैसे क्या है, यंग इटली भी एक सीक्रेट सोसाइटी है, यंग यूरोप भी एक क्या है, सीक्रेट सोसाइटी है। तो ऐसी एक सीक्रेट सोसाइटी थी कार्बोनरी, ठीक है, secret society of Carbonari Italy, ठीक है। तो उसके मेंबर बनते हैं गुजिपी मजीनी। अब यही इंसान जो है गुजिपी मजीनी यहाँ पे भी है, ठीक है, ये यंग थे तब की है, थोड़े बूढ़े हो गए, बाल बाल चले गए तब की ये फोटो है, ठीक। तो गुजिपी मजीनी का एक बहुत मतलब आप पॉलिटिकल साइंस जब आगे पढ़ेंगे ना इलेवन ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में, तब आप और पढ़ेंगे गुजिपी मजीनी के बारे में कि नेशन स्टेट पर इनका बहुत इंपॉर्टेंट काम रहा है कि नेशन स्टेट क्या होते हैं, इस स्टेट का बनना क्यों जरूरी है, मतलब उस पर इनकी फिलोसफी समझना आप, ठीक है। तो Giuseppe Mazzini Italian revolutionary born in Geneva, ये चीजें ध्यान रखने वाली, कहां पैदा हुए थे, ठीक है, आ, किस सीक्रेट सोसाइटी का पार्ट बने थे पहले, सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है, देखो अब जब ये सीक्रेट सोसाइटी में काम कर रहे हैं तो कंजर्वेटिव्स इनको बोलेंगे कि आओ बैठो चाय नाश्ता पानी करो, नहीं, कंजर्वेटिव्स तो इन्हें क्या देखेंगे, एनिमी की तरह देखेंगे, अपने एक दुश्मन की तरह देखेंगे। तो वही चीज बताई गई है, as a young man of 24 he was sent into exile, देश निकाला दे दिया, बोल दिया कंजर्वेटिव्स ने बोल दिया बाहर कर दो, ठीक है, मतलब जो इटालियन प्रिंसली हाउसेस थे तो उन्होंने बोल दिया क्या है, इटालियन प्रिंसली हाउसेस मतलब कि वो कंजर्वेटिव्स जो किसी भी तरह की आ, कह सकते हैं कि एक्टिविटीज उनके अगेंस्ट टॉलरेट नहीं करते थे, जो ऑटोक्रेटिक थे, उन्होंने क्या बोल दिया कि इस आदमी को, इस आदमी का यहां रहना हमारे लिए मतलब कंजर्वेटिव ऑर्डर के लिए क्या है, आ, अच्छा नहीं होगा, इस इस इंसान को बाहर दे दो, निकाल दो। तो as a young man of 24 he was sent into exile in 1831 for attempting a revolution in Liguria, ठीक है। तो लिगुरिया इटली में इन्होंने क्या है एक अटेम्प्ट किया कि रेवोल्यूशन लाया जा सके। तो देखिए the basic idea of the revolutionaries was to bring revolution. Revolutionaries के आगे आप समझोगे ना तो रेवोल्यूशनरीज क्रांतिकारी क्या लाएगा, क्रांति लाएगा। तो उसी तरह से रेवोल्यूशनरीज रेवोल्यूशन में विश्वास रखते थे। जैसा एक फ्रेंच रेवोल्यूशन था जहां पे लोगों ने हथियार उठाना पड़ा तो हथियार उठाए लेकिन बदलाव लाया। तो वैसे ही क्या है कि गुज़ेप्पे मज़ीनी भी एक रेवोल्यूशनरी थे, उन्होंने बदलाव का प्रयास किया, ठीक है, रेवोल्यूशन लाने की, क्रांति लाने का प्रयास किया, लेकिन in his failed attempt he was sent into exile, ठीक है, इन लिगुरिया। फिर उसके बाद में क्या होता है, फिर अंडरग्राउंड रह के, बाहर रह के, देश के बाहर रह के उन्होंने काम किया। He subsequently founded two more underground societies. तो देश से बाहर निकलने के बाद दो और सोसाइटी बनाई उन्होंने, जैसे यंग इटली इन मार्सेल्स, ठीक है, और दूसरी क्या यंग यूरोप इन बर्न। तो जैसे फ्रांस में बर्न मतलब क्या है, स्विट्जरलैंड में, तो यंग इटली और यंग यूरोप दो और सीक्रेट सोसाइटीज बनाई, ये भी ध्यान रखना। यंग इटली जो है तो यंग इटली इटालियन यूनिफिकेशन के लिए ही कहां पे बनाई उन्होंने, फ्रांस में मर्सेल्स में बनाई। और दूसरा क्या, यंग यूरोप जो है वो बर्न में बनाई, बर्न स्विट्जरलैंड में बनाई। तो this was the contributions of Giuseppe Mazzini, this was the basic facts, basic ideas which you are required to understand about Giuseppe Mazzini, जो आपको इस चैप्टर में पढ़ना है वो समझाया, ठीक है। उसी के साथ साथ में एक बेसिक आइडिया की रेवोल्यूशनरीज क्या है, ठीक है, रेवोल्यूशनरीज क्या है। तो अब देखो आपने कितने सारे शब्द पढ़ लिए, नेशनल मतलब नेशनलिस्ट, नेशनलिज्म आइडिया, ठीक है, रेवोल्यूशनरीज जो है तो वो लिबरलिज्म आइडिया जो है, आइडियोलॉजी जो है, नेशनलिज्म भी कहां से निकल के आया, लिबरलिज्म से ही निकल के आया, लेकिन अलग अलग कैटेगरी में। तो जो क्रांतिकारी थे उनको रेवोल्यूशनरी बोला जाने लगा, कंजर्वेटिव्स कंजर्वेटिज्म, ठीक है, लिबरल्स लिबरलिज्म। तो ये सारे आइडियाज भी समझते चलना, ठीक है, ये सारी चीजें हो गई। अब आगे बढ़े तो अब देखो क्या है, अब आता है आपके पास में गुज़ेप्पे मज़ीनी का क्या सोचना था, what was the idea of Giuseppe Mazzini. ये आइडिया इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन वन मार्क्स में बन जाते हैं बहुत आसानी से, एग्जामिनर के लिए भी कुछ नहीं करना है, स्टेटमेंट उठा के लगाना है और पूछ लेना हु सेड दिस स्टेटमेंट, ठीक है, आपके टीचर्स के लिए भी आसान हो जाता है। तो इनको स्टेटमेंट्स को बहुत अच्छे से ध्यान रखना। और मैंने आपको बताया भी था, एक इंसान तो बहुत बोलता है इस चैप्टर में, क्या नाम है, ड्यूक मेटरनिक, अभी पढ़ेंगे। तो अब जैसे यहां देखें तो what was the idea of Giuseppe Mazzini, he believed that God had intended nations to be the natural units of mankind, ठीक है। गुज़ेप्पे मज़ीनी का क्या मानना था, जैसे आपने देखा कि रेवोल्यूशनरीज का क्या क्या सोचना था कि नेशन स्टेट्स का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, वही चीज यहां दर्शाई गई है कि गुज़ेप्पे मज़ीनी का क्या मानना था कि God had intended nations to be the natural unit of mankind, ठीक है, कि भगवान खुद चाहते हैं कि कोई भी एक नेशन यूनिट क्या रहे, नेचुरल यूनिट ऑफ मैनकाइंड रहे, मतलब सारे लोग अगर वहां के एकजुट होना चाह रहे हैं, इटाली, इटालियन स्पीकिंग पॉपुलेशन अगर एकजुट होना चाह रही है तो वो देश एकजुट हो, उसको अलग अलग राजा अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से तोड़ के ना रखे, नेशन स्टेट्स बनना चाहिए। This was the idea of Giuseppe Mazzini, ठीक है, this was the idea of Giuseppe Mazzini. तो अब इसी आइडिया के चलते वो क्या कहते हैं कि Italy could not continue to be a patchwork of small states and kingdom. और वो देखते थे कि मेरा देश जो है, राष्ट्र जो है, इटली जो है, इटालियन स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है, जिनका एक जैसा कल्चर है, वो ऐसे छोटे छोटे पैचवर्क में नहीं रह सकता है, ठीक है, कि छोटी छोटी किंगडम है, अब सबने बांट के रखा उसे, एक इटालियन ग्रेट इटली जो है वो बनना चाहिए, ठीक है, एक इटालियन यूनिफिकेशन होना चाहिए। तो उस तरह का इनका सोचना था। It had to be forged into a single unified republic within a wider alliance of nation, ठीक है, उनका ये मानना था जब God has not intended nations to be natural, God has intended nations to be natural unit of mankind, तो उसके चलते इटाली इटली जो है वो ऐसे छोटे छोटे किंगडम्स में ना रहे, क्या होना चाहिए, in fact it should be forged into a single unified republic, एक सिंगल यूनिफाइड रिपब्लिक में उसे फोर्ज किया जाना चाहिए। This unification alone could be the basis of Italian liberty, ठीक है, ये जब यूनिफिकेशन हो जाएगा उससे अपने आप देश आजाद हो जाएगा सारे कंजर्वेटिव रिजीम से। तो ही focused on the concept of nation state, तो this was the contribution of Giuseppe Mazzini कि उन्होंने नेशन स्टेट के कंसेप्ट पे फोकस किया, ठीक है। तो मजीनीज रेंटलेस अपोजिशन, ठीक है, Mazzini's relentless opposition to monarchy and his vision of democratic republics frightened the conservatives. और कंजर्वेटिव्स को क्या है, कंजर्वेटिव्स को ऐसे बोला जाता था सो जाओ बेटा नहीं तो गुज़ेप्पे मज़ीनी आ जाएगा, ठीक है, मतलब conservatives were very afraid of Giuseppe Mazzini. क्यों? क्योंकि गुज़ेप्पे मज़ीनी ने उस समय पे जब कह सकते हैं कि नेपोलियन के हारने के बाद में एक तरह से क्या है,
चीजें ठंडी पड़ गई थी, ठंडी ऐसे पड़ गई थी कि अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा था तो, और कंजर्वेटिव्स के पास पावर थी तो वो स्ट्रिक्ट सेंसरशिप वगैरह के चलते लोगों को डरा धमका के भी रखते थे। उस समय पे आवाज उठाना, ठीक है, it is required to be more courageous when no one is standing, ठीक है, फॉर द कॉज। अब क्या होता है, आप खड़े हो जाओगे, आगे, आपके पीछे दस खड़े हो जाओगे, तब तो बहुत आसान हो जाती है चीजें, लेकिन जब कोई नहीं खड़ा है तब आप खड़े हो ना, तब क्या होता है, तब ज्यादा करेज लगती है। तो जो फर्स्ट स्टेप रहता है ना वो हमेशा बड़ा लगता है। वही चीज यहाँ पे गुज़ेप्पे मज़ीनी करी, गुज़ेप्पे मज़ीनी ने करी है। और इसी के, इसी के चलते क्या होता है कि जैसे आप देखते हो तो गुज़ेप्पे मज़ीनी को लोग अपोज भी करते हैं, मतलब जो लोग अपोज नहीं करते तो गुज़ेप्पे मज़ीनी का ये जो अपोजिशन था मोनार्की को, इसके चलते जो जितने भी कंजर्वेटिव्स थे ना वो डरते थे। तो अब यहाँ पे क्या एक स्टेटमेंट आया, तो जो मेटरनिक है, ड्यूक ड्यूक मेटरनिक के बारे में बताया था ना, ट्रीटी ऑफ वियना का जिसको, जिसने प्रिसाइड किया था, तो ड्यूक मेटरनिक ने यहाँ पे बोल ही दिया आखिरकार। क्या बोला, he described Giuseppe Mazzini as the most dangerous enemy of our social order. Our social order मतलब उनका सोशल ऑर्डर यानी कंजर्वेटिव सोशल ऑर्डर, ठीक है। तो who described, uh, who said this statement that Giuseppe Mazzini is the most dangerous enemy of our social order, ध्यान रखना है। तो ये मेटरनिक ने बोला। वैसे इस, इस चैप्टर में अधिकतर मेटरनिक ने ही बोला है। एक चीज बस ये ध्यान रख लेना, this was the idea given by Giuseppe Mazzini कि God, uh, uh, God had intended nations to be the natural unit of mankind, ठीक है। तो ये थी प्यारी सी कहानी रेवोल्यूशनरीज की। अब हम क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, हम पढ़ने वाले हैं द एज ऑफ रेवोल्यूशन। देखो असला बारूद तैयार हो गया है, ठीक है, मतलब रेवोल्यूशनरीज ने रेवोल्यूशन के लिए क्या कर दिया, बैकग्राउंड बना दिया है, धमाके आगे होंगे। तो जो एज ऑफ रेवोल्यूशन है ना, उसमें हम यही देखेंगे कि जो कंजर्वेटिव ऑर्डर आ गया था तो आज तो नहीं है कंजर्वेटिव ऑर्डर, खत्म कैसे हुआ, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे द एज ऑफ रेवोल्यूशंस 1830 टू 1848। यहां पे हम वापस स्विच कर रहे हैं किस चीज पे, स्टोरी लाइन पे। देखो हमारा चैप्टर ऐसा चल रहा है, theme story theme story theme story. कैसे, तो कहानी को कनेक्ट करना। क्या हुआ, आपने पिछले वीडियो में देखा कि 1815 में कौन आ गए, कंजर्वेटिव्स वापस पावर में आ गए, तो कंजर्वेटिव रिजीम वहां से स्टार्ट हो गया, ठीक है, कंजर्वेटिव रिजीम वहां से स्टार्ट हो गया। और अब हम उसके आगे की कहानी पढ़ रहे हैं, 1815 के बाद 15 साल क्या हुआ सर, वो भी समझाऊंगा। तो यहां देखो, यहां सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी। क्या दिख रहा है आपको मेरे अलावा? व्हाइट स्क्रीन, व्हाइट स्क्रीन नहीं है, यहां सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, you are required to connect the story. देखो स्टार्टिंग से कनेक्ट करते हैं हम, क्योंकि एक टॉपिक हमारा स्विच करा है यहाँ पे, ठीक है। अच्छे से समझना, पूरा चैप्टर जो यहाँ पे आपके सामने एक बार समराइज हो जाएगा, जितना अभी तक आप पढ़ के आए हो कहानी को कनेक्ट कर पाओगे। क्या हो रहा है देखो, स्टोरी को अगर कनेक्ट करें हम तो the rise of nationalism in Europe, Europe में नेशनलिज्म, नेशन स्टेट का आइडिया इमर्ज होता है, ठीक है, स्लोली एंड ग्रेजुअली डेवलप होता है, क्योंकि पहले कुछ था नहीं, पहले कुछ था नहीं तो स्लोली और ग्रेजुअली डेवलप होता है। कैसे, तो उस rise of nationalism में फ्रेंच रेवोल्यूशन एक बेंचमार्क है। क्यों? क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन के पहले आप देखोगे तो प्री रेवोल्यूशनरी सोसाइटी कैसी थी, पूरा का पूरा यूरोप ऐसा था कि मोनार्कीज जो थी वो डोमिनेट करती थी, ठीक है, मोनार्किकल सिस्टम था,
जो थर्ड स्टेट के लोग होते थे वो बेचारे गरीब थे, और अत्याचार सहन करते थे मोनार्क का, और सिस्टम चल रहा था। फिर क्या आता है, फिर जैसे अगर आप देखोगे तो लहर उठती है क्रांति की, रेवोल्यूशन आता है कहां पे, फ्रांस में। फ्रांस में जो रेवोल्यूशन आया तो उस रेवोल्यूशन का इंपैक्ट पूरे के पूरे यूरोप में होता है, ठीक है। फ्रांस में जो रेवोल्यूशन आया उसका इंपैक्ट पूरे के पूरे यूरोप में होता है। ये फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद ही ऑब्जर्व कर लिया गया था, और अभी इस वीडियो में भी आप देखोगे वही चीज। और इसीलिए एक स्टेटमेंट भी आपके चैप्टर में, क्या फेवरेट स्टेटमेंट हो गया अब तो ये बच्चों का, और कि when France sneezes rest of the Europe catches cold. तो जैसे ही फ्रांस को छींकें आती है तो पूरे यूरोप में सर्दी फैल जाती है, ठीक है। वो स्टेटमेंट जो है अभी अगर समझ नहीं आया है तो पूरा वीडियो जब तक एंड तक देखोगे आप अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन हम पढ़ रहे हैं कि कैसे नेशनलिज्म जो है इमर्ज होता है पूरे यूरोप में। फ्रेंच रेवोल्यूशन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहा। उसके बाद अगर आगे देखें तो क्या होता है, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में कहीं ना कहीं वो जो आइडिया ऑफ लिबरलिज्म है, नेशनलिज्म है, वो स्प्रेड होता है। स्प्रेड कौन करता है, तो आइडिया के पैर नहीं निकल आते कि दौड़ के चले, ठीक है। तो वहां पे क्या होता है कि आप देखते हो जो जैकोबिन क्लब वगैरह बनना, ये सारी चीजें, नेपोलियन जो है, नेपोलियन के अंडर में फ्रेंच आर्मी का उत्पाद मचाना, ठीक है, मतलब फ्रेंच आर्मी को एक तरह से हार्बिंगर ऑफ लिबर्टी की तरह देखा गया पॉजिटिव नोट पे। लेकिन फिर क्या होता है, नेपोलियन भी हारता है, तो नेपोलियन पहले लड़ाई चालू करेगा तभी तो हारेगा। तो नेपोलियनिक नेपोलियनिक वॉर बिगिंस, ठीक है। तो नेपोलियनिक वॉर बिगिंस मतलब क्या है कि आप देखोगे तो 1797 के टाइम पीरियड से इटली में इन्वेड करना और स्विट्जरलैंड में चले जाना, तो अलग अलग जगह क्या है, नेपोलियन जो है, नेपोलियन के अंडर में फ्रेंच आर्मी जो है हर जगह पहुंचते चले जाती है। और वो फ्रेंच आर्मी जब जा रही है तो खाली हाथ नहीं जा रही है। आप बोलेंगे हाँ सर हथियार लेके जाएगी, हथियार तो दिख रहे हैं, उसके अलावा जो आइडियाज लेके जा रही है, liberty, equality, fraternity, administrative changes, modernisation, ये सारे बदलाव आए। कंजर्वेटिव जो है, मोनार्की जो, उनको दबा दिया कोने में, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है, फिर काले बादल मंडराते हैं। कैसे काले बादल मंडराते हैं, तो जो ऊपर जाता है उसको अल्टीमेटली नीचे जरूर आना है। तो एक चीज पता है, लाइफ लेसन सीख के जाओ कि आप आसमान की ऊंचाइयों पे भी जाओगे ना, लेकिन आना जमीन पे ही है, तो जमीन का ठिकाना अपना बनाए रखना, ठीक है। Coming back to the topic, topic क्या कह रहा है हमारा, देखो तो नेपोलियन ने क्या एक तरह से एक्सपेंशन किया, नेपोलियन ने लिबरलिज्म, नेशनलिज्म के आइडियाज को स्प्रेड किया, ठीक है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेपोलियन हारता है। फॉल ऑफ नेपोलियन 1814 1815 वाला जो टाइम पीरियड 1815 में नेपोलियन की हार होती है। अब नेपोलियन की हार के बाद में कौन पावर में आता है, कहानी है ना, कहानी चल रही, समझ समझ पा रहे हो ना। नेपोलियन की हार के बाद में कंजर्वेटिव्स पावर में आ जाते हैं, ठीक है। तो वही जो रेवोल्यूशन के पहले सिस्टम था, प्री रेवोल्यूशनरी सोसाइटीज, क्या वैसे की वैसी सोसाइटी आ जाती? नहीं। तो उसमें क्या होता, हमने क्या सीखा था कि वैसे की वैसी सोसाइटी नहीं आती, लेकिन जो मोनार्क्स थे, जो ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस थे, मोनार्क, चर्च वगैरह, वो पावर में जरूर आ जाते हैं। No doubt they adopted the modern principles but they came in power again. तो कंजर्वेटिव रिजीम जो है 1815 से 1830 तक क्या चलता है? कंजर्वेटिव रिजीम चलता है। हम कहां तक पहुंच गए हैं? अब जो टॉपिक क्या कह रहा है, 1830 टू 48 ले जाएगा आपको। द एज ऑफ रेवोल्यूशंस लिखा है टॉपिक का नाम, ठीक है। तो 1830 तक क्या हुआ ये समझ में आ गया ना। 1850, अ, 1815 में कंजर्वेटिव्स जो है वो पावर में आते हैं, और कंजर्वेटिव्स के पावर में आने के बाद में, कंजर्वेटिव्स के पावर में आने के बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ क्या होता है कि कंजर्वेटिव रिजीम वाला टाइम पीरियड रहता है वो 1815 से 30 तक, तो इनके मजे रहे, ठीक है। तो जहां जहां जैसे बॉर्बन डायनेस्टी रिस्टोर हो गई, खुशी मना रहे हो कि चलो हमारे पूर्वजों की जमीन पे हम वापस आ गए, कंजर्वेटिव्स मोनार्क्स ऐसा मानने लगे। क्लियर हुआ? तो ये सारी स्थिति थी। अब देखो आगे क्या होता है। अब टॉपिक हमें बता रहा है आगे क्या होगा। टॉपिक इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। अब टॉपिक क्या बता रहा है? द एज ऑफ रेवोल्यूशंस 1830 टू 1848। 1830 से 1848 के बीच में क्या होता है? रेवोल्यूशंस आते हैं, क्रांति आती है। कौन लाएगा? तो मैंने आपको अभी रेवोल्यूशनरीज के बारे में बताया पिछले Video में, ठीक है। तो वो रेवोल्यूशनरीज, वो लिबरल्स, वो नेशनलिस्ट जो कहीं ना कहीं देवर, ठीक है, they were inspired by the French Revolution, the ideas of French Revolution were alive in their memories, ठीक है। तो वो क्या थे? सारे के सारे आइडियाज जिंदा थे, उन्होंने आजादी का स्वाद चखा था, आया ना समझ में। तो वही रेवोल्यूशनरीज क्या करेंगे, अब मौका मिलेगा जब फिर रेवोल्यूशन लाएंगे, वही लिबरल आइडियाज, वही नेशनलिज्म के आइडियाज जो है वो rise of nationalism जो है फिर दूसरी लहर में आएगा, सेकेंड वेव, ठीक है। तो वहां पे क्या है कि रेवोल्यूशंस की जो बात करें तो 1830 से 48 रेवोल्यूशंस आएंगे। ये है सीधी सी कहानी। रेवोल्यूशन लाने वाले लोग कौन होंगे? तो these revolutions during the period of 1830 to 48, ठीक है, जो हम एज ऑफ रेवोल्यूशंस में पढ़ेंगे, are led by the liberal nationalist belonging to the educated middle class elites. हमने देखा था न्यू मिडिल क्लास जो इमर्ज होती है तो अल्टीमेटली वो मेकिंग ऑफ nationalism वाले टॉपिक में मैंने आपको क्या बताया था, एरिस्टोक्रेसी, न्यू मिडिल क्लास। तो न्यू मिडिल क्लास जो इमर्ज होती है तो न्यू मिडिल क्लास बेस्ड ही लिबरलिज्म के आइडियाज पे थी, ठीक है। तो अब ये जो रेवोल्यूशंस होंगे, who is going to lead those revolutions, ठीक है, तो इन रेवोल्यूशंस को लीड कौन करने वाला है? Liberal nationalist belonging to the educated middle class elites. आया समझ में? बहुत सिंपल कहानी थी, हमने जोड़ ली सारी। तो एक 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 करके सारे टॉपिक्स आपने जोड़ दिए। Among whom were professors, school teachers, school teachers, ठीक है, among whom were professors, school teachers, no doubt I am not a school teacher, लेकिन फिर भी टीचर टीचर, ठीक है, once a teacher always a teacher, school teachers, clerks and members of the commercial middle classes. तो अब देखो ये चीज आपको समझना है कि ये जो लिबरल एजुकेटेड मिडिल क्लास थी, इन लोगों ने उन आइडियाज के बेसिस पे जो आइडियाज फ्रेंच रेवोल्यूशन से जन्मे थे, जिनके ऊपर दो समय के लिए मतलब कुछ समय के लिए ग्रहण भी लगा था, लेकिन वो फिर से क्या होंगे, आइडियाज रीइमर्ज होंगे, nationalism रीइमर्ज होगा। और उसी चीज को हम क्या पढ़ने वाले हैं, एज ऑफ रेवोल्यूशन 1830s, 1830 टू 1848 में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अब ये जो रेवोल्यूशन आएगा तो रेवोल्यूशन कहां कहां देखने को मिलेंगे, तो ये जो टॉपिक आपको बताया, जैसे फ्रांस में रेवोल्यूशन आएगा, बेल्जियम में आएगा, ग्रीस में आएगा, जर्मनी में हम फेल्ड अटेम्प्ट को देखेंगे, फ्रांस में इनफैक्ट दो बार रेवोल्यूशन आएगा, ठीक है। और आगे आप चैप्टर में पढ़ोगे कि इटली हो गया, ब्रिटेन हो गया, हर जगह कहीं ना कहीं आपको क्या देखने को मिलेगा,
इन लिबरल नेशनलिस्ट आइडियाज का इंपैक्ट देखने को मिलेगा, rise of nationalism in Europe देखने को मिलेगा। तो ये मैंने आपको थीम बताई है अभी बस, ठीक है। अब हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो देखो क्या है, एज ऑफ रेवोल्यूशंस में सबसे पहले किस चीज की बात की गई। देखो ये कंसेप्ट था, ये पहला पैराग्राफ इस बारे में ही बता रहा है। समझ सोचना कि सर ने अभी तक कुछ पढ़ाया नहीं। पहला पैराग्राफ आपका इसी बारे में बता रहा है, आपको बता रहा है कि जो लिबरल मिडिल क्लास होगी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, ठीक है, इन दिस टाइम पीरियड जो एज ऑफ रेवोल्यूशंस है। तो क्या होता है, जैसे हम सबसे पहले देखते हैं तो रेवोल्यूशन स्टार्ट कहां से होते हैं, फ्रांस से। मैं आपको वही कह रहा हूं कि फ्रांस चिंगारी का काम करता है हमेशा। पहले भी फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही आ, कह सकते हैं कि यूरोप में नेशनलिज्म का राइज देखने को मिला था। अब वापस क्या होता है, वापस जब जुलाई रेवोल्यूशन होता है कब, फ्रांस में, उसका इंपैक्ट आपको ये देखने को मिलेगा कि पूरा यूरोप जो है, पूरा यूरोप जो है फिर से रेवोल्यूशंस की लहर को ऑब्जर्व करता है, ठीक है। तो अब देखो इसी कंटेक्स्ट में क्या है, इसी कंटेक्स्ट में वही बातूनी अंकल, क्या नाम है उनका, ड्यूक मेटरनिक। ये ड्यूक मेटरनिक नहीं है, ड्यूक मेटरनिक की फोटो पहले दिखाई थी मैंने आपको, ठीक है। तो ड्यूक मेटरनिक जो है, तो ड्यूक मेटरनिक क्या स्टेटमेंट देते पता है, When France sneezes, rest of the Europe catches cold। और ये आपका वन मार्क्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। पता है ना, मैंने स्टेटमेंट स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कहीं से भी कैसे भी आ सकते हैं। तो ड्यूक मेटरनिक ये क्यों कहते हैं, क्योंकि जैसे देखो क्या हो रहा है, जुलाई रेवोल्यूशन होता है फ्रांस में। अच्छा, जुलाई रेवोल्यूशन का थोड़ा सा बैकग्राउंड में समझा देता हूं, अच्छे से समझना। मैंने आपको क्या बताया था जब मैं आपको ट्रीटी ऑफ वियना वाला टॉपिक समझा रहा था, जब उस, जब जिसमें मैं आपको बता रहा था कि हाँ कि क्या जो कंजर्वेटिव रिजीम एस्टैब्लिश किया जाता है 1815 के टाइम पीरियड में, तो उसमें मैंने आपको समझाया था ना कि what was the objective of Vienna Congress. Main objective ये था कि जो भी आ, आ, कह सकते हैं मोनार्कीज को नेपोलियन ने डिस्ट्रॉय कर दिया था, उन मोनार्कीज को रिस्टोर करना है, मेन ऑब्जेक्टिव था। मैंने आपको यह भी बताया था ट्रीटी ऑफ वियना का एक प्रोविजन क्या था, कनेक्ट करो, एक प्रोविजन ये था कि बॉर्बन डायनेस्टी जो है, ठीक है, जिसे क्या कर दिया गया था फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पे उठा के पटक दिया गया था, उस डायनेस्टी को रिस्टोर कर लिया जाए, ठीक है। तो बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर किया गया था। और मैंने आपको यह भी बताया था कि लुई फिलिप को नाम ध्यान रखना। अब देखो क्या होगा, आप जब पढ़ोगे ना तो आपको बहुत सारे नाम मिलेंगे, मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं, सिंप्लीफाइड रखना चाहता हूं। जैसे देखोगे ना तो लुइस 16 की डेथ हो जाती है, लुइस 16 के बाद में लुइस 18 जो है कजिन था, उसको राजा बनाया जाता है 1815 में, ठीक है। अब वो लुई 18 के अंडर में क्या रहता है, रिजेंट बनाया जा, मतलब लुई 18 के अंडर में ही लुई फिलिप आता है। कंफ्यूजन मत रखना, आप एक ही नाम ध्यान रखो कि वो बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर किया जाता है। तो बॉर्बन डायनेस्टी मतलब क्या है कि यही Louis Philippe, Louis 16, Louis 18 के ही फैमिली के लोग थे, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, जैसे आप जैसे देखोगे ना तो 1830 तक क्या होता है, वो जो बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर किया गया था, लुई फिलिप जो है, तो लुई फिलिप के साथ में अब क्या होगा, एक तरह से फिर अत्याचार होगा। यहाँ 1815 के टाइम पीरियड में लुई 16 लुई फिलिप के बिहाफ पे राजा बनते हैं, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है, लेकिन जैसे आप देखोगे तो 1830 आते आते चीजें बदल जाएगी, जुलाई रेवोल्यूशन में चीजें बदलेगी, एज ऑफ रेवोल्यूशन फ्रांस से रेवोल्यूशन स्टार्ट होगा। आप दो मिनट के लिए सुनो मेरी बात, नाम रखना सब, मतलब ये जो इतने सारे मैंने आपको फिलिप 16, 18, 20 सब बताए ना, इनमें मत कंफ्यूज होना, जस्ट फॉर एन एक्सप्लेनेशन में इन चीजों को समझाइए। बाकी कहानी सीधी सी क्या है कि जुलाई रेवोल्यूशन क्या हो रहा है फ्रांस में, देखो तो
The Bourbon kings who had been restored to power during the conservative reactions, uh, uh, reaction after 1815 were now overthrown by liberal revolutionaries. क्या बताया मैंने कि रेवोल्यूशन 1830 से 1840 में स्टार्ट होंगे फिर से, कौन लीड करेगा? तो वही लिबरल नेशनलिस्ट लीड करेंगे जो लिबरलिज्म के आइडियाज से, गवर्नमेंट बाय कंसेंट के आइडियाज से, फ्री मार्केट के आइडियाज से इंस्पायर्ड थे। अब क्या हो रहा है कि 1815 के बाद में हमने क्या देखा कि बर्बन किंग्स जो है उन्हें रिस्टोर कर लिया गया था, लेकिन वो बर्बन किंग्स को रिस्टोर किया गया, वो तो कंजर्वेटिव्स थे, वो कोई लिबरल आइडियाज को सपोर्ट थोड़ी ना करेंगे। अब क्या होता है कि लिबरल नेशनलिस्ट जैसे फिर से एकजुट होते हैं तो वो क्या करते हैं कि जो रिस्टोर्ड डायनेस्टी थी उसको क्या कर देते हैं, रिस्टोर्ड कंजर्वेटिव रिजीम था उसको हटा देते हैं। रिस्टोर्ड कंजर्वेटिव रिजीम यहां पे हटा दिया जाता है जुलाई रेवोल्यूशन में। अब सुनो मेरी इंपॉर्टेंट बात क्या कि ये सिग्निफिकेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये सिग्निफिकेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट बन जाता है जो आपको समझना चाहिए कि जो फ्रांस में रेवोल्यूशन हुआ, तो जैसे 1789 में रेवोल्यूशन हुआ तो उससे क्या है, उससे तो आप देखोगे एक तरह से पूरी मोनार्की को खत्म ही कर दिया उन्होंने, नेपोलियन के पास पावर आ गया, सब कुछ हो गया था, ठीक है, वो सब कुछ हुआ था। लेकिन अभी यहां देखोगे ना तो ये जो रेवोल्यूशन की लहर आएगी, एज ऑफ रेवोल्यूशन 1830 से 48 जो आप पढ़ोगे, ठीक है, तो इसमें 1830 का जो रेवोल्यूशन हुआ था ना, उस 1830 के जुलाई रेवोल्यूशन की क्या सिग्निफिकेंस है? जुलाई रेवोल्यूशन की यह सिग्निफिकेंस है कि जुलाई रेवोल्यूशन में जो मोनार्की थी उस मोनार्की को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में कन्वर्ट कर दिया। तो द रेवोल्यूशन ऑफ 1830, ठीक है, the revolution of July revolution of 1830 installed a constitutional monarchy with Louis Philippe at its head. Louis Philippe पैरों की जूती बन गई, ठीक है, लुई फिलिप शू ब्रांड, ध्यान आया कुछ, तो वैसे कनेक्ट कर लो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि 1830 के पहले तक 1850 में कंजर्वेटिव रिजीम जब आया था तो बर्बन डायनेस्टी ऐसा था कि बस राजपाट वापस मिल गया। लेकिन अब क्या है कि जो जुलाई रेवोल्यूशन हुआ तो जुलाई रेवोल्यूशन का क्रक्स क्या है कि जुलाई रेवोल्यूशन से फ्रांस में जो मोनार्की स्टैब्लिश की गई थी कब, 1815 में, उसको वापस किस में कन्वर्ट कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में कन्वर्ट कर दिया। सवाल, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या है? तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की मतलब कि बोल दिया चलो बने रहो राजा, यार बड़ी मुश्किल से तो बने हो, राजा बने रहो, लेकिन तुम किसके हिसाब से काम करोगे, इस संविधान के हिसाब से। मतलब the power of the monarch would be limited by the constitution, this refers to the constitutional monarchy. ध्यान रहेगा ना। तो एज ऑफ रेवोल्यूशंस में सबसे पहले रेवोल्यूशन कहां से स्टार्ट होते हैं, तो एज ऑफ रेवोल्यूशन वाला टाइम पीरियड है 1830 में जुलाई से रेवोल्यूशन स्पार्क ऑफ होता है, ठीक है। और इसी के चलते क्या है कि अब देखो चिंगारी लग गई है कहां पे, फ्रांस में, और ये चिंगारी आग बन के फैलेगी पूरे यूरोप में। और इसीलिए अंकल क्या कह रहे हैं कि when France sneezes rest of the Europe catches cold. I hope you are clear with July revolution. आगे बढ़े तो अब क्या देखो, अब जब बात वही है ना कि when France sneezes rest of the Europe catches cold, तो जुलाई रेवोल्यूशन जैसे कहां पे हुआ, जुलाई रेवोल्यूशन जो आप देखोगे 1830 का फ्रांस में हुआ, और फ्रांस के उस जुलाई रेवोल्यूशन से चिंगारी थी, वो चिंगारी आग कहां पहुंचेगी, sparked the, uh, sparked an uprising in Brussels which led to Belgium breaking away from the United Kingdom of Netherland. फिर कनेक्ट करने वाली चीज है, कनेक्ट करो मेरे साथ। ट्रीटी ऑफ वियना में हमने क्या देखा था कि बॉर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर करा, पटक दिया इधर, ठीक है। एज ऑफ रेवोल्यूशन में बॉर्बन डायनेस्टी को वापस हटा के कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बना दिया। और क्या क्या चेंजेस थे ट्रीटी ऑफ वियना के? तो एक पॉइंट ये भी था ना ट्रीटी ऑफ वियना में कि फ्रांस का और एक्सपेंशन ना हो, इसके लिए फ्रांस की बॉर्डर्स पे अलग अलग किंगडम्स बना दिए गए। तो उनमें एक किंगडम कौन सा बनाया गया था? एक किंगडम बनाया गया था ना यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड, तो बना दिया था, ठीक है। अब ये जो एज ऑफ रेवोल्यूशन आया तो इसमें क्या होता है, वो यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड जो बनाया गया था ना, उसी के अंदर क्या है, आज का बेल्जियम है, जो आप पावर शेयरिंग में पढ़ के आते हो। देखो यहाँ पे, तो ये फ्रांस था, ये यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड पूरा बनाया गया था। तो इस यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड में क्या होता है कि जब वही वाली बात है कि France sneezes, rest of the Europe catches cold. तो फ्रांस में क्या है, फ्रांस में जब एक तरह से रेवोल्यूशन आया तो खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, वही चीज हुई है। तो फ्रांस में रेवोल्यूशन आया, उससे इंस्पायर होके यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से ये जो ब्लू कलर में दिख रहा है आपको बेल्जियम, ये बेल्जियम अपने आप को अलग कर लेता है, बेल्जियम इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाता है, बोलता है कि हम भी आजाद है, किससे, यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से, जहां पे मोनार्की थी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि लहर दौड़ पड़ी किस चीज की, रेवोल्यूशन की। और वही मैं बता रहा हूं कि एज ऑफ रेवोल्यूशन क्यों लिखा है, क्लियर हुआ। फिर और आगे देखो, अभी आगे की कहानी और है। अब क्या है, वैसे ही ग्रीस की अगर बात की जाए, ग्रीस की अगर बात की जाए तो क्या ग्रीस भी एक देश है, कहां है, तो देखो मैं समझाता हूं आपको। ये मैप है यूरोप का, इधर देखो ये यूरोप का मैप, मतलब ये पूरा मैप है बड़ा सा, इसमें आप देखोगे ये इटली है, थोड़ा वर्ल्ड मैप पे आइडेंटिफाई करने की कोशिश करना चीजों को। इटली है, ठीक है, इटली के बाद में जैसे टर्की वर्की तरफ जाओगे तो ये यहाँ पे आपको ग्रीस देखने को मिलेगा, ये टर्की है, ठीक है, यहाँ पे अल्बेनिया हो गया, ठीक है, बल्गेरिया हो गया, तो ये सारे देशों के यहाँ पे ये ग्रीस है। अब ग्रीस जो है ना, तो ग्रीस की सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है। क्या बोलोगे सर ग्रीस से ओलंपिक्स स्टार्ट हुए थे, उसके अलावा ग्रीस की सिग्निफिकेंस क्या है पता है? ग्रीस की सिग्निफिकेंस ये है कि जो एंशिएंट कल्चर है ना, एंशिएंट रोमन कल्चर जो है, तो आप जैसे देखोगे एथेंस, स्पार्टा वगैरह, ये सारे नाम सुने होंगे आपने। तो यूरोपियन सिविलाइजेशन का इसे क्या माना जाता है, कार्डल माना जाता है कि मतलब यूरोप में जो लोग सिविलाइज हुए, जब पहले पत्ते वत्ते लगा के घूमते थे, उसके पहले जब वो सिविलाइज हुए ना, तो सिविलाइजेशन यहां से स्टार्ट हुआ है, ग्रीस से, ठीक है। तो इसको क्या माना जाता है, कार्डल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन, मतलब यूरोपियन सिविलाइजेशन का पालना ग्रीस को माना जाता है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या हो रहा है कि आप इंडियन कल्चर की बात करें तो इंडियन कल्चर में जैसे मोहनजोदारो वगैरह ये जो सिटीज है, तो इन्हें हम क्या मानते हैं कि यार यहाँ पे पहले सिविलाइजेशन सबसे पहले स्टार्ट हुआ, तो उनकी सिग्निफिकेंस है, लोगों के सेंटिमेंट्स अटैच्ड है। अब इसी को रिलीजियस लाइन पे ले आएंगे तो क्या है, जैसे अयोध्या है, ठीक है, अयोध्या, उसके बाद में क्या है, अयोध्या के बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, मथुरा है, तो यहां पे लोगों के सेंटिमेंट्स ऐसे जुड़े हैं कि यार हमारा धर्म यहां से, हमारे धर्म के भगवान यहां से आए, ठीक है। तो उसी तरह से क्या होता है कि सेंटिमेंट जुड़े हैं लोगों के ग्रीस के साथ में। अब क्या होता है, तो हम रेवोल्यूशंस की बात कर रहे हैं, बेसिकली टॉपिक हमारा रेवोल्यूशंस है, तो ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, तो फ्रांस में एक तरह से फिर क्या है, फ्रांस में वही वाली बात है, फ्रांस ने चिंगारी लगाई तो फ्रांस के जुलाई रेवोल्यूशन से बेल्जियम में भी इंस्पिरेशन मिलती है, बेल्जियम भी अलग हो गया। वैसे ही क्या होता है, वैसे आप देखोगे तो ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी यहां पे आता है। अब यहां पे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, सर यहां 1821 लिखा है और हम पढ़ रहे हैं 1830, तो ये 1821 क्या लिखा है वो भी समझा दूंगा मैं आपको, ठीक है। 1821 सही लिखा है लेकिन किस कंटेक्स्ट में वो समझाता हूं। देखो तो क्या होता है, an event that mobilised nationalist feeling among the educated elite across Europe. तो Greek war of independence, Greek की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी जा रही है। गुलाम किसने बनाया है ग्रीक को, ठीक है। तो अगर मतलब ग्रीस को गुलाम किसने बनाया वो समझना है तो उसके लिए आपको थोड़ी सी कहानी समझना पड़ेगी। कहानी ऑटोमन एम्पायर की, ठीक है। तो Greece had been part of Ottoman Empire since the fifteenth century. Ottoman Empire क्या चीज है, तो ऑटोमन एम्पायर आपने हिस्ट्री में फिर पढ़ोगे आप, सुनो मेरी बात, एक एक चीज अच्छे से समझना, क्योंकि हर चीज कहीं ना कहीं जुड़ी रहती है। आप जो भी पढ़ते हो, कुछ भी आप जो मेहनत करते हो ना, उस मेहनत का एक कतरा भी व्यर्थ नहीं जाता है। यहां पढ़ोगे वो आगे कहीं ना कहीं काम आएगा और बहुत दूर नहीं जाना है, नेक्स्ट चैप्टर में ही काम आएगा। जब आप नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ोगे तब ऑटोमन एम्पायर फिर आएगा। तो बेसिकली ऑटोमन एम्पायर जो है ना, तो फिफ्टींथ सेंचुरी में एक तरह से इस्लामिक एम्पायर स्टैब्लिश होता है। इस्लामिक एम्पायर मतलब क्या है कि जैसे खलीफा वगैरह जो होते हैं तो वो क्या करते हैं कि बहुत एक्सपैंड करते हैं, वो यूरोप के भी कुछ टेरिटरीज को जीत लेते हैं, जहां पे क्रिश्चियंस रिया करते थे वहां पे क्या कर लिया उन्होंने, इस्लामिक टेरिटरीज को मतलब, मतलब इस्लामिक रूल को स्टैब्लिश कर दिया, ठीक है। तो ये ऑटोमन एम्पायर इस तरह से पूरा फैल जाता है, ठीक है। ऑटोमन एम्पायर फैल जाता है फिफ्टींथ सेंचुरी से। लेकिन क्या होता है कि आप जैसे देखोगे ऑटोमन एम्पायर फैल गया, अब नाइनटीन्थ सेंचुरी आते आते क्या होने लगता है, एटीन सेंचुरी नाइनटीन सेंचुरी आते आते ऑटोमन एम्पायर डिक्लाइन भी होगा। और ऑटोमन एम्पायर के अंडर में कौन था, तो जैसे यहां देखोगे ना तो ये पूरा ग्रीन कलर दिख रहा, इस ग्रीन कलर में ये वाला रेड कलर तो ये है कि बाद में आजादी मिल गई इन पार्ट्स को, तो यूरोप के कुछ पार्ट को, ग्रीस को आजादी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ये जो पार्ट थे तो ये पार्ट किसके अंडर में थे, ये पार्ट जो थे, अच्छा एक चीज और ध्यान रखना है यहाँ पे, ये ऑटोमन एम्पायर अभी इसी चैप्टर में आगे भी पढ़ोगे आप, ठीक है, कि ऑटोमन एम्पायर पे कौन रूल कर रहा है, इस्लामिक रूलर है। अब इस्लामिक रूलर जो है तो एटीन्थ नाइनटीन सेंचुरी के बाद कमजोर ही होते चले जाएंगे और टेरिटरीज अलग होते चले जाएगी, ठीक है। अभी के लिए इतना ध्यान रखो कि ग्रीस जो है ना, ये ग्रीस किसके अंडर में था पहले, ऑटोमन एम्पायर के अंडर में। अब जितने भी एडुकेटेड लिबरल मिडिल क्लास के लोग थे उन्हें ऐसा लगता था कि यार ग्रीस तो हमारा एक तरह से कार्डेल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन है, वो किसके अंडर में है, यूरोपियन एम्पायर के अंडर में है, उसे वो ऑटोमन एम्पायर के अंडर में उसे वहां नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, the growth of revolutionary nationalism in Europe sparked off a struggle for independence amongst the Greece which began in 1821। तो अब देखो क्या है कि बहुत सारे, जैसे आपने देखा गुजिपी मजीनी का केस मैंने आपको बताया कि वो इटली का यूनिफिकेशन चाहते थे, लेकिन मोनार्क जो थे वो उन्हें वो करने नहीं दे रहे थे कंजर्वेटिव्स, तो इसीलिए क्या है वो दूसरे देशों में बाहर भाग भाग के सीक्रेट सोसाइटीज वगैरह बना रहे थे। तो वैसे ही ग्रीस के जो आ, कह सकते हैं रेवोल्यूशनरीज थे ना, उनके मन में क्या भाव था कि ग्रीस को यूनाइटेड किया जाए, ग्रीस को आजाद किया जाए, ठीक है, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की चाह थी उनके मन में। लेकिन अब क्या है, वो अपने देश में नहीं थे। क्यों? क्योंकि अपने देश में रहते तो उनको जो ऑटोमन एम्पायर के लोग थे, जो रूलर्स थे, खलीफा वगैरह थे, वो उन्हें वो सारी एक्टिविटीज करने नहीं देते। तो इसीलिए ग्रीक जो थे ना,
जो रेवोल्यूशनरी ग्रीक्स थे वो क्या है, देश से बाहर निकल के देश को आजाद करवाने का प्रयास करते थे। अब वो देश को आजाद करवाने का प्रयास करते थे तो कोई फ्रांस में है, कोई ब्रिटेन में, कोई जर्मनी में, तो वो वहां लोगों से लोकल सपोर्ट गैदर करने की कोशिश करते थे, ठीक है। तो लिबरलिज्म, नेशनलिज्म जो था वो कहीं ना कहीं उन्हें उस चीज के लिए प्रेरित रखता था, ठीक। अब देखो आगे क्या होता है, तो nationalist in Greece got support from the Greeks living in exile, ठीक है। तो जो ग्रीस के अंदर नेशनलिस्ट ले रहे थे तो उनको ग्रीस के बाहर रह रहे नेशनलिस्ट ने सबकी मदद करी। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि क्या है कि इंडिया जब गुलाम था और कोई अगर इंडिया से बाहर था लेकिन इंडिया के सेंटिमेंट जुड़े हुए थे, तो वो बाहर का इंसान भी क्या करेगा, इंडियंस की जो इंडिया में इंडिया की आजादी के लिए लड़ रहे हैं उनकी मदद करेगा ना। वैसे ही क्या है, तो जो नेशनलिस्ट ग्रीस में फंसे हुए थे, जो कहीं ना कहीं ग्रीस की इंडिपेंडेंस के लिए देश में रह के लड़ रहे थे, उन ग्रीक्स को क्या है, बाहर के जो ग्रीक्स थे, ठीक है, जो who are living in exile, जिनको देश निकाला दे दिया गया था, जो देश से बाहर ले रहे थे, तो उनकी मदद लेके क्या है, ग्रीस को आजाद करवाने के लिए लड़ रहे थे, ठीक है। अब ग्रीस और ग्रीक्स जो है अलग अलग, जैसे इंडिया और इंडियंस होते हैं ना, वैसे ही ग्रीस देश हो गया और ग्रीक्स उस देश के वासी हो गए, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। Greeks living in exile and also from many West Europeans who had sympathies for ancient Greek culture, ठीक है। तो अब क्या है, वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज जो है जैसे फ्रांस वगैरह है, तो मैंने क्या बताया, कार्डल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन माना जाता है ग्रीस को। तो सिंपैथी थी कि यार नहीं यार, जो भी है ऑटोमन एम्पायर एक इस्लामिक एम्पायर के अंडर में हमारी संस्कृति का, हमारी सभ्यता का जो देश है जहां से संस्कृति निकली है वो गुलाम बन के रखा है। तो कहीं ना कहीं जो कह सकते हैं इमोशंस थे ना किस चीज के लिए, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के, वो तेज हो रहे थे और वो इमोशंस 1821 से ही बन रहे थे। लेकिन जो हम कहते हैं ना कि पुश कब मिलेगा, फाइनल पुश, तो उन्होंने देखा कि क्या हो रहा है भाई, खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलेगा, फ्रांस आजाद, बेल्जियम आजाद, ठीक है। तो उन्होंने बोला क्यों ना ग्रीस भी आजाद हो। तो उस तरह से क्या होता है कि आ, अब यहां पे आप नेशनलिस्ट को देख रहे हैं, रेवोल्यूशनरीज को देख रहे हैं, वो तो प्रयास कर ही रहे हैं अपना। फिर उसी में क्या है, पोएट्स हो गए, आर्टिस्ट हो गए, ठीक है। Poets, artist lauded Greece as the cradle of European civilization and mobilised public opinion to support its struggle against Muslim empire. तो एक तरह से ग्रीस को मॉरल सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट मिलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे पोएट्स का जिक्र आया तो मैं एक पोएट के पास लेके चलता हूं आपको, कौन, लॉर्ड बायरन। इनकी कहानी सुनो। अब लॉर्ड बायरन जो है ना, तो ही वॉज इंग्लिश पोएट, ठीक है। तो कहां से थे आप, ब्रिटेन से देख रहे हो इन्हें, लेकिन फिर भी क्या है, ग्रीस की इंडिपेंडेंस के लिए लड़ने गए, बताओ, ठीक है, कितनी दूर गए। तो English poet who fought for the independence, for the Greek war of independence. आगे समझ में कहानी वही सेंटिमेंट्स अटैच्ड है, ठीक है। तो he fought for the Greek war of independence, ठीक है। ही ऑर्गेनाइज्ड फंड्स, पैसे इकट्ठे किए, and later went to fight, ठीक है, fight F I G H T. तो फिर बाद में क्या है, लड़ने के लिए भी गए, लेकिन क्या होता है इनके साथ गलत हो जाता है क्या, where he died of fever in 1824। लड़ने गए थे लेकिन बुखार के कारण इनकी डेथ हो गई, ठीक है। I feel
बैड फॉर हिम, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, लड़ने गए और बुखार आ गई और बुखार के चलते ही क्या ऊपर पहुंच गए वो बिना लड़े। तो इस तरह से क्या है बताया गया है कि there were sentiments attached for the independence of Greece, ठीक है, लड़ाई लड़ी गई, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस लड़ी गई, बहुत सारे लोगों की डेथ भी होती है, सारा सब कुछ होता है, क्योंकि जो ऑटोमन एम्पायर था वो भी ऐसा थोड़ी नहीं कि हाँ ले जाओ बस, तो संघर्ष होता है। लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है कि अल्टीमेटली जीतते हैं कौन, वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस जीतते हैं, ग्रीक नेशनलिस्ट जीतते हैं। और according to the treaty of Constantinople, Constantinople Turkey में क्या है, टर्की में जैसे आप देखोगे तो एक सिटी है, तो कॉन्स्टेंटिनोपल जो है ये ट्रीटी साइन की जाती है, मतलब वहां संधि साइन की जाती है कब, 1832 में। और ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल जो है तो वो फाइनली क्या करती है, ग्रीस को एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह रिकॉग्नाइज करती है कि ग्रीस जो है अब किसका गुलाम नहीं है, ऑटोमन एम्पायर का गुलाम नहीं है। बधाई हो, ताली वाली बजाओ, मिठाई बांटो, ग्रीस आजाद हो गया, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी क्या है, एज ऑफ रेवोल्यूशन में पढ़ रहे हैं हम। आगे ना समझ में, तो the whole idea behind explaining the story, देखो एक तो क्या है कि आपको एक बेसिक कंसेप्ट समझ में आया कि जो यूरोप और जो वेस्ट एशिया है ना उसके बीच में जो टसल चलता रहता है, तो उसका एक एपिसोड मैंने आपको बता दिया। फिर उसके अलावा क्या है, फिर उसके अलावा आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल गई किस चीज़ की कि क्या है टर्की, क्या है ग्रीस, ये सब कुछ। और उसके अलावा एक और चीज़ क्या सीख लिया आपने अच्छी, वो ये सीख लिया आपने कि जो एज ऑफ रेवोल्यूशंस की हम बात कर रहे थे वो एज ऑफ रेवोल्यूशंस है क्या, ठीक है। तो फ्रांस से वो रेवोल्यूशन की लहर दौड़ पड़ी, तो ये हमारी स्टोरी चल रही है कहां से, 1830 से 1848। अभी हम 30, 31, 32 ये कुछ इवेंट समझे, ठीक है। अभी स्टोरी को पॉज देते हैं, क्यों? क्योंकि अब नेक्स्ट वीडियो जो है वो क्या है, नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका वो एक थीम बेस्ड है, ठीक है। क्या आप क्या देख रहे हैं कि रेवोल्यूशन सिर्फ लड़ाई से हो रहे हैं? नहीं, रेवोल्यूशंस के पीछे आप जैसे देखोगे ना तो लड़ाई के अलावा भी इंपॉर्टेंट चीज है, वो क्या है कल्चर, वो क्या है आर्ट, वो क्या है आइडियाज, वो क्या है इमोशंस। तो ये सारी चीजें क्या है, रोमांटिसिज्म का पार्ट है। रोमांटिसिज्म क्या होता है वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the romantic imagination and national feelings के बारे में। अब देखिए ये जो टॉपिक है ना ये डिफिकल्ट लगता है, कहां तक, जब तक हम सिर्फ हेडिंग को पढ़ते हैं। बाकी बिलीव मी जब ये टॉपिक आप पूरा पढ़ोगे ना बहुत इजी गोइंग है, बहुत आसानी से समझ में आएगा, आई कैन अश्योर यू. अब इसे अच्छे से पढ़ना, टॉपिक के साथ कनेक्ट करना, और जो मैंने आपको बताया था कि चैप्टर जो है हमारा कैसा दौड़ लगा रहा है चैप्टर, कि चैप्टर में आपको स्टोरीज भी मिलेगी और चैप्टर में आपको थीम भी मिलेगी, ठीक है। तो स्टोरीज क्या पढ़ते आ रहे हैं हम, हाँ, कि किस तरह से फ्रेंच रेवोल्यूशन, नेपोलियन का आना, नेपोलियन के बाद में जैसे आप देखोगे treaty of Vienna, conservative order restore हो जाना, वो कंजर्वेटिव भी ज्यादा समय तक अपनी जड़ें जमा के नहीं बैठ पाएंगे, क्यों? क्योंकि रेवोल्यूशन स्टार्ट होंगे। तो एज ऑफ रेवोल्यूशंस 1830 से 1848 हम पढ़ रहे हैं। हमने फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस कहां देख लिया है, फ्रांस में। फ्रांस में जुलाई रेवोल्यूशन, फ्रांस से बेल्जियम, बेल्जियम से ग्रीस, जो मतलब ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, वो सारी कहानी आप अभी तक पढ़ चुके हो, ठीक है। अब ये जो अगला टॉपिक है आपका वो क्या है, romantic imagination and national feeling.
सबसे पहली चीज, रोमांटिक इमेजिनेशन सुनते से ही किसी के मन में ऐसे लव बर्ड्स उड़ने लगे हो तो मतलब वैसा कुछ नहीं है टॉपिक, लेकिन क्या है वो भी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो टॉपिक क्या कहना चाह रहा है, थीम क्या है पता है? थीम ये है, रोमांटिक इमेजिनेशन का मतलब ये है कि नेशनलिज्म जो है ना, नेशनलिज्म सिर्फ लड़ाई से या टेरिटोरियल एक्सपेंशन से नहीं आई है, ठीक है। नेशनलिज्म का जो आइडिया है, जो राष्ट्रवाद की भावना है ना लोगों में, वो देश के प्रति प्रेम जो है, ठीक है, देश के प्रति प्रेम है, देश का कल्चर जो उसके प्रति जो प्रेम है, ठीक है, लैंग्वेज जो है उसके प्रति जो प्रेम है, इन सारी चीजों से भी नेशनलिज्म को स्ट्रेंथन किया जा सकता है, ठीक है। And when you are focusing on the soft issues, ठीक है, when you are focusing on the soft issues, क्या हो रहा है देखो, एक तो क्या देश बनाने का तरीका यह है कि फ्रांस के लोगों ने क्या करा, लुइस 16 को मार पीट के एक तरह से क्या है कि रिपब्लिक बना दिया फ्रांस को, ठीक है, एक तरीका वो था, मतलब वॉर, टेरिटोरियल एक्सपेंशन, वो चीज रही है। नेपोलियन के टाइम पीरियड में हमने क्या देखा कि फ्रेंच आर्मी जो टेरिटरीज को एक्सपेंड करते चले गई है, क्लियर हुआ? एक तरीका वो होता है। दूसरा तरीका ये भी है कि नेशनलिज्म जो है, नेशनलिज्म की फीलिंग को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, तो दूसरा तरीका रोमांटिक इमेजिनेशन है, मतलब जहां पे आप कल्चर पे, सॉफ्ट पावर पे रिलाई कर रहे हैं for creating a sense of identity, for creating the feeling for nation states, और we can say for creating nationalism among the people, ठीक है। तो जब आप लोगों के अंदर नेशनलिज्म को क्रिएट करने के लिए कल्चर का सहारा लेते हैं, तब क्या होगा, तब हम उसे कहेंगे कि हाँ, it is a romantic imagination to create a national feeling और to create a nation state. आगे ना समझ में, बहुत सिंपल था। तो culture played an important role in creating the idea of a nation. Art, poetry, stories, music helped express and shape nationalist feelings. For example, जैसे अब आपको एक बहुत सिंपल चीज बता रहा हूं क्या, कि नो डाउट हम लोगों ने लड़ाइयां लड़ी, किस चीज के लिए, मतलब हिस्ट्री रिमेन्स the same, हम लोगों ने हमारे देश को आजाद करवाने के लिए लड़ाइयां लड़ी, लड़ाइयां लड़ी हम लोगों ने, मतलब कुछ लोग जेल गए, कुछ लोग शहीद हुए, सारी चीजें हुई। लेकिन उसके अलावा भी क्या है कि वो सारा एक पार्ट था कि हाँ उससे हम एकजुट हुए, हम देखते कि यार सामने वाला इंसान अपने आप को सेक्रीफाइस कर रहा है, अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर रहा है। उसके अलावा और भी तरीके थे ना एक दूसरे को जोड़ने के। जब राष्ट्रगान जब आप गाते हो, जब आप एक झंडा फहराते हो, तो उससे भी तो आदमी जुड़ा हुआ रहता है। तो that is a form of art, that is a form of music which is connecting you, ठीक है। तो यहां पे आइडिया समझ में आया आपको क्या है, कोई स्टोरी नहीं चल रही है। बाकी जो हम चैप्टर है हमारा the rise of nationalism in Europe, तो यूरोप में नेशनलिज्म के लिए आप देखोगे कि रोमांटिक थिंकर्स जो थे, रोमांटिसिज्म एक आइडियोलॉजी हो गई, ठीक है, आईएज्म लगा है मतलब आइडियोलॉजी। तो रोमांटिसिज्म किस चीज पर बेस्ड है, रोमांटिसिज्म आइडियोलॉजी इस चीज पर बेस्ड है, समझो। तो रोमांटिसिज्म क्या है, An ideology where culture, art and ideas are focused upon to create a form of nationalist sentiments. Very simple, very lucid definition for romanticism. क्या हो गया? तो रोमांटिक इमेजिनेशन में आप क्या देख रहे हैं कि रोमांटिक थिंकर्स जो हैं, ठीक है, अगेन रोमांटिक को आप किधर किधर मत लेके जाना, रोमांटिक का मतलब यहां पे है कि आप आर्ट फॉर्म पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो जब एक रोमांटिक आर्टिस्ट जो होगा, रोमांटिसिज्म आइडियोलॉजी जो होगी, उसके according you are focusing on the culture, art and ideas, ठीक है। और इन चीजों की मदद से आप क्या कर रहे हैं, जो
नेशनल फीलिंग्स है, नेशन स्टेट है, नेशनलिज्म है, उसे स्ट्रेंथन कर रहे हैं। ठीक, समझ में आया? तो देखो क्या है कि romantic artist and poets generally criticise the glorification of reason and science and focused instead on emotions, intuitions and mystical feeling. तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि जो रोमांटिक आर्टिस्ट थे, जो रोमांटिक थिंकर्स थे, पोएट्स जो थे, जो रोमांटिसिज्म में बिलीव रखते थे, जिनका यह मानना था कि देश जो है लड़ के टेरिटोरियल एक्सपेंशन से तो बन ही जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ लोगों को जोड़ना पड़ेगा। अब लोगों को जोड़ना है तो आप क्या है, फेविकोल नहीं चिपकाओगे वहां पे कि फेविकोल से चिपका देंगे हम, ठीक है। लोगों को जोड़ना है तो उसके लिए क्या है, आपको उनके बीच में क्या करना पड़ेगा, कुछ आ, आ, मतलब कॉमन आप कह सकते हैं कि आइडेंटिटीज क्रिएट करना होगी। वो कैसे कर पाओगे आप? म्यूजिक की मदद से कर पाओगे, आर्ट की मदद से कर पाओगे, ठीक है, वही चीज हो रही है। तो their effort was to create a sense of shared collective heritage, a common cultural past as as the basis of a nation, ठीक है। तो ये आइडिया था। This is the crux about romanticism. I hope आप कनेक्ट कर पा रहे हैं। देखो टॉपिक इजी है, क्लैरिटी रखना उस चीज पे। रोमांटिसिज्म क्या है कि नेशनलिस्ट फीलिंग को स्ट्रेंथन करने का वो तरीका जो वॉर और टेरिटोरियल एक्सपेंशन से अलग है। जैसे यहां पे लिखा है ना कि जो रोमांटिक आर्टिस्ट थे, जो पोएट्स थे, वो किस चीज पे फोकस करते थे? वो फोकस करते थे इमोशंस पे, इंट्यूशंस पे, मन क्या कह रहा है, आपकी भावनाएं क्या कह रही है, ठीक है, ना कि आप साइंस और रीजन पे फोकस करो। देखो यहां क्यों लिखा है, क्योंकि उस समय तक आप देखोगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वगैरह आ गया था, तो वो लोग बोलते थे कि नहीं हम हथियारों के दम पे क्या करेंगे, राष्ट्र बना लेंगे। उन्होंने बोला हथियारों के दम पे राष्ट्र कब तक बनाओगे आप, लोगों को जोड़ना जरूरी है, मनों को जोड़ना जरूरी है, ठीक है। तो उस उस डायमेंशन पे कह सकते हैं कि the soft side of the creation of nation state, the soft side of the creation of nationalism, ठीक है, can be covered under romanticism. आया ना समझ में? तो यहाँ पे आप बताया गया है, जैसे आप देखोगे तो जोहान गॉटफ्रेड हर्डर जो है, जोहान गॉटफ्रेड हर्डर के बारे में आप अपने हायर एजुकेशन में जब आप पढ़ोगे ना तो और पढ़ोगे, इन्होंने नेशनलिज्म का आइडिया दिया है, ठीक है, नेशनलिज्म, rise of nationalism पढ़ रहे हैं, इन्होंने नेशनलिज्म का आइडिया दिया, इन्होंने नेशन स्टेट का आइडिया दिया कि नेशन स्टेट कैसे बनाए जा सकते हैं। क्लियर? अलग अलग कुछ प्रोमिनेंट थ्योरिस्ट हैं, कुछ प्रोमिनेंट कह सकते हैं फिलोसोफर्स हैं, जिनके वर्क को पता है क्या किया जाता है, पढ़ा जाता है, हायर लेवल तक पढ़ा जाता है। तो उन्हीं में से एक जोहान गॉटफ्रेड हर्डर है। You are lucky that you are getting the these things in NCERT. तो अब क्या है, जोहान गॉटफ्रेड हर्डर का जो आइडिया है वो किस चीज पर बेस्ड है? जोहान गॉटफ्रेड हर्डर का आइडिया बेस्ड है नेशनलिज्म के ऊपर। उन्होंने बताया कि कैसे नेशनलिज्म इमर्ज हो सकता है, कैसे नेशन स्टेट्स बनाए जा सकते हैं, ठीक है। अगेन जर्मन फिलोसोफर, और इन्होंने क्या है, जैसे मैंने आपको बताया जर्मनी, आज जो आप जर्मनी देख रहे हो हमेशा से नहीं है ना, वो जर्मनी जर्मनी कैसे बनाए, तो नो डाउट अभी हम आगे पढ़ेंगे मेकिंग ऑफ जर्मनी में कि लड़ाइयां लड़ी गई है, लेकिन उन लड़ाइयों को लड़ने के लिए लोग आपस में एकजुट होना जरूरी थे, लोगों के अंदर आपस में जुड़ा होना जरूरी था, ठीक है। तो जो जर्मनी के फिलोसोफर्स रहे हैं जैसे जोहान गॉटफ्रेड हर्डर, ठीक है, तो इन्होंने आइडिया प्रेजेंट किया कि we should focus on our folk dance, ठीक है, we should focus on our folk culture, और वो फोक कल्चर मतलब क्या, लोकल कल्चर, और वो लोकल कल्चर से हम जुड़े हुए रहे, ठीक है, उस लोकल कल्चर से जब हम जुड़े रहेंगे तभी हम एक राष्ट्र बना पाएंगे, इस तरह की बात करी। क्लियर हुआ? तो what was the ideas of Johann Gottfried Herder? तो he claimed that true German culture was to be discovered
Among the people, common people, Das Volk, ठीक है। अब इस चीज को समझो यहाँ पे, तो ये दास वॉक जो है ना, तो वॉक्सवैगन समझा है, वॉक्सवैगन जर्मन वर्ड है, वॉक, वॉक का मतलब क्या होता है, द पीपल ऑफ जर्मनी। तो उसी तरह से आप जोहान गॉटफ्रीड हर्डर का अगर आइडिया समझेंगे तो जोहान गॉटफ्रीड हर्डर क्या कहते हैं, देखो उनका यह मानना है कि आपको देश बनाना है ना, तो देश कहां से बनेगा, देश बनेगा देश के लोगों से, लोगों के कल्चर से बनेगा, ठीक है। तो claim that true German culture was to be discovered among the common people. तो जो जनता है वो जनता देश कब बना पाएगी, जब उनके बीच में एक कल्चर होगा, वो कल्चर से जुड़े हुए रहेंगे, ठीक है। It was through folk songs, folk poetry and folk dances that the true spirit of nation, ठीक है, वॉक्सगिस्ट वाज पॉपुलराइज्ड। तो वॉक्सगिस्ट मतलब क्या है, spirit of the nation. Again I am repeating, Volksgeist क्या है, जर्मन वर्ड हो गया। तो वॉक्सगिस्ट मतलब क्या है, गिस्ट मतलब स्पिरिट। तो जर्मनी के लोगों के बीच में एक नेशनलिज्म की स्पिरिट कैसे डेवलप की जा सकती है, तो according to the German philosopher Johann Gottfried Herder, उनका क्या मानना था कि आप फोक सॉन्ग्स पे फोकस करो, फोक पोइट्री पे फोकस करो, फोक डांसेस पे फोकस करो, ठीक है। मतलब क्या है कि आप एक रोमांटिक थिंकर के चश्मे से देखने की कोशिश करो, क्या कि आप किन चीजों पे फोकस करो, सॉफ्ट इश्यूज पे फोकस करो, और उससे आप एक देश बना पाओगे, ना कि टेरिटोरियल एक्सपेंशन से, ना कि लड़ भिड़ के, ठीक है। तो so collecting and recording these forms of folk culture was essential to the project of nation building. This is the crux. क्या कि जब राष्ट्र निर्माण करना है तो उस राष्ट्र निर्माण में क्या करना होगा आपको कि ये जो, अ, फोक कल्चर है इन्हें कलेक्ट करना होगा, इनके थ्रू लोगों को जोड़ना होगा। कनेक्ट कर पा रहे हो ना? तो this is the idea. Story हमारी अलग चल रही है, हम क्या देख रहे हैं स्टोरी में, rise of nationalism in Europe. तो यूरोप में किस तरह से नेशनलिज्म इमर्ज होता है, तो उस नेशनलिज्म के इमरजेंस में नो डाउट टेरिटोरियल एक्सपेंशंस का एक इंपॉर्टेंट रोल है, वॉर्स का एक इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन आइडियाज का भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल है, और उसी, उन्हीं आइडियाज को रिफ्लेक्ट करने के लिए टॉपिक बीच में आया है। आप सोच रहे होंगे कैसे पैराशूट एंट्री करके टॉपिक बीच में आ गया चलती स्टोरी में, तो ये दर्शाया जा रहा है कि हाँ, रोमांटिक थिंकर्स जो थे, रोमांटिसिज्म जो था, ठीक है, रोमांटिसिज्म क्या हो गया, आइडियोलॉजी, तो उस रोमांटिसिज्म का भी एक इंपॉर्टेंट रोल रहा in the process of nation building, in creating the national feelings among the people. Clear हुआ? अब दो और एग्जांपल है यहाँ पे देखो, तो अब क्या हो जाता है, आप बात कर रहे हैं रोमांटिसिज्म क्या है सर, कल्चर पे फोकस करेंगे, सॉफ्ट इश्यूज पे फोकस करेंगे, तो लैंग्वेज भी एक सॉफ्ट इशू हो गया। क्लियर? तो अब यहां पे जैसे अगर हम देखें role of vernacular languages and local folklore, ठीक है, तो लैंग्वेज को इतना ध्यान मत देना क्योंकि लैंग्वेज का भी एक और एग्जांपल पढ़ेंगे हम, पॉलिश लैंग्वेज का, ठीक है, पोलैंड की लैंग्वेज का। बाकी जैसे यहाँ पे वर्नाकुलर लैंग्वेज की बात करें तो जो रीजनल लेवल पे रीजनल डायलेक्ट्स होते थे, ठीक है, रीजनल लेवल पे भाषाएं बोली जाती थी। वही बात करें अगर फोकलोर की, ठीक है, तो जो लोकल लेवल पे कह सकते हैं कि आ, क्या फोक मतलब क्या हो जाता है, लोकल हो जाता है, तो लोकल कल्चर जो है, लोकल प्रैक्टिसेस जो है, ठीक है, लोकल कस्टम्स जो है, उनका भी एक अपना सिग्निफिकेंस रहा है नेशन बिल्डिंग प्रोसेस में।
कैसे सिग्निफिकेंस रहा है देखो, तो these folklores, folk tales are helpful in recovering an ancient national spirit. तो नो डाउट, जैसे अगर आज देखेंगे हम क्या कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पीरियड में अगर कुछ देखा गया हो, क्या देखा गया हो कि हाँ जानवरों की पूजा की जा रही है और वही जानवरों की पूजा आज भी की जा रही है, तो क्या देखने को मिल रहा है आपको, एक कल्चरल कनेक्ट देखने को मिल रहा है कि उस समय से और आज के समय में जो लोकल प्रैक्टिसेस है, पेड़ों की पूजा तब की जा रही थी, पेड़ों की पूजा आज भी की जा रही है, तो क्या है आपको एक एंशियंट नेशनल स्पिरिट जो है ना वो कहीं ना कहीं कनेक्ट करवा रही है, डेवलप करवा रही है। तो जब आप क्या करेंगे, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस पे, लोकल लैंग्वेजेस पे, ट्राइबल लैंग्वेजेस पे फोकस करेंगे तो उससे तो लोग कनेक्टेड फील करेंगे ही करेंगे। उसी के साथ साथ एक और एडवांटेज क्या मिल जाएगा, it is very important to carry the modern nationalist message to a large audience who were mostly illiterate. अब ये पॉइंट समझना है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि मान लो ऐसा होता है, फॉर एग्जाम्पल समझा रहे हैं, क्या इंडियन नेशनल मूवमेंट में, इंडियन नेशनल मूवमेंट में इंग्लिश जो रहती है कि इंग्लिश को एक लैंग्वेज मान लिया जाता है कि नहीं, क्या ब्रिटिशर से बात तो सिर्फ इंग्लिश में की जा सकती है, तो जो इंग्लिश स्पीकिंग पॉपुलेशन है वही क्या करेगी, नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करेगी और दूसरे लोग जिन्हें इंग्लिश नहीं आती आप घर में बैठो। तो क्या हम आजादी पा पाते? नहीं। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली आपको एक ब्रॉड बेस बनाना पड़ेगा और ब्रॉड बेस बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मासेस के साथ घुलना मिलना पड़ेगा। और वो कैसे घुल मिल सकते हो, जब आप मासेस की लैंग्वेज में बात करोगे, उन उन मुद्दों पे बात करोगे जो मासेस को समझ में आ रहा हो, ठीक है। तो कनेक्ट करना है कि किस तरह से रोमांटिक थिंकर्स जो थे, रोमांटिसिज्म आइडियोलॉजी जो है उसके थ्रू नेशनल फीलिंग को क्रिएट किया जा सकता है। When you are focusing on vernacular languages, when you are focusing on local folklores, ठीक है, तो उससे नो डाउट आपका एक एंशिएंट नेशनल स्पिरिट जो है वो तो आप रीजनरेट कर ही लोगे। उसी के साथ साथ में क्या है कि एक लार्ज मासेस तक पहुंच सकते हो, क्योंकि क्या है जो लोकल रहेगा वो वोकल रहेगा, मतलब एक तरह से क्या है कि लोकल से लोग कनेक्ट कर पाएंगे ना। आ गया समझ में ये पॉइंट। तो एग्जांपल यहां पे पोलैंड का दिया गया है, जैसे कि Poland has been partitioned at the end of eighteen century by great powers Russia, Prussia, Austria. Again I am repeating कि उस समय पे नेशन स्टेट का कंसेप्ट इतना जोरों शोरों पे नहीं होता था। अब तो क्या है, आप जैसे देखेंगे रशिया रशियन एम्पायर है, सार निकोलस वगैरह वो रूल कर रहे हैं, ठीक है, प्रूशिया है, ऑस्ट्रिया है, तो ये क्या है अलग अलग एम्पायर है, ठीक, अलग अलग एम्पायर हुआ करते थे। तो उन्होंने क्या किया, आप पोलैंड की अगर बात करते हो तो पोलैंड को ये जो आज आज आप पोलैंड देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है, आज जो पोलैंड देख रहे हो ये पोलैंड 123 सालों तक क्या है मैप पे रहा ही नहीं है, ठीक। क्या होता है एटीन सेंचुरी के एंड की अगर बात करें तो सेवनटीन सेवनटीन नाइंटी फाइव और उस टाइम पीरियड की बात करें, उस टाइम पीरियड के आसपास की, तो तीन बार क्या होता है पार्टीशन होता है। और ये जो ग्रेट पावर्स थी, कौन सी ग्रेट पावर्स, तो ऑस्ट्रिया हो गया, प्रशिया हो गया, रशिया हो गया, इन ग्रेट पावर्स ने पोलैंड का अलग अलग हिस्सा, अब लड़ते रहते थे आपस में। यूरोप यूरोप को अगर जैसे आप देखोगे तो एक विस्फोटक जोन रहा है, क्लियर है, तो आपस में लड़ते रहते थे और इस तरह से पार्टीशन होते गया। तो पोलैंड मैप पे से खत्म हो गया था। प्रैक्टिकली देखा जाए तो पोलैंड जैसा कोई देश नहीं था, लेकिन अब जो जनता है ना, जनता तो वहीं रह रही है उसी जगह पे, वो कनेक्टेड कैसे थी, तो वो उनका जो आ, कह सकते हैं पॉलिश कल्चर था, जो लैंग्वेज थी, जो उनके फोक कस्टम्स थे,
उससे तो कनेक्टेड थे ही थे। तो नो डाउट क्या किया गया, देशों ने यहां पे रशिया को, पोलैंड को बांट लिया है, ठीक है, कुछ रशिया ने ले गया, कुछ ऑस्ट्रिया ने ले गया, कुछ प्रशिया ने ले गया, लेकिन फिर भी क्या है, लोग एकजुट थे। और लोग एकजुट क्यों थे, तो यहां पे लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं वो, लेकिन उनके कल्चर ने उनको जोड़ के रखा था। तो here comes the romantic ideas and the role of romantic artist, poets and the culture. Clear हुआ? तो even though Poland no longer, no longer existed as an independent territory, national feelings were kept alive through music and language. तो पोलैंड एक देश की तरह मैप पे नहीं था, लेकिन जो नेशनल फीलिंग्स थी उन्हें किसने जोड़े रखा, तो लैंग्वेज ने, म्यूजिक ने, उनके कल्चर ने जोड़े रखा। देश मैप पे से हट गया था, टेरिटरी नहीं थी, लेकिन देश के लोग जो थे वो कल्चर से एक देश बना के बैठे हुए थे। उम्मीद थी कि कभी ना कभी क्या होगा, हम एक देश बनेंगे, ध्यान रखना। और ये बनता कभी पता है फिर, तो जैसे अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड वॉर टू खत्म जब होता है 1918, तब पोलैंड फिर से जन्म लेता है, ठीक है। तो लंबे समय तक पोलैंड तो था ही नहीं मैप पे, क्यों? क्योंकि इस तरह से जो एम्पायर्स हुआ करते थे उन्होंने बांट के रख लिया था। क्लियर हुआ? ये कहानी थी। तो रोमांटिक इमेजिनेशन में देखो, अभी आपको क्या है, बहुत ज्यादा सिरदर्द नहीं लेना, थ्योरी पार्ट पे आता है what do you understand by romanticism, तो आपको रोमांटिसिज्म समझ में आया ना कि एक आइडियोलॉजी जिसमें आप क्या करते हैं, आर्ट, कल्चर, म्यूजिक, इन चीजों पे फोकस करते हैं फॉर क्रिएटिंग नेशनल सेंटिमेंट्स, ठीक है। एक पॉइंट ये ध्यान रखना है, पॉइंटर्स ध्यान रखो। दूसरा the idea of Johann Gottfried Herder, तो उसमें दास फॉल के बारे में, ठीक है, वोगिस्ट के बारे में बता सकते हो, ये सारी चीजें बता देना। एग्जाम्पल लिखना कि क्या है कि रोमांटिक आइडियाज जो है, तो रोमांटिक आइडियाज है, romanticism works on the basis of vernacular languages and local folklores, तो उसमें आप लिख सकते हो कि एग्जाम्पल पोलैंड का कि किस तरह से पोलैंड पोलैंड नहीं रहा, लेकिन फिर भी क्या उसके म्यूजिक ने, उसके कल्चर ने, उसके लोगों ने आपस में जोड़ के रखा उसे। कैसे, तो यहां पे एक एग्जाम्पल कैरोल कुर्पिंस्की का भी है। अब एक एक जो जो नाम बताते चल रहा हूं ना, ये सारे नाम क्या है देखो, क्योंकि अब पेपर पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप हुआ है, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर पैटर्न क्या है, आपको कहीं से भी किधर से भी क्वेश्चन आ सकता है, क्लियर। तो उस केस में चीजों को ध्यान रखना। तो जैसे कैरोल कुर्पिंस्की का एग्जांपल दिया गया है कि पोलैंड जो है पोलैंड नहीं रहा, ठीक है, ग्रेट पावर जो थे आपस में लड़ते भिड़ते थे, उन्होंने पोलैंड को डिवाइड कर लिया, पोलैंड को डिवाइड कर लिया, लेकिन उसके बावजूद भी क्या है, तो जो पोएट्स होते थे, जो रोमांटिक आर्टिस्ट होते थे, they celebrated the national struggle through, he celebrated the national struggle through his operas and musics. तो ओपेरा म्यूजिक, ओपेरा गाना गाते हैं ना जोर जोर से, तो ओपेरा म्यूजिक्स उनके थ्रू उन्होंने क्या करके रखा है, नेशनल स्ट्रगल को सेलिब्रेट किया। क्लियर हुआ? Turning folk dances like the polonaise polonaise and mazurka into nationalist symbol. तो ये जो वहां के डांस फॉर्म थे ना, तो अब क्या हो रहा है कि आप प्रोटेस्ट कैसे करके दिखाओगे, डांस करके दिखाओगे कि हाँ हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, we are against the Russian domination, ठीक है, we are against, we are opposing the Austrian domination over Poland, ठीक है। और कैसे अपोज कर रहे हैं हम, तो लड़ेंगे नहीं, हम डांस करके दिखाएंगे, मतलब। तो ये डांस फॉर्म्स हो गए, म्यूजिक हो गए, ओपेरा हो गए, इनके थ्रू लोग जुड़े हुए रहते थे, ठीक है। तो uh, दो फोक डांस की अगर बात की जाए, क्वेश्चन आ जाए कहां के पोलैंड के, तो पोलोनेस और मजरूका, ऐसे ध्यान देना, क्लियर है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं आपको क्या कि आप अगर इस मूवी को देखा है आपने, तो वो जो क्रिकेट है ना, वो क्रिकेट से ऐसा नहीं कि आजादी मिल गई है, लेकिन it was used as a symbol to protest, ठीक है। तो सॉफ्ट इश्यूज को जब आप क्या कर रहे हैं, मतलब वो क्रिकेट ने नेशनलिस्ट फीलिंग डेवलप करवा दी थी लगान मूवी में जैसे बताया गया, वही केस है यहाँ पे, ठीक है, वही केस है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप कनेक्ट कर पा रहे हो चीजों को, किन चीजों पे सॉफ्ट इश्यूज को हथियार बनाया जाता है, ठीक है, सॉफ्ट इश्यूज को हथियार बनाया जाता है, नेशनलिस्ट फीलिंग को क्रिएट करने के लिए सॉफ्ट इश्यूज का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर हुआ? अब जैसे मैंने आपको फोक डांस का बता दिया, फोक लोर का बता दिया एग्जांपल, वैसे ही लैंग्वेज की भी अगर बात करें तो लैंग्वेज भी क्या है, रोमांटिक आर्टिस्ट के लिए नेशनलिस्ट फीलिंग क्रिएट करने में लैंग्वेज भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। For example, language too played an important role in developing nationalist sentiments. How? तो after Russian occupation the Polish language was forced out of school and Russian language was imposed everywhere. क्या हो रहा है कि आपने देखा कि यहाँ रशिया ने कब्जा कर लिया, कहाँ पे, मैंने आपको भी बताया ग्रेट पावर्स ने डिवाइड कर लिया था पोलैंड को in the end of eighteen century. तो एटीन सेंचुरी के आखिरी तक क्या है, पोलैंड पूरी तरह से बढ़ चुका था। अब रशिया के पास जितना पार्ट गया पोलैंड का, तो वहां पे क्या होगा, जो पॉलिश लैंग्वेज बोली जाती थी उसको हटा दिया गया स्कूल से, बोल दिया गया कि नहीं अब यहाँ पे क्या लैंग्वेज बोली जाएगी, रशियन लैंग्वेज बोली जाएगी, ठीक है, रशियन लैंग्वेज बोली जाएगी। In 1831 an armed rebellion against the Russian rule took place which was ultimately crushed. तो लोगों ने इसी चीज को अपोज करते हुए, आप लैंग्वेज का इशू तो कितना सेंसिटिव होता है, आपने श्रीलंका के केस में देखा है, बेल्जियम के केस में देखा है, देखा ही ना, हमारी खुद की कंट्री में आपने देखा होगा इंडिपेंडेंस के बाद में सदर्न स्टेट्स में प्रोटेस्ट होता था लैंग्वेज के रिगार्डिंग, क्लियर। तो वहीं पे क्या होता है कि जब इस तरह से जो पोलैंड हुआ करता था, लेकिन पोलैंड को अब विभाजित कर दिया, ठीक है, लेकिन वो लोग जो है वो तो पॉलिश लैंग्वेज ही बोलेंगे, पॉलिश कल्चर से ही जुड़े हुए रहेंगे, लेकिन उनके ऊपर जब रशियन इंपोज की जा रही थी उन्होंने प्रोटेस्ट किया, ठीक है। तो in 1831 an armed rebellion against the Russian rule took place which was ultimately crushed. तो नो डाउट क्या है, उस रिबेलियन को क्रश कर दिया रशियन आर्मी ने, लेकिन जो लोग थे उनके अंदर जो स्पिरिट थी ना, ठीक है, नेशनलिज्म की स्पिरिट थी, वो लैंग्वेज ने बनाई रखी। Following this many members of the clergy in Poland began to use language as a weapon of national resistance, ठीक है। तो Polish was used for church gathering and all religious instruction. तो ये पॉलिश लैंग्वेज का इस्तेमाल उनके लिए अपने आप में क्या हो जाता था, एक, एक कह सकते हैं एक वे ऑफ रेजिस्टेंस होता था कि नहीं हम रशियन डोमिनेंस को एक्सेप्ट नहीं करते, इसलिए हम रशियन लैंग्वेज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, जो हमारा देश था पोलैंड, हम उस पॉलिश लैंग्वेज को एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। The use of Polish came to be seen as a symbol of struggle against Russian dominance. और रशिया वाले भी नहीं मानते थे, जो लोग पॉलिश लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे तो उन्हें क्या कर देते थे, जेल में पहुंचा देते थे सर्बिया वगैरह में, ठीक है। तो ये सारी स्थिति थी। ये सारा मैंने आपको जो एग्जांपल्स बताए, एक लैंग्वेज का बताया, फोक टेल्स का, फोक लोर का, फोक डांस का बताया, जोहान गॉटफ्रेड, गॉटफ्रेड हर्डर का आइडिया बताया, ठीक है। तो इन चीजों को क्या करना, ध्यान रखना। अब यहाँ पे दिक्कत क्या आएगी सर, नाम याद नहीं हो रहे, दिक्कत आएगी, बिल्कुल मान सकता हूं, मुझे भी एक बार में ध्यान नहीं हुए हैं, ठीक है। तो अब क्या करना है, आपको बार बार पढ़ना होगा ये सारी चीजों को। बाकी आइडिया जो था वो आइडिया मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। I hope you enjoyed it, आपको सारी चीजें समझ में आई हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम पढ़ेंगे hunger, hardship and popular revolt. Hunger, hardship, popular revolt, मतलब टॉपिक को देख के ऐसा लग रहा है बीच में पता नहीं कहां से क्या आ गया।
घबराने की जरूरत नहीं है, हम शर्त लगा सकते हैं आपसे कि वीडियो के एंड तक आपको हर चीज एकदम क्रिस्टल क्लियर होगी। कनेक्ट करते चलना, जैसा जैसा बताते जा रहा हूं, जिधर जिधर ले जाने की कोशिश करूंगा उधर उधर चलते चलना मेरे साथ, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने समझा था रोमांटिक इमेजिनेशन किस तरह से नेशनल फीलिंग को क्रिएट करता है। सो वी हैव सीन कि कैसे कल्चर जो है, आइडियाज जो है, आर्ट जो है, सॉन्ग जो है, डांस जो है, ये सारी चीजें भी क्या कर सकती है, sense of collective identity, nationalism और नेशन स्टेट के आइडिया को फोर्ज करती है, ठीक है। ये समझ लिया हमने। तो अब हमारी कहानी क्या चल रही थी, ब्रॉड हेडिंग क्या थी, रिकॉल करो। देखो हेडिंग को दो मिनट के लिए अभी इसको मतलब ऐसे सिर पे लोगे सिर दर्द होगा, सारी चीजें भूल जाओ। अभी जो मैं बता रहा हूं वो ध्यान दो। बड़ी हेडिंग मतलब क्या है, चैप्टर की बात नहीं कर रहा हूं। हम क्या देख रहे थे, दी एज ऑफ रेवोल्यूशंस, ठीक है, दी एज ऑफ रेवोल्यूशंस। अब कौन सी एज की बात की जा रही है, दी एज ऑफ रेवोल्यूशंस में हम क्या पढ़ रहे हैं, 1830 से 1848, ये जो टाइम पीरियड रहा ना, तो यूरोप में ये वाला जो टाइम पीरियड रहा तो इसको सेकंड वेव ऑफ रेवोल्यूशन बोल लो, क्योंकि क्या हुआ था, हमने देखा था फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ। फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में क्या होता है कि एक तरह से लिबरलिज्म, नेशनलिज्म बढ़ता है, ठीक है, बहुत ज्यादा बढ़ता है नेपोलियन के टाइम पीरियड में, और ये जो लिबरल आइडियाज है, मॉडर्न आइडियाज है, ये क्या होते हैं, फ्लरिश होते हैं। लेकिन ग्रहण लगता है, कैसे, नेपोलियन हारता है 1815 में। नेपोलियन के हारने के बाद में क्या होता है, हमने क्या सीखा कि हाँ नेपोलियन के हारने के बाद कंजर्वेटिव ऑर्डर रिस्टोर हो जाता है, हो जाने दो। तो वो कंजर्वेटिव ऑर्डर जो 1815 में रिस्टोर हुआ था ना, उस कंजर्वेटिव ऑर्डर को वापस गिराया जाएगा 1830 के बाद से, ठीक है। और हमने देखा भी, कहां देखा, तो आपने देखा when France sneezes rest of the Europe catches cold. तो जुलाई रेवोल्यूशन फ्रांस का हमने देखा कि क्या है, जो लुई फिलिप रिस्टोर किए गए थे ना, उन लुई फिलिप, लुई फिलिप को क्या कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब फ्रांस से फिर क्या होता है, चिंगारी कहां पहुंचती है, बेल्जियम में, तो यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से बेल्जियम अलग हो जाता है। ग्रीस वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, ये स्टोरी चल रही थी हमारी। अब बीच में हमने क्या पढ़ के आ गए कि वॉर और टेरिटोरियल एक्सपेंशन से तो नेशनलिज्म बढ़ ही रहा था, नेशन स्टेट बन ही रहे थे, उसके अलावा रोमांटिक आइडियाज का भी, रोमांटिसिज्म का भी एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, वो हमने देख लिया। अब स्टोरी वापस आएगी, अभी एज हमारी खत्म नहीं हुई है, मतलब जो एज ऑफ रेवोल्यूशन है वो खत्म नहीं हुआ। आपने देखा कि 1830, 1831, 32 इन टाइम पीरियड में रेवोल्यूशंस हुए और यही अपराइजिंग जो है पूरे यूरोप में फैलेगी, ठीक है। तो अब यहां पे आप जो देखोगे तो यहां पे क्या बताया गया है कि इसी टाइम पीरियड में और क्या-क्या रेवोल्यूशन हुए। तो फ्रांस में अभी फ्रांस पूरी तरह से रिपब्लिक नहीं बना है। फ्रांस क्या है, 1830 का जो जुलाई रेवोल्यूशन था तो उसके चलते लुई फिलिप को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बना दिया था, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन भी है मोनार्क भी है। अब 1830 के बाद में और 1848 में क्या होता है, एक बार फिर रेवोल्यूशन होता है, रिवॉल्ट बाय पुअर होता है, ठीक है, पीजेंट्स अपराइजिंग देखने को मिलती है फ्रांस में, वो आपको यहां समझ में आएगी, ठीक है, और फिर आप कनेक्ट कर पाओगे कि ये हंगर क्या लिखा है, हार्डशिप क्या लिखा है और पॉपुलर रिवॉल्ट क्या लिखा है। तो आपको इतना तो क्लियर हो गया पॉपुलर रिवॉल्ट मतलब क्या है कि जो एज ऑफ रेवोल्यूशन है वो अभी खत्म नहीं हुई है, तो रेवोल्यूशन अभी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, ठीक है। चलो तो देखो क्या है, 1830s ये जो टाइम पीरियड था ना, तो मतलब ये जो दशक रहा, तो these are the years of great economic hardship in Europe. Why, ठीक है, what are the reasons? Great economic hardship मतलब क्या है कि आर्थिक रूप से लोगों ने बहुत परेशानियों को सहा इस टाइम पीरियड में।
अब इस टाइम पीरियड में अच्छा एक चीज बताता हूं मैं आपको, बहुत कॉमन कंसेप्ट है। क्या हो रहा है ना कि जब भी देश की जनता परेशान होती है ना, तो निशाना किसके ऊपर लगाया जाता है, जो देश में लीडर्स हैं, जो लीड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लोगों को परेशानी ना हो। तो वही चीज है कि 1830s का जो टाइम पीरियड था वो क्या है, years of great economic hardship रहा है पूरे के पूरे यूरोप में। अब जब लोग समस्या में होंगे तो लोग किसके कॉर्नर पकड़ेंगे, ठीक है, जो लीड कर रहा है कंट्री को, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क। तो दिखती बात है वो तो कि अब क्या होने वाला है, मोनार्क जो बेचारा कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बन के बैठा हो, चाहे उसने किया कुछ ना हो, लेकिन लोग पत्थर उसी को मारेंगे, ठीक है। तो वो चीज हम समझेंगे। बाकी पहला सवाल ये आता है कि क्यों ये ग्रेट इकोनॉमिक हार्डशिप्स के ईयर रहे हैं, ठीक है, what are the reasons behind this, ठीक है, क्यों इन इस टाइम पीरियड को हम कह रहे हैं कि ये टाइम पीरियड जो हार्डशिप से भरा हुआ था। तो समझो क्या हो रहा है कि इस टाइम पीरियड में पॉपुलेशन बढ़ रही है। अब बोलोगे पॉपुलेशन ऐसे अचानक से बढ़ने लगती है क्या, पेड़ पौधे थोड़ी ना कि कहीं भी उग जाएंगे, ठीक है। तो यहां पे पॉपुलेशन क्यों बढ़ी, कारण है, कारण ये है कि अब क्या हो रहा था, धीरे धीरे टाइम पीरियड के साथ में जैसे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सही हो रहा था, ठीक है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सही हो रहा था, तो लोग जो है डेथ रेट कम हो गए थे, तो लोगों की जनसंख्या बढ़ते हुए देखने को मिली। तो अब यहां पे क्या हो रहा है, जब पॉपुलेशन में इंक्रीज होता है ना, तो वो बात अलग है, पॉपुलेशन बढ़ी है तो लोग क्या है, मतलब बर्थडे वगैरह बनेंगे, ये सारी चीजें होंगी। उसके अलावा भी जो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो आपको कंसीडर करना होगा कि अब जनसंख्या बढ़ी है ना, तो अब क्या है कि जनसंख्या तो बढ़ गई लेकिन उतने जनसंख्या के लिए काम नहीं बढ़े, ठीक है, काम नहीं बढ़े, लोग बेरोजगार घूमेंगे, लोग बेरोजगार घूमेंगे तो खाली दिमाग शैतान का घर, ठीक है। तो अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ना, अनएम्प्लॉयमेंट के बढ़ने से क्या हो रहा है, उन लोगों के पास काम नहीं है, पैसा नहीं है, तो उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या होगा, अच्छा नहीं होगा, लोग क्या होंगे, डिस्ट्रेस में होंगे, हार्डशिप फेस करेंगे। आया ना समझ में? हार्डशिप क्यों लिखा है, क्योंकि लोग हार्डशिप फेस करेंगे, पॉपुलेशन का बढ़ना, अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ना, एम्प्लॉयमेंट नहीं है भैया ये, ठीक है, ये अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट ध्यान रखना, इसको करेक्ट कर लो, अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ना, ठीक है। फिर क्या है, अब देखो जब लोग बेरोजगार थे तो उन्होंने सोचा, अब ये तो देखो नॉर्मल पैटर्न है, ठीक है, आप लाइफस्टाइल को ऑब्जर्व करोगे, सोसाइटी को ऑब्जर्व करोगे तो समझ पाओगे कि लोग गांव में थे, बेरोजगार थे, तो उन्होंने क्या करना सोचा कि यार शहर में शायद काम मिल जाएगा, अब रेड कारपेट एंट्री होगी उनकी, ऐसा नहीं है ना, तो शहर में भी लोग माइग्रेट कर जाएंगे, लेकिन ऐसा थोड़ी कि उनके लिए बस मल्टीनेशनल कंपनीज बैठी है कि आइए आपको काम दे रहे हैं। तो उसी समय पर क्या है, जैसे आप देखोगे कि लोग पॉपुलेशन का बढ़ना, अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ना, अनएम्प्लॉयमेंट अन, जो अनएम्प्लॉयड थे वो लोग क्या करते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं इन सर्च ऑफ वर्क। किधर माइग्रेट करेंगे, सिटीज की तरफ। तो इससे होगा क्या कि सिटीज जो है ना, अब ऐसा भी नहीं कि सिटीज क्या बोलते हैं बस एक तरह से एक्सपेंड करते जाएगी करते जाएगी, सिटीज में भी रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं, इनफैक्ट जो रिसोर्सेज होते हैं उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। तो जो बढ़ती पॉपुलेशन, बढ़ते अनएम्प्लॉयड बेरोजगार लोग थे, वो माइग्रेट करके सिटीज की तरफ आ गए। सिटीज में प्रेशर क्रिएट होता है, रिसोर्सेज की कमी, वहां पे ओवर क्राउडेड स्लम्स का बन जाना, ठीक है, बहुत सारे लोग रह रहे हैं, बेरोजगार हैं, क्राइम्स का बढ़ जाना, ये सारी समस्याएं होंगी, ठीक है, ये सारी समस्याएं होंगी तो लोग हार्डशिप फेस कर रहे हैं, मजे में होंगे, खुद ही सोचो आप, मैं कुछ नहीं बोल रहा, लोग मजे में होंगे या लोग परेशानी सह रहे होंगे इस टाइम पीरियड में? स्वाभाविक है कि लोग परेशानी सह रहे होंगे। और इसी के ऊपर क्या हो गया, गरीबी में गिला हटा कि the rise of food prices और a year of bad harvest led to the widespread pauperism, ठीक है, widespread pauperism in towns and country. अब क्या हो रहा है कि इसी बीच में क्या होता था कि अगर मान लो क्या होता है कि जैसे किसी साल मान लो कोई फसल प्रोड्यूस नहीं हो पाई तो जितनी प्रोड्यूस हुई थी उसकी प्राइस ज्यादा हो जाएगी। किसी साल बैड हार्वेस्ट हुआ मतलब फसल को नुकसान हो गया, प्रोड्यूस नहीं हो पाया, वही वाली कहानी, तो क्या होगा कि कमी होगी, शॉर्टेज होगा, फिर प्राइस राइज होगा। तो इससे क्या हो जाता था कि एक तो स्थिति बुरी है, हार्डशिप है, उसी में क्या होता है फूड प्राइसेस का बढ़ जाना, तो जो आम जनता है उसको खाने को नहीं मिलेगा, ठीक है, जिसको मिल रहा है तो बहुत ज्यादा कीमत में मिल रहा है। तो these all situations created a stage of pauperism. Pauperism मतलब क्या है, the stage of being reduced to the level of poor. मतलब लोग ऐसा लग रहा था कि यार हम आज से पांच साल पहले अच्छे थे, आज तो हम गरीब हो गए, लोगों को ऐसा लगने लगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि महंगाई भी बढ़ रही है, ये सारी समस्याएं भी हैं, तो ये सारी स्थिति हो रही थी, ठीक है, ये सारी स्थिति बनी हुई थी। अब इसी में क्या होता है, देखो गरीबी में और गिला आटा होगा इनका, क्या कि industrialisation in England further created hardships. अब आपको हंगर समझ में आया कि फूड प्राइसेस का बढ़ना, खाने की कमी होना, लोग हार्डशिप्स फेस कर रहे हैं वो भी समझ में आया। और क्या हो रहा है, और किस प्रकार के हार्डशिप फेस कर रहे हैं, तो देखो ये यूरोप है, यहां पे आप देखोगे तो यूरोप से बाहर इंग्लैंड है, मतलब एक आइलैंड नेशन है ना इंग्लैंड। तो अब आप यहां पे मतलब ब्रिटेन जो है तो ब्रिटेन में इंग्लैंड है, तो आप जैसे आप यहां देखोगे तो ये यहां पे क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है तो वेस्टर्न पार्ट में पहले आया, और वेस्टर्न पार्ट में भी जो वेस्टर्न मोस्ट पार्ट है ब्रिटेन वगैरह है, वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन पहले आया। तो वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन आने से क्या है कि जो बाकी का यूरोप है ना उसमें और हार्डशिप क्रिएट हो गई। कैसे, तो वो समझाता हूं, ठीक है, वो समझा रहा हूं कि कैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन यूरोप ब्रिटेन में आने से, इंग्लैंड में आने से दूसरी जगह हार्डशिप क्रिएट हो गई है। तो अब यहां इंडस्ट्रियलाइजेशन आने से क्या हुआ कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इंडस्ट्रीज आई, इंडस्ट्रीज में क्या बनाएंगे, सामान बनेगा, सामान बनेगा तो इंडस्ट्रीज में सामान सस्ता बन रहा था, सस्ता बन रहा था तो अब क्या होता था कि उन्होंने ब्रिटेन में तो सबको टोपी पहना दी, मान लो टोपी पहनाया, टोपी बनाई इंडस्ट्रीज में, अब वो टोपी कहां बेचेंगे, अब वो टोपी बेचेंगे यूरोप के दूसरे पार्ट्स में, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि import of cheap machine made goods from England, तो इंग्लैंड से जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे थे उनको कहां पहुंचाया जाता था, यूरोप के दूसरे पार्ट में पहुंचाया जाता था। अब machine made machine made goods जो होते थे ना वो सस्ते होते थे, सस्ते होते थे तो उससे क्या होगा कि एक इंसान है, ठीक है, जो पहले ही हार्डशिप फेस कर रहा है, मैंने बताया अभी, वो अनएम्प्लॉयड है, काम धंधा है नहीं उसको, तो, तो ये देखेगा ना जो सस्ता सामान मिल जाए वो खरीद लूं मैं, ठीक है। तो अब क्या होगा कि जब एक इंसान के सामने दो प्रोडक्ट होंगे कि एक ये खरीद लो, ये खरीद लो, दस रुपए का या पांच रुपए का, तो दिखती बात है पांच रुपए वाला खरीदेगा, ठीक है। तो ये जो चीप मशीन मेड गुड्स जो इंडस्ट्रियलाइजेशन ब्रिटेन में हुआ था उस कारण से यूरोप में आना स्टार्ट हुए, लोगों ने वो गुड्स खरीदना स्टार्ट किए, तो उससे क्या है कि यूरोप के जो प्रोड्यूसर्स थे, समझना कंज्यूमर था ये, कंज्यूमर तो सस्ता खरीदेगा जो ब्रिटेन से आएगा, ठीक है, लेकिन जो यहां प्रोड्यूसर्स थे ना वो प्रोड्यूसर्स को दिक्कतें होंगी, उन्हें और हार्डशिप फेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो small producers in town faced stiff competition from the cheap machine made goods which were imported from England. तो इससे क्या है कि वो जो प्रोड्यूसर्स थे वो एक तो पहले ही तंगी थी, ठीक है, महंगाई थी, और ऊपर से क्या हो रहा है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन से यूरोप के दूसरे पार्ट्स में जहां सस्ते प्रोडक्ट्स बेचे जा रहे थे जो ब्रिटेन में बन रहे थे, उसने और समस्याओं को क्या कर दिया, जन्म दे दिया। ठीक है, तो textile production mainly at small scale suffered a lot. तो क्या हो रहा था, जैसे आप देखोगे तो जो प्रोड्यूसर्स हुआ करते थे, ये क्या है, छोटे छोटे अपने घर में छोटी छोटी इंडस्ट्रीज या फिर कह सकते हो कि जो हाथ से ही काम कर रहे थे, मशीन का इस्तेमाल नहीं हो रहा था, उन्हें जब कॉम्पिटिशन मिला किस चीज से, स्टिफ कॉम्पिटिशन मिला ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलाइज्ड गुड्स से, तो उसके चलते क्या है, हार्डशिप्स और बढ़ गई। ठीक है, हार्डशिप्स और बढ़ गई। तो in those region of Europe where the aristocracy still enjoyed power, peasants struggle under the burden of feudal dues and obligations. अब यही आप देखोगे तो चलो क्या हो रहा है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन वेस्टर्न यूरोप में तो क्या है कि जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स थे, स्मॉल स्केल पे प्रोड्यूस कर रहे थे, उन्होंने टफ कंपटीशन फेस किया। और मैंने आपको ये भी बताया था कि ईस्टर्न यूरोप जो है, तो ईस्टर्न यूरोप में ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था। यहां क्या सिस्टम था कि एक फ्यूडल लॉर्ड होता है, सर्फडम वाला सिस्टम होता था, ध्यान का आ रहा है ना सारी चीजें। तो वो क्या होता था वहां पे जो स्मॉल पीजेंट्स होते थे, तो पीजेंट्स को किसके अंडर में काम करना पड़ता था, एरिस्टोक्रेसी के अंडर में। 1815 के बाद में एरिस्टोक्रेसी रिस्टोर हो गई थी, क्लियर हुआ। तो उसके चलते जो फ्यूडल ड्यूज थे, जो ऑब्लिगेशंस थे, जो टैक्स पे करना पड़ता था, तो वो क्या कर रहा था, वो एक तरह से और बर्डन की तरह लग रहा था पीजेंट्स के ऊपर। तो अब अगर हम यहां पे दो मिनट का पॉज लेते हैं और सारी चीजों को कनेक्ट करें, तो प्राइजेस का बढ़ना, ठीक है, ठीक है, खाने का स्कैरसिटी होना, फूड प्रोडक्ट्स की स्कैरसिटी होना, क्लियर, अनएम्प्लॉयमेंट होना, अनएम्प्लॉयमेंट होने के साथ साथ में आप क्या देख रहे हैं कि जो इंडस्ट्रीज में काम कर रहे थे वर्कर्स, मतलब इंडस्ट्रीज में काम नहीं कर रहे थे, जो कहीं ना कहीं कुछ प्रोड्यूस कर रहे थे, तो इंडस्ट्रीज से उन्होंने हार्डशिप फेस करी, स्टिफ कंपटीशन फेस किया। पीजेंट्स जो थे तो उनके ऊपर एरिस्टोक्रेट्स के जो फ्यूडल ड्यूज थे, ऑब्लिगेशन थे, ये सारी स्थिति जो है ना, ये सारी स्थिति उनके लिए हंगर और हार्डशिप वाली सिचुएशन बना दे रही है। और जब आप क्या कर रहे हैं, सह रहे हैं, सह रहे हैं, सह रहे हैं, तो सहते सहते एक समय पे आप क्या करेंगे, फूट पड़ोगे, मतलब आप रिवॉल्ट में खड़े हो जाओगे। यही फ्रेंच रिवॉल्यूशन का भी कारण था कि लोग परेशान हो गए थे, और जब आम आदमी परस्त हो जाता है, परेशान हो जाता है, तो फिर क्या करता है, उसके पास ऑप्शन यही रहता है कि अब गड्ढे में तो जाने से रहा, तो वो बाउंस बैक करता है। वही चीज होगी यहां पे कि हंगर और हार्डशिप क्या करेगा, पॉपुलर रिवॉल्ट को जन्म देगा। ठीक है, तो आउटकम्स क्या होंगे समझना यहां पे। आउटकम्स, आउटकम्स बहुत सिंपल है कि हंगर था, हार्डशिप था, और उस हंगर और हार्डशिप को फेस करते हुए लोग पॉपुलर रिवॉल्ट में खड़े हो गए। And that is the broad heading, age of revolutions. Connect कर पाए हो? अब मुस्कुरा दो जरा एक बार। ठीक है, तो सारी चीजें जोड़ पा रहे हो ना। अब क्या होगा, revolts of poor in France 1848। तो 1848 में एक बार फिर से लहर दौड़ेगी फ्रांस में, किस चीज की, रिवॉल्ट की। तो 1830 में जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ले आए थे ना, लुई फिलिप को क्या बना दिया था कि हाँ चलो बैठ जाओ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बनके, राजा बने रहोगे, नहीं हटा रहे तुम्हें, लेकिन तुम संविधान के हिसाब से काम करोगे। ये 1830 के जुलाई रेवोल्यूशन में हुआ था। अब लेकिन वो 1830 के बाद से जैसे जैसे सिचुएशन बिगड़ते चले गई, हंगर हार्डशिप आते चले गई, तो अब क्या होगा, लोग फिर रिवॉल्ट में खड़े होंगे। तो एक बार फिर रिवॉल्ट होता है, revolt of poor in France. और यहां पे स्पेसिफिकली पुअर क्यों लिखा है, क्योंकि उन सारी परेशानियों से, उन हंगर से, उन हार्डशिप से परेशान कौन था, ठीक है, तो आम आदमी, ठीक है, जो गरीब था वो परेशान था। तो फिर से रिवॉल्ट में खड़े होंगे वो 1848 में। कनेक्ट कर लिया, ठीक है। तो food shortage and wide spread unemployment, hunger थी, हार्डशिप थी,
Brought the population of Paris out on the roads. तो इसी के चलते क्या है कि जो पेरिस की जनता थी रोड पे उतर आई, घूमने के लिए नहीं, रिवॉल्ट में, ठीक है, राजा के अगेंस्ट में। जैसे आपने कहा देखा था क्लास नाइन्थ फ्रेंच रेवोल्यूशन में पढ़ा था कि 1789 पे भी लोग रोड पे उतर आए थे। अब राजा के पास क्या था, राजा या तो लड़े लोगों से या तो खुद भाग ले। तो यहाँ क्या है, उसने देख लिया कि मेरे पूर्वज लड़े थे तो पूर्वजों को तो लटका दिया था, ठीक है। तो लुई फिलिप ने क्या सोचा कि बेहतर क्या होगा कि मैं भी भाग चलूं। तो barricades were erected and Louis Philippe was forced to flee. मतलब लुई फिलिप की स्थिति कुछ ऐसी हो गई थी कि लुई फिलिप ने सोचा कि भागना बेहतर रहेगा, ठीक है। तो लुई फिलिप ने क्या सोचा कि भागना बेहतर रहेगा। तो लुई फिलिप की यह स्थिति थी कि जनता आ गई थी, तो जनता आती है सिंहासन छोड़ो वाली स्थिति हुई। रिजल्ट, फिर रिजल्ट क्या हुआ कि जब लुई फिलिप ने अपनी जगह छोड़ दी ना, तो national assembly proclaimed a republic. तो एक नेशनल असेंबली जो थी उसने अपने आप को रिपब्लिक प्रोक्लेम कर लिया। मतलब पहले भी थी नेशनल असेंबली तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की चल रही थी, तो पहले कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्पेसिफाइड था 1830 के रेवोल्यूशन के बाद से, लेकिन 1848 का जो रिवॉल्ट ऑफ पुअर था उसके बाद में क्या बन गया, फ्रांस रिपब्लिक बन गया। तो कोई छोटी छोटी चीजें हैं, मतलब आपको ऐसे ध्यान रहना चाहिए कि 1848 का पुअर का जो रिवॉल्ट था उसके बाद में क्या बदलाव आया, तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी फ्रांस में, मतलब राजा था लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करता था, अब बोला कि भागो, ठीक है, तो राजा तो चले गया, तो अब क्या बनेगा, फ्रांस रिपब्लिक बन जाएगा। मतलब हेड ऑफ द स्टेट कौन होगा, इलेक्टेड पर्सन होगा। तो granted suffrage to all adult males about 21। Point to be noted, देखो यहां क्या लिखा है, ओनली ऑल अडल्ट मेल्स। तो अभी भी विमेन को राइट नहीं मिले हैं, विमेन को राइट नहीं मिले हैं, बस ये है कि अब सारे अडल्ट मेल को मिल गए, एक्टिव पैसिव का सिस्टम खत्म, सारे अडल्ट मेल जो है वो वोट करेंगे, 21 साल अडल्ट के लिए एक एज रखी गई, ठीक है, और रिपब्लिक बना दिया गया फ्रांस को after the revolt of poors in 1848, clear, and granted the right to work. और स्थिति रिवॉल्ट हुआ ही था क्यों, क्योंकि लोग हार्डशिप फेस कर रहे थे, they were hungry, they were unemployed. तो नेशनल असेंबली ने यह डिक्लेयर करा कि सबको काम दिया जाएगा, ठीक है, सबको काम दिया जाएगा। यहाँ पे एक एग्जाम्पल किस चीज का दिया है, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है story of revolt in Silesia का भी दिया गया है। मतलब ये बताया गया है कि किस तरह से रिवॉल्ट जो हो रहे थे ना, ये जो एज ऑफ रेवोल्यूशन हम पढ़ रहे हैं तो सिर्फ फ्रांस तक कहानी सीमित नहीं है, फ्रांस, बेल्जियम, ग्रीस, ये सब देखा आपने। वैसे ही सिलेशिया कहाँ है, तो आज का जो हमारा पोलैंड है ना, आज का पोलैंड जो है तो उसके पास वाला रीजन है, ठीक है, आज के पोलैंड के, मतलब आज के पोलैंड में है ये रीजन, ठीक। पोलैंड तो मैंने आपको बताया था कि पोलैंड तो क्या है, विभाजित कर ही दिया गया था, क्लियर हुआ। तो story of revolt in Silesia की अगर देखिए तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मैं आपको कहानी बता देता हूँ मोटा मोटी। ये स्क्रीनशॉट जो है मतलब बुक का आपका, इसमें आप कर पढ़ भी लोगे कि यहाँ जो वीवर्स थे वो वीवर्स काम क्या करते थे कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए। अब लेकिन जब स्थिति बिगड़ रही थी ना ऐसी कैसी कि महंगाई बढ़ना ये सारी चीजें, तो कॉन्ट्रैक्टर्स क्या कर देते थे, इन वीवर्स को कम पैसे देते थे, ठीक है, प्रोडक्ट के लिए उनके, उन्होंने उनकी प्राइजेस को क्या कर लिया, ड्रास्टिकली रिड्यूस कर दिया था कॉन्ट्रैक्टर्स ने। वीवर्स को कम पैसा मिलता था, वीवर्स बोलते थे एक तो गरीबी, ठीक है, ऊपर से पैसा काटे जा रहे हो हमारा, ठीक है काट लो, एक दिन दो दिन चार दिन, लेकिन फिर क्या होता है कि वही वाली बात है, बूंद बूंद से घट भरता है, और एक समय पर फूट पड़े वीवर्स। तो वीवर्स ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्टर्स के अगेंस्ट में रिवॉल्ट किया था। उस स्टोरी को एक जर्नलिस्ट, क्या नाम था, विल्हेम वुल्फ, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, आगे और पढ़ोगे वुल्फ के बारे में एक और, तो वहां पे क्या होता है बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जर्नलिस्ट विलियम वुल्फ जो है, तो ही describe the event in Silesian village as follows. तो सिलेशियन विलेज में जो वीवर्स प्रोटेस्ट में खड़े हो जाते हैं कॉन्ट्रैक्टर्स के अगेंस्ट में, तो उस चीज को उन्होंने डिस्क्राइब किया है कि दो बजे के आसपास क्या है, बहुत सारे वीवर्स की क्राउड आ गई, कॉन्ट्रैक्टर्स के घर पे हमला कर दिया, उनके कांच वांच फोड़ दिए, फर्नीचर लेके भाग गए, ठीक है, आर्मी की मदद लेना पड़ी तो कुछ वीवर्स की भी जाने चले गई, ग्यारह वीवर्स जो उन पर गोलियां चला दी। मतलब कोई पूछेगा नहीं कि अकाउंट लिखो क्या था, बाकी एक कहानी है। तो स्टोरी ऑफ सिलेशिया जो है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सिलेशियन विलेज में पीजेंट अपराइजिंग, वीवर्स की अपराइजिंग एक देखने को मिली, ठीक है, वीवर्स की एक अपराइजिंग देखने को मिली against the contractors, because contractors were not paying them properly. Clear हुआ? कॉन्ट्रैक्टर्स ने उनके प्रोडक्ट्स की प्राइस रिड्यूस कर दी थी, ये कहानी थी। तो ये पूरी स्टोरी थी about hunger, hardship and popular revolt. तो जो हमारी शर्त लगी थी, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सारा टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आ गया, हंगर, हार्डशिप, रिवॉल्ट क्या है। देखो तो एज ऑफ रेवोल्यूशन अभी खत्म नहीं हुआ है, ठीक है, एज ऑफ रेवोल्यूशन अभी खत्म नहीं हुआ है, उसमें क्या बचा है, तो ये तो आपने देख लिया कि हाँ किस तरह से फ्रांस में और फ्रांस के साथ साथ और भी यूरोप के पार्ट्स में रेवोल्यूशन हो रहे थे। कब? वो जो 1815 में एरिस्टोक्रेसी, कंजर्वेटिव रिजीम रिस्टोर हो गया था उसके अगेंस्ट में, ठीक है। ऐसे ही आपको और भी जगह देखने को मिलेंगे। ये रिवॉल्ट बाय पुअर था तो मिडिल क्लास जो थी वो भी रिवॉल्ट करेगी। नेक्स्ट वीडियो में हम वही पढ़ने वाले हैं, लिबरल रेवोल्यूशन ऑफ 1848। क्लियर हुआ? लिबरल रेवोल्यूशन ऑफ 1848 हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 1848 the revolution of the liberals, another important topic. Broad heading क्या चल रही है हमारी? तो ब्रॉड हेडिंग में हम पढ़ रहे हैं एज ऑफ रेवोल्यूशंस। तो कितने रेवोल्यूशंस हो रहे हैं, इतने रेवोल्यूशंस पढ़ लिए कि शायद सपनों में भी रेवोल्यूशंस आए, ठीक है। तो हमने कहां से स्टार्ट किया था? 1830s के टाइम पीरियड में आप बात करोगे तो जुलाई रेवोल्यूशन इन फ्रांस, फ्रांस में रेवोल्यूशन आया, बेल्जियम, बेल्जियम से ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, फिर वही देखोगे तो एक बार फिर लहर दौड़ती है रेवोल्यूशन की, तो जो 1830 में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को स्टैब्लिश किया था उसको पटक दिया जाता है 1848 के रिवॉल्ट बाय पुअर्स में, ठीक है। तो जो पीजेंट अपराइजिंग होती है हंगर हार्डशिप के चलते, ठीक है, जो पॉपुलर रिवॉल्ट स्टार्ट होते हैं, तो हमने वो सारी चीजें पढ़ ली है। अब मैंने आपको पिछले वीडियो में हुक करके लाया हूं, कैसे कि पिछले वीडियो में ही बताया था, लास्ट में क्या बताया था कि हाँ जो रिवॉल्ट हुआ पुअर्स का, तो उसको देख के कहीं ना कहीं क्या है कि जो लिबरल्स थे ना, मतलब लिबरलिज्म, हमने क्या देखा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में जो आइडिया निकल के आया लिबरलिज्म के, लिबरल नेशनलिज्म जो इमर्ज हुआ, वो मरा नहीं है अभी, वो तो कंजर्वेटिव ऑर्डर रिस्टोर हो गया। तो कंजर्वेटिव ऑर्डर रिस्टोर हो जाने के चलते लिबरल आइडियाज जो है वो दब गए थे। लेकिन अब क्या हो रहा है कि त्यौहार बना हुआ है ना रिवॉल्ट का, तो इसका इस फेस्टिवल सीजन में क्या हो रहा है एक तरह से कि जब पुअर्स का रिवॉल्ट हुआ तो no doubt parallel to the revolt of poor, ठीक है, कनेक्ट कर पा रहे हो ना कि रेवोल्यूशंस की बात करें हम 1848,
में। इस टाइम पीरियड में जो रेवोल्यूशंस हुए, तो अभी हमने पढ़ के आए कि हाँ पीजेंट्स जो थे, पुअर्स जो थे, उनके द्वारा रिवॉल्ट किया गया फ्रांस में, जिससे क्या हुआ, इनका जो रिवॉल्ट था, तो इस रिवॉल्ट का इंपैक्ट क्या था कि इवेंट जो फरवरी 1848 में फ्रांस में होते हैं, उस इवेंट के चलते एब्डिकेशन देखने को मिलता है मोनार्की का, ठीक है, मोनार्की हट गई, फ्रांस रिपब्लिक बन गया। कनेक्ट कर पा रहे हो, फ्रांस रिपब्लिक बन गया based on universal male suffrage. Voting right किसको मिले थे फ्रांस में? सिर्फ मेल को, जो हम पिछला टॉपिक पढ़ के आए हंगर हार्डशिप वाला, उसकी बात कर रहे हैं। क्लियर हो गया? तो ये जो सारी चीजें हो रही थी ना, तो इससे इंस्पायर होके हम कह सकते हैं parallel to the revolt, parallel to the revolt of poor, ठीक है, there was revolt of educated middle classes, ठीक है, तो एडुकेटेड मिडिल क्लासेस जिनका एग्जिस्टेंस लिबरलिज्म पर था, ठीक है, लिबरल आइडिया से इंस्पायर्ड थे, वो लोग भी क्या है, रिवॉल्ट करेंगे। अब देखो रिवॉल्ट करेंगे तो रिवॉल्ट किसके अगेंस्ट होना है, ये बहुत क्लियर पैटर्न रखना है इस चीज का अपने दिमाग में कि जो कंजर्वेटिव ऑर्डर रिस्टोर हुआ था ना 1815 में, उसी कंजर्वेटिव ऑर्डर के अगेंस्ट में रिवॉल्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां आप देखोगे तो ये रिवॉल्ट किसका था, रिवॉल्ट बाय पुअर की अगर बात करें तो it was due to the circumstances, hunger, hardship, ठीक है, तो वो क्या है, सहन करते करते उनकी सिचुएशंस के चलते उन्हें रिवॉल्ट में खड़ा होना पड़ा। अब ये जो एडुकेटेड मिडिल क्लासेस है ये अपने आइडियाज के चलते रिवॉल्ट में खड़ी होगी। क्यों? क्योंकि एडुकेटेड लिबरल मिडिल क्लास जो थी ना, तो they believed in the idea of equality, they believed in the idea of government by consent, they believed in the idea of constitutionalism, they believed in the idea of elected parliament. अब जब कंजर्वेटिव ऑर्डर के चलते ये कुछ भी नहीं मिल रहा था तो वो लोग अपनी डिमांड के आ, मतलब अपनी डिमांड रेज करेंगे, ठीक है। और मैंने बताया था लिबरल नेशनलिज्म, तो liberalism, nation state, nationalism, it is associated with, it is associated with क्या कह सकते हैं कि एजुकेटेड मिडिल क्लास, ठीक है। तो कहानी समझ में आ गई आपको, एक बैकग्राउंड क्या चल रहा है यहाँ पे कि जो रिवॉल्यूशन ऑफ लिबरल्स लिखा है, तो रिवॉल्यूशन ऑफ लिबरल किसके पैरेलल होगा, जो revolution of poor peasant uprising हमने देखी थी अभी पिछले वीडियो में। क्लियर हुआ? तो in other part of Europe, in other parts of Europe where independent nations, nation states did not yet exist, such as Germany, Italy, Poland and Austro-Hungarian Empire, men and women of liberal middle classes combined their demands for constitutionalism with national unification. अब ये जो सारी कहानी बताई, इसको सिंपल अगर तीन लाइनों में हम खत्म करें तो जब फ्रांस को छींक आती है, पूरे के पूरे यूरोप में क्या होता है, सर्दी फैल जाती है। अब उस चीज को यहां कनेक्ट कर लो कि हमने देखा एज ऑफ रेवोल्यूशंस में जैसे 1830 के टाइम पीरियड में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आई ना, तो वैसे ही क्या होता है, वैसे ही आजू बाजू के क्षेत्रों में भी क्या होने लगता है, आजू बाजू के देशों में भी रेवोल्यूशंस आने लगते हैं। अगेन दी स्टोरी सेम कि फ्रांस में जब 1848 का रेवोल्यूशन आता ना, तो उससे इंस्पायर होकर जो यूरोप के दूसरे पार्ट से, जहां पे नेशन स्टेट नहीं थे, जहां पे कंजर्वेटिव ऑर्डर स्टैब्लिश था, जहां स्टेट्स मतलब नेशन स्टेट का कंसेप्ट ही नहीं था, जैसे जर्मनी हो गया, इटली हो गया, पोलैंड हो गया, ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर हो गया, तो इन जगह पे भी क्या होने लगा कि जितने भी मेन और वुमेन थे जो लिबरल मिडिल क्लास को बिलोंग करते थे, who were acquainted with the ideas of nationalism, nation state, who were, uh, who had believe in, uh, belief in those ideas of government by consent, वो लोग भी क्या हो जाएंगे, अब खड़े हो जाएंगे और बोलेंगे कि नहीं, क्या होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होना चाहिए, नेशनल यूनिफिकेशन होना चाहिए, राष्ट्र होना चाहिए, नेशन स्टेट होना चाहिए।
इन सारी चीजों के चलते क्या है कि आपको एक रिवॉल्ट देखने को मिलेगा एजुकेटेड मिडिल क्लासेस के द्वारा भी। कॉम्प्लिकेट तो नहीं हो रहा है, देखो ये कंसेप्ट बता रहा था मैं, अभी बैकग्राउंड बता रहा था, कहानी तो हर कोई बता सकता है और हर कहीं आप समझ सकते हैं, बैकग्राउंड बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बैकग्राउंड समझ में आ गया ना आपको कि क्या है द रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स। तो revolution of liberals is somewhere inspired by the revolt of poors, is parallel to the revolt of poor unemployed, और कह सकते हैं पुअर अनएम्प्लॉयड के साथ साथ जो लोग परेशान थे उन लोगों का जो रिवॉल्ट हुआ उससे इंस्पायर होकर आप यूरोप के दूसरे पार्ट में भी क्या देखोगे, रिवॉल्ट देखोगे, ठीक है। तो they took advantage of the growing popular unrest. कौन? एजुकेटेड मिडिल क्लासेस की बात की जा रही है। तो उन्होंने इस ग्रोइंग अनरेस्ट का एडवांटेज लिया, मतलब त्यौहार था ना वही कि चारों तरफ रिवॉल्ट हो रहे हैं, चलो अपन भी कूद पड़ते हैं। तो they took advantage of growing popular unrest to push their demands for creation of nation state. जैसे जर्मनी वगैरह, ये कोई नेशन स्टेट नहीं था, जर्मनी, इटली, पोलैंड, ये कोई भी नेशन स्टेट नहीं थे जब एजुकेटेड मिडिल क्लास ने सोचा कि हमारा भी एक नेशन स्टेट होना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने डिमांड उठाई कि एक नेशन स्टेट हो, पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल्स पर एक कॉन्स्टिट्यूशन हो, फ्रीडम ऑफ प्रेस हो, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन हो, ये सारे लिबरल आइडियाज हैं, ठीक है। तो लिबरलिज्म पर बेस्ड उन्होंने भी डिमांड करी कि बदलाव आए, ठीक है। तो बदलाव के लिए क्या लाना पड़ेगा? रिवॉल्ट लाना पड़ेगा। अगर आप बदलाव चाहते हैं तो क्रांति तो लाना पड़ेगी, ठीक है। तो वही चीज यहां पे हुई, ठीक है, वही चीज यहां पे हुई। तो the revolution of liberals in German region. तो यहां पे अब क्या बताया गया है, जर्मनी का स्पेसिफिक केस बताया गया है कि जर्मन रीजन में किस तरह से क्या होने वाला है। जर्मनी में आप क्या देखोगे कि किस तरह से रिवॉल्ट होगा, किस तरह से लोग अपने लिबरल आइडियाज के चलते अपनी डिमांड को पुट फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है।
तो देखो, in German region members were middle class professionals, ठीक है, businessman and prosperous artisans came together in the city of Frankfurt. अब देखो क्या हो रहा है कि जर्मनी में किस तरह से रिवॉल्ट की तैयारी हो रही है या फिर बैकग्राउंड बन रहा है, जो हम एज ऑफ रेवोल्यूशन में पढ़ रहे हैं कि जर्मनी में सारे लोग एक साथ आए। कौन? तो अधिकतर आप लोग देखोगे तो मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स है, ये सारे कौन है? लिबरल मिडिल क्लास के लोग हो गए, ठीक है, middle class professionals, businessman, prosperous artisans, ठीक है। तो इट इज, अब आपको देखो एक एनालिटिकल अप्रोच रखना पड़ेगी, क्या कि अगर हम कंपेयर करें कि फ्रांस का जो 1848 का पीजेंट अपराइजिंग था उससे कैसे अलग है, तो यहां लोग किसी प्रकार की हंगर हार्डशिप से परेशान नहीं हो रहे, यहां तो उनके आइडियाज उनको कौंध रहे हैं अंदर से कि उठो और जाओ रिवॉल्ट करो, ठीक है। तो ये सारे मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स जो हैं, जो लिबरलिज्म से कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस्ड हैं, वो लोग इकट्ठे होते हैं फ्रैंकफर्ट सिटी में पिकनिक बनाने के लिए नहीं, ठीक है। फ्रैंकफर्ट सिटी में क्यों आते हैं, क्यों आते हैं फ्रैंकफर्ट सिटी में? To vote for an all German national assembly, ठीक है। उन्होंने तय करा कि चलो मीटिंग करते हैं, वोटिंग करते हैं और एक ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाते हैं। जर्मनी अभी एग्जिस्ट नहीं करता है, सुन लो मेरी बात बहुत अच्छे से, क्या है तो आज जो आप जर्मनी देख रहे हैं तो वो प्रूशियन एम्पायर एक बड़ा एम्पायर था, दूसरे जर्मन स्टेट्स थे, इस तरह से पैचवर्क था।
ठीक है, पैचवर्क था। तो अब क्या है कि सारे जो एडुकेटेड मिडिल क्लास लिबरल्स थे वो आए, उन लोगों ने फ्रैंकफर्ट में इकट्ठे हुए, उन्होंने वोट किया किस चीज के लिए, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली के लिए। तो पूरे जर्मन रीजन के लिए एक नेशनल असेंबली बनाई। अभी नेशनल असेंबली क्या तय करेगी, तो on 18th of May 1848 831 elected representatives marched in a festive procession, ठीक है, to take their places in the Frankfurt Parliament convened in the Saint in the church of Saint Paul, ठीक है। अब यहां देखो क्या हो रहा है। तो ये जो मीटिंग हुई ना, इस मीटिंग का मतलब, इस मीटिंग का मतलब ऑब्जेक्टिव क्या था, एजेंडा क्या था, तो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनी, ठीक है। ऑल जर्मन नेशनल असेंबली कहां इकट्ठे होते हैं, तो ये पूरे 831, गिन लेना टाइम मिले तो, ठीक है। तो 831 elected representatives of all German National Assembly which was mostly dominated by the people of middle class, ठीक है, लिबरल मिडिल क्लास। तो लिबरल मिडिल क्लास के लोग जो डोमिनेट कर रहे थे वो सारे इकट्ठे होते हैं सेंट पाउल चर्च में, ठीक है। सेंट पॉल चर्च में इकट्ठे होते हैं, वहां क्या करेंगे, तो सेंट पॉल चर्च में वो इकट्ठे हुए थे किस चीज के लिए, जो उनकी डिमांड थी। क्या डिमांड थी कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म हो, राजा जो है वो राजा क्या करे, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करे, फ्रीडम ऑफ प्रेस हो। क्यों? क्योंकि वही वाली बात है कि उन्होंने देखा यार सब जगह रिवॉल्ट हो रहे हैं, हम क्यों बैठे रहे चुपचाप, हम क्यों उस कंजर्वेटिव रिजीम में दबे रहे, हमारा भी तो देश यूनाइटेड हो, ऐसा उन्हें फील हुआ। तो इसके लिए क्या होता है, ये ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाई गई, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरह से जो अगर क्वेश्चन आता है कि what was the revolution of liberals, तो ये चीज ध्यान रखना कि रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल क्या था, तो जर्मन रीजन में revolution of liberals in German region specifically अगर पूछ ले 1848 का, तो आपको ध्यान रखना होगा कि हाँ जर्मनी में ये सारी स्थिति बन रही थी। क्लियर हुआ? दे ड्राफ्टेड अ कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये जो ऑल जर्मन असेंबली थी, ये Frankfurt parliament, Saint Paul church, ठीक है, फ्रैंकफर्ट सिटी है, ठीक है, कहाँ है फ्रैंकफर्ट ये भी देख लो। तो ये जर्मनी जो आज का जर्मनी है, वहां पे आपको ये मेन मेन सिटीज जैसे उनका कैपिटल बर्लिन है, इधर फ्रैंकफर्ट है, ठीक है। तो फ्रैंकफर्ट में इकट्ठे हुए सेंट पॉल चर्च में, सेंट पॉल चर्च में इकट्ठे होकर फिर क्या करते हैं वो वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करेंगे। They drafted a constitution for German nation to be headed by monarchy subject to the parliament. मतलब अभी तक क्या है, राजा जो है अपना बढ़िया आराम से फैल के बैठा हुआ है, कोई राजा के ऊपर चेक नहीं है। अब ये लोग क्या चाह रहे थे ऑल जर्मन नेशनल असेंबली के लोग, कि राजा जो है ना, राजा जी बहुत मजे कर लिए, अब क्या करो, अब आप एक कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करो, ठीक है, आप राजा बने रहो, आपको राजा की गद्दी पे से नहीं हटा रहे। मतलब उन्होंने भी सोचा कि इतना रेडिकल नहीं होना कि राजा को हटा दे एकदम से, नहीं, ठीक है, धीरे धीरे हटाएंगे। तो उन्होंने क्या तय किया, उन्होंने बोला कि हम एक जर्मन नेशन बनाना चाहते हैं, ठीक है, which should be headed by monarchy, तो मतलब राजा ही रूल करे, but he should be subject to a parliament, ठीक है, एक कॉन्स्टिट्यूशन हो, एक पार्लियामेंट हो और पार्लियामेंट के हिसाब से काम करे। अब बोलोगे बड़ी अच्छी सोच है लोगों की, ऐसा हुआ क्या, लेकिन नहीं, ठीक है। तो आउटकम क्या निकल के आया, देखो आउटकम की अगर हम बात करें तो व्हाट वाज द आउटकम, तो जो all German national national assembly आई, ठीक है, वो क्या चाहती थी, ठीक है, they wanted monarchy subject to the constitution, वो चाहते थे कि मोनार्की जो है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करे, लेकिन आउटकम क्या निकलता है, तो when the deputies offered the crown on these terms to Frederick William IV, king of Prussia, he rejected it and joined other monarchs to oppose the elected assembly. This is the point to be uh, understood properly. अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से। क्या हो रहा है कि जर्मन असेंबली जो है, ऑल जर्मन असेंबली, उसने ये सोचा था कि हम राजा को क्या कर लेंगे, अपने पिंजरे में बंद कर लेंगे। लेकिन जब उन्होंने अपनी डिमांड्स को प्रेजेंट किया, when the deputies offered the crown on the on these terms, on these terms मतलब कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम कर लो, तब राजा जो था, देखो राजा के नाम में भी कंफ्यूजन होगा, जब अगला टॉपिक पढ़ाऊंगा तो फिर मैं आपको बोल रहा हूं कि यहां पे क्लैरिटी लेके जाओ, कंफ्यूजन नहीं। क्या है, यहां राजा का नाम लिखा है फ्रेडरिक विलियम फोर, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि 1861 तक, पता है 1861 तक फ्रेडरिक विलियम फोर ही रहेगा राजा, किंग ऑफ प्रूशिया। अब जर्मनी का राजा नहीं है, ठीक है। जर्मनी आज जो आप देखो तो उस समय पे प्रूशियन एम्पायर हुआ करता था, और जो दूसरे दूसरे जर्मन स्टेट्स थे तो उन पे दूसरे दूसरे राजा हुआ करते थे। तो एक तरह से कह सकते हो कि जर्मनी को रिफ्लेक्ट कौन करता था, प्रूशियन एम्पायर रिफ्लेक्ट करता था, ठीक है। तो आज ये जर्मनी है तो इस जर्मनी में बड़ा एम्पायर जो था वो प्रूशियन एम्पायर था, बाकी और भी छोटे छोटे मोनार्क थे। क्लियर, ऐसे ध्यान रखना। तो अब क्या होता है, तो उस समय पे ये जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनी थी ना, ये किसके पास गई थी, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट में, मतलब Saint Paul church Frankfurt parliament में। ये फ्रेडरिक विलियम फोर को क्या करना चाह रही थी, उसके गले में घंटी बांधना चाह रही थी कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करो, ठीक है। लेकिन जब ये ऑफर प्रेजेंट किया गया ना कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करोगे राजा जी, तो राजा जी ने क्या किया, फ्रेडरिक विलियम फोर जो था किंग ऑफ प्रूशिया, उसने दूसरे मोनार्क के साथ में मिलते हुए जो elected all German national assembly थी ना, उसे क्या बोल दिया, भागो, ठीक है। भागो मतलब क्या है कि एक तरह से Frederick William four along with other monarchs, ठीक है। And here is the all German national assembly. All German national assembly को समझा दिया कि क्या है, पढ़ाई वढ़ाई करो, तुम इन लफड़ों में मत पड़ो कि राजा के ऊपर क्या कर दिया जाए, राजा के गले में घंटी बांध दी जाए और राजा को हम कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करवा लेंगे, ठीक है। तो फ्रेडरिक विलियम फोर जो है उन्होंने क्या किया, एक तरह से देखोगे तो बहुत एग्रेसिवली रिस्पॉन्ड किया, ठीक। तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि नहीं, मैं कोई कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं करूंगा। क्लियर हुआ। While the opposition of aristocracy and military became stronger, the social basis of parliament eroded. अब क्या होता है कि जो पार्लियामेंट बनी थी ना, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली, तो उस ऑल जर्मन नेशनल असेंबली की डिमांड को कौन अपोज करेगा, एरिस्टोक्रेसी। मतलब वो तो चाहेंगे कि एरिस्टोक्रेट्स जो है, कंजर्वेटिव जो है पावर में रहे, उन्होंने अपोज किया। मिलिट्री जो है, military was under the rule of monarch, तो मोनार्क जैसा बोलेंगे वैसी मिलिट्री करेगी, तो मोनार्क मिलिट्री ने भी अपोज किया ऑल जर्मन नेशनल असेंबली की बात को। तो इसके लिए क्या हो रहा है कि ऑल जर्मन नेशनल असेंबली का सोशल बेस इरोड होते जा रहा था, कमजोर पड़ते जा रही थी, ठीक है। The parliament was dominated by middle classes. अब ये बात तो आपको पता ही है कि ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनी तो मैंने अभी बताया कि एडुकेटेड मिडिल क्लास डोमिनेट कर रही थी। तो उसके चलते क्या है कि डिमांड ऑफ वर्कर्स और आर्टिस्ट जो थी ना, आर्टिशंस की, वर्कर्स की, वो ज्यादा डिमांड इंक्लूड ही नहीं करी थी, तो एक जो बड़ा सोशल बेस था वो छूट रहा था वैसे भी। क्लियर हुआ? तो इन सारी चीजों के चलते क्या हो रहा है, इन सारी चीजों के चलते जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली थी वो जिस ऑब्जेक्टिव के साथ बनाई गई थी, उन्होंने चाहा था कि राजा को कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बांध दिया जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बना दी जाएगी, नेशनल यूनिफिकेशन हो जाएगा, वो हो नहीं पाया। In the end troops were called in and the German uh, and the assembly was forced to disband. तो आखिरी में क्या ट्रूप्स बुला ली गई, उन्होंने बोला फटाफट फटाफट समेटो अपना काम और जाओ यहां से, ठीक है। तो वो स्थिति हो गई कि एक तरह से क्या देखेंगे आप कि मोनार्की जो है वो मोनार्की डोमिनेट कर गई, मोनार्की ने रेवोल्यूशन को सक्सेसफुल नहीं होने दिया, पॉइंट टू बी नोटेड, ठीक है। क्या है कि मोनार्की ने
रेवोल्यूशन को सक्सेसफुल नहीं होने दिया। अभी आप सवाल आया होगा मन में कि इसका मतलब क्या रिवॉल्ट फेल्ड? तो हाँ, प्रैक्टिकल सेंस में अगर देखा जाए, ठीक है, तो रिवॉल्ट फेल हो गया, लेकिन उसका एक बड़ा इंपैक्ट होगा जो अभी लास्ट में बताऊंगा मैं आपको। अब यहां पे दो मिनट के लिए पॉज लेते हैं हम। पॉज ऐसे लेते हैं कि अब एक बार सारी चीजों को समेट लेते हैं। टॉपिक पढ़ते हो ना तो उसको एक बार बस ऐसे दो मिनट में विजुअलाइज कर लिया करो, दो मिनट में, या फिर समझ लिया करो कि क्या क्या हुआ टॉपिक में, ठीक है, रिकैप कर लिया करो। तो हमने देखा कि किस तरह से जो 1848 का रिवोल्यूशन था लिबरल्स का, वो क्या चीज थी। वो एक तरह से आप कह सकते हो कि जैसे और भी जगह रिवॉल्ट हो रहे थे कि फ्रांस में रिवॉल्ट हुआ पुअर्स पुअर्स का, तो उससे इंस्पायर होके parallel to that revolt there was also revolts by the educated middle class, ठीक है, एडुकेटेड मिडिल क्लास के द्वारा रिवॉल्ट था। तो जर्मन रीजन में जैसे क्या होता है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के लिए, क्योंकि एडुकेटेड मिडिल क्लास क्या है, लिबरलिज्म के आइडियाज पर बेस है, तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के लिए, इलेक्टेड पार्लियामेंट के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के लिए जर्मनी में भी क्या होता है, संघर्ष किया जाता है, रिवॉल्ट किया जाता है। तो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाई जाती है, 831 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करते बनाते हैं बड़े प्यार से कॉन्स्टिट्यूशन, वो प्रेजेंट करते हैं राजा के सामने। लेकिन जो किंग ऑफ प्रूशिया था फ्रेडरिक विलियम फोर, ध्यान रखना नाम, फ्रेडरिक विलियम फोर क्या करता है, रिजेक्ट कर देता है, बोलता है कि जाओ, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे जैसे एरिस्टोक्रेट्स भी अपोज करने लगते हैं, मिलिट्री के लोग भी अपोज करने लगते हैं ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को। और ऑल जर्मन नेशनल असेंबली में क्या है, मिडिल क्लास के लोग थे, तो वर्कर्स और आर्टिशियंस की डिमांड थी नहीं उतनी ज्यादा, तो सोशल बेस खोता चले गया जर्मन जो असेंबली था, ठीक है, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली। और उसके चलते क्या होता है कि अल्टीमेटली आखिरी में ट्रूप्स को बुलाया जाता है, बोलता है कि चलो दुकान बंद करो अपनी, जाओ, ठीक है। तो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली का जो अटेम्प्ट था वो फेल हो जाता है यहाँ पे, यहां तक की कहानी। अब एक इंपॉर्टेंट इशू जो है वो क्या है, the issue of extending political rights to women. देखो आपने पिछले वीडियो में जो फ्रांस वाला रेवोल्यूशन देखा था ना, रिवॉल्ट ऑफ पुअर, उसमें भी क्या देखा कि जो लुई फिलिप था वो भाग गया, ठीक है, लेकिन लुई फिलिप के भागने के बाद में अब क्या होगा कि अब रिपब्लिक भी बन जाएगा फ्रांस, बधाई हो, फ्रांस रिपब्लिक बन गया, लेकिन वोटिंग राइट किसको मिले थे, सिर्फ अडल्ट मेल को, विमेन को यहां पे वोटिंग राइट नहीं मिले थे, ठीक है। तो वहीं पे अगर हम इस टॉपिक की भी बात करें ना स्पेसिफिकली कि इस टॉपिक में, मतलब इस रिवॉल्ट में, रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स में, यहां पे क्या विमेन की क्या स्थिति थी, what was the issue of extending political rights to women, women को कितने अधिकार मिले थे, तो ये एक कंट्रोवर्शियल मुद्दा रहा है। क्यों, देखो मैं समझाता हूं। तो विमेन ने बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया, या आपने क्लास नाइन में भी पढ़ा होगा कि जब रेवोल्यूशन की बारी आती थी तो महिलाएं बहुत त्याग करती थी, पार्टिसिपेट करती थी। तो within the liberal movement large number of women had participated actively over the years, तो सालों से क्या है वो पार्टिसिपेट करती आई है। Clear, women had formed their political organisations, अपने न्यूज़पेपर्स निकाले उन्होंने, ठीक है, और उन्होंने पॉलिटिकल मीटिंग्स, डेमोन्स्ट्रेशंस, मार भी खाई, सारी चीजें करी। क्लियर हुआ? तो हर तरह से क्या है, जैसे आप देखोगे ना ओलंपिया डी गॉर्जेस के वगैरह के बारे में पढ़ा था आपने, तो उन्हें एग्जीक्यूट भी किया गया था। क्लियर हुआ? तो विमेन ने हमेशा पार्टिसिपेट किया यूरोप के मूवमेंट्स में, लिबरल मूवमेंट्स हुए उनमें पार्टिसिपेट किया। डिस्पाइट दिस
They were denied suffrage rights during the election of the assembly. और इस केस में अगर हम बात करें तो जैसे जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाई जा रही थी ना, तो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली के टाइम पीरियड में जो वोटिंग होना था तो उसमें उन्हें क्या दिया गया, वोटिंग राइट ही नहीं दिया गया। मतलब महिलाएँ की स्थिति कुछ इस तरह से थी, वो सोच रही थी कि यार हम इतनी मेहनत कर रहे हैं लेकिन उन सारी चीजों के बावजूद क्या है, हमें राइट्स नहीं मिल रहे हैं, गजब बेइज्जती है, ठीक है। तो उनकी पोजीशन कुछ ऐसी हो गई थी, उन्हें ऐसा लग रहा था कि हम इतना पार्टिसिपेट कर रहे हैं फिर भी हमें क्या है, राइट्स नहीं मिल रहे हैं। तो वो जो इशू था कि विमेन को पॉलिटिकल राइट मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, तो मिलना तो चाहिए थे, लेकिन वो एक कंट्रोवर्शियल रहा क्योंकि उनके इतने एक्टिव रोल के बावजूद भी उन्हें किसी भी तरह से क्या है, कोई पॉलिटिकल राइट्स मिले नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट जो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की मीटिंग होती है ना, तो वहाँ पे भी क्या देखने को मिलता है कि सेंट पॉल चर्च में जो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की मीटिंग होती है तो वहाँ पे विमेन को सिर्फ स्पेक्टेटर्स की तरह विजिटर्स गैलरी में खड़ा कर दिया गया कि हाँ आप देखो यहाँ पे जो भी होगा, ठीक है, या तो हम जीतेंगे या तो हारेंगे, जीत गए तो ताली बजा देना, हार गए तो रो देना, ठीक है। तो इस तरह से क्या विमेन को सिर्फ एक विजिटर्स गैलरी में खड़ा करवा दिया, ठीक है, उनको कोई राइट्स नहीं दिए, ठीक। तो दिस वाज द स्टोरी, ये स्टोरी है, आपको समझ में आना चाहिए। तो Frankfurt parliament in the church of Saint Paul, वही चीज बताई गई है। कंटेम्प्रेरी कलर प्रिंट, उस समय पे कलर प्रिंट आउट नहीं हुआ करते थे, ये आज बनाया है प्रिंट। क्लियर हुआ? तो आई होप आप कनेक्ट कर पा रहे हैं चीजों को कि क्या था रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स ऑफ 1848, उसकी पूरी कहानी। इसमें एक इशू जो बन सकता है कि विमेन की क्या स्थिति थी, विमेन को पॉलिटिकल राइट्स कितने दिए गए थे, नहीं दिए गए थे, वो बताया गया। अब जो एक इंपॉर्टेंट लास्ट पैराग्राफ पे मतलब एक डायमेंशन दिखाया गया है इस टॉपिक का, वो भी समझो। हमने देखा कि फ्रांस जो है ना रेवोल्यूशन के मामले में सक्सेसफुल रहा है। 1789 के देख लो आप, 1830 के टाइम पीरियड में जो जुलाई रेवोल्यूशन हुआ वो भी सक्सेसफुल था। 1848 में जो रिवॉल्ट बाय पुअर हुआ वो भी सक्सेसफुल था। तो मतलब फ्रांस क्या है, रेट डालने जाता है तो फिर पॉइंट लेके ही आता है। लेकिन यहाँ पे हमने क्या देखा कि जर्मन रीजन में जो यूनिफिकेशन के लिए प्रयास किया गया था, ठीक है, जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली ने अटेम्प्ट मारा था वो फेल हो गए, ठीक है। तो सवाल यही है कि was the revolution of liberals of 1848 a failed attempt, क्या हम इसे पूरी तरह से फेल्ड अटेम्प्ट कहेंगे? तो ऑन ग्राउंड अगर देखें प्रैक्टिकली तो हाँ, जो चाह रहे थे वो मिला नहीं, तो फेल ही था अटेम्प्ट। लेकिन क्या है, लेकिन उसके आप अगर इंपैक्ट को देखोगे ना तो इंपैक्ट सक्सेसफुल था, अटेम्प्ट फेल हुआ, इंपैक्ट सक्सेसफुल था। कैसे, अभी समझ में आएगा। देखो तो दो conservative forces were able to suppress liberal movements. तो 1848 में जो लिबरल मूवमेंट हुआ तो कंजर्वेटिव फोर्सेस जो थी ना, मतलब फ्रेडरिक विलियम फोर और जो दूसरे राजा थे, ठीक है, तो छुट भैया टाइप से, तो वो सभी राजाओं ने मिलकर क्या किया कि जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली थी ना उसको एक तरह से डिसबैंड करवा दिया, बोलते कि बस बंद करो दुकान अपनी। लेकिन क्या हो रहा है, तो यहाँ पे वही चीज समझना कि दो conservative forces were able to suppress liberal movements in 1848, they could not restore the old order. मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से समझना होगा कि कंजर्वेटिव ऑर्डर अपने आप को रिस्टोर कर लिया, रिस्टोर ऐसे कर लिया कि वो, वो सक्सेसफुल रहे जो लिबरल रिवॉल्ट था उसको सप्रेस करने में, लेकिन वो अपनी पुरानी छवि को रिस्टोर नहीं कर पाए, ठीक है। Try to connect the things. जैसे क्या है कि ओलंपिक्स में नो डाउट आखिरी दिन क्या हुआ, 2021 की अगर हम बात करें तो आखिरी दिन यूएस जो है मेडल टैली में ऊपर चले गया, ठीक है, तो फर्स्ट पोजीशन पे यूएसए ही आया मेडल टैली में। लेकिन क्या होता है, कहीं ना कहीं चाइना ने एक
कड़ी टक्कर दी। ये समझ में आया आपको? तो वैसे ही क्या हो रहा है कि लिबरल मूवमेंट्स जो थे ना, तो लिबरल मूवमेंट्स को नो डाउट सप्रेस कर दिया गया, लिबरल मूवमेंट्स फेल हो गए 1848 के, लेकिन फिर भी क्या है, फिर भी उन्होंने कंजर्वेटिव रिजीम को एक जोर का मुक्का जरूर मार दिया है। तो कंजर्वेटिव रिजीम जो था ना, वो अपनी पुरानी छवि को रिस्टोर नहीं कर पाया था, ठीक है, डेंट तो एक लगा ही दिया। और इसे एक्सप्लेन कर देता हूं बहुत अच्छी तरह से। मतलब जो मोनार्क्स थे ना, उन मोनार्क्स को अब समझ में आ गया। क्या समझ में आ गया कि आज हमने ये जो लहर आई थी रिवोल्यूशन की, आज तो चलो हम अच्छी पोजीशन में थे तो हमने इसको रोक दिया, लेकिन लंबे समय तक नहीं रोक पाएंगे, ये सीधी सी चीज थी, ठीक है। तो जो रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स था, तो नो डाउट क्या है कि all German national assembly fail हो गई, लेकिन ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को एक चीज समझ में आ गई क्या, कि भैया लंबे समय तक इस तरह के रेवोल्यूशन को हम सहन नहीं कर पाएंगे, ना रोक पाएंगे। तो monarchs were beginning to realise that the cycle of revolutions and repression could only be ended by granting concessions to the liberal nationalist revolutionaries. उन्हें समझ में आया कि ये जो साइकिल है ना रेवोल्यूशन का, तो फिर और रेवोल्यूशन लहर आ जाएगी, कोरोना वायरस की तरह होगा, एक जाएगा दूसरा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो एक चीज उन्हें समझ में आ गई थी कि ये जो साइकिल ऑफ रेवोल्यूशन है वो रिवॉल्ट करेंगे हम, रिप्रेस सप्रेस करेंगे, कब तक करेंगे ऐसा, ठीक है। तो इस साइकिल को अगर खत्म करना है तो वो ये किया जा सकता है कि रेवोल्यूशनरीज की जो डिमांड है, ठीक है, लिबरल नेशनलिस्ट रेवोल्यूशनरीज की जो डिमांड है, तो हम उनकी डिमांड को पूरा कर दें, ठीक है। हम उनकी डिमांड को पूरा करेंगे तो वो हमें रिस्पेक्ट भी देंगे, हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाए रखे, ठीक है। तो इस तरह से उन्हें समझ में आ गया क्या कि हमें धीरे धीरे थोड़ा चीजों को ढीला करना पड़ेगा। किसको? कंजर्वेटिव्स को ये चीज समझ में आ गई थी, ठीक है। मोनार्क्स को ये वाली चीज रियलाइज हो गई थी। क्लियर हुआ? Hence in the year after 1848 the autocratic monarchies of Central and Eastern Europe began, began to introduce the changes that had already taken place in Western Europe before 1815. ध्यान रखो, तो इसी चीज के चलते क्या है, हमने देखा कि वेस्टर्न यूरोप थोड़ा सा प्रोग्रेसिव है, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी पहले आया, यहाँ पे सिस्टम भी क्या है, रेवोल्यूशन जो आए पहले आए, यहाँ पे लिबरलिज्म के आइडियाज भी यहाँ ज्यादा फ्लरिश हुए, ठीक है। अब बारी किसकी थी? ईस्टर्न यूरोप की। तो जो सेंट्रल यूरोप में ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर, हैब्सबर्ग एम्पायर था, ठीक है, यहाँ आप जैसे देखोगे तो रशियन एम्पायर जो था, इन्हें भी समझ में आने लगा क्या कि धीरे धीरे हमें आजादी देना पड़ेगी। तो 1848 के रिवॉल्ट के बाद में धीरे धीरे क्या करने लगे, वो छूट देने लगे। कैसी छूट देने लगे? तो the serfdom and bonded labour जो है, मैंने आपको यह भी बताया था कि ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट में एग्रीकल्चर को कैसे प्रैक्टिस किया जाता था, सर्फडम चलता था वहां, बॉन्डेड लेबर सिस्टम चलता था, ठीक है। तो ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट में क्या है, अब सर्फडम को, बॉन्डेड लेबर्स को अबॉलिश किया जाने लगा, both in Habsburg dominions and in Russia, ठीक है। The Habsburg ruler granted more autonomy to the Hungarians in 1867। तो जो ऑस्ट्रिया हंगरी वाला रीजन है तो उसमें से हंगरी कंट्री निकल के आएगा, ठीक। तो क्या हो रहा है कि अब रूलर्स को समझ में आ गया, मोनार्क्स को समझ में आ गया कि हमें थोड़ा थोड़ा क्या करना पड़ेगा, आजादी देना पड़ेगी, ठीक है। तो आफ्टर दी
Revolution of liberals, no doubt the monarchs were in a position, conservative forces were in a position to suppress the liberal movement, but they realized कि अब टाइम आ गया कि हम क्या करें, कंसेशंस ग्रांट करते चले धीरे धीरे, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी, I hope आपको मजा आया। देखो टॉपिक क्या है ना, टॉपिक एक तरह से ऐसा होता है कि हम अगर कनेक्ट कर पा रहे हैं तो सब हो पा रहा है, नहीं तो फिर पता नहीं कौन फ्रेडरिक विलियम फोर और पता नहीं कौन लिबरल्स और किसका रेवोल्यूशन। तो मैं ये उम्मीद करूंगा कि आपने प्रीवियस वीडियोस पूरे देखे, तो आप सारे प्रीवियस वीडियोस देखोगे तो आसानी से कनेक्ट कर पाओगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या देखेंगे कि जर्मनी यूनिफाई नहीं हुआ सर, चूक गए, ठीक है। तो वो चूक जो गए थे ना, तो वो फिर कैसे यूनिफाई होता है जर्मनी? फ्रांस में तो हमने देख लिया कि फ्रांस रिपब्लिक बन गया, वहां मिठाई भी बढ़ गई। जर्मनी की क्या कहानी है? तो जो जर्मन यूनिफिकेशन है ना, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जर्मनी का भी और इटली का भी अलग अलग पढ़ेंगे। तो जर्मन यूनिफिकेशन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, द मेकिंग ऑफ जर्मनी, और जो आगे हेडिंग में लिखा है एंड इटली, तो इटली हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अभी हम मिलके जर्मनी को यूनिफाई करवाते हैं। चलिए अब देखिए, आपने बहुत कुछ पढ़ चुके हैं चैप्टर में, I guess कि आपको एक बड़ी पिक्चर पूरी समझ में आ गई चैप्टर की, किस तरह से यूरोप में rise of nationalism होता है वो आपको समझ में आ गया है। कनेक्ट करवाने की जरूरत है क्या? है, ठीक है, वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। क्यों? क्योंकि देखिए आप हर एक टॉपिक को पढ़ते आ रहे हैं, यहाँ पे टॉपिक स्विच हो रहा है। तो हमने देख लिया कि आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क क्या रहा था, लिबरलिज्म का एक इंपॉर्टेंट रोल रहा, ठीक है, रोमांटिसिज्म का एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है, कंजर्वेटिज्म एक इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजी रही है उस पूरे पीरियड में जब यूरोप में उथल पुथल चल रही थी, नेशन स्टेट nationalism इमर्ज हो रहा था। तो अभी तक जो हमने देखा ना, अभी तक हमने देखा कि किस तरह से रेवोल्यूशन हुए। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 वाला, उसके बाद से एज ऑफ रेवोल्यूशन में बार बार फ्रांस में रेवोल्यूशन आना, फ्रांस के साथ जो दूसरे देश थे कि पोलैंड में क्या स्थिति थी, ठीक है, जर्मनी में क्या एक प्रयास किया गया था लेकिन फेल हो गए, ठीक है, उस चीज को कनेक्ट करना। क्यों? क्योंकि अभी पिछले टॉपिक में आप क्या पढ़ के आए हो, द रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स। जो रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स था 1848 का, देखो डेट्स अभी ध्यान नहीं हो रही है तो बस ऐसे सुनो, इधर से इधर से निकाल दो, बिल्कुल प्रेशर नहीं लेना है डेट्स का। आप जब रिवाइज करोगे तो डेट्स अपने आप आपको क्या है कहानी की तरह याद होते चली जाएगी, अभी डेट्स का लोड मत लो, ठीक है। तो जो रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स था वो एक फेल्ड अटेम्प्ट था देखा जाए तो। क्यों? क्योंकि जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनी थी वो जो चाह रही थी कि राजा के गले में घंटी बांध दी जाए कॉन्स्टिट्यूशन के नाम की, वो नहीं कर पाए, ठीक है। तो वहां पे कहानी खत्म हो गई। जी हाँ, उस समय के लिए खत्म हो गई। 1848 का जो अटेम्प्ट था लिबरल्स का, ठीक है, टू यूनिफाई द नेशन, वो फेल हो गया। अब फिर जर्मनी यूनिफाई कैसे होता है, सवाल ये बनता है, वही चीज यहां पे फिर रिपीट होगी, सुनना समझना, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम एक अलग डोमेन में घुसने वाले हैं जहां पे हम देखेंगे कि कुछ देश जैसे जर्मनी, इटली, ब्रिटेन, ये किस तरह से यूनिफाई हुए, उनका केस समझने वाले हैं। और ये अलग इसलिए है
क्यों है, क्यों है अलग, कैसे है? क्योंकि यहां पे डेमोक्रेसी और रेवोल्यूशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहां पे कंजर्वेटिव्स खुद जो है यूनिफाई करवाएंगे। जी हां, बात अटपटी लग रही है लेकिन बात यही है। कैसे अभी समझ में आएगी देखो। तो जर्मनी में आपको क्या लिखा है, हेडिंग जैसे देखोगे सब हेडिंग मेकिंग ऑफ जर्मनी में, Germany can the army be the architect of nation, मतलब क्या आर्मी देश को बना सकती है, मतलब देश को यूनिफाई कर सकती है। क्यों पूछा है पता है? क्योंकि आपने देखा होगा जो लिबरल रेवोल्यूशन हुआ था ना, जो कि फेल्ड अटेम्प्ट था, तो उस लिबरल रेवोल्यूशन में क्या किया गया था, आर्मी की मदद से ही फ्रेडरिक विल्हेम फोर जो राजा था उसने क्या किया था, लिबरल रेवोल्यूशन को सप्रेस करवाया था। ठीक है, अब क्या वही आर्मी देश को वापस एकजुट करवेगी? तो जी हां, वही आर्मी क्या करवाने वाली है, देश को वापस एकजुट करवाने वाली है। तो मतलब सिचुएशन इज लाइक दिस कि एकदम से क्या होगा, सब कुछ पलट जाएगा। तो जो कंजर्वेटिव्स एक समय पे क्या कर रहे थे, अपोज कर रहे थे किस चीज को, नेशनल यूनिफिकेशन को या फिर लिबरल्स की डिमांड को। ऐसे देखो, लिबरल्स की डिमांड भी यही थी ना, वही क्या करने वाले हैं, वही लोग अब वापस से क्या करेंगे, देश को यूनिफाई करेंगे। तो ये एक ट्विस्ट है, मतलब आप देखोगे हृदय परिवर्तन कैसे हो गया, तो उसका जवाब भी मिलेगा आपको। ठीक है, तो आई होप आपने स्टोरी को कनेक्ट कर पाए हो, मैं आपको किस तरफ ले जाना चाह रहा हूं वो समझ पाए हैं। ठीक है, तो after the 1848 nationalism in Europe moved away from its association with democracy and revolution. तो अभी तक हमने क्या देखा था कि 1848 के पहले लिबरल नेशनलिज्म जो इमर्ज हो रहा था, तो डेमोक्रेसी लिबरलिज्म इससे जुड़ा हुआ था। ठीक है, लेकिन अब 1848 के बाद में क्या होता है कि नेशनलिज्म की अगर बात की जाए, ठीक है, यूनिफिकेशंस की अगर बात की जाए, नेशन स्टेट की अगर बात किया जाए ना, तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि डेमोक्रेसी और रेवोल्यूशन जो है उसी से नेशनलिज्म आएगा। तो क्या होगा, नेशनलिस्ट सेंटिमेंट जो थे ना, जो नेशन स्टेट का आइडिया जो था ना, जो कह सकते हैं क्या कि जो नेशनलिस्ट नेशनलिज्म जो था, rise of nationalism Europe में, तो 1848 के बाद में नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स जो थे, these sentiments were often mobilised by conservatives. तो अब क्या हो रहा है, अब कंजर्वेटिव्स एक तरह से क्या कर रहे हैं, नेशनल यूनिफिकेशन की बात कर रहे हैं। जी हाँ, वही वाली बात है, वक्त पलट गए, जज्बात पलट गए, लेकिन आपको समझना होगा कि कंजर्वेटिव्स क्या कर रहे थे, नेशनल यूनिफिकेशन की, नेशनल सेंटिमेंट्स को इकट्ठा कर रहे थे for promoting, promoting state power and achieving political domination over Europe. क्यों कर रहे थे तो वो मैं समझाता हूं। देखो क्या हो रहा है, पहले ऐसा होता था कि ये एक पूरा का पूरा रीजन है, इस रीजन में यहां एक एम्परर, यहां एक एम्परर, यहां एक एम्परर, एरिस्टोक्रेटिक क्लासेस हुआ करती थी, सब अपना अपना रूल कर रहे थे। ठीक है, अब वहां पे क्या देखने को मिला कि जब नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स यहां की जनता के अंदर इमर्ज हुए, जैसे फ्रांस है मान लो, तो रेवोल्यूशन आएगा, फ्रांस में रेवोल्यूशन आया तो यहां की जो मोनार्की थी, ठीक है, यहां की जो मोनार्की थी उसको हटा दिया गया और लोगों ने रिपब्लिक बना लिया। अब वही खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, when France sneezes rest of the Europe catches cold. तो उसके चलते क्या है, दूसरे जो एम्परर्स थे वो वैसे ही घबराने लगते थे। कहानी समझना अच्छे से। अब क्या हो रहा है,
और फिर जब जो लिबरल रेवोल्यूशन हुआ 1848 का, जो कि कंट्रोल कर लिया गया था कंजर्वेटिव्स के द्वारा, लेकिन कंजर्वेटिव्स को एक चीज समझ आ गई थी जो मैंने आपको लास्ट में बताया पिछले वीडियो में, क्या कि कंजर्वेटिव्स को एक चीज समझ में आ गई थी कि ज्यादा समय तक हम ये जो साइकिल ऑफ रेवोल्यूशन और रिप्रेशन है उसे रोक नहीं पाएंगे, हमें, आ, हमें क्या करना पड़ेगा, एक तरह से कंसेशंस ग्रांट करना पड़ेगा रेवोल्यूशनरीज को, लिबरल नेशनलिस्ट नहीं मानेंगे। तब क्या है, तब दिमाग दौड़ाया कंजर्वेटिव्स ने कि क्यों ना, जैसे कोई कंजर्वेटिव है, यहां का कोई एक क्राउन है मान लो, ठीक है, तो वो कंजर्वेटिव क्या बोलेगा, क्यों ना मैं खुद बोलूं कि ये पूरा एरिया एक नेशन स्टेट होना चाहिए, ठीक है, अलग अलग एम्परर्स की जरूरत नहीं है। तो क्या होगा, लोग मेरी बात मानेंगे, मतलब लोग तो मुझे सिर पे बैठा लेंगे फिर क्या, अरे राजा खुद नेशन स्टेट की बात कर रहा है, ठीक है, और उसे क्या मिल जाएगा, स्टेट पावर मिलेगा, पॉलिटिकल डोमिनेंस मिलेगा यूरोप पे कि हाँ कि मेरा इतना बड़ा एम्पायर है या फिर मेरा इतना बड़ा नेशन स्टेट है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की रहेगी, मैं अपनी जगह बैठा रहूंगा, लोग भी खुश मैं भी खुश, और वो जो टेंशन है कि कब रेवोल्यूशन हो जाए वो भी खत्म हो जाएगा। आगे समझ में? तो ये क्रक्स है, ये क्रक्स है इस टॉपिक का। मेकिंग ऑफ जर्मनी जो है, तो जर्मनी का यूनिफिकेशन हम पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले समझ लो कि थीम कैसे चेंज हो गई है। 1848 के, अ, जो, अ, एज ऑफ रेवोल्यूशन थी, उस एज ऑफ रेवोल्यूशन के बाद स्टोरी कैसे आगे बढ़ रही है कि अब यूरोप में जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स हैं, अब यूरोप में जो नेशनलिज्म है ना, तो वो अपना एसोसिएशन सिर्फ डेमोक्रेसी और रेवोल्यूशन तक नहीं रख रहा है। इनफैक्ट क्या हो रहा है, जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स हैं उन नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स को अब उन नेशनल, नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स का, अ, एक तरह से उन नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स पे लोगों को मोबिलाइज अब खुद कंजर्वेटिव्स कर रहे हैं, ताकि वो स्टेट पावर को गेन कर सके, अपनी पॉलिटिकल डोमिनेंस एस्टैब्लिश कर सके यूरोप में। वो वेरी सिंपल टॉपिक, ठीक है। I hope आपको सीधा कनेक्ट कर पा रहे हो आप मेरी बात के साथ में मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि जर्मनी में क्या हुआ। देखो तो जर्मनी में क्या हुआ, थोड़ा सा बैकग्राउंड फिर कनेक्ट करें तो जो लिबरल मिडिल क्लास का रेवोल्यूशन था वो क्या हो गया, उन्होंने प्रयास किया कि जो अलग-अलग रीजन है उसको यूनाइट कर लिया जाए, राजा को जो है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से लिमिट कर दिया जाए, ये प्रयास किया था ऑल जर्मन नेशनल असेंबली ने, ठीक है। तो they tried to unite different regions of German confederation into a nation state governed by the elected parliament, ठीक है। They tried to do this, outcome क्या निकला, वो फेल हो गए थे ना। तो दिस लिबरल इनिशिएटिव, तो जो 1848 का लिबरल इनिशिएटिव था जर्मन यूनिफिकेशन का, वो एक तरह से फेल्ड अटेम्प्ट रहा। तो the liberal initiative of nation building was however repressed by the combined forces of monarchy, ठीक है, monarchy and the military supported by the large land owners called junkers. अब देखो ऑब्जेक्टिव टाइप में पता है यही एक मजेदार चीज भी हो जाती है और यही एक सरदर्द भी हो जाता है कि क्वेश्चन हर कहीं से भी आ सकता है, ठीक है, किसी भी जगह से आ सकता है। तो अब जंकर्स क्या है ध्यान रखना, जंकर्स लार्ज लैंड ओनर्स जो थे ना उनके लिए वर्ड यूज किया जाता है, जर्मन वर्ड, क्लियर है। तो यहां पे क्या बताया गया कि जो ऑल जर्मन नेशनल असेंबली का अटेम्प्ट था 1848 में कि जर्मनी को एक नेशन स्टेट बना दिया जाए, एक इलेक्टेड पार्लियामेंट हो, तो आउटकम क्या निकला था कि वो जो लिबरल इनिशिएटिव था वो एक तरह से फेल हो जाता है। फेल क्यों होता है? क्योंकि जो लिबरल्स का प्रयास था उसे सप्रेस किया गया किसके द्वारा, मोनार्की के द्वारा। कौन था मोनार्क? मोनार्क कौन था ध्यान रखना, कंफ्यूज होते हो उसमें।
Frederick Wilhelm four, Frederick Wilhelm four, ठीक है, तो फ्रेडरिक विल्हेम फोर जो था वो मोनार्क था, ठीक, इस चीज को ध्यान रखना। उसने सप्रेस किया with the help of military and large land owners. तो इन इन तीनों तीनों ग्रुप्स ने मिलकर क्या है 1848 का रिवॉल्ट सप्रेस कर दिया था। अब क्या होता है, अब सवाल यह आता है कि सर जब वो सप्रेस हो गया मूवमेंट तो अब बस लिबरल्स की हवा निकल गई, ठीक है। तो अब जैसे देखेंगे लिबरल नेशनलिस्ट जो थे उनकी हवा निकल गई, फिर जर्मनी कैसे यूनिफाई होता है? तो कहानी वही है कि अब क्या है, अब कंजर्वेटिव्स खुद जर्मन यूनिफिकेशन की बात करेंगे, ठीक है। तो तो यहां पे वो जो लिखा है ना army the architect of nation, जो सवाल पूछा गया Germany can the army be the architect of nation, तो आर्मी किसके हुक्म पे काम करेगी? राजा के। तो राजा बोलेगा कि भैया देश को यूनाइट करते हैं, एक नेशन स्टेट बनाते हैं, और उसी के चलते क्या है कि कंजर्वेटिव फोर्सेस जो है अब नेशन स्टेट का काम करेगी, नेशन स्टेट के फॉर्मेशन का कारण मैंने आपको बता दिया, क्योंकि उन्हें अपनी पॉलिटिकल डोमिनेंस स्टैब्लिश करना है, स्टेट पावर अक्वायर करना है, उन्हें यह देखना है कि लोग मुझे कुर्सी पे से उठा के फेंके, इससे पहले मैं क्या अपनी कुर्सी को बांट लूं थोड़ा सा लोगों के साथ, सिंपल कहानी, ठीक है। तो क्या होता है देखिए यहां पे, तो after the failed attempt of liberals Prussia took on the leadership of the movement for national unification. तो मैंने आपको बताया था कि जर्मन कॉन्फेडरेशंस थी अलग अलग, तो उस आज जो आप जर्मनी देख रहे हो उसमें प्रूशिया नो डाउट एक बड़ा एम्पायर था, छोटे छोटे जर्मन स्टेट्स थे, ठीक है। अब लेकिन क्या है, वो जर्मनी नहीं था, वो तो इस तरह से क्या है एम्पायर्स में फैला हुआ था, प्रूशियन एम्पायर, दूसरे जर्मन कॉन्फेडरेशंस, जर्मन स्टेट्स। तो अब उसको पूरा एक जर्मनी कैसे बनाया जाएगा? तो या तो लोग बना दें, लोगों ने प्रयास किया, लोग फेल हो गए थे। तो जो फेल्ड अटेम्प्ट था ना लिबरल्स का, उसके बाद में क्या होता है, प्रूशियन एम्पायर जो है, तो प्रूशिया जो है, प्रूशिया के जो लीडर्स थे जैसे फ्रेडरिक विल्हेम फोर जो था ना, उसने तो क्या कर दिया था, नेशन स्टेट को बनाना, पार्लियामेंट को बनाना कैंसिल कर दिया था, ऑल जर्मन नेशनल असेंबली को सप्रेस कर दिया था। लेकिन उसकी डेथ हो जाती है, अच्छे से समझना, उसकी डेथ हो जाती कब, 61 में, 1861 में। मैं आपको कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूं, समझो। तो ये फ्रेडरिक विलियम फोर कौन था, ये वो इंसान था जिसने मूवमेंट को सप्रेस किया था, लिबरल रेवोल्यूशन को। अब इसकी डेथ हो जाएगी, इसके बाद में पावर किसके पास आ जाएगी, प्रूशियन एम्पायर की, विलियम वन के पास में। तो विलियम वन जो है, विलियम वन थोड़ा चालाक इंसान था। विलियम वन ने क्या सोचा कि वही लोग उठा के फेंके कुर्सी पे से, इससे पहले मैं क्या अपनी कुर्सी लोगों के साथ शेयर कर लूं। तो विलियम वन ने क्या बोला कि नेशन स्टेट बनना चाहिए। तो प्रूशिया जो है, प्रूशिया टुक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, took the leadership for the movement of national unification. कैसे करेगा प्रूशिया? तो प्रूशिया के जो राजा थे विलियम वन, तो राजा तो राजा होता है, राजा ने बोल दिया कि करो भाई यूनिफाई, ठीक है। तो जो आर्मी की बात की जा रही है ना, तो उस समय चीफ मिनिस्टर कौन था, ऑटो वॉन बिस्मार्क, ठीक है। तो जो प्रूशिया का चीफ मिनिस्टर था ऑटो वॉन बिस्मार्क, ठीक है, he is considered as the architect of the unification of Germany, ठीक है। तो was the architect of the process carried out with the help of Prussian army and bureaucracy. तो प्रूशियन आर्मी, प्रूशियन ब्यूरोक्रेसी की मदद से ऑटो वॉन बिस्मार्क ने जिम्मा लिया क्या कि जो आज आप जर्मनी देख रहे हो तो उसमें एक प्रूशियन एम्पायर था और दूसरे दूसरे जो स्टेट्स थे, ठीक है, तो उन दूसरे दूसरे स्टेट से जो रीजन जर्मन यूनिफिकेशन का पार्ट हो सकता है, जिसे हम जर्मनी कह सकते हैं, उन सबको क्या करना है, एक साथ यूनिफाई करना है। और इस चीज की जिम्मेदारी किसने उठाई, ऑटो वॉन बिस्मार्क ने, ठीक है, वहां की मोनार्की ने। तो वो जिम्मेदारी उठा के उन्होंने फिर यूनिफिकेशन का काम चालू किया। अब क्या है, वही फेविकोल के डब्बे ले लेके नहीं दौड़ेंगे कि चिपका लेते हैं, ठीक है, वाई With the help of wars, ठीक है, with the help of wars they unified the Germany. तो उन्होंने लड़ाइयों का सहारा लिया। तो 3 वॉर्स ओवर 7 ईयर। एक चीज मैं बताता हूं कि यूनिफिकेशन कब से स्टार्ट हुआ, 66 से, ठीक है। तो 66 से यूनिफिकेशन जैसे स्टार्ट हो गया था, 66 64 यहां से लड़ना चालू कर दिया था, ठीक है। तो 3 wars over 7 years with Austria, Denmark and France, ठीक है। अ, तो 3 wars over 7 years with Austria, Denmark and France ended in Prussian victory, Prussian victory and completed the process of unification. इस चीज को भी थोड़ा सा ऑब्जर्व करो। यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप ये देखोगे ना तो ये प्रूशियन एम्पायर था, अब यहाँ लड़ाइयां लड़ी जाएगी। तो 66 64 से इनफैक्ट क्या हो रहा है, 64 से 60, अ, 1864 से ऐसे मान के चलो 1864 से, मैं वही कह रहा हूं डेट्स में कंफ्यूज मत होना, dates are just for reference, ये सारी डेट्स नहीं पूछी जाती, लेकिन फिर भी एक आइडिया रहना चाहिए। तो इस टाइम पीरियड में 7 सालों तक क्या किया गया, 7 सालों तक जैसे अगर आप देखेंगे तो 3 लड़ाइयां लड़ी गई, ठीक है। तो, अ, over the year, year of 7 years, ठीक है, 3 wars were fought with whom, Prussia, Denmark, ठीक है, और रशिया। अ, मतलब प्रूशिया तो लड़ रहा था, तो डेनमार्क, फ्रांस और रशिया इनके साथ लड़ाई लड़ी गई और ये टेरिटरी छुड़ा छुड़ा के, जैसे अब क्या है, ये फ्रांस से इधर की टेरिटरी छुड़ा ली, डेनमार्क से इधर की टेरिटरी छुड़ा ली, रशिया से इधर की टेरिटरी, और इस तरह से क्या है जर्मन यूनिफिकेशन जो होता है वो कंप्लीट होता है। और आप ये जो जर्मनी देख रहे हो ये जर्मनी बनता है, ठीक है, ये जर्मनी बनता है। खैर अभी तो क्या है, आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ोगे तो वर्ल्ड वॉर के टाइम पे जर्मनी का नक्शा फिर बदलता है। तो आज जो आप जर्मनी देख रहे हो उसमें तो बहुत चेंजेस आए, बाकी हम अगर यहां समझे, ठीक है, यहां समझे तो हमें क्लियर हो गया कि हाँ कैसे जर्मनी बनता है, ठीक है, हाउ जर्मनी वाज मेड। तो मेकिंग ऑफ जर्मनी में इतनी चीजें समझ में आई है कि लिबरल रेवोल्यूशन फेल हुआ, लेकिन फिर क्या है उसको फेल करने वाले जो कंजर्वेटिव्स थे उन्होंने खुद क्या करी, जिम्मेदारी ली कि हम क्या, हमें क्या करना चाहिए, यूनिफाई करवाना चाहिए जर्मनी को, ठीक है। तो under the leadership of Otto von Bismarck, chief minister Otto von Bismarck के अंडर में 7 सालों तक 3 लड़ाइयां लड़ी गई, ठीक है, और लड़ाइयां अंत होते होते यह तय हो गया कि हाँ प्रूशिया जीत गया, प्रूशिया जीत गया। तो इन जनवरी 1871 the Prussian king William one, ठीक है, तो ये ओटो वॉन बिस्मार्क है और विलियम वन जो है, ध्यान रखना फ्रेडरिक विल्हेम फोर जो है वो गंदा वाला राजा था, फ्रेडरिक, अ, मतलब फ्रेडरिक विलियम वो विल्हेम फोर जो था वो गंदा वाला था, और विलियम वन जो है, विलियम वन अच्छा वाला था, इसने यूनिफिकेशन का काम किया। तो Kaiser William one was proclaimed as the emperor of Germany. अब जर्मनी अब बना है, पहले तो प्रूशिया था ना, तो इसके कह सकते हैं कि लीडरशिप में, लीडरशिप इन द सेंस कि, अ, when he was on throne, ठीक है, तो जब William one was on throne उस टाइम पीरियड में क्या है, जो, अ, जर्मन यूनिफिकेशन कंप्लीट होता है। क्लियर है, बधाई हो। अब देखो क्या बियर्ड वियर्ड की स्टाइल उनकी मजेदार है, आजकल के लोग क्या स्टाइल रखेंगे, उस समय के लोगों को देखो, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके बाद में आगे क्या होता है, आगे देखो तो आगे वही हो रहा है कि यहाँ पे जो proclamation of German empire in the hall of mirror of Versailles, तो अल्टीमेटली प्रोक्लेम कर दिया जाता है कि आज से जर्मनी क्या है, यूनिफाइड जर्मनी है, ठीक है। जर्मन एम्परर
विलियम वन होंगे। He was held as the emperor at Versailles, ठीक है, हॉल ऑफ मिरर्स में। अब क्या होता है, अब देखो यहाँ पे एक चीज समझना आपको अच्छे से कि यूनिफिकेशन हो गया जर्मनी का, बधाई हो। अब क्या हो रहा है, यूनिफिकेशन, और देखो एक देश बना लेना कि हाँ यहां से यहां तक इंडिया है, और वो देश के लोग जब ये मानने लगे कि यहां से यहां तक इंडिया और हम सब इंडियंस है, वो दो अलग अलग चीजें होती है। तो यहाँ पे जर्मन यूनिफिकेशन कंप्लीट हो गया था, उन्होंने लड़ भिड़ के क्या टेरिटरीज छुड़ा लिए, लेकिन लोगों के अंदर सेंटिमेंट्स लाना जरूरी है ना, तो वो दो अलग अलग चीजें रहती है। तो यहाँ क्या किया गया, जैसे आप देखोगे तो ये पूरा जो जर्मनी बनेगा, ठीक है, मतलब ये जो पूरा जर्मन स्टेट बना, नेशन स्टेट बना ना, तो उसमें नो डाउट डोमिनेट कौन करेगा, प्रूशिया। तो प्रूशियन डोमिनेंस थी। तो the nation building process in Germany had demonstrated the dominance of Prussian state power. तो Prussian state power जो है, ठीक है, तो Prussian state power जो था डोमिनेट करता था in the formation of Germany as a nation state. तो पूरा जो जर्मनी बना उसमें इन्फ्लुएंस किसकी ज्यादा रही, प्रूशिया की। तो प्रूशिया की जब इन्फ्लुएंस ज्यादा रही तो जो नया स्टेट बना था, it placed a strong emphasis on modernizing the currency, banking and uh, banking, legal and judicial system in Germany. ठीक है, Prussian measures and practices often became a model for the rest of the Germany. तो जैसा जैसा प्रूशिया था उसी तरह से पूरा का पूरा क्या बनाया गया, जो बाकी पार्ट्स को मर्ज किया गया था जर्मनी के साथ में, वैसा अडॉप्ट किया गया दूसरे पार्ट्स के द्वारा भी, कि जैसा प्रूशिया था, जैसा प्रूशिया बनेगा वैसा पूरा पूरा जर्मनी बनेगा। क्लियर है? तो स्लोली एंड ग्रेजुअली क्या है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि मॉडर्नाइजेशन जो था वो आया पूरी तरह से, लिबरल आइडियाज भी कहीं ना कहीं इनकॉर्पोरेट हो गए जब आप क्या कर रहे हैं, जब आप मॉडर्नाइज कर रहे हो करेंसी को, बैंकिंग को, लीगल को, जुडिशियल सिस्टम को। क्लियर है? तो ये प्यारी सी कहानी थी। जर्मनी जो है वो यूनिफाई हो गया, बधाई हो। ठीक है, वो सभी बच्चे जो जर्मनी से देख रहे हैं वीडियो को, अब आप मुझे पता है कमेंट सेक्शन में लिखोगे yes I am watching from Germany, पता है ना मुझे। क्लियर? तो this was the story about making of Germany. I hope you enjoyed it, आपको सारी चीजें समझ में आई है। तो देखो यहाँ क्या केस चल रहा है, अब हमारी थीम किधर शिफ्ट हो गई है कि कंजर्वेटिव्स जो है वो खुद यूनिफिकेशन का काम कर रहे हैं। ये जर्मनी एक एग्जाम्पल है, इटली दूसरा एग्जाम्पल है। तो इटालियन यूनिफिकेशन जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम इटली को यूनिफाई करवाएंगे, आजाद करवाएंगे। जी हाँ, हम इटालियन यूनिफिकेशन, इटली यूनिफाइड, ये जो टॉपिक है आपका, इसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, समझने वाले हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने जर्मनी को यूनिफाई करवाया था, बधाई हो। तो अब देखो जर्मनी, जर्मन यूनिफिकेशन जो था ना, तो उसमें एक्स फैक्टर क्या था, हमने ये देखा था कि उस जर्मनी के यूनिफिकेशन में कंजर्वेटिव्स ने खुद आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। मतलब कंजर्वेटिव्स जो थे, जो मोनार्क था, उस मोनार्क ने बोला कि नहीं, देश यूनिफाइड होना चाहिए, ठीक है। और वैसा ही एक केस आपको कहां देखने को मिलेगा, इटालियन यूनिफिकेशन में, इटली यूनिफाइड इस टॉपिक में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां पे भी क्या होगा कि इटली का जो रूलिंग क्लास है, जो मोनार्क है, वो ये जिम्मेदारी उठाएंगे कि देश क्या हो, एक नेशन स्टेट में कन्वर्ट हो, ऐसे पैचवर्क में ना रहे कि एक टुकड़ा इनके पास है, एक टुकड़ा इनके पास है, एक टुकड़ा हमारे पास में। क्लियर हुआ? तो चलिए समझते हैं क्या कहानी है। तो Italy to Had a long history of political fragmentation. अगर आप इटली को भी देखोगे तो इटली का भी क्या इतिहास रहा है कि एक बहुत पॉलिटिकली फ्रेगमेंटेड टेरिटरी रही है। पॉलिटिकली फ्रेगमेंटेड टेरिटरी कैसे रही है, तो ये चीज समझना। देखो क्वेश्चन जो है मल्टीपल सेट में बनाए जा सकते हैं, मैं आपको बार-बार वही चीज दोहराता हूं कि क्वेश्चन बहरूपिया होता है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। कंसेप्ट पकड़ के चलोगे तो क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, फिर डरने वाली बात नहीं है। तो अब एक चीज ये है कि बताइए कि यूनिफिकेशन के पहले क्या सिचुएशन थी इटली की, ठीक है, तो वो ध्यान रखना है आपको क्या कि during the middle of nineteen century, ठीक है, during the middle of nineteen century Italy was divided into seven states, ठीक है, तो सात स्टेट्स में बटा हुआ था ये, तो इस तरह से क्या है, सात स्टेट्स में फैला हुआ था, of which only one Sardinia Piedmont was ruled by the Italian princely houses. मतलब बोलते हैं ना जो वारिस था सही मायने में, तो इटालियन प्रिंसली हाउसेस जो थे विक्टर इमैनुअल टू के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो ये सात पार्ट्स में से सिर्फ आप क्या देखोगे, ये हो गया पेडिमोंट और ये हो गया सार्देनिया। तो सार्देनिया पेडिमोंट वाला रीजन जो था ना, सिर्फ यही किसके पास में था, इटालियन प्रिंसली हाउस के पास में था। तो इटालियन प्रिंसली हाउस के पास सिर्फ इतनी टेरिटरी थी, बाकी का जो इटली है वो किसके पास था, तो बाकी का इटली उधार पे था। मतलब कहीं पे बॉर्बन किंग रूल कर रहे हैं, कहीं पे पोप रूल कर रहा है, कहीं पे ऑस्ट्रिया हैम्बर्ग हैब्सबर्ग एम्पायर के बारे में पढ़ा हमने, तो वो ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर जो है वो ऊपर की तरफ नॉर्थ में रूल कर रहा है। तो इस तरह से क्या है, पॉलिटिकली फ्रेगमेंटेड हिस्ट्री जो लिखा है ना यहाँ पे, तो इटली की भी अपनी क्या रही है, पॉलिटिकली फ्रेगमेंटेड हिस्ट्री रही है कि अलग अलग जगह पे अलग अलग रूलर्स रूल कर रहे हैं। जो इटालियन प्रिंसली हाउस है उनके पास सिर्फ क्या है, सार्दिनिया पेडिमोंट पे कंट्रोल है अपना। क्लियर है। अब देखो क्या है, तो यहां पे वही बताया कि north was under the Austrian Habsburg empire. तो ये जो नॉर्थ की बात कर रहे हैं, लोम्बार्डे, वेनेटे, अगर आपको ध्यान हो तो मैंने making of nationalism in Europe में बताया भी था क्या कि ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर ऐसे दिखने में बहुत बड़ा एम्पायर है, लेकिन उसका जो अल्पाइन रीजन है तो वहां पे लोग जर्मन लैंग्वेज बोल रहे हैं, ठीक है। लोम्बार्डे वेनेटे वाली जो प्रोविंसेस है यहाँ पे लोग क्या बोल रहे हैं, इटालियन लैंग्वेज बोल रहे हैं, क्योंकि वो इटली का पार्ट है, लेकिन किसके अंडर में था, ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर में था, ठीक है। तो यहां पे इटली की अगर हम बात करें तो इटली भी कुछ इसी तरह से फैला हुआ है पूरा, क्या कि सार्दिनिया पेडिमोंट पे प्रिंसली हाउस का रूल, नॉर्थ जो है ध्यान रखना ये जो नॉर्थ वाला पार्ट है, इस नॉर्थ वाले पार्ट में किसका रूल है, ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर का। The centre was ruled by pope, तो पेपल स्टेट कहा जाता था सेंटर को, मतलब पोप जो है ना क्रिश्चियंस के जैसे हम देखें तो धर्मगुरु, ठीक है, तो उनका क्या मान, मतलब उनका जो कंट्रोल था वो कहां पे था, सेंटर में था। तो सेंट्रल इटली जो है वो किसके अंडर में था, पोप के अंडर में, पेपल स्टेट हो गया ये। फिर साउथ में आओगे तो the southern region were under the domination of Bourbon kings of Spain, France वाले नहीं है, ठीक है। तो बर्बन किंग्स ऑफ स्पेन की अगर हम बात करें तो जो किंगडम ऑफ बोथ सिसिलीज जो है, ठीक है, तो यहाँ पे नेपाल भी है, ये यहाँ पे सिसिली है, तो किंगडम ऑफ बोथ सिसिलीज जो है ये कहां पे है, ये साउथ वाला पार्ट किसके अंडर में था, बर्बन किंग ऑफ
स्पेन, ठीक है, तो स्पेन के राजा जो थे तो उन्होंने अपना यहाँ पे दबदबा जमा के रखा था। क्लियर हो गया? इनफैक्ट आप देखोगे तो यहाँ पे देश जैसा कुछ था भी नहीं। क्यों? क्योंकि इवन द इटालियन लैंग्वेज, ठीक है, इटली जो है तो कहीं ना कहीं लैंग्वेज जो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है नेशन स्टेट्स को जोड़े रखने में। क्लियर है? लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, even the Italian language had not acquired one common form, ठीक है, and still had many regional and local variations. तो हर रीजन में अलग अलग तरह की इटालियन लैंग्वेज बोली जाती थी। एक कॉमन इटालियन लैंग्वेज जो आज आप देख रहे हैं वैसी लैंग्वेज भी नहीं थी। Middle of, mid of nineteen century की बात करें, 1850 के आसपास की बात करें, ठीक है, बड़ी बुरी स्थिति है सर, जर्मनी से ज्यादा खराब स्थिति है यहाँ तो। फिर यूनिफाई कैसे होगा? यूनिफाई तो होगा, कैसे होगा वो समझते हैं। देखो तो यूनिफिकेशन ऐसा नहीं कि बस 1850 के बाद में आंख मलते मलते राजा उठा और राजा ने बोला चलो यूनिफाई करते हैं। प्रयास पहले से किए जा रहे थे। अब थोड़ा रिकॉल करो, देखो मैं तो बताऊंगा आपको, लेकिन उसके पहले अगर आप कनेक्ट कर पा रहे हो तो क्या है, लाइक मतलब cherry on the cake type से हो गया ये। क्या कि आप कनेक्ट कर पा रहे हो। मैंने आपको बताया था कि एक रेवोल्यूशनरी थे, इटालियन रेवोल्यूशनरी, जिनका काम यही था, जिनका मानना क्या था, God had intended nations to be the natural unit of mankind, और उसी के चलते इटली जो है वो पैचवर्क ऑफ डिफरेंट एम्पायर्स नहीं रह सकता, इटली एक यूनिफाइड इटली होना चाहिए। कौन था वो रेवोल्यूशनरी बताइए? तो वो रेवोल्यूशनरी गुजिपी मजीनी, ध्यान आया? तो इटालियन यूनिफिकेशन की अगर हम बात करें तो इटली यूनिफाई कैसे हुआ? तो 1830s के टाइम पीरियड में जैसे आप देखोगे तो जब सीक्रेट सोसाइटीज बनाई जा रही थी, जब कंजर्वेटिव ऑर्डर कहीं ना कहीं पावर में था, तो उस टाइम पीरियड में क्या है कि Giuseppe Mazzini had sought to put together a coherent program for a unified Italian republic, ठीक है। तो गुजिपी मजीनी ने प्रयास किया कि एक यूनिफाइड इटालियन रिपब्लिक हो, नेशन स्टेट हो, डेमोक्रेसी हो, बट ही फेल्ड, ठीक है। और वी कैन से कि फेल नहीं हुए वो, क्यों? क्योंकि उन्होंने नींव रखी थी ना इटालियन यूनिफिकेशन के लिए। हम ये कह सकते हैं उन्होंने नींव रखी लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए। This is the right words, ठीक है। तो this are the right words. तो उस तरह से हम कह सकते हैं क्या कि उन्होंने प्रयास किया। He also had formed a secret society called Young Italy. कहां बनाया था यंग इटली, किस शहर में, ये आपको मैंने बताया उस रेवोल्यूशनरी वाले वीडियो लेक्चर में। कमेंट सेक्शन में उस शहर का नाम बताएंगे आप, ठीक है। तो he also formed secret society Young Italy for the dissemination of his goal, ठीक है, ताकि तो उनका जो सपना था ना कि एक यूनिफाइड इटली बने, उस चीज को पूरा करने के लिए उन्होंने यंग इटली एक सीक्रेट सोसाइटी भी बनाई, लेकिन ही वाज नॉट सक्सेसफुल, ठीक है, ही वाज नॉट सक्सेसफुल। तो the failure of revolutionary uprisings, तो रेवोल्यूशनरीज ने जो प्रयास किए 1831 में, 1848 में जो प्रयास किए, ठीक है, जब जो एज ऑफ रेवोल्यूशन था तो उस समय पे भी कोशिश की गई थी कि यूनिफाई किया जाए इटली को, लेकिन जो फेलियर हाथ लगी रेवोल्यूशनरीज के, और कह सकते हैं कि जो सक्सेस ना मिल पाई रेवोल्यूशनरीज को, ठीक है, meant that the mantle now fell on the Sardinia Piedmont under its ruler King Victor Emmanuel II to unify the Italian states through war. तो रेवोल्यूशनरीज ने मतलब कह सकते हैं अपने एंड पे अपना प्रयास कर लिया, लेकिन उनके हाथ सक्सेस नहीं लगी। तो अब जो जिम्मा था ना, जो पूरा का पूरा मेंटल था किस चीज का कि भैया देश को यूनिफाई करो, कब करोगे, ठीक है, तो the mantle shifted on the shoulders of Victor Emmanuel two. वही वाली बात है, जैसे उधर भी क्या हमने देखा था कि
विलियम वन के ऊपर जिम्मेदारी आई थी कि जर्मनी को यूनिफाई करवाया जाए, लेकिन राजा तो राजा होते हैं, उनने किसको बोल दिया, चलो ओटो वॉन बिस्मार्क काम पे लग जाओ। तो उसी तरह से क्या है कि विक्टर इमानुएल टू के ऊपर जिम्मेदारी आई, तो विक्टर इमानुएल टू ने क्या किया, नो डाउट क्रेडिट ये ले जाएंगे पूरा, विक्टर इमानुएल टू राजा बनेंगे, राज तिलक इनका ही होगा, लेकिन विक्टर इमानुएल टू जो है, तो विक्टर इमानुएल टू ने क्या किया, विक्टर इमानुएल टू ने यूनिफिकेशन को स्टार्ट किया, ठीक है। तो जो अलग अलग पैचवर्क था, अलग अलग सात स्टेट्स थे, जिनमें से सिर्फ सार्डिनिया पेडिमोंट जो है वो विक्टर इमानुएल टू के पास था। नॉर्थ छुड़वाना है, सेंटर छुड़वाना है, साउथ छुड़वाना है, ठीक है, तो वो कैसे होगा, ठीक है, तो हाउ एंड वाई, ठीक है। सवाल ये भी कि क्यों करे विक्टर इमानुएल, बढ़िया लड़ना, हार गए तो मार, देखो आप क्या है, दो पॉसिबिलिटी होती है जब आप लड़ने जाओगे, ठीक है, आप ऑप्शन यही थे ना कि यूनिफिकेशन कैसे करवाएंगे, थ्रू वॉर। आप लड़ने जाओगे तो पता लगा आपको पिटाई लग गई, ठीक है, तो क्या है जितना है हो सकता है सार्डिनिया पेडिमोंट भी छुड़ा ले अपने से, फिर कहां जाएंगे, समुद्र में रहने से तो रहे, ठीक। तो सवाल ये आता है कि क्यों विक्टर इमानुएल यूनिफाई करवाएगा इटली को और कैसे करवाएगा, तो कैसे करवाएगा उसका जवाब मैं देता हूं, Unification of Italy with the help of Cavour and Garibaldi, ठीक है। तो ये कौन है, करण अर्जुन है, किसके है ये, करण अर्जुन है विक्टर इमानुएल टू के। तो विक्टर इमानुएल टू क्या करता है, कैवियोर की मदद लेता है, ठीक है, गैरीबाल्डी, तो चीफ मिनिस्टर कैवियोर की मदद ली जाएगी, गैरीबाल्डी की मदद ली जाएगी, और उनकी मदद से क्या होगा, यूनिफिकेशन होगा। ये भी पढ़ेंगे, दो मिनट रुको, ठीक। अब सवाल ये कि क्यों करवाएगा विक्टर इमानुएल टू यूनिफिकेशन, ठीक है, सवाल ये भी है कि क्यों करवाए, हार गया तो, ठीक है। तो वाई का कारण क्या है, देखो कि in the eyes of ruling elites of this region a unified Italy offered them the possibility of economic development and political dominance. जैसा जर्मनी के केस में था, राजा को समझ में आ रहा था कि क्या है कि मैं यूनिफाई करवाऊंगा तो मुझे लेजिटिमेसी भी मिलेगी कि यार हमारे राजा ने राष्ट्र बनवाया है, नहीं तो रेवोल्यूशनरी तो आज नहीं तो कल कर ही लेंगे यूनिफाई, ठीक है। तो उन्होंने सोचा कि मैं यूनिफाई करवाऊंगा तो राजा भी बना रहूंगा, ठीक है, मुझे इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेंगे। तो जो रूलिंग क्लास थी उसे समझ में आ रहा था कि टुकड़े टुकड़े में जीने से अच्छा क्या है कि एक यूनिफाइड बड़ी सी टेरिटरी पर रहो, साम्राज्य बड़ा रहेगा, ज्यादा प्रॉस्पेरिटी आएगी, पॉलिटिकल डोमिनेंस मिलेगी, ठीक है। तो उन्होंने बोला क्या है कि इस बार, अब की बार एक तरह से क्या कह सकते हैं कि इटली पार, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि इटली को पूरा क्या कर देना है, यूनिफाई करवाना ही करवाना है। तो इसके चलते क्या है, विक्टर इमानुएल ने जिम्मेदारी ली। जिम्मेदारी ली क्या, उन्होंने जिम्मेदारी पास ऑन करी किसको, तो जैसे हम देखते हैं कैवियोर जो है, तो Cavour was the key chief minister of Italy, ठीक है। तो कैवियोर का क्या कंट्रीब्यूशन रहा इटालियन यूनिफिकेशन में, वो समझो, क्लियर। तो the chief minister Cavour who led the movement to unify region of Italy was neither a revolutionary nor a democrat. ये चीज अच्छे से समझ लेना कि हम क्या देख रहे हैं कि रेवोल्यूशनरीज प्रयास करते थे, जैसे Giuseppe Mazzini was a revolutionary, उन्होंने प्रयास किया कि एक नेशन स्टेट बने, ठीक है, God had intended nations to be natural unit of mankind. तो उस तरह से क्या है कि रेवोल्यूशनरीज पहले से चाह रहे थे, लेकिन अब बात करें ना कैवियोर की, तो कैवियोर कोई रेवोल्यूशनरी नहीं थे, neither he was a democrat, मतलब कि डेमोक्रेसी में विश्वास रखते थे, नेशन स्टेट हो, नेशनलिज्म हो, ये वो सारी चीजें। उन्हें तो बस कि राजा ने बोला है मैं चीफ मिनिस्टर हूं, राजा मतलब राजा का वचन ही शासन है, ठीक है। तो उसके चलते क्या उन्होंने बोला कि चलो यूनिफाई करवाएंगे। अब यूनिफाई कैसे कराएंगे, तो वेरी टैक्टफुली, ठीक है। तो इन Many other wealthy and educated, uh, like many other and wealthy educated members of Italian elite, he spoke French much better than he did Italian. ठीक है, तो इटालियन लैंग्वेज से कोई लेना देना नहीं था, इटली से कोई लेना देना नहीं था। इनफैक्ट आप क्या देखोगे, मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था सबसे पहले कि जितने भी एरिस्टोक्रेट्स थे ना, अब ये रूलिंग क्लास के ही आदमी है, तो एरिस्टोक्रेट्स जो थे तो वो किस लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, फ्रेंच का, ध्यान रखना, ठीक है। तो like many other wealthy and educated member of Italian elite, elite मतलब वो एरिस्टोक्रेट्स हो गए, तो जैसे सारे एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे उन्हीं की तरह क्या है, फ्रेंच ज्यादा बेहतर बोलते थे ये, ठीक है, फ्रेंच लैंग्वेज बोलते थे और फ्रांस के साथ में कनेक्शन भी बहुत अच्छे थे, ठीक है, तो खुफिया संबंध थे किसके साथ में, फ्रांस के साथ में। तो through a tactful diplomatic alliance with France engineered by Cavour, ठीक है, Sardinia Piedmont succeeded in defeating the Austrian forces in 1859। तो यहां से आप देखोगे तो 1859 पहला प्रयास, 1858 से प्रयास किया जाता है, 1859 में पहला शॉट जो लगाया जाता है तो वो पहला शॉट कहां लगता है, सार्दिनिया पेडिमोंट, मतलब सार्दिनिया पेडिमोंट के बाजू में जो रीजन है ना, ये ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर में जो था नॉर्थ वाला हिस्सा, ध्यान आ रहा है, तो ये नॉर्थ वाले हिस्से को क्या है, आजादी दिलवा देता है। कौन, तो नॉर्थ वाले हिस्से को आजादी मिलती है किसके, किससे आजादी मिलती है, ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर से आजादी मिलती है। दिलाता कौन है, कैवियोर आजादी दिलाता है। तो बधाई हो, नॉर्थ इटली जो है, तो नॉर्थ इटली, सार्दिनिया पेडिमोंट, आप बोलेंगे कि चलो भाई अपना एरिया बढ़ गया है, कितना बढ़ गया, विक्टर इमैनुअल टू ने देखा कि प्रोग्रेस हुई है कुछ, ठीक है, विक्टर इमैनुअल टू ने देखा कि इटली में प्रोग्रेस हुई है कि हम हमने नॉर्थ जीत लिया है, ठीक है, बढ़िया है, बधाई हो, कैवियोर ने अपना काम निपटा दिया। फिर क्या है, तो अब ये तो क्या है कि कैवियोर जो था तो with the help of Sardinia Piedmont, मतलब जो प्रिंसली हाउस की जो आर्मी थी उसकी मदद से, फ्रांस की मदद से, क्योंकि फ्रांस के साथ संबंध अच्छे थे, उठना बैठना था फ्रांस के साथ, ठीक है, तो फ्रांस की मदद से क्या कर लिया उन्होंने, नॉर्थ को आजाद करवा लिया ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर से, ठीक। अब क्या है, अब बारी आती है कि गुजिपी गैरीबाल्डी, देखो कंफ्यूज मत होना, गुजिपी मजीनी अलग रेवोल्यूशनरी थे, गुजिपी गैरीबाल्डी भी क्या थे, एक कह सकते हैं कि एक सोल्जर थे, सोल्जर कहेंगे कि लीडर ऑफ सोल्जर्स कहेंगे, जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने एक तरह से लीड किया इटालियन यूनिफिकेशन को इन दी सदर्न पार्ट, ठीक है, सदर्न पार्ट में इटालियन यूनिफिकेशन को लीड किया। तो a large number of armed volunteers under the leadership of Giuseppe Garibaldi fought for the unification of southern part of Italy. तो इटली का जो साउथ वाला हिस्सा है उसको आजाद करवाने के लिए क्या है, बहुत सारे सोल्जर्स लड़े। किसके साथ लड़े, किसके लिए लड़े, तो under under the leadership of under the leadership of Garibaldi. Garibaldi की लीडरशिप के अंडर में क्या होता है, साउथ में जो पीजेंट्स थे ना वो सोल्जर बन के लड़े। क्यों? क्योंकि वही वाला बात है, नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स मूव किए जा रहे थे, ठीक है, तो पीजेंट्स लड़े यहाँ पे। तो इन 1860, अब 1860 आते आते क्या होता है, They marched into South Italy and the kingdom of Two Sicilies and succeeded in winning, uh, in winning the support of local peasants in order to drive out the Spanish rulers. यहाँ पे कौन था, थोड़ा रिकॉल करो, मैंने क्या बताया था कि साउथ में जो किंगडम ऑफ टू सिसिलीज है, which was ruled by earlier, which was ruled by the Bourbon kings of Spain. तो स्पेनिश रूलर्स यहाँ पे रूल कर रहे थे।
अब क्या है, नॉर्थ जीत लिया अपन ने, ठीक है, नॉर्थ जीत लिया, सार्दिनिया पिडिमोंट अपना है, ठीक है। आप बोलोगे सर सेंटर का क्या हो रहा है, सेंटर की तो बात ही नहीं कर रहा है कोई, तो सेंटर में रूल कौन कर रहा था, देखो ध्यान रखना, नॉर्थ जीत लिया है, ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर जो है उससे आजादी दिलवा दी है। सेंटर जो है, तो सेंटर वाला जो पार्ट है ना हमारा, ये मतलब ये नॉर्थ तो अपना हो गया, चलो बधाई हो। सेंटर वाला पार्ट जो है, तो सेंटर वाला पार्ट पे कौन है, पोप है। तो पोप ने क्या देखा कि इधर पिटाई हुई है बहुत ज्यादा भयंकर तरीके से, किसकी, ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर की, ठीक है, वो छूट दे गए। तो उसके चलते क्या है कि धीरे से क्या होगा, 1870s आते आते खुद पोप जो है ना, तो पोप, पोप क्या करेगा, या तो लड़ लो या तो क्विट कर दो। तो पोप ने बोला कि भैया मैं नहीं लड़ रहा हूं, ठीक है, मुझे डर लग रहा है। तो आ, मतलब विद ड्यू रिस्पेक्ट, सुनो मेरी बात, ठीक है, अगर ऐसा लग रहा है तो विद ड्यू रिस्पेक्ट बता रहा हूं मैं, मतलब एक just a funny way of saying the things, ठीक है। तो उसमें हम क्या देखते हैं कि पैपल स्टेट जो था, तो पोप जो थे तो वो क्या करते हैं, सरेंडर कर देते हैं, ठीक है। पोप जो है वो सरेंडर कर देते हैं, किसके आगे, पोप जो है वो सरेंडर कर देते हैं जो इटालियन फोर्सेस थी। तो अब वो इटालियन फोर्सेस, जो इटालियन फोर्सेस क्या करती है, साउथ बचा है बस, कि सेंटर भी अपना हो गया अब तो, अब बचा क्या है, तो पोप ने कैलकुलेट कर लिया था कि यार लड़ने से कोई फायदा नहीं है, क्लियर। तो अब बचा क्या है, सेंटर बचा है। तो सेंटर जो बता था, सेंटर में स्पेनिश रूलर्स थे, तो गैरीबाल्डी के सपोर्ट से क्या है कि पीजेंट्स का, और मतलब गैरीबाल्डी के लीडरशिप में पीजेंट्स वगैरह का सपोर्ट लेके स्पेनिश रूलर्स जो थे उन्हें भी भगा दिया यहां से। अब क्या है, पूरा इटली अपना। तो अब इस तरह से क्या हो गया, इटली यूनिफाइड, ठीक है, तो मिशन कंप्लीटेड। इस तरह से इटालियन यूनिफिकेशन कंप्लीट होता है। 1861 आते आते क्या है, विक्टर इमैनुअल टू जो है, तो Victor Emmanuel two was proclaimed king of united Italy. तो विक्टर इमैनुअल टू को क्या है, राज तिलक कर दिया, राज तिलक हो गया, नाच गाना बजाना, ठीक है कि हाँ बढ़िया है हमारा राजा आ गया। तो अब देखो क्या है, अभी यूनिफिकेशन हुआ है, ठीक है, अभी यूनिफिकेशन हुआ है, तो यूनिफिकेशन और मेकिंग, ठीक है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली आएगा यहाँ पे, सॉरी, ठीक है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली और मेकिंग ऑफ इटली, ठीक है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली और मेकिंग ऑफ इटली दो अलग अलग चीजें होती है। आपने यहाँ पे क्या कर दिया कि ऑस्ट्रिया को भगा दिया नॉर्थ से, जो स्पेनिश रूलर्स थे उनको भगा दिया साउथ से, सेंटर पोप जो थे तो वो खुद आपके साथ मर्ज हो गए, सार्दिनिया पीडीमोंट अपना ही था, बताओ मिठाई, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद क्या है कि लोगों को भी तो जोड़ना जरूरी है, लोग जुड़े हुए थे क्या, नहीं जुड़े हुए थे, उस चीज को दर्शाया गया देखो यहाँ पे। तो जो सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी थी, ठीक है, कॉमननेस जो था, बिलोंगिंगनेस जो था, वो बहुत कम था। तो much of the Italian population among whom rates of illiteracy were very high, ठीक है, मतलब इलिटरेट पॉपुलेशन थी ना, remained blissfully unaware of liberal nationalist ideology. तो उन्हें गवर्नमेंट बाय कंसेंट क्या होता है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स क्या होता है, उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। They were unaware of these liberal nationalist ideas, भोले थे बेचारे, ठीक है, भोले थे, इतने भोले थे तो क्या हुआ देखो, तो the peasant masses who had supported Garibaldi, तो जो साउथ में गैरीबाल्डी के सपोर्ट में स्पेनिश रूलर्स को भगाने के लिए लड़ रहे थे ना, तो उन्होंने कभी, they have never heard of the word Italia. Italia मतलब क्या है, the Italian word for Italy.
तो उन्होंने कभी इटली का नाम ही नहीं सुना था, उन्हें पता ही नहीं था हम क्यों लड़ रहे हैं। इनफैक्ट जब ये नारे लगाए जाते थे, क्या ला तालिया, ला तालिया मतलब क्या है, हमारा देश, जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता, तो वैसे ही उन्होंने ला तालिया मतलब इटली जो है, हमारा इटली। तो जब ये नारे लगाए जाते थे उन्हें ऐसा लगता था कि ला तालिया वॉज विक्टर इमैनुअल्स वाइफ, ठीक है। तो लोग इतने मतलब कह सकते हैं भोले थे कि उन्हें ऐसा लगता था कि ला तालिया कौन है, विक्टर इमैनुअल की वाइफ है, और विक्टर इमैनुअल सोचते थे ऐसी कौन सी मेरी वाइफ आ गई मुझे नहीं पता है। तो सेंस ऑफ अवेयरनेस जो था ना वो बहुत कम था, और उसी चीज को यहाँ पे दर्शाया गया बस कि लोग क्या थे, लोग ये थे कि लीडरशिप अच्छी थी गैरीबाल्डी की, कैवियोर की, उसके चलते लड़ लिए और इटली को यूनिफाई करवा लिया, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी इटालियन यूनिफिकेशन को लेकर। इटालियन यूनिफिकेशन भी कंप्लीट हुआ, बधाई हो।
अब हम नेक्स्ट Video में क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट Video में हम ब्रिटेन का जो केस है, टॉपिक क्या दिया, स्ट्रेंज केस ऑफ ब्रिटेन। ऐसा क्या स्ट्रेंज है उसमें, तो वो आपको नेक्स्ट Video में ही पता चलेगा। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम पढ़ेंगे the strange case of Britain. अब सबसे पहला सवाल जो आता है कि ब्रिटेन के यूनिफिकेशन का केस जो है उसे स्ट्रेंज क्यों कह रहा है, ठीक है, उसका जवाब मिलेगा आपको। अब देखिए, हमने पिछले वीडियोस में जर्मनी को यूनिफाई करवा दिया, बढ़िया बधाई हो, ठीक है। हमने उसी तरह से इटली को आजादी दिलवा दी, इटली को यूनिफाई करवा दिया, वहां भी बधाई हो। अब बारी आती है ब्रिटेन की, तो एक ही शॉट में सबको आजाद करवाते चलते, सबको यूनिफाई करवाते चलते हैं। पर जो दिक्कत है वो दिक्कत क्या है कि ब्रिटेन के यूनिफिकेशन में या फिर मेकिंग ऑफ ब्रिटेन की अगर हम बात करें तो उस केस को स्ट्रेंज क्यों कहा जा रहा है। देखो, तो स्ट्रेंज इसलिए कहा जा रहा है, तो in the in Britain the formation of nation state was not the result of a sudden upheaval or a revolution. This is the point which you are required to understand. ठीक है, बहुत अच्छे से समझो क्या कि ब्रिटेन का जब यूनिफिकेशन हुआ है ना, तो उस केस में क्या है, उस केस में बहुत बड़े रेवोल्यूशन की जरूरत नहीं पड़ी है। जैसा हमने कहां देखा था, फ्रांस की बात कर लो, जैसा हमने जर्मनी के केस में देखा, जैसे हमने ग्री, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के केस में देखा, जैसा हमने बेल्जियम के केस में देखा, जितने भी देशों में आपने देखा कि rise of nationalism के बाद में नेशन स्टेट्स बने हैं ना, वहां क्या करना पड़ा है, लड़ना पड़ा है, ठीक है। सडन अपहीवल मतलब सडन अपहीवल यानी क्या है, रेवोल्यूशन। तो ये चीज समझना, रेवोल्यूशन में और मूवमेंट में यही डिफरेंस होता है। जैसे हम इंडियन नेशनल मूवमेंट कहते हैं और फ्रेंच रेवोल्यूशन कहते हैं, पता है क्या डिफरेंस है? रेवोल्यूशन का मतलब यह है कि क्रांति, बस क्या हो रहा था, रात में सब सोए थे, सुबह उठे बोला क्रांति, तो क्रांति, ठीक है। लेकिन मूवमेंट में क्या होता है कि चीजें ग्रेजुअली डेवलप होती है, ग्रेजुअली डेवलप होती है। तो हम कह सकते हैं कि जी यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन का जो केस था ना, तो वो क्या है, movement of unification of Britain होगा, ठीक है। वहां पे कोई सडन अपहीवल नहीं आया, जैसा आपने जर्मनी के केस में देखा कि लड़ाई लड़ना पड़ी, जैसा आपने इटली के केस में देखा लड़ाई लड़ना पड़ी, फ्रांस के केस में देखा रेवोल्यूशन हुआ, ठीक है। तो उन चीजों से अलग रहा है कौन, ब्रिटेन। उन सर्कमस्टेंसेस से अलग सर्कमस्टेंसेस में यूनिफिकेशन हुआ ब्रिटेन का। तो it was the result of a long drawn out process, ठीक है। तो ब्रिटेन का जो यूनिफिकेशन है वो एक लॉन्ग ड्रॉन आउट प्रोसेस के थ्रू हुआ है, सडन कुछ नहीं था यहाँ पे। क्लियर हो गया? तो अब देखो क्या है, the primary identities of people who inhabited the British Isles were ethnic ones. तो इनफैक्ट अगर हम बात करें तो ब्रिटेन जैसा कुछ था भी नहीं, ठीक है, ब्रिटेन जैसा या फिर जो आज हम ब्रिटेन देखते हैं, यूनाइटेड किंगडम जिसे कहते हैं, ठीक है। अब इसमें आपको बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे कि सर ब्रिटेन क्या है, यूनाइटेड किंगडम क्या है, ठीक है, ब्रिटिश आइल्स क्या है, यहाँ ब्रिटिश आइल्स लिखा है, ब्रिटिश आइल्स मतलब क्या, सारे ब्रिटेन के जो आइलैंड है आसपास के उनको भी जोड़ दिया जाता है। तो इनमें डिफरेंस क्या है वो भी समझाऊँगा। बाकी अगर हम बात करें तो ब्रिटेन जैसा कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता था। क्या एग्जिस्ट करता था? तो ट्राइब्स रहते थे, ठीक है, वो ट्राइब्स ने फिर पूरा वर्ल्ड रूल कर लिया, बताओ, ठीक। तो यहाँ पे अगर हम जैसे देखें तो the primary identity of the people who inhabited British Isles were ethnic ones, ठीक है, तो अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स रहते थे। जैसे इंग्लिश एथनिक ग्रुप था, इंग्लिश जो है तो आज हम लैंग्वेज के नाम से जानते हैं, इंग्लिश कल्चर के नाम से जानते हैं, तो वो क्या है, वो इंग्लिश जो है ना, तो एक एथनिक ग्रुप जो ब्रिटिश आइल्स में रहते हैं। ब्रिटिश आइल्स अगर मैं आपको समझाऊं तो ये मान के चलो कि ये जो पूरी टेरिटरी है, ठीक है, इसको पूरे को आप क्या कहोगे, ब्रिटिश आइल्स कहोगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये ब्रिटिश आइल्स है, ठीक। तो ब्रिटिश आइल्स में इस तरह से आपको ये पूरा का पूरा जितने भी टेरिटरी मैंने यहाँ पे दिखाया है, किधर गया, ठीक है, ये जो पूरे के पूरे आइलैंड्स है ये ब्रिटिश आइल्स कहलाते हैं। तो इस पूरे के पूरे ब्रिटिश आइल्स में क्या रहता था, अलग अलग एथनिक ग्रुप। तो इंग्लिश रहते थे कहां पे, इंग्लैंड में, तो इंग्लैंड इंग्लिश ये वाला, ठीक है। तो यहां कौन से एथनिक ग्रुप रहेंगे, इंग्लिश, ठीक। ये चीजें कनेक्ट करते चलना। तो यहां पे कौन से रहेंगे, इंग्लिश एथनिक ग्रुप रहते थे। क्लियर हुआ, इंग्लिश एथनिक ग्रुप। फिर वही बात करें किस चीज की, वेल्श, ठीक है। तो वेल्श मतलब क्या है, तो जो वेल्स वाला रीजन है ना, तो यहाँ पे जो एथनिक ग्रुप रहेंगे उन्हें क्या कहेंगे, वेल्श कहेंगे। तो यहाँ पे वेल्श एथनिक ग्रुप रहता था। उसी की तरह क्या जैसे देखोगे तो स्कॉट, स्कॉट मतलब क्या है कि ये जो स्कॉटलैंड वाला रीजन है, यहाँ पे कौन रहेंगे, स्कॉट्स रहेंगे, ठीक है। यहाँ जो लोग रहते थे उन्हें स्कॉट्स कहा जाता था। एथनिक ग्रुप मतलब एथनिक आपने चैप्टर 1 सिविक्स में भी पढ़ा है, यानी कि शेयर्ड कल्चर के बेसिस पे जब आप ग्रुप बना देते हो, तो स्कॉटलैंड में स्कॉट्स रहते हैं, ठीक है, वेल्स में वेल्श रहते थे, इंग्लैंड में इंग्लिश रहते थे। उसी तरह से आयरलैंड जो है, ये पूरा आयरलैंड वाला जो आइलैंड है, यहाँ पे आयरिश लोग रहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे कौन रहता था, आयरिश, ठीक है, तो आयरिश यहाँ रहते थे। क्लियर हो गया। तो इस तरह से क्या है, अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स जो है, तो उन अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स से आ, कह सकते हैं कि आज जो आप ब्रिटेन देख रहे हो वो मिलके बना है। तो इनफैक्ट जब ब्रिटेन था नहीं तो वहां क्या था, ऐसे एथनिक ग्रुप्स रहा करते थे। क्लियर हो गया। तो the English nation steadily grew in wealth, importance and power. It was able to extend its influence over the other nations of the island. अब क्या हो रहा है, ये जो अलग-अलग एथनिक ग्रुप आप देख रहे हो इस आइलैंड में, अच्छे से समझना, ये अलग-अलग एथनिक ग्रुप जो आप देख रहे हो, इंग्लैंड में इंग्लिश है, ठीक है, यहाँ वेल्स है, यहाँ पे क्या है स्कॉट्स है, यहाँ आयरिश है, अलग-अलग एथनिक ग्रुप जो रह रहे हैं ना, तो इनमें डोमिनेट कौन कर गया, इनमें डोमिनेट कर गया इंग्लैंड, ठीक है। इंग्लैंड मतलब एरिया जो था वो डोमिनेट कर गया, और यहाँ रहने वाले जो लोग थे, जो एथनिक ग्रुप था इंग्लिश एथनिक ग्रुप, वो डोमिनेट कर गया। क्यों डोमिनेट कर गया? तो इनका डोमिनेट करने के पीछे का कारण समझाऊं मैं आपको। कारण बहुत सिंपल सा था कि इन लोगों के पास क्या मिला, इन लोगों के पास आया बम्पर पैसा, खजाना मिल गया था, खजाना नहीं, यहाँ हुआ था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, मैनचेस्टर, लिवरपूल, ठीक है। तो इन सिटीज में क्या है, जैसे आप देखोगे तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, ठीक है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया और उस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के चलते आप क्या देखते हो कि बहुत ज्यादा मर्चेंट्स वगैरह, ट्रेडर्स वगैरह ग्रो करते हैं, उनके पास पैसा आता है, उनके पास पैसा आता है तो आप देखोगे डेमोक्रेसी भी आएगी उस पैसे के पीछे पीछे, लिबरलिज्म यहां डेवलप हुआ, ठीक है। तो इन सारी चीजों के चलते, इन सारी चीजों के चलते क्या है कि इंग्लिश एथनिक ग्रुप क्या है, मेजोरिटी में आ गए, मेजोरिटी में इन द सेंस कि फाइनेंशियली और पॉलिटिकली इकोनॉमिकली पावर उनके पास आ गई, उस चीज की मेजोरिटी आ गई उनके पास, ठीक है। तो अब उससे क्या होगा कि वो जो आजू बाजू के दूसरे ब्रिटिश आइल्स के पार्ट है ना, उन पे दबदबा बनाएंगे। अभी बच्चों को जब ये पूरा टॉपिक पढ़ लेते हैं ना, तो एक डाउट जो रह जाता सभी को कॉमन, वो ये रहता है कि सर ये वेल्स का क्या हुआ, मतलब वेल्स कैसे जुड़ा। तो मैं एक चीज बता देता हूं कि ये वेल्स की अगर हम बात करें तो 13 14 सेंचुरी बहुत पुराने समय में ही इनकॉर्पोरेट हो गया था इंग्लैंड के साथ में। तो वेल्स और इंग्लैंड तो क्या है, कहने को वेल्स है यहाँ, बाकी वेल्स और इंग्लैंड सब जुड़े जुड़े हैं, ठीक है। तो वेल्स बहुत पहले इनकॉर्पोरेट हो गया था, जो यूनियन बनेगी ना अभी यूनाइटेड किंगडम, तो यूनाइटेड किंगडम जो बनती है तो उस यूनाइटेड किंगडम में सबसे पहले वेल्स ही इंटीग्रेट हो गया था, बहुत पहले। क्लियर हुआ? तो अब देखो क्या है, अब जो आपके मन में एक डाउट रहता है ना कि सर वो ब्रिटेन क्या होता है, यूनाइटेड किंगडम क्या होता है, क्या डिफरेंस है, ब्रिटिश आइल्स क्या है, तो मैंने आपको एक चीज तो समझा दी है, सबको एक साथ लेंगे अगर हम तो क्या हो जाएगा, ब्रिटिश आइल्स हो जाएगा, ठीक है। सबको अगर एक साथ लेंगे तो ब्रिटिश आइल्स हो जाएगा, यही है ना ब्रिटिश आइल्स। क्लियर हुआ? तो हाँ किधर गया ब्रिटिश, एक और एल आएगा, ठीक है, तो आई एस, ये ब्रिटिश आइल्स हो गया, ठीक, ब्रिटिश आइल्स हो गया। सबको अगर एक साथ मिला देते हैं तो फिर क्या है, फिर अगर आप देखोगे स्कॉटलैंड, मतलब ये स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, इन्हें मिलाओगे सिर्फ, ठीक है, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, इन्हें अगर मिलाओगे ना सिर्फ, तो इन्हें मिलाने पे क्या मिलेगा आपको, इन्हें मिलाने पे आपको मिलेगा ग्रेट ब्रिटेन। तो यहां पे आपको क्या मिल गया, ग्रेट ब्रिटेन मिल गया, ये ग्रेट ब्रिटेन बन गया आपका। अब क्या होता है कि इस यूनियन में एक और को अगर जोड़ दिया जाए, ये नदर्न आयरलैंड को, तो इनिशियली तो पूरा आयरलैंड जुड़ा था, लेकिन फिर क्या है, आयरलैंड स्प्लिट हो जाता नॉर्थ और साउथ में, ठीक है। तो आज के समय में आप जैसे देखोगे तो नदर्न आयरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, ध्यान रखना मेरी बात को, ठीक है, इतनी टेरिटरी को अगर आप मिलाते हो तो क्या बनता है, तो बनता है आपका यूनाइटेड किंगडम। तो यूनाइटेड किंगडम किसे कहते हैं हम, कि यूनाइटेड किंगडम में Scotland, Northern Ireland, England, Wales, ये सब मिलके यूनाइटेड किंगडम बनता है। ग्रेट ब्रिटेन में नॉर्दर्न आयरलैंड को हटा दो तो ग्रेट ब्रिटेन रहता है, ठीक है, और सबको एक साथ मिला दोगे तो ब्रिटिश आइल्स कहलाता है, वो ब्रिटिश आइल्स कहलाता है। ये कहानी है, ठीक है, ये ध्यान रखना थोड़ा सा। अब अगर हम बात करें कि ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन कैसा बना, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम कैसे बना, तो वो हम समझते हैं। देखो तो यूनाइटेड किंगडम में मैंने आपको क्या बताया कि एक तो इंग्लैंड है, तो इंग्लिश पार्लियामेंट है, एक्ट ऑफ यूनियन के थ्रू क्या आ जाएगा, स्कॉटलैंड आ जाएगा, मतलब ये United Kingdom of Great Britain बन गया है। और पूरा यूनाइटेड किंगडम कब बनेगा, जब उसमें आयरलैंड भी जोड़ लिया जाता है। तो ये सब मिलके क्या हो जाएगा, सब मिलके इक्वल टू क्या हो जाएगा, यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा। अब समझना कैसे, ठीक है, तो इंग्लिश पार्लियामेंट की अगर बात करें तो इंग्लिश पार्लियामेंट आप वहाँ पे भी क्या आज आप आज भी देख रहे हो तो मोनार्की है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। ठीक है, तो इंग्लिश पार्लियामेंट में पावर, पार्लियामेंट मतलब इंग्लिश पार्लियामेंट के पास पावर कैसे आई, कहाँ से, राजा महाराजा से उन्होंने पावर कैसे ली? तो वही वाली बात है कि ये क्या है, स्ट्रेंज केस है, यहाँ ज्यादा खून खराबा नहीं हुआ, सडन अपहीवल नहीं हुआ। तो यहाँ पे क्या होता है, the parliament seize power from monarchy in 1688 at the end of protectorate conflict. मतलब प्रोटेक्टरेट कॉन्फ्लिक्ट क्या है, तो पार्लियामेंट और, अ, पार्लियामेंट के अगेंस्ट में राजा, ठीक है, तो मोनार्क और पार्लियामेंट के बीच में कंफ्लिक्ट की पावर किसके पास रहना चाहिए, और उस कंफ्लिक्ट में पार्लियामेंट जीतती है। पार्लियामेंट क्यों जीतती है, मैंने बताया कि जो ब्रिटेन है ना, तो ब्रिटेन ने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का जो फ्रूट था उसका बहुत एडवांटेज उठाया। ब्रिटेन की मिडिल क्लास जो है बहुत पावरफुल थी, इंग्लैंड की मिडिल क्लास जो थी बहुत पावरफुल थी, तो उन्होंने राजा के ऊपर प्रेशर बनाया, प्यार से कह रहे हैं कुर्सी पे से उतर जाओ नहीं तो हम पटक देंगे, ठीक है। तो उसके चलते क्या है कि राजा ने खुद पावर दे दी, ठीक है, राजा ने खुद पावर दे दी। तो, आ, अंडर दी प्रोटेक्टरेट कॉन्फ्लिक्ट आप क्या देखोगे कि ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है, इंग्लिश पार्लियामेंट जो है, इंग्लिश पार्लियामेंट ने मोनार्की से पावर अपने पास ले ली, ठीक है। तो इंग्लैंड तो क्या हो गया, एक तरह से आप देखोगे तो लिबरल डेमोक्रेटिक आइडियाज के चलते इंडिपेंडेंट हो गया, आजाद हो गया। फिर क्या होता है, फिर अब इंग्लिश पार्लियामेंट जो है ना तो अपने आप को एक्सपेंड करती है, वेल्स तो था ही उनके साथ, अब वो कहां जाएँगे, स्कॉटलैंड गए, ठीक है। तो एक्ट ऑफ यूनियन 1707 ध्यान रखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के चलते क्या होता है कि जो ब्रिट-, अ, इंग्लैंड था ना, इंग्लैंड क्या करता है, स्कॉटलैंड को अपने साथ जोड़ लेता है। तो वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड जुड़ के क्या बनेंगे, ग्रेट ब्रिटेन बनेंगे। तो according to the act of union 1707 क्या बना, 1707 के हिसाब से United Kingdom of Great Britain. तो ग्रेट ब्रिटेन पे फोकस करना। तो between England and Scotland the act of union of 1707 was signed that resulted in the formation of United Kingdom of Great Britain, ठीक है। England was able to impose its influence on Scotland, और इसके चलते क्या हो रहा है कि अब जब स्कॉटलैंड को मर्ज कर लिया ना, तो अब इंग्लैंड क्या करेगा, स्कॉटलैंड के ऊपर अपनी इन्फ्लुएंस को जमाएगा, ठीक है। तो इंग्लैंड क्या करेगा, England was able to impose its influence on Scotland. The British parliament was henceforth dominated by its English member. फिर क्या हो रहा है कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है, तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में डोमिनेट कौन करने लगे अब, तो इंग्लिश मेंबर्स जो है, क्योंकि इंग्लैंड डोमिनेट कर रहा है तो इंग्लिश मेंबर्स जो है ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी डोमिनेट कर रहे हैं कि नो डाउट स्कॉटलैंड उससे जुड़ा हुआ है। अब क्या हो रहा है, स्कॉटलैंड का जो मर्जर हुआ ना, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, पीसफुल मर्जर दिख रहा है, लेकिन उसका इंपैक्ट क्या था पता है, तो इंपैक्ट भी समझ लो। तो जो, अ, इंपैक्ट, ये अभी समझाऊँगा मैं आपको इंपैक्ट क्या हुआ। तो यहाँ पे जैसे अगर आप समझेंगे किधर गया, हाँ, तो impact of the act of union 1707, the growth of British identity meant that Scotland's distinctive culture and political institution were systematically suppressed, ठीक है। तो जब क्या होता है, स्कॉटलैंड और इंग्लैंड मर्ज हो गया, तो उसके चलते अब डोमिनेशन किसका रहेगा, इंग्लैंड के लोगों का रहेगा, पैसे वाले थे, इन्फ्लुएंशियल थे, पॉलिटिकली इकोनॉमिकली पावरफुल थे। तो स्कॉटलैंड का जो पॉलिटिकल कल्चर था, ठीक है, वहाँ के जो इंस्टीट्यूशंस थे उनको सिस्टमेटिकली क्या किया गया, सप्रेस किया गया। The Catholic clans that inhabited the Scottish Highlands suffered terrible repression whenever, uh, where, where, whenever they attempted to assert their independence, ठीक है। अब क्या होता था कि अगर आप समझेंगे तो क्या हुआ मर्जर के टाइम पीरियड में? मर्जर के टाइम पीरियड में अगर जैसे हम देखें तो स्कॉटलैंड और इंग्लैंड जुड़ गया, तो जो स्कॉटिश हाईलैंड के कुछ कैथोलिक्स थे, ठीक है, वो क्या करते थे, वो अपोज करते थे किस चीज को, इस मर्जर को, एक्ट ऑफ यूनियन सेवनटीन जीरो, सेवनटीन जीरो, सेवनटीन जीरो सेवन को क्या करते थे, वो अपोज करते थे। लेकिन जो कैथोलिक्स यहां अपोज करते थे इस मर्जर को, उन कैथोलिक्स के रिवॉल्ट को, उन कैथोलिक्स की डिमांड को भी सप्रेस कर दिया जाता था। कैथोलिक्स वाला एंगल क्या है सर, अब समझो कैथोलिक्स वाला एंगल। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, समझना होगा आपको। आप क्या है, सिलेबस रिड्यूस हो जाता तो आज ही चीजें छूट जाती है। अगर पूरा सिलेबस आप पढ़ते ना तो आपको कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट बहुत अच्छी तरह से आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड में समझाता मैं कहा सिविक्स के चैप्टर थ्री में, जो अब सिलेबस में नहीं है, लेकिन समझो अभी भी क्या हो रहा है कि अगर क्रिश्चियनिटी की बात करें हम, ठीक है, तो क्रिश्चियनिटी की अगर हम बात करें तो क्रिश्चियनिटी में क्या होता है, सेक्ट होते हैं। सेक्ट जैसे क्या होता है कि आप देखेंगे श्वेतांबर, दिगंबर, जैन होते हैं, ठीक है। तो जैनिज्म में हमने क्या देखा, जैनिज्म एक रिलीजन है, श्वेतांबर हो गया, दिगंबर हो गए। मुस्लिम, अगर इस्लाम की बात करें तो सिया, सुन्नी, अलग अलग क्या है, एक ही धर्म के लोग हैं लेकिन वो अलग अलग मान्यताओं में विश्वास रखते हैं। तो वैसे ही क्या है, क्रिश्चियनिटी में आप देखोगे तो जो ओल्ड ट्रेडिशनल क्रिश्चियनिटी है उसमें क्या हो जाएगा, उसमें कैथोलिक्स आ जाएंगे, ठीक है, कैथोलिक्स आ जाएंगे। और यहां अगर आप बात करोगे तो प्रोटेस्टेंट आ जाएंगे, ठीक है, प्रोटेस्टेंट आ जाएंगे। तो इस तरह से क्रिश्चियनिटी के अंदर कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट दो अलग अलग सेक्ट है, दो अलग अलग पंथ है, ठीक है, पंथ कहेंगे इसे हम। अब क्या हो रहा है, तो आप जैसे देखोगे तो इंग्लैंड जो है ना, इंग्लैंड में कौन डोमिनेट कर रहा पता है, इंग्लैंड में डोमिनेट करते हैं प्रोटेस्टेंट्स, ठीक है। तो और स्कॉटलैंड में कौन थे, स्कॉटलैंड में जैसे अगर आप देखोगे तो कैथोलिक्स थे। अब क्या होता है, तो ये कैथोलिक्स नहीं चाहते थे कि प्रोटेस्टेंट डोमिनेटेड इंग्लैंड और स्कॉटलैंड का मर्जर हो एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के चलते, लेकिन क्या है, मर्जर हो गया। तो जो स्कॉटिश हाईलैंड में जो कैथोलिक्स रहते थे उन्होंने इस चीज को प्रोटेस्ट किया, but their protest was suppressed. तो I am explaining you what were the impacts of act of union of 1707। 1707 जो हमने एक्ट ऑफ यूनियन देखा, यहाँ पे कहां गया, इधर आएगा अभी, ठीक है। तो 1707 का जो एक्ट ऑफ यूनियन था उसके इंपैक्ट क्या हुए वो चीज समझ में आ रही है आपको, वो चीज कनेक्ट कर पा रहे हो। तो the growth of British identity meant that Scotland's distinctive culture and political institutions which was dominated by Catholics, उसको सप्रेस किया जाएगा। इनफैक्ट जब कैथोलिक क्लैंस जो हुआ करती थी, ये तो अलग अलग एथनिक ग्रुप्स थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने टेरेबल रिप्रेशन को भी सफर किया। जब वो क्या करते थे, वो चाहते थे कि नहीं हमें अलग कर दो, हमें एक्ट ऑफ यूनियन के अकॉर्डिंग साथ में नहीं रहना है। कैथोलिक प्रोटेस्टेंट समझ में आया क्या है, ठीक है। अब देखो क्या, तो the Scottish Highlanders were forbidden to speak their their Gaelic language और वियर देयर नेशनल ड्रेस, ठीक है। तो उनका जो कस्टम था, उनकी जो लैंग्वेज थी, उस चीज को भी सिस्टमेटिकली क्या किया गया, सप्रेस किया गया, ठीक है। तो उन्हें सब, उनकी लैंग्वेज को भी अपहोल्ड नहीं करके रखने दिया जाता था स्कॉटलैंड के लोगों को। Large numbers, large numbers were forcibly driven out of their homeland. और जो लोग ऐसा लगता था कि इन्हें, अब क्योंकि वो एक्ट ऑफ यूनियन के चलते क्या बन गया था, ग्रेट ब्रिटेन बन गया था, इंग्लिश पार्लियामेंट डोमिनेट कर रही थी, तो उसके चलते उन्हें लगता था यहाँ ये इंसान का यहाँ रहना सही नहीं है, तो उनको क्या कर दिया जाता था, देश निकाला दे दिया जाता था। ये समस्याएं हो रही थी। अभी कहां तक पहुंचे हम, तो अगर अभी देखें हम तो अभी हम यहां तक पहुंचे। हमने क्या बना दिया है, United Kingdom of Great Britain. Act of Union 1707 के चलते हमने ग्रेट ब्रिटेन बनाया है, स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड वाला।
अभी आयरलैंड मर्ज नहीं हुआ है, आयरलैंड को भी, आयरलैंड का भी देखेंगे तो स्थिति कुछ इसी तरह से रही है, आयरलैंड को भी यही सेम फेट जो है वो फेस करना पड़ा, ठीक है। तो इनकॉर्पोरेशन ऑफ आयरलैंड की अगर बात करें तो आयरलैंड को कैसे इनकॉर्पोरेट किया गया वो समझाता हूं। उसके पहले देखो समझ लो, इंग्लैंड था, इंग्लैंड में स्कॉटलैंड को मिलाया, स्कॉटलैंड के साथ नदर आयरलैंड मिलता है, तो इनके फ्लैग कुछ इस तरह है रिस्पेक्टिवली, अलग अलग अगर बात की जाए तो इंडिविजुअल लेवल पे, और जब सब मिला दिया जाएगा तो यूनाइटेड किंगडम का फ्लैग इस तरह से बनता है, यूनियन जैक, ठीक है। अभी आगे पढ़ेंगे। तो अब आयरलैंड की अगर बारी समझे हम, आयरलैंड किस तरह से इनकॉर्पोरेट कराया गया, तो it was country deeply divided between Catholics and Protestant. तो अगेन द सेम स्टोरी, क्या हो रहा है कि यहां पे आप देखोगे तो ये अंदर आयरलैंड जो है या आयरलैंड जो है, तो आयरलैंड में भी आपको क्या देखने को मिलेगा, कैथोलिक्स भी है, प्रोटेस्टेंट भी है। अब देखो आयरलैंड की अगर हम बात करें तो आयरलैंड में क्या हो रहा है, आयरलैंड में जैसे अगर आप देखोगे तो ऊपर वाला जो पार्ट है नदर्न आयरलैंड, यहां पे क्या है, प्रोटेस्टेंट है, ठीक है, यहां पे प्रोटेस्टेंट है, और कैथोलिक्स जो है तो कैथोलिक्स कहां पे है, कैथोलिक्स सदर्न वाले पार्ट में है, सदर्न आयरलैंड में है। अब क्या हो रहा है, तो ये जो नदर्न आयरलैंड है जहां पे प्रोटेस्टेंट है, यहां प्रोटेस्टेंट, इंग्लैंड में प्रोटेस्टेंट, ठीक है, तो प्रोटेस्टेंट प्रोटेस्टेंट भाई भाई, तो उसके चलते क्या है कि इंग्लैंड जो है, जो कि डोमिनेटिंग आयरलैंड है यहाँ पे, मतलब डोमिनेटिंग है ब्रिटिश आइल्स में पूरे, तो इंग्लैंड क्या करता है, नदर्न आयरलैंड के प्रोटेस्टेंट्स को सपोर्ट करता है, कैथोलिक्स को वो पसंद नहीं आता है, ठीक है। इंग्लैंड पूरा प्रयास करता है कि आयरलैंड को मर्ज कर लिया जाए, लेकिन जो सदर्न आयरलैंड जो है, ठीक है, जहां पे कैथोलिक्स डोमिनेट कर रहे हैं, वो मर्ज होना नहीं चाहेंगे, ठीक है। तो the English helped the Protestants of Ireland to establish their dominance over largely Catholic country. तो लार्जली एक कैथोलिक कंट्री है, लेकिन उस पूरी की पूरी कैथोलिक कंट्री पे प्रोटेस्टेंट डोमिनेशन स्टैब्लिश कर लें, और ये कब हो पाएगा, जब उनको बैकिंग मिलेगी इंग्लैंड के प्रोटेस्टेंट्स की। तो इंग्लैंड के प्रोटेस्टेंट्स बैकिंग दे रहे थे और वो अपनी डोमिनेशन स्टैब्लिश करने का प्रयास कर रहे थे, ठीक है। तो Catholic revolts against British dominance were suppressed. तो अगर कोई कैथोलिक आवाज उठाता था कि ब्रिटिश गलत कर रहे हैं, मतलब British in the sense England के लोग जो है गलत कर रहे हैं, ग्रेट ब्रिटेन जो बना है उसके लोग गलत कर रहे हैं, तो उनको सप्रेस कर दिया जाता था कैथोलिक्स को, ठीक है। इनफैक्ट क्या होता है कि एक मर्जर भी आपको देखने को मिलेगा कि पूरा का पूरा आयरलैंड जो है मिला लिया जाता है ग्रेट ब्रिटेन के साथ में, ठीक है। उस चीज को अपोज भी किया। तो यहाँ पे वोल्फ टोन की बात आती है, तो revolt led by Wolfe Tone and his United Irishmen in 1798, 1798 में प्रयास किया वोल्फ टोन ने कि क्या हो, आयरलैंड जो है, ठीक है, इस आयरलैंड को आजादी मिल जाए ब्रिटेन से, मतलब ब्रिटेन का जो डोमिनेंस है, ब्रिटेन का जो इन्फ्लुएंस है वो खत्म हो जाए। तो टोन वोल्फ जो है, वोल्फ टोन जो है, सॉरी वोल्फ टोन जो है वो क्या करते हैं, पूरा प्रयास करते हैं, बट ही फेल्ड, ठीक है। तो वो हार जाते हैं और उनकी हार के बाद में क्या होता है, Ireland was forcibly incorporated into the United Kingdom, ठीक है। और आयरलैंड जो था तो पूरा का पूरा आयरलैंड, पहले तो शुरुआत में क्या होता पता है, शुरुआत में पूरा का पूरा जो आयरलैंड था ये फोर्सिबली क्या होता है, ग्रेट ब्रिटेन जो बना था एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के बाद, तो उसमें मिला लिया जाता है और इस तरह से एक यूनाइटेड किंगडम बनाते हैं, ये पूरा यूनाइटेड किंगडम बनाते हैं। फिर बाद में क्या होता है, 1921 के आसपास, 1921 के आसपास ये आयरलैंड जो है ना भाग लेता है, भाग लेता है मतलब ये अलग कर लेता है अपने आप को। तो एक नदर्न आयरलैंड है और एक आयरलैंड है, तो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, आयरलैंड की क्रिकेट टीम यहां से आती है, ठीक है। आप देखोगे तो कुछ प्लेयर्स जो है वो दोनों टीम्स में खेल लेते हैं, आयरलैंड में भी नदर्न आयरलैंड में भी, इस तरह से क्लियर, मतलब नॉर्दर्न आयरलैंड क्योंकि किसका पार्ट है, यूनाइटेड किंगडम का, ब्रिटेन का, इंग्लैंड का पार्ट है, इंग्लैंड से जुड़ा हुआ है ना वो। तो इस तरह से क्या है, बड़ा खिचड़ी सी बनी हुई है, लेकिन मैंने आपको खिचड़ी में दाल अलग, चावल अलग, मूंग दाल अलग, सब कुछ कर दिया है, ठीक है। तो आया ना समझ में क्या कहानी है। तो ग्रेट ब्रिटेन, ब्रिटेन मतलब ग्रेट ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम, ये सारी चीजें आपको मैं उम्मीद करता हूं समझ में आया। और इस तरह से क्या है कि आ, कुछ प्यार से, कुछ फटकार से यहां पे आपको क्या देखने को मिला, ब्रिटेन जो है उसका यूनिफिकेशन हो गया, ठीक है। अब वही वाली बात है, आपने कंट्री बनाया है, लोगों को नहीं बनाया है, मतलब आपको सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी तो लाना पड़ेगी ना। तो उसके लिए क्या होता है, forging a new British nation. तो नया ब्रिटिश नेशन आप लोगों के अंदर सेंस ऑफ आइडेंटिटी कैसे लाओगे, तो a new British nation was forged through the propagation of dominant English culture. तो इंग्लिश कल्चर जो है डोमिनेट करेगा, नो डाउट, दिख ही रहा था कि किस तरह से एग्रेसिवली जो इंग्लिश है वो क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, new British nation was forged through the propagation of dominant English culture. The symbols of New Britain, ठीक है, सिंबल्स ऑफ न्यू ब्रिटेन में क्या आ जाएगा, द ब्रिटिश यूनियन जैक, ठीक है, ब्रिटिश फ्लैग जो यूनियन जैक के नाम से आया। तो देखो स्कॉटलैंड जो मिलाया गया था, ठीक है, उसके बाद आयरलैंड जो मिलाया गया, नॉर्दर्न आयरलैंड आज जो रहेगा, पहले आयरलैंड मिलाया था, इंग्लैंड, तो इन सबके फ्लैग मिला के क्या इस तरह का यूनियन जैक फ्लैग बनाया गया, ठीक है, यूनियन जैक फ्लैग बनाया गया, जिससे क्या लोगों को एक तरह से कह सकते हो आपकी एक साथ कनेक्ट किया जा सके। क्लियर हो गया। तो the British flag Union Jack, the national anthem God save our noble king, ये ध्यान रखना, एक एक चीजें क्या वन मार्क्स में क्वेश्चन यहीं से बन के आता है। तो नेशनल एंथम जो कंपोज किया गया क्या कि God save our noble king, तो ये दिखा, दिखा दर्शाता है कि हाँ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की जो है, तो नेशनल एंथम में वो राजा को बचाने की बात करते हैं, ठीक है। The English language were actively promoted and the older nations survived as only a subordinate partners in this union. तो इंग्लिश डोमिनेट कर गए, इंग्लैंड डोमिनेट कर गया, और जो दूसरे नेशंस थे वो सिर्फ एक डोमिनेट क्या सबॉर्डिनेट पार्टनर की तरह बेचारे बंधे हुए हैं, भाग के जाएंगे भी कहां। लेकिन आज चीजें वैसे नहीं है, आज सब कुछ मतलब एक कह सकते हैं कि इक्वल लेवल पे सब कुछ देखने को मिल रहा है आपको। लेकिन जो यूनिफिकेशन प्रोसेस था वो अपने आप में स्ट्रेंज था, कोई बड़ा सडन कह सकते हैं रेवोल्यूशन नहीं आया, लेकिन ये कहानी रही है। So this was the whole story about the strange strange case of Britain. I hope you enjoyed it. हमारा चैप्टर जो है एक बड़े पड़ाव पर आ गया है, ठीक है, बड़े पड़ाव पर मतलब हमने स्टोरी लाइन पूरी कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे विजुअलाइजिंग द नेशन, मजेदार टॉपिक है, वहां से समझना।
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विजुअलाइजिंग द नेशन। हमारा टॉपिक जो है यहाँ पे स्विच कर गया है, कैसे? तो देखिए जो स्टोरी वाला पार्ट था, मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन से किस तरह से कंट्री यूरोप के अलग अलग कंट्रीज में नेशनलिज्म, rise of nationalism देखने को मिलता है, कहाँ मोनार्की स्टैब्लिश की गई, कहाँ उठा के पटक दी गई, ये सारी चीजें आपने इस चैप्टर में पढ़ चुके हो। तो स्टोरी पार्ट वाला जो काम है हमारा वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। हमने बहुत सारे देशों को आजाद करवा दिया, फ्रांस को आजाद करवाया, ठीक है, making of Germany and Italy में हमने उनका यूनिफिकेशन करवा दिया, ब्रिटेन का केस समझ लिया, तो ये सारी कहानी पढ़ ली, ठीक। अब क्या आई चीज, तो अब हमारे पास में, अब ये देखो, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, चैप्टर समझाते समय भी बताया था, एक बार फिर बताता हूं। देश आजाद करवा लेना, देश को यूनिफाई करवा लेना एक चीज है, और देश के लोगों को देश के सेंटिमेंट्स के साथ जोड़ लेना, मतलब क्या है कि you are creating a nation, you are a nation, ठीक है, आप एक नेशन बन गए, बधाई हो, वो एक अलग चीज है। But you are visualising yourself as a part of that nation, that is another thing, ठीक है। मतलब एक राष्ट्र है और आप उस राष्ट्र से जुड़े होना, ठीक है, आपका जुड़ा होना, आप जुड़ा हुआ फील कर रहे हो, वो एक अलग चीज होती है। तो यहां पे हम वही पढ़ने वाले हैं कि आपने देश बना लिया, लेकिन वो देश के लोग क्या उस देश को विजुअलाइज तो करें, कनेक्ट तो करें, ठीक है। वो कनेक्ट करेंगे कैसे, वही एक सवाल है। तो हम इस वीडियो में वही पढ़ने वाले हैं कि how the nations were visualised, ठीक है। विजुअलाइजिंग द नेशन में हम ये देखने वाले हैं कि ऐसा नहीं होता है कि हम बोलेंगे कि ये जा रहा है देखो फ्रांस, ये उधर से आ रही है जर्मनी, मतलब उधर से आ रहा है जर्मनी, क्लियर हुआ। तो इस तरह से क्या है कि देश आपको कोई इंसान तो है नहीं ना, लेकिन लोग उसको अपने आप अपने आप को उस देश के साथ एसोसिएट कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आइडियाज को एक फॉर्म देना पड़ेगा, ठीक है, आइडियाज को एक फॉर्म देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम सिंपल बात करें तो जैसे क्या होता है कि आप देखते हैं तिरंगा झंडा जब होता है या फिर किसी भी देश का कोई झंडा जब होता है, तो आप वहां पे क्या देखते हैं कि वो देश का नागरिक उस झंडे को देख के क्या करता है, एसोसिएट कर पाता है, कनेक्ट कर पाता है, विजुअलाइज कर पाता है कि यार ये मेरा राष्ट्र है, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है कि किसी भी एक रूरल मतलब रूलर को, किसी भी एक कह सकते हैं कि पर्सनैलिटी को चेहरा देना आसान होता है, क्योंकि उस पर्सनैलिटी का, उस रूरल रूलर का एक क्या होता है, चेहरा होता है, ठीक है। रूरल रूलर ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उसका एक चेहरा होता है अपना। लेकिन जब बात आती है देश की, तो देश को आप कैसे चेहरा दोगे, वही वाली बात है ना, देश घूमते नहीं है, तो देश को आप चेहरा कैसे दोगे, क्लियर हुआ। तो वहां पे क्या बताया गया है, artist in 18th and 19th centuries found a way out by personifying nations, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, हम rise of nationalism in Europe की बात कर रहे हैं, तो यूरोप में अब क्या हो रहा है, 18th 19th सेंचुरी में नेशन स्टेट्स बन रहे हैं, rise of nationalism देखने को मिल रहा है, राष्ट्र तो बन गए, लेकिन अब आर्टिस्ट के सामने एक, मतलब आर्टिस्ट या फिर नेशनलिस्ट जो हुआ करते थे उनके सामने एक चैलेंज था कि हर इंसान जो है कनेक्ट कर पाए उनके देश के साथ। तो यहाँ पे आर्टिस्ट वगैरह जो थे ना, वो देश को क्या देने लगे, एक चेहरा देने लगे। दे स्टार्टेड परसोनिफाइंग, ठीक है। परसोनिफाइंग मतलब क्या है कि आप देश को किसी आ, किसी कह सकते हैं कि किसी इंडिविजुअल, किसी एक पर्सन के साथ एसोसिएट कर दे रहे हैं, ठीक है। नॉट नेसेसरली कि वो पर्सन रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता हो। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, अब हम क्या बात करते हैं, जैसे आपने देखा इंडियन नेशनल मूवमेंट जब चला तो बहुत रिलीजियसली लोगों ने क्या माना कि भारत माता है और हम भारत माता को आजाद करवाएंगे, ठीक है। अब इसको प्रैक्टिकली समझोगे तो भारत माता जैसा कोई हुआ नहीं है हिस्ट्री में कि हम जिन्हें आजाद करवाने के लिए हम लड़े थे ब्रिटिशर्स से, लेकिन वो क्या है कि आपने आपके कंट्री को एक आइडिया दिया है, पर्सोनिफाई कर दिया कि हाँ हमारा भारत जो है वो अतुल्य है, पूज्य है, ठीक है। तो हमने भारत माता के साथ क्या किया, भारत को एसोसिएट कर दिया, क्लियर हुआ। तो उसी तरह से यूरोप में भी क्या करना स्टार्ट कर दिया। यूरोप में जैसे अगर आप देखोगे तो जब नेशन स्टेट्स बन रहे थे, नेशनलिज्म इमर्ज हो रहा था, तो उस टाइम पीरियड में क्या है
एक तरह से पर्सोनिफिकेशन स्टार्ट हुआ नेशंस का। नेशंस को आप एक क्या देने लगे, पर्सन का टैग देने लगे। क्लियर है? तो nations were then portrayed as a female figures. तो नेशंस को एक फीमेल फिगर की तरह पोर्ट्रे किया जा रहा है। जैसे फ्रांस जो है तो फ्रांस को किसकी तरह पोर्ट्रे किया जा रहा है, मैरियन की तरह। अब मैरियन कोई वुमेन एग्जिस्ट नहीं करती थी रियल लाइफ में, लेकिन आपने क्या कर दिया उसके मतलब एक तरह से फ्रांस को एक चेहरा दे दिया, ठीक है, कि हम जैसे भारत माता की बात करते हैं ना, तो भारत माता को चेहरा दे दिया, इसका मतलब क्या है कि आप कनेक्ट कर पाते हो कि हाँ भारत माता मतलब हमारा देश, हमारे देश को रिप्रेजेंट कर रही है वो। तो वैसे ही क्या है कि यूरोप में भी एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी में आर्टिस्ट जो थे उन लोगों ने इस तरह से they started portraying countries as a female figure. अब आप बोल रहे होंगे यहाँ पे एक बच्चों के मन में एक डाउट आता है, most commonly I have observed this, क्या वो कहते हैं कि सर हिपोक्रेसी की सीमा है यहाँ। क्यों? क्योंकि आप फीमेल को इक्वल पॉलिटिकल राइट देना नहीं चाह रहे, अभी पढ़ के आए हम पिछले वीडियोस में, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, जो एब्स्ट्रैक्ट आइडिया था एक आपका देश का, उसको आप जब क्या कर रहे हैं कंक्रीट फॉर्म दे रहे हैं, तो वो कंक्रीट फॉर्म किस फॉर्म में दे रहे हैं आप, कि आप आपके देश को एक फीमेल फिगर का चेहरा दे रहे हो, पर्सोनिफाई आप फीमेल फिगर से कर रहे हो। तो ये मतलब कह सकते हैं कि इस तरह से आप आ, क्या बोलते हैं, ये हो गया ना हिपोक्रेसी वाली बात कि आप फीमेल को राइट्स नहीं दे रहे हो लेकिन आप कंट्री को फीमेल की तरह रिप्रेजेंट कर रहे हो। ऐसा क्यों करते थे? ठीक है, तो ऐसा इसलिए करते थे, देखो क्या होता है कि वो फीमेल फिगर के साथ कंट्रीज को एसोसिएट करना, पोर्ट्रे करना एक तरह से मदरहुड को दर्शाता था। तो that was just an idea to appeal to the large masses, ठीक है, लार्ज मासेस तक पहुँचने का एक तरीका होता था, मदरहुड को दर्शाया जाता था, वो सारी चीजें। बाकी क्या किया जाता था, तो it's sought to give the abstract idea of the nation a concrete form. तो नेशन जो है वही वाली बात है कि टेरिटरी है, यहां से यहां तक हमारा देश है, लेकिन सारे लोग कनेक्ट कैसे कर पाएंगे जब सारे लोग ये मानेंगे कि हाँ भारत माता जो है, ठीक है, तो भारत माता क्या है, जब सारे लोग ये मानेंगे कि कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है, तो उससे क्या कर पा रहे लोग कनेक्ट कर रहे हैं। तो कंट्री का एब्स्ट्रैक्ट आइडिया था, उसको आपने कंक्रीट फॉर्म दे दिया भारत माता के फॉर्म में। वैसे ही देखो मैंने यहां पे ये एग्जांपल इसलिए सेट किया कि आप आसानी से समझ पाओ, बाकी विजुअलाइजिंग द नेशन जब लिखने को आएगा ना क्वेश्चन, तो ध्यान रखना हम यूरोपियन हिस्ट्री पढ़ रहे हैं अभी के लिए इस चैप्टर में। तो the rise of nationalism in Europe में आपको ये देखना है कि यूरोप के जो आर्टिस्ट थे एटीन नाइनटीन सेंचुरी में, they started giving abstract idea of nation a concrete form, ठीक है, तो एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया जो हुआ करता उसको एक कंक्रीट फॉर्म देना स्टार्ट कर दिया फ्रेंच आर्टिस्ट, मतलब जो यूरोपियन आर्टिस्ट थे। क्लियर हो गया? The female figure, the female figure became an allegory of the nation. और इस तरह से जब एक फीमेल फिगर को कंट्री रिप्रेजेंट करने लग, मतलब कंट्री को एक फीमेल फिगर रिप्रेजेंट करने लगा था, तो हम क्या कहेंगे कि उन्होंने एलेगरी बनाना स्टार्ट कर दिया। अब देखो एलेगरी बच्चों को समझ नहीं आता है, बहुत सिंपल चीज है। जब आप क्या कर रहे हो, आप एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया को एक कंक्रीट फॉर्म दे रहे हो in the form of, most of the time in the form of female figure, ठीक है, मतलब हिंदी में क्या कहेंगे इसे, एक रूपक देना। रूपक देना मतलब क्या है, रूपक देना यानी जैसे भारत माता की हम बात करें तो वो क्या बनाया हमने, हमारी कंट्री को एक रूपक दे दिया, एक एलेगरी कंस्ट्रक्ट कर दिया है, ठीक है। तो what is, what do you understand by allegory? तो एलेगरी को क्लियर रखना इस चीज पे, ठीक है। एलेगरी का मतलब ये हो रहा है कि आप एक आइडिया को क्या दे रहे हैं, एक फॉर्म दे रहे हैं, ठीक है। Most of the time that form is personifying a nation in the form of female figures, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये एलेगरी कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट हो गया। अब एलेगरी से आप कैसे
विजुअलाइज कर पा रहे हैं नेशन को? ये भी बहुत सिंपल है कि आप क्या कर रहे हैं, आपने जो एक फीमेल फिगर कंस्ट्रक्ट किया है which is representing your country, तो उसके साथ ऐसे एसोसिएट कर सकते हो कि हाँ वो रियल लाइफ में एग्जिस्ट करती हो या ना, ना करती हो, लेकिन क्या है, आप जब कंट्री की बात आती तो वो आपकी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। That is the allegory constructed for your country, ठीक है। आपने आपके राष्ट्र को क्या दे दिया, एक रूपक दे दिया है, समझ में आया, राष्ट्र को एक रूपक दे दिया है, वो चीज रहती है। अब देखो यहाँ पे, तो अब हम फ्रेंच रेवोल्यूशन की बात करें तो फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में क्या होता है, जो फ्रेंच आर्टिस्ट थे they used female allegory to portray the idea such as liberty, justice and republic, ठीक है। लिबर्टी, जस्टिस, रिपब्लिक, इन आइडियाज को रिप्रेजेंट कैसे किया उन्होंने, तो फीमेल एलेगरी बनाई। क्या नाम है फीमेल एलेगरी का, अभी पढ़ेंगे हम, मैरियन, ठीक है। तो उन्होंने मैरियन कंस्ट्रक्ट करी, कंस्ट्रक्ट करी इन द सेंस हम कह सकते हैं ना कि देश को विजुअलाइज करवाने के लिए, विजुअलाइजिंग द नेशन, ठीक है, to visualise the country they have constructed a female figure known as Marianne. Simple चीज, क्लियर। अब देखो क्या यहाँ पे, यहाँ पे अगर जैसे देखोगे तो हर चीज का, जैसे मैंने आपको झंडे का बताया तो आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ के आए कि अलग अलग सिंबल्स अलग अलग मैसेजेस को कैरी करते थे। तो रेड कैप होता था, ब्रोकन चेन होता था, तो वो क्या दर्शाता है, लिबर्टी को दर्शाता है, ठीक है। अब फिर ब्लाइंड फोल्डेड वुमेन जो है, तो एक सिर आंख पे पट्टी बांधी हुई एक महिला जो है, हाथ में क्या इस तरह से वेइंग स्केल लेके खड़ी है, तराजू लेके खड़ी है, तो वो न्याय की मूर्ति होती है। बचपन में हम सोचते थे कि इनके आंख पे पट्टी बंधी है तो ये सही कैसे बताएगी, वो इंपार्शियलिटी को दर्शाती है, जस्टिस को दर्शाती है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, इस तरह से फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पीरियड में आप देखोगे तो सिंबल्स की सिग्निफिकेंस थी और उन सिंबल्स से आइडियाज को और आइडिया रेवोल्यूशन से जो आइडियाज निकल के आए थे उन्हें रिप्रेजेंट किया जाता था। अब चीजों को विजुअलाइज कर सकते थे कि हाँ रेड कैप कौन पहनता था, जो स्लेव आजाद हो जाता था, आजादी लिबर्टी को दर्शाया जाता था। अगर हम बात करें फ्रांस की, तो फ्रांस को कैसे विजुअलाइज किया जाता था, तो एलेगरी ऑफ फ्रांस अगर समझोगे तो कौन है, मैरियन, ठीक है। तो मैरियन, अगर आप एलेगरी ऑफ फ्रांस की बात करते हो तो she was christened as Marianne, मतलब क्रिश्चियन मतलब नामकरण, ठीक है, किसी को नाम देना। तो मैरियन का एक पॉपुलर क्रिश्चियन, क्रिश्चियन जो है, क्रिश्चियन नाम होता है एक, क्लियर हो गया। अब मैरियन जो है रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करती थी, ये क्या है, ये एक तरह का रूपक दिया देश को कि हाँ। और अब देखो क्या होता है ना कि जब आप कुछ भी एक कंस्ट्रक्ट करते हो, फॉर एग्जांपल जैसे हमने भारत माता की बात करी तो हम क्या देखते हैं कि उनके हाथ में झंडा होगा, ठीक है, एक शेर होगा, पीछे की तरफ क्या होगा, एक मैप बना होगा। तो ऐसी पिक्चर देखते से अब वहां लिखा नहीं है भारत माता, लेकिन ऐसी पिक्चर देखते से आप क्या करते हो, आ, मतलब अज्यूम कर लेते हो ना कि हाँ ये भारत माता की इमेज है। अब वैसे ही क्या मैंने कुछ भी पिक्चर बना दी, ये एक पिक्चर बना दी, अब बोलोगे क्या कि ये एलेगरी ऑफ फ्रांस है? नहीं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होना चाहिए ना। अच्छा और अच्छे से समझाऊं मैं आपको, देखो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होना चाहिए। भूत देखा है आपने? नहीं देखा ना, भूत नहीं देखा तो फिर भी अब क्या होता है, हम देखते हैं कि मूवीज में भूत दिखाया जाता है, कैसे दिखाया जाता है तो सोचो जरा दो मिनट के लिए। तो अब मैंने भूत बोला तो आप क्या विजुअलाइज करोगे, how you are visualising the भूत, ठीक है। तो वैसे ही नेशंस को विजुअलाइज करने के लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दी जाती है। तो जैसे भूत की अगर बात करें तो सिंपल क्या हो जाता है कि बाल खुले होंगे, सफेद साड़ी पहनी होंगी, ठीक। तो वो रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करता, हमने नहीं देखा है, लेकिन हम विजुअलाइज कैसे कर पा रहे हैं, कुछ एट्रीब्यूट्स की तरह, ठीक है। तो वैसे ही क्या है कि जब ये दया भी भूत बनती है तो वो भी यही एट्रीब्यूट्स कैरी ऑन करती है कि हाँ सफेद साड़ी पहनेंगे, बाल बड़े रखेंगे, क्लियर हुआ। तो उसी तरह से हम बात करेंगे अगर कि एलेगरी कंस्ट्रक्शन जब किया जाता है ना तो कुछ एट्रीब्यूट्स रखे जाते हैं। तो जैसे मैरियन की अगर बात करें तो मैरियन क्या है,
फीमेल एलिगरी कहां की? फ्रांस की। तो underline the idea of people's nation. Her characteristics were drawn from those of liberty and republic. The red cap, tricolour, cockade, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे तो इस तरह का एक क्या कर सकते हैं, स्टैच्यू बन सकता है, प्रिंट बन सकता है, जिसमें क्या होगा कि ट्राई कलर जो होगा, ब्लू व्हाइट और ब्लू व्हाइट और रेड जो होगा, तो वो फ्रांस के ट्राई कलर को दर्शाती होंगी, ठीक है। रेड कैप पहना होगा जो लिबर्टी को दर्शा रही होगी। कोकेट, कोकेट मतलब क्या होता है कि एक बैज जैसे फुद्दी लगी रहती है ना सिर पे, तो वो लगा होगा। क्लियर हुआ? तो उस तरह से क्या है, ये एट्रीब्यूट्स होंगे किसके, ये एट्रीब्यूट्स आपने बना दिए एलेगरी ऑफ फ्रांस मैरियन के लिए। तो इस तरह का कुछ भी इमेज दिखेगा तो लोग विजुअलाइज करेंगे कि हाँ ये हमारे राष्ट्र को रिप्रेजेंट कर रही है, हमारी एलेगरी है, ठीक है, ये हमारे राष्ट्र का रूपक है। क्लियर हो गया? तो statue of Marianne were erected in public squares to remind the public of national symbol of unity and to persuade them to identify with it. तो इस तरह से जब ये statue with these attributes, attributes जरूरी होते हैं, जिसमें मैंने आपको भी बताया क्या कि भूत भी अगर बात करोगे तो कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे ना, कि आप एक सफेद साड़ी देखोगे, अब प्रैंक करने वाले भी क्या करते हैं, वो भूत किसी ने नहीं देखा लेकिन वो एट्रीब्यूट्स क्या करता है, वो एक रूप दे देता है, एक रूपक बन जाता है, एलेगरी बन जाता है। तो सिमिलरली, सिमिलरली जैसे आप देखोगे तो जब विजुअलाइजिंग दी नेशन की बात आती है तो उसमें क्या होता है कि इस तरह से एलेगरी कंस्ट्रक्ट की जाती है और हर एलेगरी के क्या होते हैं, अपने कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं। तो Marian image was marked on coins and stamps. तो ये तो मैरियन की कहानी हो गई। अब अगर बात करें कहां की, एलेगरी ऑफ जर्मनी, तो जर्मनी की एलेगरी क्या थी, तो जर्मेनिया, ठीक है। अब जर्मेनिया फिर वही वाली बात है, एक डायग्राम ऐसे बना दूंगा मैं, ठीक है, ये डायग्राम बना दिया मैंने, क्या ये जर्मेनिया है? नहीं, जर्मेनिया नहीं है। क्यों? क्योंकि आप जर्मेनिया को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, कुछ एट्रीब्यूट्स के साथ में। तो in visual, in visual representation Germania wears a crown of oak leaves. तो एक इमेज होगा जिसमें ओक लीव्स का क्राउन पहना हो किसी ने, ठीक है, ओक लीव्स का क्राउन पहना हो, as the German oak stands for heroism, तो ओक लीव का क्राउन पहना हो। फिर उसके बाद में बहुत सारी चीजें होती है, सॉर्ड विथ ओक लीव्स हो, एक झंडा हो जिसमें ट्राई कलर आपको दिख रहे हैं जर्मनी के, क्लियर है। तो जर्मन के अब ये नेशनल कलर आपको देखने को मिल गए हैं। ब्रेस्ट प्लेट विथ ईगल, तो जो क्या है रॉयल पावर को दर्शाती है। अच्छा, रॉयल पावर क्यों दर्शाया जा रहा है, क्योंकि आपको ध्यान हो तो मैंने बताया था कि जर्मन यूनिफिकेशन किसने करवाया है, आर्मी ने खुद करवाया, वहां के मोनार्क ने खुद कराया। तो इस तरह से क्या है, वो जर्मेनिया के थ्रू क्या कर पाते थे, अपने देश को विजुअलाइज कर रहे थे। तो how people of Germany use to visualise their nation with the help of Germania. तो एलेगरी ऑफ जर्मनी जर्मेनिया, ध्यान रखना, जर्मेनिया हो गया। मैरियन के बारे में आपने पढ़ लिया, भारत माता के आपने पढ़ लिया, दया के बारे में पढ़ लिया आपने, क्लियर है। तो अब जैसे सिंबल्स जो होते थे उनकी सिग्निफिकेंस होती थी, ध्यान रखना क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव टाइप में कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ब्रोकन चेन जो होता है, ब्रोकन चेन का मतलब क्या है, आजादी पा लेना। तो जैसे आप देखेंगे ना तो ये ब्रोकन चेन आजादी को दर्शाता है। Breast plate with eagle, symbol of German empire, strength, तो रॉयल सिंबल हो गया जर्मन एम्पायर का, स्ट्रेंथ को दर्शाता है ये। फिर क्या है, क्राउन ऑफ ओक लीव्स, तो ओक लीव्स का जो क्राउन होता है, कहां है ओक लीव्स का क्राउन, ये रहा जो जर्मनिया के सिर पे है, वो क्या दर्शाता है, हीरोइज्म को दर्शाता है। क्लियर हो गया।
सॉर्ड जो है तो रेडीनेस टू फाइट, तो ये तलवार जो है रेडीनेस टू फाइट, और ऑलिव ब्रांच जो है ना, तो ऑलिव ब्रांच जो है ये किस चीज को दर्शाती है कि तलवार भी है और ऑलिव ब्रांच है तो ये पीस को दर्शाती है, विलिंगनेस टू मेक पीस, ठीक है, olive branch around the sword willingness to peace दर्शाती है। Black red gold try colour ये जो है ये किसको दर्शाता है, आ, ये एक तरह से जैसे आप देखोगे तो flag of liberal nationalist in 1848 जो फेल हुआ था रेवोल्यूशन, तो ये उनका फ्लैग था, लेकिन बाद में आप जैसे देखोगे तो जर्मनी का नेशनल फ्लैग भी यही बनेगा। रेज ऑफ राइजिंग सन, और ये पीछे से सूर्य की किरणें आ रही है, ये क्या दर्शाती है, the beginning of new era, ठीक है, एक नया युग प्रारंभ हो रहा है, सूर्य की किरणें नया दिन प्रारंभ करती है, वैसे क्लियर हो गया। तो बहुत सारे इस तरह से सिंबल्स बने। मेन जो आपको घर लेके जाना है इस वीडियो के बाद में क्रक्स, वो क्या है कि एलेगरी कंस्ट्रक्शन के थ्रू नेशंस को विजुअलाइज किया जाता था, फ्रांस की एलेगरी मैरियन और जर्मनी की एलेगरी जर्मेनिया। इतनी चीजें हमने सीखी है। I hope you enjoyed the lecture, आपको सारी चीजें समझ में आई है।
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है nationalism and imperialism. Rise of nationalism, ये जो चैप्टर है इसका लास्ट टॉपिक है, तो मुस्कुरा लो एक बार, आखिरी टॉपिक पे आ गए हम। चैप्टर हमारा यहाँ कंप्लीट होने वाला है और ये जो टॉपिक है ना, ये अपने आप में बहुत मजेदार टॉपिक है, ये आपको एक अलग डायमेंशन देगा चीजों को सोचने के लिए, समझने के लिए। तो rise of nationalism, अब इस चैप्टर में हमने क्या समझा कि नेशन स्टेट्स अगर आपको बनाना है ना, आपको राष्ट्र बनाना है, तो उसके लिए राष्ट्रवाद जो रहेगा, ठीक है, for the creation of nation nationalism is a prerequisite, मतलब वो एक प्रायर कंडीशन हो गई कि लोगों के अंदर क्या होगा, राष्ट्रवाद की भावना जागेगी, भावना जागेगी तभी देश बनेगा हमारा, बढ़िया अच्छी चीज है। लेकिन यहां जो टॉपिक है ना, क्या है, नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म। तो ये इंपीरियलिज्म क्या है, नेशनलिज्म क्या है, वो हम पहले सबसे पहले समझते हैं और इसको फिर कनेक्ट करते हैं कि क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए, किस तरह से स्टोरी आगे बढ़ी, जो नेशनलिज्म था, इंपीरियलिज्म था, वो क्या था और किस तरह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के लिए इंपीरियलिज्म रिस्पॉन्सिबल है, ठीक। तो वो सारी चीजें जो है, जितने भी आपके मन में सवाल रहते हैं, और ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले बच्चों के मन में जो सवाल रहता है, ठीक है, एक डर रहता है कि सर ये समझ नहीं आया, बाकी पूरा चैप्टर में कहानी समझ में आ गई है, तो उसे बहुत अच्छी तरह से हम क्या करने वाले हैं, समझने वाले हैं। अब देखिए नेशनलिज्म, मैं आपको एक स्टोरी के एग्जाम्पल से समझाता हूं, ठीक है, उससे आप बेहतर कनेक्ट कर पाओगे। नेशनलिज्म को कैसे समझो कि मतलब क्या हो रहा है कि एक फैमिली है, एक फैमिली में उनके बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, तो उन्हें क्या लगता है कि मेरा बच्चा अच्छा है। तो अब वैसे ही क्या होता है, देश होता है ना, तो हर देश में क्या लगता है, हर देश के नागरिकों को ऐसा लगता है कि हमारा देश सबसे अच्छा है, बढ़िया है, वेरी गुड, ठीक है, राष्ट्रवाद होना चाहिए। तो वो क्या हो गया, वो नेशनलिज्म हो गया, ठीक है। तो मतलब वो फैमिली है, फैमिली में वो क्या कह रहे हैं कि हमारा बच्चा अच्छा है, तो उसको आप नेशनलिज्म समझ लो। अब क्या होगा कि वो पेरेंट्स जब ये सोचने लगेंगे क्या कि सारी दुनिया में जितने भी बच्चे हैं, सारे बच्चों में सिर्फ मेरा ही बच्चा अच्छा है, मेरे ही बच्चे का डोमिनेंस हो, ठीक है, तो ये क्या हो जाता है, ये एक तरह से आप क्या कर रहे हैं, आप आपके बच्चों के प्रेम में अंधा हो गए हैं और आप क्या कर रहे हैं, एक तरह से इंपीरियलिस्ट व्यू दिखा रहे हैं। ठीक है, तो उसी तरह से देश है, देश के प्रति आपका प्रेम है, आपका देश अच्छा है, वो nationalism है। लेकिन अब जब आप क्या करने लगते हो, जब आप इस तरह से सोचने लगते हो कि नहीं आप ही का देश सबसे अच्छा है, दूसरे देश जो है वो आपके देश के गुलाम रहे, तो वो इंपीरियलिज्म होता है। ठीक है, वो इंपीरियलिज्म हो जाता है, वो इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसीज को दर्शाता है। I hope मैं वो कनेक्ट कर पाया हूं, आपको एक हिंट दे पाया हूं कि क्या nationalism है और क्या इंपीरियलिज्म है। तो हम क्या कह सकते हैं कि एक्सेस ऑफ nationalism, ठीक है, जब nationalism क्या होता है अति से ज्यादा बढ़ जाता है, जिसके चलते क्या लोग अंधे हो जाते हैं अपने राष्ट्र को लेके, और वो अपने राष्ट्र को क्या करने लगते हैं, दूसरे राष्ट्र मतलब जो दूसरे नेशंस हैं, ठीक है, तो अपने नेशन को दूसरे नेशंस के ऊपर डोमिनेट करवाने लगते हैं, तो वो इंपीरियलिज्म में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, ये सिंपल आइडियाज हैं। अब इन आइडियाज को कनेक्ट करें जैसे हम, तो by the last quarter of nineteenth century nationalism no longer retained its idealistic liberal democratic sentiments. This is the crux, समझना बहुत अच्छे से। Last quarter of nineteenth century मतलब क्या है, 1875 के आसपास की बात करें तो 1875 से 1900 तक ये जो टाइम पीरियड लास्ट क्वार्टर, तो आप क्या देख रहे हैं आप कि इस टाइम पीरियड में क्या हो गया, बहुत सारे नेशन स्टेट्स आ गए हैं। कौन से तो अभी पढ़ के आए, जर्मनी आ गया, इटली आ गया, ब्रिटेन था ही, ठीक है, उसके बाद में फ्रांस वगैरह। तो इस तरह से क्या है यूरोप में बहुत सारे नेशन स्टेट्स इमर्ज हो गए, ठीक है, इस टाइम पीरियड में last quarter of nineteen century की बात करें तो अब क्या हो गया कि अब जो nationalism था ना, क्योंकि राष्ट्र तो बन गए, तो देखो nationalism की फीलिंग ने क्या कर दिया, नेशन स्टेट्स बना दिए। अब वो नेशन स्टेट क्या करेंगे, अब वो नेशन स्टेट अपने आप को एक्सपैंड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जो आ, nationalism कहीं ना कहीं हम क्या देख रहे थे, लिबरल nationalism देख रहे थे, तो nationalism was derived from the idea of liberalism. Connect कर पा रहे हो ना मेरी बात को? तो वो जो आइडियलिस्टिक लिबरल डेमोक्रेटिक सेंटिमेंट्स थे ना कि हाँ लिबरलिज्म में क्या है, इक्वालिटी की बात की जा रही है, लिबरलिज्म में डेमोक्रेसी की बात की जा रही है, लिबरलिज्म में आप क्या देख रहे हो कि जस्टिस की बात की जा रही है ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है। लिबरल आइडियाज जो थे वो वर्ल्ड वाइड क्या कर रहे थे, इंस्पायर कर रहे थे लोगों को। ये लिबरलिज्म के शुरुआती दौर के आइडियाज थे। लेकिन अब क्या हो रहा है, जब अब सब nationalism के चलते नेशन स्टेट्स बन गए, सब कुछ हो गया ना, तो क्या देखने को मिल रहा है आपको कि nationalism ने जो अपना लिबरल डेमोक्रेटिक सेंटिमेंट्स थे ना कि एक तरह से हर देश में nationalism होना चाहिए, हर देश आजाद हो, वो सेंटिमेंट्स खोते चले गया। कौन? nationalism. कैसे? तो मतलब नेशनलिस्ट आइडियाज जो है वो मिलावटी हो गए। समझना कहानी को, क्यों? क्योंकि जो नेशनलिस्ट ग्रुप्स थे ना, जो नेशंस थे, जो nationalism की आइडियोलॉजी के चलते क्या है अपने नेशन स्टेट्स बना चुके थे, आजाद हो चुके थे, तो वो नेशंस क्या है अब अपने इंटरेस्ट के बारे में सोचने लगे। देखो अल्टीमेटली क्या था, पहले फ्रांस था, तो फ्रांस ने देखा कि यार हमारे यहाँ जिस तरह से बदलाव आया ऐसा बदलाव पूरे यूरोप में आना चाहिए। अब सारे यूरोप में जब बदलाव आ गया तो अब क्या, अब ह्यूमन बींग्स है ना, खाली तो बैठेंगे नहीं, कुछ तो चाहिए रहेगा उन्हें।
तो कुछ तो चाहिए रहेगा, तो उसमें अब क्या करेंगे वो, तो अब यहाँ पे समझना कि अब अपने अपने इंटरेस्ट के बारे में सोचने लगे। तो nationalist groups became increasingly intolerant of each other and ever ready to go to war. तो अब क्या हो रहा है कि जब सब नेशन स्टेट बन गए तो अब क्या है, अब लड़ने के लिए मोनार्क बचे नहीं है और ह्यूमन नेचर बैठेगा कैसे खाली, तो वो अब आपस में लड़ने लगे। तो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट के चलते ऐसा होने लगा कि नहीं फ्रांस हमारा, ब्रिटेन तुम्हारा, हम आपसे नहीं, आपकी हमसे नहीं पटती, हमारी आपसे नहीं पटेगी, हम लड़ लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होने लगा कि नेशनलिज्म जो था ना, तो नेशनलिज्म का जो लिबरल डेमोक्रेटिक सेंटिमेंट्स था वो धीरे धीरे क्या होते चले गए, ब्लर होते चले गए। क्यों? क्योंकि अब क्या देख रहे हो आप, अब आप ये देख रहे हो कि जो नेशन स्टेट्स थे वो क्या होने लगे, एक दूसरे से लड़ने के लिए तत्पर खड़े हो गए कि हाँ बस अब लड़ लेंगे हम। आए ना समझ में? क्योंकि अब क्या हो रहा है कि नेशनलिज्म एक लेवल पे पहुंच गया, सेचुरेशन पे पहुंच गया, हर देश मतलब हर कंट्री क्या बन गया, एक नेशन स्टेट बन गया, हर रीजन में नेशन स्टेट देखने को मिल रहे हैं, तो अब वो आपस में लड़ेंगे, ठीक है। The major European powers in turn manipulated the nationalist aspirations of the subject peoples in Europe to further their own imperialist aims. अब ये चीज समझना है तो राष्ट्रवाद के नाम पे, और यही क्या है, यही नेशनलिज्म का क्रिटिसिज्म होता है कि नेशनलिज्म के नाम पे क्या होता है कि आप लोगों को अंधभक्त बना देते हो, और वही यहां पे हुआ। तो क्या हो रहा है कि अब जो यूरोपियन पावर्स थे, अब ब्रिटेन की बात कर लो, फ्रांस की बात कर लो, तो ब्रिटेन के लोग, फ्रांस के लोग जो है, तो एक्सेसिव नेशनलिज्म के नाम पे क्या करने लगे, आपस में लड़ने लगे, ठीक है। They were in a position which was ready to go for war, कि मतलब वो लड़ने के लिए तत्पर खड़े हो गए, ठीक है। They manipulated the nationalist aspirations, तो जो लोगों के अंदर राष्ट्रवाद था, जो देश से लगाव था, तो उसको मैनिपुलेट करके वो किस चीज के लिए इस्तेमाल करने लगे कि अब जैसे ब्रिटेन चाह रहा है क्या कि ब्रिटेन ये चाह रहा है कि वो जर्मनी की टेरिटरी जीत ले, तो अब ब्रिटेन कोई इंसान तो नहीं है, तो ब्रिटेन के लोग क्या, ब्रिटेन की गवर्नमेंट क्या चाहेगी कि ब्रिटेन के लोगों को नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स के थ्रू मूव करवाए और अपना जो एम है कि ब्रिटेन तो है ही आजाद है, नेशनल स्टेट है, लेकिन वो क्या करे, अपनी डोमिनेंस, अपनी इंपीरियलिस्ट पावर स्टैब्लिश करे किसके ऊपर, जर्मनी के ऊपर। तो उसके चलते क्या है, वो नेशनलिज्म का सहारा लेगा। देखो चीजें यहां कॉम्प्लिकेट हो सकती है, लेकिन मैं आपको वो एंगल देने की कोशिश कर रहा हूं, बिलीव मी कि आप ग्रेजुएशन लेवल पे इस चीज को समझ पाओगे, मतलब ग्रेजुएशन लेवल पे भी लोग नहीं समझ पाते हैं, वहां मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो किस तरह से नेशनलिज्म और इंपीरियलिज्म जुड़े हुए हैं, अगर इसको सिंप्लीफाई करें हम, आपको आंसर लिखने के पर्सपेक्टिव से सिर्फ समझना है तो ऐसे समझो, नेशनलिज्म जो था वो क्या करता चला गया, नेशनलिज्म स्प्रेड हुआ, नेशन स्टेट्स बने, बधाई हो। अब वो नेशन स्टेट्स जो है ना, तो नेशन स्टेट्स जो बने नेशनलिज्म के नाम पे, वो नेशनलिज्म अपना लिबरल आइडियलिस्टिक कैरेक्टर जो वो खोता जा रहा था, क्योंकि नेशन स्टेट्स बन गए। अब वो नेशन स्टेट क्या करेंगे, अपने आप को एक्सपेंड करने की कोशिश करेंगे, या फिर कह सकते हैं कि अपने अपने बच्चे अच्छे हैं वहां तक ठीक है, लेकिन मेरा ही बच्चा अच्छा है, मतलब कि मेरा ही देश अच्छा है, दूसरे देशों के ऊपर डोमिनेट करूं। इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसीज जो है उनको फुलफिल करने के चक्कर में अब क्या होगा, उनको फुलफिल करने के चक्कर में अब क्या होंगे, ऐसी सिचुएशन हो जाएगी कि जहां नेशंस एक दूसरे से लड़ने के लिए तैयार खड़े होंगे, ठीक है। So this is the basic idea of nationalism and imperialism. देखो अभी यहां तक इतना समझ आया जो हमने आपको अभी जो भी आप पढ़ के आए पांच दस मिनट का, तो उसमें कितनी चीजें क्लियर होना चाहिए कि नेशनलिज्म क्या है, इंपीरियलिज्म क्या है। तो इंपीरियलिज्म क्या हो गया, एक तरह से आप कह सकते हो एक्सपेंडिंग आइडियोलॉजी हो गई कि आप
आपके नेशनलिज्म से आपने आपका देश बना लिया और उस देश को जब आप एक्सपेंड करोगे, ठीक है, उस देश को आप क्या एम्बिशियस लेवल पे ले जाओगे कि आप दूसरों को एनक्रोच करोगे, वो आपकी इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसी होगी। जैसे हम क्या कहते थे कि Britain is an imperial power, क्यों? क्योंकि वो अपने देश में नहीं रह रहा, सीधा नहीं बैठ रहा है, इंडिया को कॉलोनी बना लिया गया तो उसको इंपीरियल पावर बोल रहे हैं, ठीक है। अब वो नेशनलिज्म और इंपीरियलिज्म किस तरह से अनफोल्ड हो रहा है in the last quarter of nineteen century, वो कनेक्ट कर पाए हो आप, ठीक है। अब इसको स्टोरी के फॉर्मेट में पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये नेशनलिज्म और इंपीरियलिज्म के जो ट्रेंड्स है ना, ये जो आइडियाज हैं, ये आइडियाज आपको देखने को मिलेंगे, मतलब यूरोप में काम करते हुए देखने को मिलेंगे। कहां? बाल्कन रीजन में। अब बाल्कन रीजन है सबसे पहले तो लोग ढूंढते हैं कि कौन था सर ये बाल्कन। कुछ स्टूडेंट्स पूछते हैं सर हु वाज बाल्कन, तो बाल्कन कोई इंसान नहीं है, बाल्कन क्या है? रीजन है। आप में से अब जो मुस्कुरा रहे हो आपको भी ऐसे लगता है ना कि बाल्कन कोई इंसान होगा, समझो। तो बाल्कन क्या है? A region of geographical and ethnic variations, ठीक है। तो यहां आप जैसे देखेंगे, आप थोड़ा सा कनेक्ट करो, मैंने आपको बताया था जब मैं आपको ग्रीस के बारे में बता रहा था, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बारे में बता रहा था कि एक इस्लामिक एम्पायर था, ठीक है, जो कहीं क्या कह सकते हैं हम कि मेडिटेरेनियन सी के आजू बाजू था। कौन सा एम्पायर था? Islamic empire, Ottoman empire. अब उस ऑटोमन एम्पायर में क्या है, ऑटोमन एम्पायर की टेरिटरी बहुत ज्यादा बड़ी थी, ठीक है। अगर बात करें हम ऑटोमन एम्पायर की, तो ऑटोमन एम्पायर की टेरिटरी क्या थी? बहुत ज्यादा बड़ी थी। तो उस ऑटोमन एम्पायर में क्या है कि एक रीजन था, ठीक है, जो प्रेजेंट डे जैसे आज के जो देश है, Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia Herzegovina, ठीक है, स्लोवेनिया, सर्बिया, मॉन्टेनेग्रो, तो ये सारे देश आपको यहां देखने को मिलेंगे। देखो बल्गेरिया, मैसेडोनिया, अल्बेनिया है, कोसोवो, ठीक है, उसके बाद में सर्बिया और युगोस्लाविया के जो पार्ट्स निकले ना, तो बोस्निया हर्जेगोविना, रोमेनिया, क्रोएशिया, ये सारे देश जो है। तो आज आप जो इन देशों को देखते हैं ना, ये सब, ये पूरा का पूरा पहले क्या था पता है? और इतने सारे देश क्यों है पता है? क्योंकि यहां पे सब, जैसे आप क्रोएशिया की बात करेंगे तो क्रोएशिया में अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं, अलग एथनिक ग्रुप रहता है। क्लियर हुआ? तो इस तरह से यहाँ पे डाइवर्सिटी बहुत है, इस पूरे रीजन में डाइवर्सिटी बहुत है। लेकिन जो ऑटोमन एम्पायर हुआ करता तो एक समय पे पूरा का पूरा रीजन जो है, जिसे बाल्कन रीजन कहा जाता है, ये बाल्कन रीजन पूरा का पूरा कहां, किसके अंडर में था? ऑटोमन एम्पायर। तो कस के रखा था ऑटोमन एम्पायर ने, जो ऑटोमन एम्पायर के रूलर्स थे उन लोगों ने कस के रखा था इस पूरे के पूरे रीजन को। तो नो डाउट क्या कह रहे हैं आप, समझना कहानी को, नो डाउट ये रीजन क्या है अपने आप में एथनिकली डाइवर्स है, ठीक है। तो कायदे से क्या होना चाहिए कि अलग अलग एथनिक ग्रुप, अलग अलग कंट्री होना चाहिए, जैसा आज हम देख रहे हैं वहां पे, ठीक है। लेकिन पहले ये पूरा का पूरा किसके अंडर में था? पहले ये पूरा का पूरा ऑटोमन एम्पायर के अंडर में था। तो ऑटोमन रूलर्स ने इसको क्या करके रखा था? कंट्रोल करके रखा था। इतनी कहानी अभी ध्यान रखो। अब क्या हो रहा देखो, तो बाल्कन क्या है? तो Balkan a region of geographical and ethnic variation. तो एथनिक वेरिएशन, ज्योग्राफिकल वेरिएशन आपको यहां देखने को मिल रहे हैं, जो प्रेजेंट डे इन कंट्रीज से मिलकर बना है, ठीक है। तो inhabitants were broadly known as स्लाव्स, ठीक है। तो स्लाव, स्लेव्स अलग अलग तरह से प्रोनाउंस किया जाता है। तो उसको स्लाव्स, जो स्लाव्स की अगर हम बात करें तो यहाँ के जो रहने वाले लोग थे, तो नो डाउट सबकी एथनिसिटी अलग अलग है, अलग अलग लैंग्वेज बोलेंगे, अलग अलग कल्चर के लोग हैं। इसी कारण से आपको आज इतने सारे देश देखने को मिलेंगे। पता है एक कंट्री हुआ करता था युगोस्लाविया, उसमें से टूट के छह देश निकल के आ गए। तो आपको यहाँ पे अलग अलग देश देखने को मिलेंगे आज, लेकिन पहले जब सारा एक साथ था, ऑटोमन एम्पायर के अंडर में था, तो यहाँ रहने वाले लोग, लोगों को क्या कहा जाता था? स्लाव्स कहा जाता था, ठीक है। तो स्लाविक नेशनलिस्ट कहा जाता था, यानी कि हाँ ये बाल्कन रीजन है और बाल्कन रीजन में रहने वाले लोग कौन हो गए? स्लाव्स, ठीक है। तो ये स्लाव्स कहा जाता था मतलब यहाँ के लोगों को। तो the Balkan area became most serious source of nationalist tension in Europe after 1871। 1871 के बाद में पता क्या होता है? 1871 के बाद में ये जो बाल्कन रीजन है ना, ये एक तरह से विस्फोटक जोन बन जाता है, ठीक है। विस्फोटक जोन कैसे बन जाता है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा टेंशन डेवलप हो जाती है, और जब टेंशन डेवलप होती है तो पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर रहती है हमेशा, और वही पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर देखना आगे जाके क्या करवाएगी, वही पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर आगे जाके क्या करवाएगी, वर्ल्ड वॉर वन करवाएगी। अभी क्या है देखो, वर्ल्ड वॉर वन कब होगा, अभी टाइम है, वर्ल्ड वॉर वन कब होगा 1914 में, लेकिन ये जो पूरा टाइम पीरियड रहता है 1871 के बाद से, तो यहाँ इवेंट क्या होते हैं, मैनिपुलेट होते हैं। देखो हिस्ट्री क्या है, हिस्ट्री तो ऐसा है कि जितने इवेंट्स पढ़ो उतना कनेक्ट करके कोशिश करो। 1871 ये क्या टाइम पीरियड है, बहुत सारे नेशन स्टेट्स बन चुके हैं, नेशन स्टेट जर्मनी बन गया, इटली बन गया, बड़े बड़े देश देखने को मिल रहे हैं आपको। साथ ही साथ क्या हो रहा है कि इस टाइम तक ऑटोमन एम्पायर कमजोर हो रहा है। वही मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको कि क्यों ये बाल्कन एरिया जो है most serious source of nationalist tension बनेगा, ठीक है। अब समझो, देखो तो क्या है, ऑटोमन एम्पायर था, वो ऑटोमन एम्पायर क्या होने लगता है, धीरे धीरे डिसइंटीग्रेट होने लगता है 1871 के बाद में। क्यों? क्योंकि ऑटोमन एम्पायर को चेक करने के लिए बड़े पावर्स थे और जो ऑटोमन रूलर्स थे वो भी कमजोर हो रहे थे, तो ऑटोमन एम्पायर डिसइंटीग्रेट हो रहा है, मतलब कि जो पहले पूरा का पूरा राजपाट था, ये जैसे यहां देखोगे ना, तो ये पहले पूरा का पूरा क्या था, ये पूरा का पूरा जो ऑटोमन एम्पायर था, तो आपको ध्यान हो मैंने बताया 1832 में जैसे हम देखते हैं क्या है, तो ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल साइन होती है और ग्रीस को आजादी मिल जाती है, ध्यान आ रहा है, ये ग्रीस आजाद हो गया जैसे, ठीक है। तो 1878 आते क्या, ये इतना ऑटोमन एम्पायर था, और ये वाला रीजन जो है, ठीक है, ये वाला रीजन जिसे अगर आप देखोगे तो ये वाला रीजन क्या है, बाल्कन रीजन है। अब होगा ये कि बाल्कन रीजन जैसे जैसे ऑटोमन एम्पायर कमजोर होगा ना, तो लोग भागेंगे इधर उधर, भागेंगे इधर उधर, मतलब क्या है कि अलग अलग देश इमर्ज होंगे, इंडिपेंडेंट नेशंस इमर्ज होंगे, क्लियर। तो ध्यान रखना, अभी नेशनलिज्म इंपीरियलिज्म से जोड़ूंगा, नेशनलिज्म और इंपीरियलिज्म आपको क्लियर हो गया ना, अभी उससे जोड़ेंगे हम। तो अब क्या हो रहा है देखो, आप समझो जरा कहानी। तो with the disintegration of Ottoman Empire, ठीक है, plus the spread of romantic nationalism. ये रोमांटिक नेशनलिज्म क्या है, तो पढ़ क्या है, इसीलिए कनेक्ट करना रहता है चीजों को। रोमांटिक नेशनलिज्म मतलब क्या है कि कल्चर का इस्तेमाल करते हुए, लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए, आर्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हुए लोगों के अंदर क्या है, राष्ट्र आ, मतलब राष्ट्रवाद जो है, नेशनलिज्म जो है, उसे क्या किया जा रहा है, फोर्ज किया जा रहा है। कनेक्ट कर पाए हो? मतलब लोगों को आप क्या कर रहे हो, एकजुट करवा रहे हो, एक देश के लिए प्रेरित कर रहे हो, एक नेशन स्टेट का आइडिया दे रहे हो, और वो बेसिस क्या रख रहे हो, लड़, ऐसा नहीं बोल रहे कि लड़के करो, आप बोलो कि यार हमारा कल्चर एक है तो हमें एक देश होना चाहिए, ठीक है। तो रोमांटिक आइडिया जो है, रोमांटिक नेशनलिज्म जो है, ये भी स्प्रेड हो रहा है, ठीक है। तो दोनों चीजें हो रही है, एक तरफ क्या है लोगों को प्रेरित किया जा रहा है रोमांटिक नेशनलिज्म के लिए चलते कि आप राष्ट्र बनाओ, दूसरी तरफ क्या है जो ऑटोमन एम्पायर जिसकी पहले पकड़ थी वो ऑटोमन एम्पायर कमजोर होता चले जा रहा है, ठीक है। तो अब होगा क्या कि बाल्कन वाला रीजन जो मैंने आपको बताया, यहाँ पे अलग अलग एथनिक ग्रुप रहते हैं बहुत सारे। क्या देखा था आपने यहाँ पे बाल्कन रीजन का, एथनिक वेरिएशन। तो बहुत सारे अलग अलग एथनिक ग्रुप, अलग अलग कल्चर वाले लोग रह रहे हैं। तो रोमांटिक नेशनलिज्म के चलते हर कल्चर का एक ग्रुप जो होगा वो क्या सोचेगा, हमारा एक नेशन स्टेट हो, ठीक है। अभी तक तो उनको ऑटोमन एम्पायर ने बांध के रखा था, लेकिन अब वो क्या सोचेंगे कि हमारा एक क्या हो, नेशन स्टेट हो, ठीक है। तो अब क्या होता है देखो आगे, तो the Balkan region became explosive, ठीक है। कैसे एक्सप्लोसिव बन जाता समझना, तो one by one European subject nationalist broke away from its control and declared independence. Its control मतलब क्या है, Ottoman empire. Ottoman empire disintegrate हो रहा है, तो ऑटोमन एम्पायर के डिसइंटीग्रेशन के साथ में एक एक करके जितने भी यूरोपियन नेशनलिस्ट थे, ठीक है, रोमांटिक नेशनलिज्म के चलते, नेशनलिज्म के आइडिया के चलते, वो सब क्या करने लगे, ऑटोमन एम्पायर से दूर भागने लगे, अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने लगे, आजादी पाने लगे, ठीक है। तो ये छोटे छोटे देश क्या है, अपनी आजादी पाने लगेंगे and declare their independence. The Balkan people based their claims for the independence और political rights on nationality and used history to prove that they had once been independent but had subsequently been subjected, uh, subjugated by foreign powers. देखो एक एक लाइन को जब अच्छे से पढ़ते हैं ना तो हर चीज समझ में आती है, हर चीज के पीछे कहानी समझ में आती है। और ncert के साथ में मैं समझ सकता हूं आपकी बात, बच्चों को दिक्कत ये आती है कि सर वो लाइन ही समझ नहीं आती है। देखो क्या कहा जा रहा है, यहां तक आपको चीज समझ में आई ना। क्या हुआ यहाँ पे कि यूरोपियन नेशनलिस्ट, मतलब यूरोपियन सब्जेक्ट नेशनलिस्ट जो थे वो अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने लगे क्योंकि they were being united by the romantic nationalism, और उल्टा क्या है कि जिनने, जिन्होंने उनको कंट्रोल करके रखा था ऑटोमन एम्पायर, वो कमजोर हो रहा था, ठीक है। तो अब बाल्कन पीपल जो थे ना, बाल, Balkan peoples under the influence of romantic nationalism, ठीक है, और जो फेवरेबल कंडीशन उन्हें दिख रही थी कि अब ऑटोमन एम्पायर कमजोर हो रहा है, उसके चलते उन्होंने क्या बोलना स्टार्ट कर दिया कि हमारी हिस्ट्री एक रही है, ठीक है, तो हम एक इंडिपेंडेंट नेशन बनेंगे, फाइन। और उन्होंने यह भी कहा कि we have been subjugated by the foreign powers, तो इस्लामिक एम्परर्स ने हमारे ऊपर कब्जा करके रखा था, अब हम कब्जे में नहीं रहेंगे, अब हम आजाद हो जाएंगे, ठीक है। तो बाल्कन्स क्या हो रहा है यहां पे वही बता रहे हैं ना कि the area became explosive. Explosive क्यों हो रहा है? क्योंकि अब ये देश जो है तो कुछ लड़के कुछ प्रेशर बना के ऑटोमन एम्पायर से अपनी आजादी असर्ट कर रहे हैं। Hence the rebellious nationalist in Balkans thought of their struggle as attempt to win back their long lost independence. तो उन्होंने समझा, उन्हें ऐसा लगा क्या कि अब समय आ गया कि हम हमारी जो पुरानी खोई हुई आजादी है उसे वापस पालें। और ये बाल्कन रीजन में, मतलब बाल्कन नाम दिया है, बाल्कन रीजन में आपने देखा कि कितने सारे देश आएंगे, तो ये सारे देश बाल्कन रीजन में एक एक करके क्या करने लगेंगे, अपनी आजादी असर्ट करने लगेंगे। इस कारण से क्या है, ये जो रीजन रहता है ये एक्सप्लोजिव बन जाता है, ठीक है। अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी क्या है देखो, अभी nationalism है, कनेक्ट करना, ठीक है। तो इतना ही नहीं, और भी सुनो, मतलब चीजों को समझना। अभी क्या हुआ, nationalism हुआ कि हर बाल्कन रीजन, मतलब ऑटोमन एम्पायर में क्या हो रहा है कि ये बाल्कन रीजन है, बाल्कन रीजन में क्या हो रहा है, अलग अलग एथनिक ग्रुप के लोग जो है वो अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने लगे, ठीक है, वो अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने लगे, तो ये nationalism है। अब लेकिन समस्या कहां होगी और पता है, तो ये जो स्लाविक नेशनलिस्ट है, मतलब वहां बाल्कन रीजन में रहने वाले लोगों को क्या कहा, कहा जाता था, स्लाव्स कहा जाता था। तो वो स्लाविक नेशनलिस्ट जो है ना, तो they started struggle to define their identity and independence. अब क्या है, वो आजादी पा रहे हैं, तो nationalism के चलते हर बाल्कन रीजन का जो देश बनेगा, ठीक है, अब कोई भी देश उठा लो आप, क्रोएशिया उठा लो जैसे, ठीक है, तो अब यहां पे क्या होगा कि मॉन्टेनेग्रो उठा लो, चलो ठीक है, तो कोई भी देश जब क्या करेगा, अपनी आजादी को असर्ट करेगा ना, बोलेगा कि मैं इंडिपेंडेंट होना चाहता हूं, तो वो क्या करेगा, वो nationalism के चलते अपनी इंडिपेंडेंस को असर्ट करेगा, लेकिन वो देखेगा कि उसके पड़ोस में जो देश है वो उसकी टेरिटरी पे आ रहा है, ये अपनी टेरिटरी एक्सपेंड करेगा, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि मैं वही कह रहा हूं कि एक तो वो ऑटोमन एम्पायर से लड़के अपनी आजादी ले ली nationalism के चलते, और इंपीरियलिज्म के चलते अब क्या होगा कि वो स्ट्रगल करेंगे किस चीज के लिए, to define their identity and their independence. Balkan area became an area of intense conflict. तो वो ऑटोमन एम्पायर से तो आजादी पा रहे हैं, आपस में भी लड़ बैठे, ठीक है। तो वहां पे क्या हो गया, एक एरिया ऑफ इंटेंस कंफ्लिक्ट देखने को मिलेगा आपको। The Balkan states were fiercely jealous of each other and each hoped to gain more territory at the expense of other. तो अब उसके चलते क्या है कि उन्होंने ऑटोमन एम्पायर से आजादी ले ली, लेकिन फिर उन्हें अगला चैलेंज जो समझ में आया तो बाल्कन रीजन के जितने भी देश थे उन्हें, मतलब ये पूरा बाल्कन रीजन है, ये पूरा रीजन जैसे मान लो क्या ऑटोमन एम्पायर से आजाद हो गया, ऑटोमन रूलर से आजादी पाली, लेकिन अब वो क्या करेंगे, आपस में लड़ेंगे ताकि वो क्या कर पाए, ज्यादा से ज्यादा टेरिटरी कैप्चर कर पाए, क्योंकि सभी क्या है, सभी इंडिपेंडेंस ले रहे हैं, ठीक है, सभी को आजादी मिल रही है। तो इससे क्या हो गया कि एक तरह से ये जो पूरा का पूरा रीजन है ना, ये रीजन क्या बन गया, एक तरह से एक्सप्लोजिव जो लिखा हुआ था, इंटेंस कंफ्लिक्ट वाला एरिया बन गया। अब क्या हो गया यहाँ पे, यहाँ पे आप देखना समस्या जो थी और समस्या बढ़ कैसे जाएगी कि Balkan region became the ground for big power rivalry. अभी तक ये आपस में लड़ रहे थे छोटे छोटे देश, तो ऐसा था कि चलो छोटे छोटे बच्चे लड़ रहे हैं कॉलोनी के तो लड़ लेंगे, फिर शाम को वापस साथ में खेलने लगेंगे, लेकिन उनके पापा मम्मी भी अगर उतर आते हैं लड़ाई में तो फिर क्या होता है, समस्या और बढ़ जाती है। वही हुआ यहाँ पे। तो क्या हो रहा है कि बाल्कन स्टेट्स जो थे, ठीक है, ये सारे देश आपस में लड़ रहे थे, वहां तक ठीक था, लड़ने दो इन्हें, लेकिन क्या होता है जब बिग पावर राइवलरी होती है इस रीजन में, ठीक है, बिग पावर राइवलरी कैसे होती है जैसे मैं आपको बताता हूं। अब इधर से क्या है, फ्रांस कोशिश करेगा, इधर से जर्मनी कोशिश करेगा, इधर से रशिया कोशिश करेगा,
क्यों कोशिश करेगा पता है? क्योंकि सबको क्या चाहिए, सबको एक चीज चाहिए, बिग पावर राइवलरी। जो ग्रेट पावर थी उन्हें यहाँ पे सी रूट दिख रहा था, उनको ऐसा था कि अपन इन बाल्कन देश, ये जो बाल्कन कंट्रीज होंगी इन्हें पटा लेंगे तो इनसे क्या हो जाएगा, हमें सी रूट मिल जाएगा, ठीक है। वही कौन सोच रहा था, फ्रांस भी, वही जर्मनी भी, वही रशिया भी। तो उसके चलते क्या, जब ग्रेट पावर्स इस ग्राउंड पे उतर आए ना तो सिचुएशंस और डेटोरिएट हो गई, टेंशंस और डेवलप हो गए, ठीक है, टेंशंस और डेवलप हो गए। और उसका परिणाम क्या निकलेगा, तो उसका परिणाम देखो ये निकलेगा। तो each power, Russia, Germany, England, Austro Hungary was keen on countering the Uh, keen on countering the hold of other powers over the Balkans and extending its own control over the area. तो वो सी रूट की चाह में, ठीक है, दूसरे को चेक करने की चाह में, मतलब ऐसा है कि हाँ हम आगे बढ़े ना बढ़े, ये आगे नहीं बढ़ना चाहिए। तो इसके चलते क्या है कि जो ग्रेट पावर्स थी, Russia, Germany, England, Austro Hungary, ठीक है, हैब्सबर्ग एम्पायर था ना, तो ये सब क्या है, वो छोटे से रीजन में, बाल्कन रीजन में क्या कर गए, एक तरह से देखोगे आप तो सब कूद पड़े, वहां पे क्या हो गया, भसड़ मच गई। तो अब उसके चलते क्या होगा, this led to the series of wars. आपस में लड़ते थे, सीरीज ऑफ वॉर्स, ये छोटे छोटे देश तो आपस में लड़ते ही थे, ठीक है, series of war in the region, finally the first world war. तो इनफैक्ट मैं जैसे आपको बताऊं तो ऑस्ट्रियन आर्कड्यूक जो था, ऑस्ट्रियन आर्कड्यूक को एक सर्बियन कह सकते हैं टेररिस्ट ने गोली मार दी, ठीक है। तो ऑस्ट्रिया और सर्बिया के बीच में लड़ाई होना चाहिए थी, लेकिन क्या ऑस्ट्रिया के साथ गलत हुआ तो जर्मनी ऑस्ट्रिया की मदद के लिए उतर आया, और जर्मनी जैसे ही ऑस्ट्रिया की मदद के लिए उतरा तो सर्बिया की मदद के लिए रशिया उतर आया, और इस तरह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कैसे स्टार्ट हुआ उसकी कहानी बताऊं मैं आपको। तो छोटे छोटे देश, ये बाल्कन रीजन में देखो यहाँ पे, ठीक है, बाल्कन रीजन किधर गया, ये बाल्कन रीजन में जैसे आप देखोगे ना तो ये ऑस्ट्रिया है, फाइन, और इधर सर्बिया है ये। तो ऑस्ट्रिया और सर्बिया लड़े थे आपस में, ठीक है, और ये भी लड़े नहीं थे, बस ये क्या है कि सर्बिया के एक इंसान ने जाके यहाँ के आर्कड्यूक को गोली मार दी थी, तो उनकी मदद के उधर से जर्मनी आ गया, इधर से रशिया आ गया और लड़ पड़े। और ये जो लड़ाई हुई तो इस लड़ाई को, इस लड़ाई ने इतना बड़ा रूप ले लिया कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बन गया, ठीक है। तो अब देखो मैंने आपको कहानी इतनी लंबी चौड़ी बताई है, सब तरह से घुमा के बताई है कि आप बोल रहे होंगे सर पता बहुत कुछ चल गया, अब इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा ये और बता दो। तो क्वेश्चन जो बन सकते हैं, बाल्कन रीजन क्या है आगे समझ में, तो जियोग्राफिकली एथनिकली वेरिएशन वाला रीजन जो प्रेजेंट डे इन सारी कंट्रीज से मिलकर बना है। स्लाव्स कौन है, तो स्लाव्स मतलब यहां के रहने वाले एथनिक ग्रुप्स हो गए, तो उन्हें स्लाव्स कहा जाता है ब्रॉडली। फिर क्या ऑटोमन एम्पायर का एंगल, कि ऑटोमन एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन और रोमांटिक नेशनलिज्म का ग्रो होना, उसके चलते क्या है कि एरिया पूरा एक्सप्लोसिव बन गया, समस्याएं और बढ़ गई जब बिग पावर राइवलरी आपको इस रीजन में देखने को मिलती है। And how the tension between the Balkan region develop became the reason for first world war. तो ध्यान रखना कि इनके आपस के कंफ्लिक्ट्स और इनके आपस के कंफ्लिक्ट जब क्लब कर दिए गए किसके साथ में, बिग पावर राइवलरी, ठीक है, जो ग्रेट पावर थे उनके बीच में जब लड़ाई होगी तो उससे आपको क्या देखने को मिलेगा कि अल्टीमेटली वो जो उस रीजन की वॉर्स थी वो कन्वर्ट हो जाती है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। So this is the story, ठीक है। तो नेशनलिज्म था, उस नेशनलिज्म में जब इंपीरियलिज्म को आप जोड़ दोगे, ठीक है, तो ये सारे देश नेशनलिज्म के चलते क्या आजाद हो गए।
ठीक है, आजाद हो गए, नेशन स्टेट बन गए, लेकिन इंपीरियलिस्ट टेंडेंसीज के चलते क्या है, जब एक्सपेंड करने लगे तो आपस में कंफ्लिक्ट्स में आया और वो कंफ्लिक्ट के कारण फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ। अब बोलो मुझे, ठीक है, बताओ, समझ में आया एकदम क्रिस्टल क्लियर? हाँ, तो अब अभी क्या, अभी खत्म नहीं हुआ, अभी और है। तो अब देखो क्या है, nationalism aligned with imperialism, you will agree with this, ठीक है, कि नेशनलिज्म था लेकिन उस नेशनलिज्म में जब क्या जोड़ दिया गया, इंपीरियलिज्म जोड़ दिया गया, led Europe to disaster in 1914। 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, तो उसके चलते क्या है कि यूरोप में आपको डिजास्टर देखने को मिला एक तरह का। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। तो सवाल ये आता है कि is nationalism of no use, तो इसका मतलब नेशनलिज्म गलत चीज है। क्यों? क्योंकि वो नेशनलिज्म जब एक्सेस में हो जाता है तो इंपीरियलिस्ट बन जाता है, इंपीरियलिज्म बन जाता है, तो इंपीरियलिज्म से क्या होता है, ऐसे डिजास्टर क्रिएट होते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जैसे। इसका मतलब नेशनलिज्म होना ही नहीं चाहिए। नेशन स्टेट बना के कर क्या लिया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ही लड़े आप, ठीक है। तो एक एंगल है, क्रिटिकल एंगल है ये कि नेशनलिज्म होना ही नहीं चाहिए इसका मतलब, लेकिन ऐसा नहीं है, नेशनलिज्म से फायदा भी मिला। किसको फायदा मिला? हमें फायदा मिला, हमें मतलब कॉलोनीज को फायदा मिला। देखो बताता हूं कैसे। तो many countries in the world which had been colonized by the European powers in nineteen century began to oppose imperial domination. तो अब क्या हो रहा है ना कि वर्ल्ड जो कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड था, जैसे इंडिया हो गया, अफ्रीकन कंट्रीज हो गई, ठीक है, साउथ एशिया में आप चले जाओ, तो इन देशों में क्या हो रहा था, ये देश बैठ के देख रहे थे इस तरह से कि हाँ क्या हो रहा है, यूरोप में लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं लोग, क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि नेशनलिज्म के चलते हर हर जो देश है वो अपने देश को बढ़ाना चाह रहा है आगे, ठीक है, मतलब हर जो रीजन था एक देश बन गया, वो देश अपने आप को पुश करना चाह रहा है आगे। तो अब देखो यहां से क्या सीख ली, तो जो कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड था ना, जो कॉलोनियल कंट्रीज थी, उन कॉलोनियल कंट्रीज ने क्या सीखा, उन्होंने एक चीज सीख ली क्लियर सी, क्या कि जब ये नेशनलिज्म की फीलिंग से आपस में लड़ सकते हैं, ठीक है, आजाद हो सकते हैं, तो हम क्यों नहीं। तो जितनी भी कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड था, ठीक है, which was being colonized by the European powers, तो नाइनटीन सेंचुरी में जो कॉलोनाइज किए गए थे, तो ट्वेंटी सेंचुरी आते आते उन्हें समझ में आ गया नहीं, हमें भी आजाद होना चाहिए, ठीक है। नेशनलिज्म जो है वो क्या है, धीरे धीरे डेवलप होने लगा अगेंस्ट द इंपीरियल डोमिनेशन। क्यों? क्योंकि क्लियर दिख रहा था कि ब्रिटेन इंडिया पे रूल कर रहा है तो कोई उसका नेशनलिज्म नहीं है कि इंडिया हमारा देश है, ब्रिटेन के लोग ऐसा सोचेंगे, ठीक है। वो इंडिया पे रूल इसलिए कर रहा था क्योंकि दे हैड इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसीज, ठीक है, उनके अंदर इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसीज थी कि चलो चल के क्या करते हैं, सोने की चिड़िया है, सोने की चिड़िया को लूटेंगे। आगे समझ में? तो ये हमें समझ में आने लगा। तो जो कॉलोनियल कंट्रीज थी उन्हें समझ में आया, और समझ में आने के बाद में जब वो कॉलोनियल कंट्रीज के लोग एकजुट हुए, तो वो किस कारण से एकजुट हुए, वो उनके कह सकते हैं क्या कि वो उनके नेशनलिज्म के कारण एकजुट हुए, ठीक है। तो ध्यान रखना कि is nationalism of no use, तो ऐसा नहीं है। नेशनलिज्म ने no doubt nationalism aligned with imperialism is responsible for disaster, लेकिन वही नेशनलिज्म क्या करता है कि वही नेशनलिज्म मदद करता है इंपीरियल डोमिनेशन को अपोज करने में, ठीक है। तो जो कॉलोनाइज्ड कंट्रीज थी उन्होंने क्या किया, इंपीरियल डोमिनेशन को इसी के चलते अपोज किया। तो anti imperial movements is equal to nationalism, इस चीज को ध्यान रखना। तो ये आया ना समझ में, एंटी इंपीरियल मूवमेंट मतलब क्या है कि इंपीरियलिज्म को अपोज करना, और उसी से जो कॉलोनियल कंट्रीज थी लाइक इंडिया, वहां पे नेशनलिज्म डेवलप हुआ। तो in the sense that they all struggled. अब देखो ये कैसे anti imperial movement is equal to nationalism का मतलब क्या हो गया, नेशनलिज्म कैसे डेवलप हो गया, क्योंकि सभी लोग, ठीक है, कॉलोनाइज्ड कंट्री के, इंडिया के सभी लोग क्या करने लगे, in the sense that they all struggle to form independent nation state and were inspired by a sense of collective national unity forged in confrontation with imperialism. एक एक शब्द जो होता है अपने आप में एक्सप्लेनेशन लेके चलता है। मतलब कि एंटी इंपीरियल मूवमेंट, मतलब इंडिया में ब्रिटिश ब्रिटिश फोर्सेस को अपोज करना क्या हो जाएगा, एंटी इंपीरियल मूवमेंट हो जाएगा। और वही anti imperial movement is responsible और इज इक्वल टू nationalism. क्यों? क्योंकि जब सारे लोग मिलकर एक ही दुश्मन के अगेंस्ट में आवाज उठा रहे होते हैं तो ऑटोमेटिकली वो सारे लोग आपस में जुड़ जाते हैं। वही इंडिया में हुआ, ठीक है। तो the idea that society should be organised into nation state came to be accepted as a natural and universal idea. तो नेशनलिज्म एक नेचुरल और एक यूनिवर्सल आइडिया की तरह इमर्ज हुआ, ठीक है। बस ये है कि वो नेशनलिज्म जब इंपीरियलिज्म के साथ अलाइन कर लिया जाता है, इंपीरियलिस्टिक टेंडेंसीज, एनक्रोचिंग टेंडेंसीज जब निकल के आती है ना, तो उसके चलते क्या डिजास्टर्स हो जाते हैं, जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो मैं उम्मीद करता हूं ये एकदम क्रिस्टल क्लियर हुआ आपको, ठीक है। तो नेशनलिज्म अलॉन्ग विथ इंपीरियलिज्म, ये सारी चीजें हमने पढ़ ली। और ये चीज ध्यान रखना कि is nationalism of no use, तो नो, ऐसा नहीं है कि नेशनलिज्म कोई इस्तेमाल नहीं है, नेशनलिज्म की मदद से ही कॉलोनियल कंट्रीज भी आजाद हुई है। क्लियर हुआ? तो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर था फाइनली कंप्लीट होता है। तो हमने ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया, सारे टॉपिक्स को पढ़ लिया और मैं उम्मीद करता हूं आपको सारे टॉपिक्स बहुत अच्छी तरह से समझ में आए हैं। ये चैप्टर कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि चैप्टर कैसा लगा, कितनी चीजें आपको समझ में आई है। तो चैप्टर हमारा यहाँ पे होता है कंप्लीट, पूर्ण आहुति देते हैं स्वाहा। Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। इन वीडियो लेक्चर्स को आप बहुत आसानी से घर बैठे देख सकते हैं। ये सभी वीडियो लेक्चर्स यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। साथ ही साथ आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि magnet brains डॉट कॉम है उसे भी चेक कर सकते हैं। वहां पर आपको सारी चीजें अरेंज मिल जाएगी। करना क्या होगा, magnet brains dot com search करना होगा गूगल पर जाकर, रास्ता बता रहा हूं। फिर वहां से आपके सामने एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अपनी क्लास सेलेक्ट करना, क्लास टेंथ सेलेक्ट करेंगे आप तो आपके सामने सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है, हिस्ट्री पढ़ना है, हिस्ट्री पे क्लिक कीजिएगा तो हिस्ट्री का जो चैप्टर है, टॉपिक है, सब टॉपिक है, सब कुछ बिल्कुल सिस्टमेटिकली अरेंज होगा ताकि आप घर बैठे आसानी से अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकें, ठीक है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइएगा क्योंकि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सब कुछ Magnet Brains पर अवेलेबल है, और अपने क्लासमेट्स को भी बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से एक नए चैप्टर के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.